। नमस्कार साथियो। मैं हूं अंडांस्रा। आप लोगों का वीडियो क्लाथ में यह फिर से भाकत करता हूँ। बहुत दुनों के बाद आप लोगों के सामने फिर से हाजर हो गया हूँ एक नया वीडियो लेके जो कि है बायो लॉची का और यह आपका biology का complete वीडियो होने वाला है इसमें मैं लगवलगवए दस से बारे घंटे का ये वीडियो बनाऊंगा वार इसमें मैं complete कर दूबा biology और यहाँ से जो एक सीरीज मैंने मनाई जीरो से हीरो बनाइने वाली आप इस वीडियो को जब देख लेंगे बायोलोजी के और मुझे उम्मीद है कि आप बायोलोजी से जुड़ा हुआ है निकी जीव बिग्यान से जुड़ा हुआ हर एक पिस्न को क्या कर सकेंगे आसानी से हल कर सकेंगे चाहिए वो किसी भी एकजाम का क्यों नहों किसी भी एकजाम का इस तो बात की गारंटी में लेता हूँ तो आज इस वीडियो को आप देखना शुरू कर दीजिए, नोट्स बनाना चाहिए, नोट्स बना लिजिए, नोट्स खरीदना खरीज सकते हैं, जैसे चाहिए आप वैसे कर लिजिए, वस इस वीडियो पर भरुसा करना होगा, मुझे पर भरुसा करना होगा, क्योंकि न तो चलिए शुरूबात करते हैं और शुरू करते हैं अपने टॉपिक की और बढ़ते हैं ये बिग्या नेनी की बायोलोजी का ये पार्ट वन है लगविद दस से बारे घंटे का ये होने बाला है और इसको शुरू करने से पहले कुछ मैं जानकारी देदू कि ये ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक, सेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें साथ ही इसे चाहें कुछ भी हो एक कमेंट जरूर छोड़ने के आपको ये वीडियो लगा कैसा जरूर बताइए और यदि इस वीडियो के ये नोट्स चाहते हैं हिस्ट्री, जोगर्फी, पॉलिट कर दीजिए आप क्योंकि मैं chirres और में सपोर्ट कर दें, जोड़ा ससा इसलिए क्योंकि मैं वीडियो इडियो में बनाने बंद कर दिये थे तीन साल पहले जब मैं बनाया करत था, तो मेरे चैनल चैनल मोध्य करता तो मेरे हाथ वए ठोलिउ में कटोरा हाथ मैं आ गया , फिर मेरा हिम्मच जो थी तूट गई फिर मैंने सोचा कि लाओ फिर से सुरू करते हैं तो इससी काड़ से मैंने फिर से सुरू कर दिया तो लोगों कमेंट्स पगर आने लगे थे चलिए शुरू करने थे पहले हलकिसी जानकाली ले रहे थे कि आपका इस वीडियो में यानि क जो आपका जीरो सी हीरो बनाने वाला जो सीरी जो का यह वीडियो है भायो का तो इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं तो यहां पर हम जो बात करेंगे वह होगा सबसे पहले कोश्का का चोटा सा पर्चे हम देखेंगे कोश्का आकार आकरती संक्या के आधर पर जीवों में अलग-अलग होती है यहां तक कि किसी एक जीव के सरीर में अलग-अंग में भी अलग-अलग पेकार की हो सकती है कोश्का को सबसे पहले किसके द्वारा हो जा गया था कोश्का के अंदर की खोज किसके द्वारा की गई कोश्य का स्ञिद्ध can Chair Theory क्या है कोश्य आबा सञिद्ध क्या है जीव दर्व प्रोटोप्लाजम की खोज किसके द्वारा की गई थी ठिक है इसके बारे में हमें आपह जानने पाले हैं इसके बारे में हम जो बात करेंगे सजीब था निजीब के लच्छड क्या होते हैं जीब धारियों में कुछ प्रिमुख लच्छड पाए जाते हैं जैसे कि कोशिका संडचना संगठन उपापचय पूसर स्वसन विरद्धी और विकास संविजन सीलता जनन अनकूलन चीवन मिरत्यू चक इसके बारे में हमें इ सकते हैं नमबर एक है प्रीयोघ्यो कोशिका नियमे में जो बात करेंगे वह का कोशिका की समय पाइगे कोर्य में की बनी होती है इसके वघिली क्या होती है का जली कहा पर मझुद होते है कोशिका जल्ली के को कोश का जिलीो होती है कुछ क्रियाओं को पूला करने मदद करती है तो वह कौन कौन सा क्रिया है जैसे पार गमिता अट होगी बारे में इसी में हम बात करेचे अब आले हैं में हम आप भाडे हैं इस में घिया हiosa कोश्य का दीरब के बारे में G jpdrub क्या होता है प्रोटो प्लाज्म क्या होता है इसको आज जीव द्रब की खुछ किसके द्वारा की गई इसको जीव द्रब नाम किसके द्वारा दिया गया जीव द्रब को दो भागों में बाट सकते हैं केंद्रग द्रब बे और दूसरा होता है कोशिका द्रब बे कोशिका द्रब बे वर levar के बारे में बात करेंगे जी दरव क्याटी हमें कई तरह के तत्प पाये जाते हैं जी द्रव के जो है जायgreat few के बाड़े में बीर के करने ले इसके बात साथ09 और गोषिक के मान करें तथा गुर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् लिकिन कोश्का में पाए जाते हैं इसकी खोल किसकी उधारा किया गया यह तीन प्रिकार के होते हैं यह लबक जो होते हैं यह तीन प्रिकार के होते हैं यह लबक क्लोरोप्लास्ट अवर्डी लबक लूकोप्लास्ट और बर्डी लबक क्लो क्रोमोप्लास्ट ठीक है इसके बार लबक जो होते है एक दूसरे भी बदल सकते हैं यान कि हरा वर्डी में बदल सकता है वर्डी इस तरह से यूनिट मेम्रेंन क्या होता है इस्ट्रोमा क्या होता है थाई लोकोईड क्या होता है क्लोरोप्लास्ट का रासानिक संग्रम क्या ह होता है बड़ी लबक में रंगों का निधार होता है ठीक है कोछ यह वड़ी लबक होते हैं जो कि काजर में कौनसा होता है घाजर जिकन ये में क्या चील में होता है और टमाटर में खोता है ठीक है कि इसको इसको इतारा कि गई ती या कि कि इनको दो बागों माटना जाथा कि इसको परिद्भिजालिका को एक सपाट होती है दूसरी होती होखरतीरी सपाट अंतरब्णत्य जालेका ठीक है दूसरी होते है कड़का में अंतरह प्रदब भी जालेका प्रोटीन की फ्यक्टरी किसे खा जाता है यानि की जो अंतरह प्रदब भी जालेका की कार क्या होते हैं राइबो नुक्लियो प्लोटीम कड़ क्या होते हैं राइबो सॉम्स जो होते हैं दो प्रकार क कोष्षिका पदारतों का पाचन, digestion of extracellular materials, अन्ते कोष्षिका पाचन, intracellular digestion की बारे में भी बात करेंगे, आत्मलायन क्या होता है, कोष्षिका विवाजन में साहिता trigger of cell division में हुई इस लाइस लाइसोसों का कार होता है ठीक है अब गटी बिकरा है हाइड्रोलाइटिक एन्जाइम क्या होता है इसके बारे में हम इसी में बात करने पाने हैं गोल जी का यानि गोल जी वाड़िज क्या होता है मैक्रो वाड़िज क्या होता है रस्तानिया क्या होती है इसकी खोज क से अंटर देखेंगे अन्तर देखने पाले है इसी लुटियो में ठीक है इसल मिसी मैं बात करें कोशका उंगों की कजिक नहीं कि इसके कर किया है कोशिप्र के दौरा की कि इसकी कर किया है लेब किसी नहीं इसको कर है को इस का रिखिःु को सब्सक्राइब ने अर्णे uğशिते हैं खीतिट मैं अंतर के किवारे में इसी व्यूडियों में हम बात करने अपाने हैं जीवों का बरगी कड़ के बारे में बात करेंगे, classification of organism के बारे में बात करेंगे, जीवों का बरगी कड़ का मैं तो क्या है, जीवों का बरगी कड़ क्यों किया गया, नाम कड़ की दिर पाद नाम पद्दिदी के बारे में बात करेंगे इसके तुरुआत की द्वारा की गई जैसे कि मान लिजे मनसु जो हो में सेपियंस लेने है तो हो में का मतलब क्या है सेपियंस का मतलब क्या है और लेन का मतलब क्या है बर्गीकड के बारे में बात करेंगे क्लासिफिकेशन के बारे में तो सबसे जादे और सबसर्व मान बर्गीकड जो है विटेकर ने 1979 में किया था इनके दारत सभी जीवों को पांच जगतों यानि कि किंडम्स में रखा गया था जैसे मोनोरा जगत हो गया प्रोटेश्टा जगत हो गया पादव जगत हो गया इसके बारे बात करेंगे में सब के जीवाड़ होते हैं यह हर जगände होते हैं मुट्टी जल हवा पेड़ पोदे व चीफ-जंतू यह कही आकुरतियों में पाए जाते हैं जैसे कि विब्रियो उल्टे कोमा के आकार का इस पाइरल वेसलेस के अप्सूल के आखार का और कोकस जीवाडू के बारें सब पहले पता लगाने वाले विएक्ति कौन थे जीवाडू को जीवन जीवाडू नाम किसके उतारा दिया ग नाइट्रोजन स्पेमाडी जीमाडी नाइट्रा एब अमोनीकर जीमाडी जीमाडे शल्फर जीमाड़। से होने वाली हानी मनस्यों में, रोगम कम करते हैं और खाना को खराब करने हा किस्की दौरा होथ है किसके दौरा की चली किसके धार कि जा साडु कि से किसके बने होते हैं बसाडू की प्रकृति यह नीजिश्व व्वा रिस Yak vẫn क्षूटे हमें सा परचीवी अकोषी अच्छी के बने होते तयों थीक है इस करद बैंड में जो बात करेंगे वह किसारणूवों में hamshaji वाली लक्षर देख maps by रॉब यहते सामने तर दो परकार के ब्रूबवलेंट वायरस तो दूसरा होता प्रॉल्वलेंट यात है यह यह सफेछङए टेम्धिन वायरस इसको है नहीं तो प्रोटेस्टा जगत के बारे में प्रोटेस्टा जगत में प्रोटो जो आ गया यूगलेन डायटम आ गया इसका कवक के बारे में थोड़ी से बात कर लें कवक के थोड़ी से लाब देखें उसके बार हम बात करेंगे पादब जगत की तो पादब जगत को हम दो भागों में और मौस ट्रेक्योफाइटा यह संबनी पादफ है ट्रेक्योफाइटा को हम तीन भागों में बाद सचेथे हैं ट्रेट्रोफाइटा मिना बीज वाले जिम लेकिन आधि अना ब्रति वीज ठीक है एंग्योफ इसम जो होता है बीज वाले लेकिन आविरत पीजी आविरत को हम दो भागों में माते हैं कंग lol liek 9mak 2014 में इसके बाद आचा था कुंद करेमियों कर शालें सकते हैं टेट्रोट और फेसी टेटरोपूडा को चार बरगों में बाडते हैं उभाईचर, एंपिविया। सरी तरह रेप्टीलिया, पक्षी, जिएबीज, इस तंदारी मैमिलिया। यानि कि इंग्लिस में इसको मैमिलिया गोलते हैं। इस तंदारी को रेवागों में बाडते हैं। प्रोठीज थेरिया। और मेटोथीरिया जिसमें कंगार हो आता है यूथीरिया जिसमें मनुस्य और उच्छी कोटी के कोई जीव आ जाते हैं ठीक है इसके और हम बात करेंगे जन्तूं और पादवों की सारी संद्धना बोडी स्ट्रक्चर ओप अनिवल एंड प्लांस प्राणियों की संद्धना इस्ट्रक्टर ऊपनिग ठीक है तो यहां पर मैं बता हूंगा कि कि जो मनुस्व होता है या फिर किसी का suffering होता है यहां उतक प्रमुगणी तो यह समलान कुसिका हैं कई उतक इसके लिए कोढ़े पर्जबर कर लाइब यूतर वाई निया हो गया खरह है इसाँ तसे कई इवांगरs सतंत्र होते हैं सवा पाचन तंतर पासर तंतर और तंतु हैं तो हम भी जी चमूरेगे सिननेटें संयो जी परिकार के बारे मिँए ठोड़ी बात करें तिन परिकार को टosth schauen काली उतक और तरोन ऊतक इसका जो बढ़ेंगे पादक ने संदथ मेए पेर प fascism में दो परकार को अतक पाए जाते कर दो अत्थ में दो गएतिक बीविफजियोतक प्रिकार के होते हैं मिरदों तक इस थूलकॉण और दृडों तक ठिक है जती जिता ही तक जो स्फकते है जाइलंब और सार करेंगे नोट साथ में बनाते रहेंगे और मुझे उम्मीद है कि इससे आपका पेड़ा पार हो जाएगा तो चलिए सुरू करते हैं आपका इस चेप्टर वीडियो नंबर पन जो कि है बायोलोची का सुरुवात करते हैं बिग्यान के बारे में बिग्यान क्या होता है बिग करते हैं तो इसका सब्को एक मैं परिवासा बनाते हैं कि बिग्यान जो है सिधान्टों का सब्सक्राइब और विवस्तित समझ में आ गया तो चलिए समझते हैं पिग्यान क्या होता है साधर ज्यानकाली लेते हैं कि पहले हलका सा तय रहेंगे उसके बात कि जीवन के बारे में जीवन क्या होता है ठिक तो जीवन क्या है जीवन आपका पोसड जीवन आपका स्वसन जीवन आपका उससरजन जीवन आपका जनन और जीवन आपका गतिया गमद ठिक तो यह जो किरियां होती हैं जिनके अंदर उनको सम्मिलत रूप से हम कहा देते हैं भाईया वो जीवित है या कहें इन आधार पर हम क करते हैं उसको परिवासित करते हैं किसके आधार पोसर के आधार पर सुस्षन के आधार पर उस सरजन के आधार पर जन्म के आधार पर और गतिया गमन के आधार पर टिक तो जीवन के आधार पर जीवन के आधार पर साइंस या विज्ञान को दो भागों में बांटा जाता है यानि कि मैं जीवित हूँ, मैंने कहा मैं कोई मल ये ये जीवन है, जीवन के आधार पर किसी साइंस को या विज्ञान को कितने भागों बाटा गया है, दो भागों में बाटा गया है, कैसे पहली विज्ञान या पहला विज्ञान जो होगा, यानि कि पहला कौन सा है, क्या जाएगा दूसरा जो बिग्यान आता उसको कहते है नोन लाइफ साइंस यानि की अजीव बिग्यान अजीब बो वाला नहीं रोड पर कोई कुछता जा रहा है तो उसकी इस्टाइल थोड़ी वैसी है अजीव बो वाला जीव नहीं अजीव का मतलब जिसमें जीवन नहो नोन लाइफ यानि की जिसमें जीवन नहों समझ में आ गया तो मैंने क्या बताया जीवन के आधार पर बिग्यान को दो बागों माटा गया एक तो बो लाइफ ऑफ साइंस यानि की जीवन जीव बिग्यान दूसरा है नोन लाइफ साइंस यानि की अजीव बिग्यान ठीक ह सब देखा है मौलिक जी विग्ञान और दूस्रा है अणु प्रयोगिक लिए पर से बसट ग्योगिक करना सकता है जीए परायोगिक जी बिग्यान या रूटिक रहिं у कॉन कॉन्से से फिन बागएँ सबसे पहला है जतु विज्यान जन्थ विज्यान जिन में जन्तू का अध्यान किया जाता है। Сп канось दूस्रा जो है प१ड़ह का यनिकी जेके पतौत ले घ्री का ध्यान या इस उसको भी 4 भागूं में बाइटा गया है कौन-कौन से बाग है क्रिसी विग्यान क्योन में सभशान कितने बाइटी वेटावू 3 को यह कैने घ्तनी वेक्रिय नोच गिशें तो पता है वागा ने शोच वपने ग域न दो फर amoya को भी 6 उसको बाद में जानेंगे नन-लायव साइंस सइन्स को भी दो बादकमें जाता है जिसमें पहला है बहुत एक ग्यान दूसरा है रसायन ग्यान इसलिए इसको यहाँ बहुत आपर भूल जाए निकाल के धैकने ॡ्शाली डॉसरा समझते जानकारी लेते हैं तो शुरूबात कर लेते हैं जीव विज्ञान की तो जीव विज्ञान सुरू करने से पहले थोड़ी सी जानकारी लेते हैं तो जीवन की सबसे छोटी एकाई के बारे में जानते हैं जीवन की सबसे छोटी या जीव की सबसे छोटी एकाई क्या होती है सैल यानि की कोशिका होती है और कई सारी कोशिकाओं से मिलकर एक टिस्यू यानि कि एक उतक बनता है और कई सारे उतक से मिलकर एक औरगन बनता है यानि कि एक अंग बनता है और कई सारे औरगन मिलाकर एक अंग मिलकर आंग टंत्र को मिला कर यह कि जीव बनता है कहा कि अगा पर इ Apache Just को स्टरे से यानि की उसके बाद इस्ट्रे कि से ऐसे जानेगे आगे हलका से जानकर ठीक है इसके बाद समझ आगे ना मैंने क्या बताया सबसे पहले सबसे चोटी काई क्या है सेल यानि कि कोशिका उसके बाद कोशिका से मिलकर उतक उतक से परमाडू कि परमाडू परमाडू क्या होता है परमाडू प्रोटॉन न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से मिलकर बनता है इसको हम क्या कहते है परमाडू कहते है फिर से मतले दाओं या इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है इन तीनों में प्र परमाडू जो होता है इन तीनों में परमाडू जो होता है स्वतंत्र अवस्ता में नहीं रह सकता फिसे मैं बोल दे रहा हूं परमाडू स्वतंत्र अवस्ता में नहीं रह सकता है जब कि जो अडू होता है वह स्वतंत्र अवस्ता में रह सकता है कई सारे परमाडू क्या बनत अगर आपने साइंस पड़ं कि तो उसमें पढ़ाय जाता है कि दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर योगिक बनता है ठीक हाइए यह हो गया जीवन की मूलिक आई को सिकाद से पहले की बारे में भी बात कर ली को सिकाद से पहले के बारे में किसमें पढ़ेंगे non life science में पढ़ेंगे ठिक अब आती है बात कोई सिकाज बाद की इस्टिती क्या थी हलका से जानकारी ले रहे हैं समझेंगे बाद में इससे क्या रहेगा कि हमारी बाकी की चीज़े हैं इससे हमारी connect हो जाएंगी सरीर के बाद क्या बनता है एक जब एक सरीर बन जाता है तो कई सारे सरीर मिलकर एक जन्संक्या का निमार करते हैं कई सारे जन्संक्या जो होती है तो एक समधाय का निमार करते हैं कई सारे समधाय मिलकर क्या करते हैं कई सारे समाज मिलकर क्या करते हैं एक राष्ट का निमार करते हैं कई सारे देश मिलकर क्या करते हैं एक विस्व का निमार करते हैं एक गिरह का निमार करते हैं और जब एक गिरह बन जाते हैं तो कई सारे गिरह बन कर क्या करते हैं कई सारे गिरह बन कर एक सौर मंडल का निमा लूग पढ़ चुक थो आंडियान जोगर्फी में हम लोग पढ़ चुके हैं घामology चियो पढ़ा दिधर स्टेख के लिगार तो पर्मान करते हैं वायो लोजी के बारे में यानि की जीब विज्ञान के बारे में समझते हैं कि जीब विज्ञान से सुरू करते हैं बहुत आसान तरीके से में आप लोगों पताऊंगा सबर रखें, बरोसा करें भाई की तर emerged teacher की तरएं न कर पाएं क्योंकि आजकल teacher पर लोग कम बरोसा कर पाते हैं क्योंकि जितनी मोटी फीस उतनी अच्छी पढ़ाई लोगों को लगता है कि हम जितनी बड़ी coaching center में जाएंगे उतने अच्छे हमें coach क्यों बई अब यह कोगे कि भाई यह तो गलत बात हो गहीं है, टीचर से पढ़ाएड है कि कोई मूल भाग नहीं होता, बईया ऐसी बात नहीं है, चितना सस्ता कोचिंग, उतने कम पैसे, उतने ही छोटे टीचर आप लोगतों को लगें, आप लोगता है कि वो गम पढ़ा प बता दूँ कि चिन लोगों ने कभी science या biology पड़ी भी नहीं है, कभी सुंगी भी नहीं है, कभी देखी भी नहीं है, उन लोगों के लिए ये रामबार सावित होगा, और एक बात और बता दूँ आप लोगों को, ये सभी जितने भी exam होंगे, आई, एस, पी, सी, एस, जितने का बेड़ा पार होगा, 10th का होगा, तो बहुत देख सकता है, 11th का होगा, बहुत देख सकता है, ठीक है, 12th का होगा, बहुत देख सकता है, जो भी चाहिए देख सकता है, इस तरह से मैंने इसको बनाया है, क्योंकि मैंने बहुत गजब इसको बनाया है, ये कहूँ मैं या कहें उससे जीब धारियों या उससे सम्मंदित किसी भी चीज या बस तू का क्या करते हैं हम अध्यन करते हैं उसको हम जीब विज्ञान कहते हैं अध्यन की दृष्टी से यानि कि जो अध्यन की दृष्टी से जीब विज्ञान की बारे में बात की जाए तो अध्यन की द्रस्ट्री से चीव विज्ञान को दो भागों में पाटा जाता है, नमबर एक है, यानि कि नमबर एक है, जन्तु विज्ञान जिसमें चीव जन्तुओं का अध्यन किया जाता है, अब बात करते हैं, जीव विज्ञान के बारे में, तो जीव तथा जन्तु विज्ञान का जनक जुथा वो अरस्तु को माना जाता है क्योंकि इन्हों नहीं सबसे पहले जू जन्तु विज्ञान थी उसके बारे में ज्यानकारी दी उस से संबन्दी थी जो भी तत्रिते वुरक्षे ठिक तो फिर से बोल देता हूँ कि जीव तथा जन्तु विज्ञान का जनक अरस्त को माना जाता है आपके अरस्तु इन्होंने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया एनी मेलियम में पांसो तरे के जीव जंतुओं के बारे में लिखा है वनस्पति विज्ञान के बारे में अगर बात की जाए तो वनस्पति विज्ञान का पापा या करें जनक जो है वो आपका जिसक कि यह दो पता चलिए दोनों के पस्तक को बारे मैंने आप लों को बता दिया यानि की जिन्दा बेखती होते हैं जीन में जीवन होता है वो उनके लच्षड क्या क्या होते हैं आइये देख लेथें सब Hydra सबी सजीवों तथा नीर्जीवों में लगवग एक ही तरह के रसाइनिक तत्व पाई जाते हैं फिर से मूल देता हूं जो नर्जीव उनमें भी वही रसानिक तत्व हैं और जो सजीव होते हैं उनमें भी रसानिक तत्व वही होते हैं अब भाया कैसे अब मालीजी ये चीनी है चीनी आपने चम्मस उठाई और खाली भाया वो क्या है वो निर्जीब है ना लेकन उसमें क्या है ग्लुकोज होता है समझे ग्या बगल में कोई कोईला है कोईला है ना क्या है उसमें कार्वन की महत्रा है तो सरीर में कार्वन होता है तो क्या हो गया वो क्या हो गया सजीव हो गया गया नहीं हो गया तो समझ मैंने वोला सभी जजीवों मैं फिर से यहां पर दिखा दे रहा हूँ एक सेकंड मैंने क्या बता jeंजन दोगी जीवा में भी होते हैं इसलिए जीवन की एक साधार परिवासा देना कि उसमें ऑको परिवासा देना बहुत ही मुश्किल है इसलिए जीवितारियों के जीवित बस्तूओं के या सजीवों के कुछ लच्छड दिये गए या उनमें कुछ लच्छड पाए जाते हैं ठीक है उसके आधार पर उन्हें सजीव या निर्जीव की स्रेड़ी में क्या किया जाता है रखा जाता है ठीक है एक वार में फिर से बता देता हूं आप लोगों को मैंने क्या बताए जीवन की संग्ठन होता है उसमें कुछ संग्ठन क्या ठीक है वो बताऊंगा आगे उपाप चाहे पोसर स्वसन ब्रद्य और विकास समेदन सिता जनन अनकूलन जीवन मिरतुचक और अनुक्रियता इस तरह के कुछ इन में सजीवों में लच्छड पाए जाते हैं इनके आधार पर हम इन्हें सजीवों की सेड़ी में रखते हैं चलिए सबसे पहले बात करते हैं संग्ठन के बारे में तो आज़े देख लेते हैं सभी जितने भी जीव होते हैं यानिकि जो सजीव प्राड़ी होते हैं उनका एक निर्दारित बहुत एक तता रासायनिक संग्ठन होता है जो क मिलकर कई सारे अंग मिलकर एक अंग तंत्र का निमार करते हैं इस तरह से एक जीव की रचना होती है यह गुड़ निर्जीवों में नहीं होती है फिर से बताज़ें मैंने क्या बताया जीवों का एक निर्दारित बहुत एक तता रासायनिक संगठन होता है जैसे मान मतलब पैदा हुआ बच्चा मेरा और उसमें क्या सांप बाले गुड़ हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं वो क्या होता है जो अपने जनक होते हैं अब सांप का बच्चा है तो सांप ही रहेगा सांप बाले गुड़ होंगे अपने जनक किस से मिले हैं सांप से मिले हैं कौन है उ किसमें नहीं होता है निर्जीवों में नहीं होता है क्या कभी कोई चियर होती है बच्चा करती है क्या कभी देखा है कि चोटा सा बच्चा चियर का नहीं होता है उसका कभी क्या होता है नहीं आता है न मज़े चलिए आए दूसरा देखते हैं कोशी की संरचना जो की आपका निर्जीम में नहीं होता है, जिस तरह से कोई मकान, इंट, सीमेंट, गारा, मेटे, या अन किसी माल से बना होता है, या ठिक है, मैं फिर से बोल देना हूं, जिस तरह से कोई मकान, इंट, पत्थर, सीमेंट, तथा कच्छे माल से बना होता है, उसी तरह से जो जीवित या पेड़ पॉदे की किसी जीवित प्राड़ी या पेड़ पॉदे की संुरह नात्मक तथा क्रीयात्मक इकाई होती है कोशी काही है यान पूरा शरीर बन जाता है जो कि निर्जीयुमम में नहीं पाया जाता चलिए तीसरा लच्छर देखते हैं तीसरा लच्छर है उपाप चाहे उपाप चाहे मेटा वॉलिज में जिसको हम कह देते हैं अंग्रेजों की फासा में यह सभी क्या मेटा वॉलिज में यह उपाप चाहे यह सभी जीविस प्राणी होता था पेड़ पौधों का सबसे प्र होता है इने क्रियाओं को यानि कि जो मेटाबॉलिज्म या उपाप्चय होता है उसको अलग से चानेंगे अभी हम लच्छड जानना है ठीक है उपाप्चय को दो भागों में बाटा गया है पहला है उप्चय दूसरा है अप्चय आईए समझते हैं उप्चय अप्चय साध् कर रही है, ममी से मैंने पूचा क्या हो रहा है, उनने का की उप्चे करिया हो रही है, यदा है रचनात्म करिया हो रही है, रचनात्म को बने रखा उसके बाद हमने ऐसे करके रोटी बनाई तो वो क्या कर रही है यह रचनात्म किरिया हो रही है उनकी क्या हो रहा है उनका उपचय हो रहा है वो रोटी बना के तयार कर रही है ठिक क्योंकि फिर से मुझ दिया हूं यह रचनात्म किरिया है क्योंकि इस किरिया के द्वा ह 걱정 है निर्माड का यह कि उतना कहा है जैसे कि आप लोग जानते हैं कि स्कार संसलेशड के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं उसमें क्या करते हैं पौधे अपना खाना जल कारवंडा यौकसाइट तथा कुछ अनिक खनेजिकों के रूप में लेकर उसे सूरी के प्रिकास में जब उसको में जब आते हैं तो सूरी के प्रिकास में प्रिकास संसले करते हैं या पर गृत्ति करते हैं और इसको करके रखते हैं किस तरह से मेरी ममी के तरह है उन्हेंने आटा मिलाया और रोटी बनाकर की तो क्या किया इन्होने अपना जल já यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने अपना कर लिया तयार कर लिया यानि कि अपना खाना बानाकर तयार कर लिया ठिक चल किया है इसको पे की सरल संरचना वाले पदार्तों को मिलाकर अधिग जटेल संरचना वाले योग्यों का निर्माड करना संसलेशर कहलाता है पिरसे इंगें मेरा यैटा लिया व्हाँ इसमें सो बना पाई तो पूरी दुनिया जानती है दौनों को मिला कं जटिल हैं ना है जटिल हो गया ठीप फिर थोड़ी देर बाद मुख लगी मैंने कि मम्मी आज रोटी नहीं खानी है मनें कि ये खानी है वाई उनने बताया कि बैटा ऐसा है रोटी नहीं खिचडी बनवाता है खिचडी बनाई उन्होंने क्या किया चाबल डाले डाल डाली उसमें आलू डाल जैघिए इनंसारी चीजों बाइट किया कर दिया खेच्टडी बनाई है अब उनसे पूछे हमने क्या किया रिख़नी पड़ा हल्दी पड़ी धनिया पड़ा नमक पड़ा यह क्या है, सरल चीजों को मिला कर क्या बनाए, एक जटल चीज बना दी, उसी तरह समझवाय गया, इसको क्या कहा, संसले सर कह दिया ठिक च्या लिए, देखते हैं आगे, चलिए दूसरी के लिए देखते है अपचै, अब भाईया, अपचै क्या होता है उप्चे तो हमने बता दिया कि भाया उससे रचना होती है इससे क्या होती है इससे होती है रचना तमक का ये उल्टा होता है उप्चे में क्या होता है रचना की जाती है उससे जो माल तयार होता है वो अन्य लोगों को मिलता है यानि कि मेरी ममी ने रचना की जो तयार हुई खिचड़ी वो अन्य लोगों को मिली अब जब मैंने खिचड़ी खा ली जब खिचड़ी खाई तो आप में दूसरा काम करूंगा यानि कि इसी तरह से मैंने क्या बता है उप्चे जो उप्चे किरिया हुई उससे क्या हुआ जीवद्रब्र और अन्य चीजें उससे बनी यानि यह नासांत्मक क्रिया होती है क्योंकि इस क्रिया के दोरान जटिल पदार्त या पोसक तत्व क्या होते हैं वो तूटते हैं यानि कि मेरी मम्मी ने खिचड़ी बनाई अब मैं क्या कर रहा हूँ जटिल पदार्त को क्या कर रहा हूँ मैं तोड़ ना हूँ मैंने आप चे करट, यहनि की जट्रल पदारतों, सरल पदारतों को जट्ल में बनाकर यह खिच्डी तयार कर ले, खिच्डी तयार करने के बाद उसको मैं अपचय करिया के द users May 8 पेट में डाल कर उसको क्या से उर्जा प्राप्त होती है या उर्जा की प्राप्ती हमें होती है जैसे कि मा लीजिए जब स्वाशन की क्रिया करते हैं तो उसमें कार्वो हाइडरेट बिगटेट होकर बिगटेट होकर उर्जा निकालते हैं जो कि अन्नी कार्वनिक पदार्थ जैसे प्रोटीन लिपेड न्यूक्लिकम बनाने में काम करते हैं, फिरसे में बोल दे रहा हूं, मैंने क्या बताया, जब सांस लेते हैं, सांस लेते हैं, तो क्या हुआ, जो सरीर में जो कार्बोहइड्रेट्स हैं, वो क्या होता है, बेगेटर्स होता है, या निक टूटता है, जब टूटा, तो क्या तो उस सूर्याद हमने क्या गिया अन्य कार्वनिक पदास ने जाके प्रोटीन है लिपेड है नुक्ले वामल है उनको हमने बनाया अब जब इनको बनाया तो इन चीजों के बारे में तो आप जानती है यह तो काम की चीज है ही सरीर के लिए ठीक है समया गया वहीं दूसरी ओ और पसू भी यह काम करते हैं पसू क्या करते हैं पसू हैं जीवाडू हैं कवक हैं और ETC में आप जो चाहें वो लगा सकते हैं अपना भोजन भी कार्वनिक पदासों से प्राप्त करते हैं लेकिन यह किरिया निर्जीवों में नहीं होती है क्या कभी सुना है निर्जीवो नहीं होता है चलिए चलिए पोसर के बारे में थोड़ा से जानकारी ले देते हैं पोसर क्या होता है लच्छड़ाई अभी पोसर के बारे में बात नहीं हो रही है लच्छड़ों के बारे मात करना है जीवधारों के ठीक है हर जीवधारी को निए जीवित होता है या कर बोजन की आविश्यक्ता होती है क्योंकि शरीर में होने वाली सभी क्रियाओं के अच्छी तरह से चलाने के लिए उर्जा की आविश्यक्ता होती है दुनिया जानती है बाइक खरीद लिए आपने भाइया बाइक के लिए अच्छी उसकी सारी किरिया हों तो उसको क्या चाहिए उर्जा चाहिए उसको हम किस रूप में देते हैं उसको हम पैट्रॉल के रूप में देते हैं लेकिन सजीवों का यह लच्छड ठोड़ा अलग ह ठिक तो यह है उर्जा सभी जीवधारी बोजन के आक्सी करड़ से हम प्राप्त करते हैं खाना खाने की किरिया से लेकर जब हम ऐसे करके ममी ने खिचिड़ बेनाई तोड़ी देल पहले अभी रखी है ठंडी अभी खाई नहीं मैंने थोड़ी सी खाई है मैंने खाना ऐसे उठाया एक चमच भरी और जैसे मूह में अने डाली चावाना सुरू नहीं किया जैसे ही मैंने मूह में डाली आपका जो पोसर का जो तरीका था या के पोसर की प्रिक्रिया थी वो सुरू हो जाती है जैसे में उन्हें टाला, उसको चबाया, चबाते चबाते ठीड़ा सा हमने उसको निगला, निगलने के बाद हमने उसको पेट में डाला, पेट में पहुचा, पेट में जाके वो गड़बड होने लगा, यानि कि वो अपना जो भी किरिया है थी वो होने लगी, यानि कि के बारे में बात कर लेते हैं एक लचषड के बारे में बात हो रहा है ठिक तो सुसन क्या होता है है पसंद एक अपचाई या केटावालिज्म के लिया है ये सभी जीव जन्तों के लिए सबसे प्रमुक के लियां में से एक है इसके तहत सभी जीव जो होते हैं इसके तहत सभी जीव ऑक्सिजन लेते हैं जिससे वे बोजन का क्या करते हैं ऑक्सी करण करते हैं इससे सियोटू तता H2O और उर्जा उत्पन होते हैं जैसे कि आप लोग कई बार बता भी चुका हूँ कि जब oxygen लिया हमने अंदर पहुचा तो उससे क्या-क्या बना उर्जा बनी और भार हमने क्या चोड़ा भार हमने CO2 चोड़ी और जब हम सांस लेते हैं तो कुछ जलकी बूधे बाहर आ है ठीक फिर से मैं बोलते हैं कि सब्सक्राइब के लिए एक महतपूर किरियाओं में से एक है इसके तहट मैंने क्या बताया इसके तहट एक सेट मैंने क्या बताया इसके तहट सबीजीव oxygen लेते हैं जिससे बी oxygen का oxygen करते हैं इससे CO2 यानि की carbon dioxide H2O यानि की जल और उर्जा उत्पन होती है बोजन के औकशिकरण से उत्पन ऊर्जा ATP के रूप में इ يا एका चाने चलिए ब्रधि और परिवार्धन इसको हम कहते हैं growth and development तो ये क्या होता है एक सजीवों का प्रमुक लेचड होता है जो की न誉जीवां में नहीं पाया जाता है आई ये समझते हैं या जायोड से होती है, इसके बाद इस कोशिका में क्या होता है, विवाजन होता है, विवाजन के बाद विवाज़ कोशिगाईं से अने कोशिगाई बनती है और उससे पूर पूरा एक सरीर बन जाता है जिसके काड़ एक उतक बनता है फिर एक अंग बनता है फिर एक अंग तंत्र बन जाता है ठिक फिर एक पूरा सरीर बन जाता है ठीक है इसी को हम क्या कहते हैं ब्रद्धी कहते हैं जो कि ज जीमों में होती है लेकिन निर्जीमों में नहीं होती है किसमें नहीं होती है निर्जीमों में नहीं होती है समझ में आगया ठीक है तो यह के लिए निर्जीमों में नहीं होती है बैसे निर्जीमों में ब्रद्धी होती है लेकिन ब्रद्धी बहारी कारणों के होती है जैसे क कि मान लेजी आप रेकिस्तान होते हैं रेकिस्तान में तो या करें मरुस्तल जिसको डिजट क्या देते हैं तो आप लोग कभी कभी देखेंगे अगर जाते हैं वहां के रहने वाले गर हैं तो आपको कभी कभी देखेंगा रेट रेत है ना तो रेत में क्या है कभी रेत कम हो जीव बातावड में होने वाले परवर्तन के प्रती संबेदन सील है सादरवासा में समझते हैं मैं आप लोग की सामने यहां पर बैठा हूँ इसका काड़ है गर्मी लगना इस तरह से मैं एक यह ट्रिशट डालके बैठता हूँ बंद कर दिता हूं तब लगती है गर्मी तब जब गर्मी लगती है तो भाईया क्या करना है इसको किवल यही पहनता हूं इसका मतलब बातावरण में होने बाले परवर्तन की प्रति क्या हो रहा है संबेदन सील हो रहा है व्यक्ति मैं मैसूस कर रहा हूं कि भाईया गर्मी करने में क्या होता है संच्छम होता है फिर दो बोल दे रहा हूं मैं सभी जी बाता बड़ में होने वाले परवर्तन के प्रति क्या होते हैं संबेदन सील होते हैं इसी परवर्तन से अपने आपको बचाने के लिए क्या करते हैं वह जरूरत के अंदर अपने अंदर या जो भी चीज होती है उसमें क्या करते हैं परवर्तन करने में सच्छम होते हैं कौन जो सजीव होते हैं जैसे कि जब सर्दी आती है यह गर्मी होती है तो उसको मैसुल करते हैं तो क्या करते हैं सर्दी आई तो गरम कपड़े पहन लिए गर्मी आई तो टी सर्ट में बैठा हूं समझ जान रखा कि हम उसको उस जगे पैर नहीं रखना है यह मैसुच्छ वहार संब्र दंसीलता ठीक है चैलिए नेख देखते हैं अनुकूलन यह जो संब्र दंसीलता होती है यह किसमे नहीं ओती है सजीवों में नहीं होती है, ये जैसे माली ये फोन है, इसको हराम कोर को मैं फैक दूँ, ये मेरे पास मैं इसे उठा लाओंगा, ये मुझसे ये नहीं कहेगा, बाई साब तुम फैकते हो, आमारी तुमारी बन नहीं पा रही है, हम जा रहे हैं किसी और गिराक के पास, नहीं अनकूलन adaptation क्या होता है जीवों में बाहरी बातावड के अनसार अपने सरीर की रचना को और सवभाब को बदलने की छमता होती है जैसे कि पानी में मचली जो होती है पानी में मचलियों का अनकूलन होता है उसके इसाब से उन्होंने अपने आपको डाल लिया है उनके गिल्स ह यानि कि जो क्लोम है या हम उसको कहते हैं अंतर आ रहे हैं उससे वो सांस लेती है हम लोग नहीं ले सकते हैं ठीक है मेरा क्या होता है पानी में भी रह पाता है और आपका जमीन पर भी रह पाता है उसने इन दौनों के लिए अपको अनकूलन किया है इसके बाद जैसे आपका ये हाथी है, स्री हाथी नहीं है, ये उंठ है, उंठ क्या है, रेगिस्तान का जहाज का जाता है, अब जहाज के लिए मतलब ये थोड़ी ना, इसके पीछे पंक लगे हुई ये उड़ता है, जहाज मतलब इसने आपको वहाँ के लिए अनकूल बना लिया है, ये अपने आप अपने ँपर जो पतियां होती है वो अपने आपकी पतियों कम कर लेती है और उसके साथ ही जो ईसकी पर वास्पूर जेनी आ का है जो पानी की जो मतलब उसमें से जो दूप पड़ी है न तो भाप बनकर पानी कम उड़े, इससे उन्हें पानी की कम आविस्सकता पड़े, तो हैंगा, वहीं दूसरी तरफ क्या होता है, कभी-कभी जैसे ठंडे छेत्र के जीव हैं, जैसे कि आपका पैंग्वीन हो गई, आपका जो भालू दिख रहे हैं, ये दोनों, ठीक है, तो इस तरह ठंडी जगर पर पाई जाने वाले जो जन्त होते हैं, उनके उपर क्या होती है, मोटी परत वो अपने उपर जमा लेते हैं, या कर उनके उपर मोटी परत होती है, तो ये अनकूलन होता है, ये निर्जी वहां में नहीं होता है, भाईया फानी है, पानी है, ये हम, रोज हमसको पानी में डुबो Więiddag कर्क सकता यह पानी में फैसका ना में चाहूंगा तभी समय यह वाटर दुब बनेगा उससे पहली बाटर पूरूब नहीं वनेगा पानी मिर दाल दिया है यह काहानी किया है और यह इस तो ये नहीं है कि अपने आपको इस तरह बना ले के हम पानी में खराब न हो मेरी कहानी खतम न हो तो ये निरजीवा में नहीं होता है चाली कि ठरिजनन देख लेते हैं रिट प्रि जंवर तरह किया करना dział कषर क्रम चलिए और नवा है के फनि प्रिप्रोडक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट पैदा करते हैं, ये अपनी बंस विरद्धी करने की छमता रखते हैं, बलकि चो निर्जीब होते हैं, इस तरह की छमता नहीं रखते, ये फॉन रखा है, ये एक रखा है, इसको दो करोर साल तक भी ऐसे ही रखा रहे ने दो, तो अभी इसमें न ये बच्चा करेगा, न इसम कोई feelings नहीं है, ये कुछ नहीं कर पाएगा, ये ऐसा ही रहेगा, ये नहीं, कि हमने ऐसे रख दिया, अब एक के दो हो जाएं, जैते छोटा था हमें, तो छोटे पर बोजे नहीं, बुक्स वगेरा होती हैं, ये इस तरह की जो बुक्स वगेरा होती हैं, बुक्स में जो मुर्गे का पंक लाकर, उसमें बुक्स में रखडेते थे, तो बुक्स में जब मुर्गे का पंक रखते थे, तो उसमें खड़िया डालनी पड़ते ही चौक चिसको बShow, पूलते हैं, जैसे बच्चा कर देती हैं, ये मतलब, मतलब, जनन हो जाता है, एक से दो होलते हैं, तो वह मालब फ़रवूला में आज तक समझ में आए कि एक से दो कैसे हुए तो यह वेचे तक आनी है वैसे ही जो निर्जीव होता है उनमें जनन नहीं होता है चलिए नेक्ट रेते हैं अनुकरिया क्या होती है सभी जीव उद्धीपन या करें भाव के प्रति क्या करते हैं अनुकरिया सील होते हैं जैसे कुटा है अपने मालिक को देखकर क्या करता है पूंच लाता है अब क्यों कर रहा है क्यों क्यों इसे अच्छा लग रहा है क्यों हमने कहा और टॉमी तुम्हारे क्या हाल है तो उन्हें का बहुत अच्छी है अब उन्होंने हमें बताया कैसे उन्होंने अपनी जो पूंच है न उससे हमें बताया जिस तरह की पूंच उसमें एक अलग से पढ़ाई हुथ है, कुप्त्टे की पूंच हिलती है तो book क्या कहती है, वो अलग से एक book है, उसको पढ़न लेना, अब यह मैं हलकी से बात आता हूँ जो पूछिली उसने क्या कहा कि मालिक मैं बहुत खुस हूँ इस तरह से उसने पूरी जानकारी आपको दे दी तो क्या किया मैंने जो उससे अपना भाव था वो दिया कल मैं आप लोग के लिए डालू बहुत सारे वीडियो डालू मैं आप लोग का सुलता हूँ हमेशा बेड ब्लॉक कर दिया ऐसा करता हूँ हमेशा क्या कर दिया ब्लॉक कर दिया हमेशा कहता हूँ अगर किसी को इतना भी मिल रहा तो ले लो मूँ न चलाओ खुस रहो मस्त रहो तो कि फिरी का चंदन गिस मेरे नंदन वाली कहानी है न तो फिरी में मिल रहा है तो लो ठिक इसी तर तिक मैं इसे कभी कम चलाऊं या ज्यादा चलाऊं ये मेरे साथ किसी भी तरह का कोई विभार नहीं करेगा मैं किसी से पडोसी हूँ उससे थोड़ा से ज्यादा बात करूं उनसे अच्छे से बात करूं बहुत जारा ग्यान पेलूं उन्हें अच्छा लगेगा और जब भी वो कभी मिलेंगे तो दूर से करेंगे और वाश साथ कैसे हैं क्या हुआई ये एक दम भाव है मेरा उन्हों ने किया क्यों हमारा उनसे बहुत अच्छा प्रेम है बहुत अच्छे तरे मानते हैं बेद्हीं परोसıldि क्या होता है कोई कुछ कर रहा है तो उसके प्रत क्या करते है भाब होता है ये निर्जीवों में नहीं होता है तो साथ यो यह हो गया आपके सजीवों के लच्छड़ों के बारे में ठीक है चलिए चलिए शुरुबात कर लेते हैं कोशिका के बारे में कोशिका क्या होती है क् कौन कांसे इसके अंग होते हैं किसने खोज की कब और कितने समय पहले की चलिए देखते हैं आई कोश ये का जीवन की मूल एकाई देखते हैं कोश का जो है चीवधारियों की जैबिक किरियाओं की रचनात्मक तथा मौल एकाई है इसको अंग से मिलक अंग तंत इस तरह से एक चीव का पूरा निर्माड होता है तो इसका क्या मतलब हुआ जीवन की मूल एक क्या हुई आपकी कोश का ही कोश का से मिलकर ही पूरा जीव बनता है ठिक कोश का एक विश्यस प्रिकार की पारगम कला या मेंब्रेन से गिरी होती है मेंब्रेन क्या होती है एक जिल्ली की तरह होती है तो उससे गिरी होती है इ चोषिका कोशिका तो ये की कोशिका होती है तो बो आपकी सुत्र मुर्ग के अंडे की कोशिगा होती है। सबसे बड़ी और सबसे भारी कोशिका भी होती है क्या आप यहां पर देख सकते हैं दोनों की यह मुर्गी का अंड़ा है यह सुत्रमुर्ग का अंड़ा है मुर्गी का जब अंड़ा है तो आप जब एक अंड़ा अगर वालते हैं तो उससे आपका पेट नहीं वेलेकर लेक कोशिका आकार आक्रती संक्या के आदार पर जीवों मैं अलग-अलग होती है, यहां तक कि किसी एक जीव के सरीर मैं अलग-अलग कोशिका हैów कि कि सी में पहले 1665 में एक अंग्रेज ब्यक्ती थे जिनका नम था रौवर्ट हुक ठीक है तो कोशिका को सब से पहले 1665 में रौवर्ट हुक ने क्या किया था खोजा था इसको एक कौर्क में सूच में दर्शी से मदमक्खी के छते जैसी आकरती देखी यानि कि को था उसमें क्या किया जो रौवर्ट आपके हुक थे उन्होंने उसमें एक आकरती देखी किसके कैसी आकरती देखी मदमक्खी के छते जैसी आकरती देखी जिसे इन्होंने क्या कहा कोशिका कहा किसने कहा आपके रोबाट दोक हुकते हैं इन्हों ने सबसे पहले दो जर्मन बेग्यानिकों ने एम स्लाइडन 1838 में तता टी स्वान ने 1849 में एक सिधांत प्रुस्तत किया जिसको कोशिका सिधांत या कोशिकाओं से बने हुए है किसने बताया आपके इम सिधांत ये बताया कि कोशिका सभी जीवों की संदर्चनात्मंक था उनके कार की मूल एकायी होती है इनोंने ही इस सिधांत को दिया दौनों लोगोंने और इस सिधांत को ही कोशिकाओं सिधांत कहा जाने लगा क्या कहा कहा गया कोशिकाबाद सिध्धान्त कहा गया किसके दोरा दिया गया था आपका एम स्लाइडन और टी स्वानम ठीक इसके खुछ समय बाद यानि की टी स्वानम और आपके जो एम स्लाइडन थे इन्होंने अपना जो काम कर दिया कोशिकाबाद सिध्धान दे दिया उसके कोशिका हैं जो मौझूद थी पहले से उन कोशिकाओं से ही यह नहीं कोशिका है मनी यानि कि यह कहा कि कोई कोशिका कहीं बाहर से नहीं आते हैं यानि कि मेरे सरीर में जो कोशिका मौझूद है वो हजारों लाखों सालों से ही चली आ रही है यह यानि कि उनका प्रिकास हुआ है लेकिन यह नहीं कि मेरी कोशिका है तो उसका कोई इस तेसल निर्मार हो जाए को जो पहले से मौझूद कोशिका है उन्हीं के द्वारा ही यह क्या सकते हैं केंद्र का तो केंद्रा ताथा केंद्र का की उपस्त reviews या अन पस्तिति के आदर पर कोशिकारों को दो भागों में पाटा या सकता है पहली कोशिका है आपकी pro-karyotic यानि के शुरुबाद की कोशिगा है इसका निर्मार्वड ठीक है और केरियोटिक मतलब केंदरक तो मूली कोशिका हैं होती है यह मूली मतलब सुरुबात की कोशिका होती है इनका निर्मार सबसे पहले हुआ था इनमें केंदरक नहीं पाया जाता ठीक है किसमें जो प्रो केरियोटिक कोशिका है इनमें केंदरक नहीं पाया जाता इनम केंदरत तता कोशिगा जली भी इनमें नहीं पाई जाती दूसरा है यू केंदरी कोशिगा इसमें इसको हम सु केंदरी कोशिगा सु मतलब होता अच्छी तरह से बिक्सिट जैसे कि आप लोगों को छोटे अगर हो किसी ने सुना हो कि अगर सरकारी स्कूल में पड़े हो या मि लást, हेंदी मीडियों वाले में अगर पड़े हो तो वहां पर सु लेक बोलती थे तो शुलेक यानि कि लेक करते ना आपको उसको español कि वाहत साम क्यते है अंग्रिजों की भातसां में तो इसमें केंद्रक पाया जाता है, जो कि जिल्ली से गिरा हुआ होता है, अगर साधरवास हम समझें, तो इसमें सत्त केंद्रक के साथ जिल्ली से गिरा हुआ को सिकांग भी पाया जाता है, जब कि प्रोकेंद्रक में क्या है, जब केंद्रक ही नहीं, तो केंद्रक जिल्ली भी नहीं होगी ठीक है समय आगया और यूओक और पे क्या है केंदरक है और अच्छी तरह से बिक्सेट भी है ठिक चलिए तो चलिए सबसे बेले बात कर ले थे हैं दो कैरियो टीक के बारे में किसी जंका ली ले रहे थे हैं पहले मैं आप लोगों बता दूँ को प्रोकेरियोटिक होती है उसमें किसी भी तरह का कोई केंदरक नहीं होता है अगर केंदरक होता भी है तो वो अच्छी तरह से बिक्सित नहीं होता है बिल्कुल ना के बराबर से मान सकते हैं चलिए आई समझते हैं ये बे कोशिका होती ह जिन में केंद्रक कला केंद्रक तथा अच्छी तरह से बिक्सित कोशिकांक नहीं होते हैं किसमें आपका प्रोकेरियोटिक कोशिका में इन कोशिकां को प्रारंबिक या आर्धि कोशिकां भी कहते हैं कोकि जब जीब का निर्माड हुआ था तो सबसे पहले प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं का ही क्या हुआ था निर्माड हुआ था समझ्या गया इसका केंद्रक का पदार्थ कोशिका दिर्व में स्वतंत रूप से फैला हुआ होता है यानि कि इनके केंद्रक का पदार्थ जैसे प्रोटीन है आर एने डिन है कोशिका दिर्व के बीच सीजे संपर्क में ह नहीं पाए जाता तको इन्द्रक में चुसे का ड्रबिसे संपर्कों करती है अब जब केंद्रक है तो केंद्रक में क्या पाए जाता है RNA, DNA और protein पाए जाता है अब जब केंद्रक ही नहीं है और केंद्रक ही नहीं है तो यहाँ पर क्या होगा अब माली जी यहाँ पर है यह बाला ठिक इसमें पूरे में कोशी का द्रब है ठिक अब जब केंद्रक ही नही तो इसमें क्या जब केंद्रक की नहीं, तो इसका सीधा संपर्क किस से होता है, आपका कोशिका द्रब्ब से सीधा संपर्क होता है, RNA, DNA और प्रोटीन का, ठिक, चलिए, इनके गुर्षूत्र में हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाय जाता, जिसको हम आगे पढ़ेंगे कि गुर् प्राइबो पाईजाता है इन की कोस्का मैं कि सेवन्टी एस प्रकार के रायबोस्टां के रायबोस्टार अगा प्रमुक प्रो केरियोटिक कोश्काओं वाले जीवों के अगर बात कर लिए तो जीवाडू में ये कोश्काओं पाई जाती हैं विसाडू में ये कोश्काओं पाई जाती हैं और नील हरित या नीले हरे स्वेवालों में ये कोश्काओं पाई जाती हैं किसमें जीवाडूं म में बशाणओं में और नीले हरिस स्यवालों में ये कोशिका पाई जाती है चलिए चलिए यू कारी तकि कोशिका के बारे में बात कर लेते हैं, इसमें पूरी तरह से ब्गसित कोशिकांग केंद्रक कला होता है मैंने बताया था आप लोगों tha आप को कि इसमें पूरी से विक्सित होता है इसमें 80S प्रिकार के राइबुसम्स पाए जाते हैं 80S टाइप है यह राइबुसम्स का 80S प्रिकार के राइबुसम्स पाए जाते हैं इनके केंद्रक के पदास जैसे कि आपका प्रोटीन केंद्रक है यह आपका केंद्रक है यह पूरा केंद्रक है कोश्का का केंद्रक है यह आपका केंद्रक है और यहाँ पर भी आप देख से केंद्रक है यहाँ पर ठिक तो केंद्रक में क्या है मैंने बताया है कि इसके केंद्रक में क्या पाई और ये मेरे प्रोटीन और ये मेरा आपका डियने और ये आरेने ये तीनों क्या हैं बच्चे हैं मेरे और ये मैंने क्या कर दिया एक गेरा बना दिया जिसको हमने केंद्रक के चार ओर क्या है ये कोशिका दिरब पर फैला हुआ है इस तरह से इस तरह से इस तरह से अब क्या ह है कि आपको क्या करनी है प्रोटीन से बात करनी है तो किस से पहले बात करनी हूंगे आप किस से बात करेंगे आपको केंद्रक से टकराना पड़ेगा तो क्या है किसके संपर्क में आप केंद्रक के संपर्क में प्रोटीन से सीज़े संपर्क में नहीं है समझ्या गया चलिए तो मैंने फिरसे बहुत बोल दे रहा हूं उनकपअधकर के पतार जैसे प्रोटीन अर ऩकुछका है uniform कि शुंपर्क मुने बल्कि केंदर के संपर्क में होते हैं इनके गुर्थ सूत्र में histone protein पाया जाता है फिरसे में बोल दे रहा हूं इनके protein makes histone protein पाया जाता है यानि कि यू केरियोटिक कोशिकाएं किन किन में पाई जाती है नील हरी सेवालों को छोड़ कर बाकि जितने सेवाल होते हैं उसमें यू केरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती है पिर पौधों में आपकी यू केरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती है चलिए समझते हैं कोशिका की सन रचना के बारे में कोशिगा की सन रचना के बारे में आए देखते हैं इसकी किस तरह सन रचना होती है हुआ क्या था कि 1932 में जर्मनी के दो बैग्यानिक थे जिनका नाम था एक का नाम रसका दिस दूसरे का नाम नौल क्या नाम था रसका और नौल तो रसका और नौल है 1932 में एक अविस्कार किया जिसको हमने कहा इलेक्ट्रों सूच में दर्सी का मतलब यह था कि इस से यानि कि इलेक्ट्रों सूच दर्सी से किसी भी बस तुका या किसी भी चीज का आतार एक से दो लाख गुना बड़ा देखा जा सकता था तो जब कोई इसका जब अविस्कार हो गया तो इन्होंने क्या किया कि सबसे बड़िया चीज देखी इन्होंने क्या देखा सबसे पहले इनने नहीं देखा और पी कई लोग थे क्या हुआ कि सूच मर्दर्सी से कोशिका को जब देखा तो उसमें क्या हुआ संरचना हमें दिखाई पड़ गया, इस से पहले क्या था कि कोशिखा के बारे में जानकारी तो थी लेकिन, इतना बड़ा नहीं देख पा रहे थे, कि हम उसके अलग-अलग Еще को देख से घजक हैं अच्छी तरह से, और उसका हम एक अच्छा सा विवाजन कर सके, यानि कि उसको एक अच्छा सा उसका बरगी कर सके हैं लेकिन जब इलेक्ट्रों की खोज उगई तो कोशिका को एक से दो लाख गुना बढ़ा करके देखा गया और उसमें कुछ उसकी जुछ कोशिका की संनत्ना देखी और उस संनत्ना के आदार पर उसके कई सारे अंग उसमें प्रानवरों में होती है कोशिका जिल्ली और आपकी पेड़ पहुदों की होती है कोशिका वित्ती ठीक तो कोशिका विल्ली या सेल वाल वो कोशिका वित्ती है सेल वाल दूसरा होता है प्लाजमा जिल्ली या द्रभी कला तीसरा होता है जीव द्रभ या जीव कला या से जूम करके दिखा दीता हूं पहले तो आपको यहाँ पर आपको दिख रहा हो को माय टूक ओंडिया जिसको एक एक करके समझेंगे कोशिका दिरब्द यानि कि पूरी कुछिका में जो फैला हुआ है उसको दिरब्द कहते हैं लेंड का यहाँ पर आप देख सकते हैं यह अ हारक केंद्र आपका इसके बारे में हम इसमें बात करने वाले हैं केंद्र यहाँ पर आप देख सकते हैं यह कोशिका के बीच बालावा केंद्र कहलाता है केंद्र केंद्र के अंदर भी एक छोटा जवाग होता है जो सेंटर पर होता है उसको हम केंद्र का कहते हैं ठीक इस हुए इसके बारे में बात करेंगे के लिव कोई के लिव ऑपा कते हैं फेंश कंदेन सब्सक्राइब के बारे में को सुधी जो ढोट में में खोषिक जो चीव आपका पेड़ पॉदो की कुःसब्ष का में serious कि हुती है की कोशिकां पाई जाती है जबकि जीव जन्तुओं की कोशिकां में यह देखने को नहीं मिलता तो इस तरह से सभी पेड़ पौद है सभी जीमाडू और नील हरे सेवालों की कोशिकां में कोशिका वित्ती पाई जाती है सेवालों के बारे मैंने क्या बताए था कि सेवालों म में आपकी कोशिका जिल्ली पाई जाती है बाकी जो सहवार होते हैं उसमें कोशिका जिल्ली पाई जाती है यानि कि जिसमें कोशिका समझाए गया ना चलिए तो कोशिका वित्ती जो होती है वह सहलू लोजकी बनी होती है कोशिका वित्ती का मुख्यकार कोशिका दिरभी तत बनाए रखने में भी मदद करता है कि इसकी जो पादप होते हैं यानि पीड़ पॉद्यों की जो कोशिका होती है उनकी कोशिकाओं की एक निश्यताक्रती बनाए रखने में मदद करता है क्योंकि ये बाहरी आवरण होता है ये कोशिका है पूरा ये ये बाहरा जो बाहरी ज इसकी है आपका ये इस वाली तो ये क्या कर रहा है पूरी कोशिका को एक आक्रती दे रहा है इससे क्या रहता है कोशिका का एक निश्चित आक्रती बनी रहती है इसकी संद्चना तता रसायनेक संगठन अलग अलग होते हैं जैसे कि सेवालों में तता हरे पेड़ों की कोशि कोशिका वित्ति होती है वो सेलूलोज की बनी होती है जब कि जीवानों की जो कोशिका वित्ति होती है वो पेप्टो पेप्टाई पेप्टाई डो ग्लाइकेन यानि कि पेप्टाई डो ग्लाइकेन से बना होता है जब कि कवकों की कोशिका जो होती है कोशिका वित्ति होती ह वो है काइटें से बनी होती है मैंने क्या बताया जो आपकी कोश्का वित्ती होती है उसकी संद्चना तथा संगठन अलग-अलग होता है जैसे कि सेवालों में तथा हरे पेड़ पौदों की जो कोश्का होती है उसकी जो कोश्का वित्ती होती है वो है आपके किस से बनी होती है सेलीलूस से बनी होती है जबकि जीवानों की जो कुछ का वित्ति होती है वो पेप्टाई डोगलाइकेन से बनी होती है जबकि कवकों की जो कुछ का वित्ति होती है वो है आपके काईटें से बनी होती है फिर से बोलते दावं जो कोशिका वित्ति होती है वो अलग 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 हुट कि कब कोफिका क्यों की होती है काइइन की बनी हुइ होती है चलिकोशिका जिल्ली के मत कर लेते हैं कोशिका जिल्ली कोशिका कला या सेल मेंब्रेन के बारे में तो यह देखते हैं मैंने क्या बताया था कि कोशिका की सबसे पहारी परत को हम क्या कहते हैं कोशिका जिल्ली कहते हैं यह मैं देखा दूँ यह आपकी पूरी कोशिका कोशिका की सबसे लास्ट की जो भित्ती कहते हैं मैं पर से बता जिता हूँ कि जो कोश्का होती है मान लिजे कोश्का है ये दो कोश्का है मान लिजे ये जो आखरी परत है ये वाली ये मान लिजे जीव जंतुओं की है और ये आपकी पेड़ पौदों की यही आखरी परत जो है पेड़ पौदों में आपक की वाल के नाम से यान की सेल वाल या बित्ति के नाम से जानते हैं इसको और यह जीव जनतु कोशिका में इसको जिली या कोशिका कला या सेल मेंब्रेन के नाम से जानते हैं चीज भई होती है उसका जो तत्त होता है ठोड़ा बदल जाता है ठीक है बस यह कोशिका के चारो औ एक परत के रूप में होती है If you can do why single kuh जूंद यहाँ पर आप चारो врем परत लिए हैं यह को चै сторों और को पाले रूप में पहले हुती है तो यह जन्तूंता फिर पौदनों में पाई जाती आती है जैसे कि मीने आप लोग symuk processing होती है उसकी आखरी जो bottles होती है उसको हम जीव जन्तों की कोश्का में हम कोश्का वित्ति कहते हैं और पेड़ पौदों की में हम इसको क्या कहते है कोश्का वित्ति कहते हैं वित्ति आपकी मैंने बताया विता कि पेड़ पौदों की वित्ति से बनी होती है आपकी जीवाणों की प्रोटीन तथा बसा से बनी होई होती है इसमें कुछ कार्बोहाइडरेट की मात्रा भी होते है या कर्बोहाइडरेट भी मौजूद होता है कोष्ट का जली है या कोष्ट का कला या कोष्ट मेंब्रेन इसको हम कहते हैं इसे के बारे मीं बात हो रही है चली समझते हैं यहे बहुत पतली होती है लचली होती है और अर्ध पारगम में होती है अ Usedbody पारगम मतलब कुछ चीज़ा आ सकते हैं और कुछ चीज़ा जा सकते हैं सब चीज़ तो मैंने क्या पताया यह जिली बहुत पतली बहुत लचीली और अर्ध पारिगम में होती जो की जरूरी पदार्थ को अंदर और बाहर जाने देता है इस प्रिक्रिया को चैनात्म क्या ह debate कहते हैं अब चैनात्म भी बैश थे तब आपका वहां पर चैन हुआ और आपने वहां पर क्या किया आपने एक्जाम देने के बाइब आप चैन हो गए क्या हुआ चैनात्मक क्या हुआ पारगमिता है यानि कि चैन करने के बाद है यानि कि हमने आपका जैन किया हमने चैन किया आपका अब यह नहीं वो फुल वाल दी पार्टी और उसको यादा पार्टी की नाम से ज्दा धेमगा जाता है तो कि उसमें एक ही जात के सारे पार्टी में लोग होते हैं एक ही जात के पूरे विवाग में लगा लिए जाते हैं ये जातवाद बहुत हावी था आज से कुछ दो-तीन साल पहले जातवाद इतना हावी था उत्तर प्रदेस नामक इस राज्य में कि उल्टी आती थी इस उत लेकिन कूस गां में क्या होता है? यह जातवाद नहीं करता है बलकि क्या करता है चैनात्मा करता है, जो लायक होता है जैसे कि मान लेजिए यह आपका चीज है, अब बहार से कोई माल आ रहा है ट्रक आया यह अब क्या था हमने ट्रक यहां पर रोग लिया ट्रक में क्या माल है हमने चेक किया देखा वह यह जाने लाइक है तो चला गया अंदर कुछ का के अंदर अब देखा है ट्रक में कुछ है सचीज है जो नहीं जा पा रहा है अर्ध पारगम में है नहीं अर्ध पारगम जिल्ली है ना बाहर आता जैता रहता है पर आश्रड टिंग इस से के द्वारा ही प्रोटीन संसलेसर होता है ठीक है चलिए दूसरा समझते हैं चलिए प्लाजमें जिल्ली के बारे में बात कर लेते हैं प्लाजमें जिल्ली क्या होती है कोश्का जिल्ली के बारे में अपने बात कर दी प्ला कोश्का जिल्ली ठीक है पेड़ पौदों में से कोश्का वित्ति कहते हैं आईए इसके बाद कोश्का के अंदर क्यों बढ़ेंगे तो एक परत पाई जाएगी इसको हम कहते हैं प्लाज्मा जिल्ली प्लाज्मा जिल्ली के बाद क्या होता है आपका कोश्का दिर्ब सुरू ह हो गया यह ठीक है प्लाजमा जिल्ली के बाद आपका कुष्ट का जिल्ली है वहीं इधर आते हैं पेर पौदों कुष्ट का में देख लेते हैं पेर पौदों की कुष्ट का जो होती है लास्ट कुष्ट का वित्ति कहते हैं आखरी जो होता है इसके बाद एक और परत पाई जाती है अलकी सी होती है पतली सी इसको कहते हैं प्लाज्मा जिल्ली आये समझते हैं इसको अब यह कोश्का द्रब की बाहरी सीमा बनाती है अब यह कोश्का द्रब क्या है यह मैं आप लोगों को दिखा तो यह है आपकी पूरी कोश्का कोश्का में यह आखिरी परत है इसको को हम कहते हैं कोश्च का जिल्ली के अंदर जो माल वरा हुआ है जो द्रब पदात है उसको हम कहते हैं कोश्च का द्रब तो कोश्च का द्रब जहां पर खत्म होता है कोश्च का द्रब जहां पर खत्म होता है उसको हम कहते हैं प्लाज्मा जिल्ली तो यह कोश्च का द्रब की आकरी सीमा या बाहरी सीमा मनाता है इसके बाद आपकी कोशिका जिल्ली सुरू हो जाती है ठीक है वहीं अगर बात की जाए जन्तु कोशिका में उसके बारे में भी हम भी बात करेंगे जली समझते हैं मैं फिर से बोल देता हूँ यह जो प्लाजमा जिल्ली होती है कोशिका द जित्ती जो होती है उसके बाद पाई आती है जवकि जन्तों की कोशिका में है जो कोशिका जिल्ली की सीमा होती है याकर कोशिका जिल्ली होती है उससे पहले ही एक परत होती है याकर उससे पहले ही एक छोटी सी जिल्ली होती है जो कि कोशिका दिरब उसके बाद कोशिका दिर यह बहुता है। यह भी चैनात्मक पारिगमिता करता है यानि कि कोशिकाऊ में अड़ों तथा आइनों को अंदर आने तथा जाने पर नियंतर रखता है और कोशिका दिरब्य में आइनों की सांडर्ता को बनाए रखने में भी नियंतर रखता है कैसे? जिसे मैंने इभी तोड़ी रपी established प्ताया था कि अगर किसी का किया जा रहा है तो बो जरूरत होगी तो ही हम उसको बलाएंगे तो हमें वहां पर क्या है आयन है अडू है और यहां पर क्या है क्या है अंदर आने जाने पर रोक लगाता है जैसे कुछ आयन है लग राए कि ज्यादे हो गए तो कुछी का प्लाज्मा जिल्ली मैं नहीं पर उन्हां कर लएक है चलिए छीव द्रबह बारे में बात कर लेते हैं जीव द्रबह या या प्लोड प्लिटो पलास्म के बारे में आई समझते हैं हम फ लिए नमक, ऊन्होंने वुझे होनेंवाली सभी जयविक किरियां दिफ में ही पूरी होती है जो कोशिका जि Cover with कुषका क조 होती है मालीजी ये पूरी कोशिका है कोशिका के अंदर मोझिध दम को हम ज्यव पूरी कोशिका में मुझूद रब को हम जीव रब केहते हैं जीव का नाम रखने वाले बैग्यानिक का नाम पुरकिंजय था किसे ने ले लेता तो दो भागों में बांटा है एक जीव दरव के दो भाग में सकते हैं जीव दरव का बैवाग जो केंद्र के अंदर होता है उसको केंद्र रभ यह निकलो प्लाज्म कहते हैं यह मैं फिर से बता का कोशल्ग है मैं जूम कर देता हुगा तोड़ा और ऐसे लगए यह पूरे में क्या फैला हुआ है माल फैला हुआ है यानि कि द्रब पदार्थ फैला है उसको हम जीव द्रब कहते हैं अब जीव द्रब को दो भागों में मार दिया किसने जो भी है हमें उनके बाद में जानकर नहीं दिनी इसको दो भागों मार दिया जो केंद्र यह भाग ह जो केंद्रक है इसमें पाये जाने वाला जीव द्रब क्या कहलाता है केंद्रक द्रब और जीव द्रब को छोड़कर वो केंद्रक द्रब को छोड़कर यानि केंद्रक बाला जो जीव द्रब है उसको हम कोशिका द्रब कहते हैं दोनों को सम्मिलत रूप से क्या कहते हैं कोश कोशिका द्रब की अगर बात आती है तो क्या बोलेंगे हम कोशिका द्रब आपका केंद्रक के बाहर फैले हुए द्रब को कोशिका द्रब कहते हैं केंद्रक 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 केंद्र कोश का में पाए जाने वाले द्रब को जीव द्रब कहते हैं कोश का द्रब क्या होता है कोश के इंद्रब को छोड़ कर के बाहर वाला जितना भी जीव द्रब है उसको हम की कोश का द्रब कहते हैं के अंदर के अंदर पाए जाने वाला जो द्रब है उसको हम के इंद्रब कहत कहते हैं या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कोशिका जिल्ली के समस्त पदार्द को जीव दरब कहा जाता है समझा गया कोशिका जिल्ली है ये है आपकी कोशिका जिल्ली मैं आपको कोशिका जिल्ली ले चलता हूँ ये कोशिका जिल्ली के अंदर का जितना भी पदार्द से उसको जीब दरब कहते हैं इसको मैंने ऐसे भी बताया है कि आपका केंदरक दरब पिलस कोशिका दरब को मिलाकर जीब दरब कहा जाता है जितने भी तरह से आपको confusion पैदा करना है कर लो जो confusion होते हैं उनको दूर करके अगर पढ़ लिया तो हमें गवराट नहीं होगी गवराट जो होती है कि वही अकाइटोफलाज्म क्या होता है साइटोफलाज्म क्या होता है यह निकलोफलाज्म क्या होता है यह क्या होता है अब वह होता तो है उनके बीच का भाग क्या होता यह कर देता है इसलिए मैंने यहाँ पर इस तरह से आप लोगों को बता दिया चलिए आई चीब दरब की विजिस्ता के बारे में बात करेंगे क्योंकि इंपर्टेंट है तो हलकी सी जनकारी ले ले लेते हैं आई समझते हैं बहुत यह गुड़ पहले देखते हैं यह रंग ही अर्ध पार्दर्स तक तथा अर्ध तरल पदार्थ हुता है अर्ध मतलब आधा ठी पार्दर्स तक होता है जिसमें कार्वनिक पदार्थ क्या होते हैं घुले हुए होते हैं इस जीब द्रब में चीरी यानिकी ग्लूकोज यानि की सरक्रा नमक तता अनिक खनी जो लबड हैं घुले हुए होते हैं जो कि अडू या आयन के रूप में रहते हैं इस परकार के गोल को क्रेस्टली यो गोल कहते हैं क्रेस्टल मतलब आप लोगों पता ही है कड़ वगयरा होते हैं क्रेस्टल वगयरा तो उसमें क्रेस् जो होते हैं, अड़ों से बड़े होते हैं, क्योंकि ये योगिकों के रूप में जुड़ा हुआ होता है, क्योंकि मैंने आप लोगों पता है तो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक तत्मों से मिलकर बना पदार्थ क्या कहलाता है, योगिक कहलाता है, तो योगिक के जो अड़ू होते हैं थोड़े से बड़े होते हैं समझ मैं गया योग्यकों के रूप में जोड़ा होता है इसलिए इसके अड़ूं से कड़ू क्या होता है थोड़ा सा बड़ा होता है इस प्रकार के घोल को कुलाइड घोल कहते हैं किसमें जिसमें कार्वनिक पदार्स गोले हो क्रिस्टलोग कुलाइफ सौलीशन भी इसको कह जा सकता है कि इसको चीब त्रभ्य को उसमें और घ्र कुलाइफ भूल भी है ठीक तो दोनों को समयले नियुक्ति नीटिक बारें बात कर ले तो झसां有ज है और यह एक बिसकर आसानी से बदल जाते हैं णिकाइब का का जो मान लिए ये मीठा है ये पतला है वो मीठा है और ये खटा है तो खटा मीठा हो जाता है मीठा खटा हो जाता है एक जांपल है मतलब खटे मीठे नहीं होते हैं लेकिन खटा मीठा एक दूसरे बदल जाते हैं ऐसे जो सोल है कभी जैल बन जाता है जैल है कभी सोल बन ज कहते हैं कि है कि यहांपर देख सकते सोल में जो कार्वनिक अडू है Viral यह पर देख सकते हैं यह तुर कहते हैं क्या कर रहे हैं रावनी गति कहते हैं इस कि काड़ जीव रब के जो अडू होते तो यह जो होता है तरल होता है लेकिन जो जैल होता है वह गाड़ा तथा अर्थ ठोस होता है और तो तो इसमें क्या होता है कार्वनिक अडू एक दूसरे से चिपके हुए जैल होता है घोलोग जैंब करफ़े जैल के घ्ल गटेल में नसे से चिपके हुए होता है ठीक है चले यह हो गया भाती गुट आई संदी है रसायनी कोडों के बारे में यहां पर कोशिका कास गया करते है या करती कोशिका यह इस तरह सी घ्य करेंदर लोग गई लगा अन्टत आप देम देख पा है चलिए देखते हैं रशायनी कोड़ के बारे है। रशायनी दरब के बारे में बात alcanz करेंगे आगिसे लगारे मात हो रही है जीव दरब में फिर से लीजें कराई टू क्या शेयर दिरब होता है है यह पूरी कोशी का में जो भी द्रब रहोता है उसको जीगर कहते हैं तर्वल पदाष जो होता है इसको जीगर क случа t+, को जीप थर्फ के समझे हैं तरुन समय गचांटैंग है को मफ धर सी हिसिके में लगबक टीस से जादे तत्व judgement है जिन्द में कुछ प्रमों के उनके बारे में हम बात कर लेते हैं तो यह चे कर्में की पर सेंट ते यह कार्विनिक पदार्थ है कार्वन की बात की जाए चो कार्वन जो है 20 परसेंट है यह पूरी दुनिया जानती होगी यह कार्वन जो होता है एक कार्विनिक पदार्थ हो गया हाइड्रोजन की बात की जाए चो दस पर सेंट है यह कार्विनिक पदार्थ है नाइट्रोजन यॉसको योग्य कहते है ठीक है फिर से मोड़ें दो या दो से अधेक तथ अभ me माइल लेसे यह आई्टरूजन यह ओक्सीजन है आईटर्जन प्सफीजन मिलकर क्या बढना जयल बन गया एस तो बना इस तरह से यह क्या वह नधी योगिक बना चल क्या है एक हूवि State एक तत्व को यह समझते हैं तो यह पात करते हैं यह कि बात करते हैं यह जल की बात की जाए तो सबस्इब से 90 पर सिए ढइल गार्ध में इस्मनी चीविठेब में हाप लों की बात कि इथ दोष आни की बात की जाए तो यह सकता है आपकी बात की जाए तो एकक पर्सेंट को सकता है आयाने की बात forward तो 0.7% आरेनी होता है DNA की बात की जाए तो 0.4% तक DNA हो सकता है अकारवनिक लबड की बात की जाए तो 0.1% तक आपका कारवनिक लबड होते हैं एक आप फिर से रिविजिन करा दूं जल आपका 65 से लेकर 90 ठीक है प्रोटीन कितना है आपका 10 से 20 क्या है ये कार्वनिक पतार् यहां पर एक होता है के इंद्रब के बाहर का जितना भी द्रब होता है उसको हम कोशिका द्रब कहते हैं समझ में आ गया पूरी जिայ वहार क्या भाव रया में आधने कोशिका लाव में utan pee कोशिका की कितने हैं से इसी कोशिका की मातरा थाई है इसमें एंजायमों की मातरा कुछ AHC होती है एंगा कि मातरा को इस में कोषकाहओं के बहुत से घटक होते हैं दिर बहुत सारे होते हैं जिन बहुत सारे Гटक हो गया के लाइन मैट्कंड्रि यह यह हैं अंघ जैसे कि अनुरांघ थिसन देख न तो छी जुँए के मठेर्य घ्जान व तो को सुझ ना टेच के के दर्च के बारेम किया लेते हैं के इंद्रक क्या होता है फिर से एक आपरा ईयर्जिन कहते हौं ये बंड़ Um मैं आपको यसी दिखाऊं यह माली जूकुष्का के बीच बाला भाग केंद्रक का की उपरी जो सबसे उपरी जो पढ़ाते हैं उसको हम कोश्का जिल्लिक एक टिक शेली समस्ती आगे केंद्रक के बारे बात करते हैं, रॉबर्ट ब्राउण ने 1831 में केंद्र की खोज기 ते एक प्यागानिक दे जिनका था रॉबर्ट ब्राउण ने 1831 में ठीक, जो केंद्रक होता है, सभी यू-केरियोटिक जीवों की कोशिकाओं में एक अंडाकार या का है गूलाकार रचना होती है जिसको हम केंद्रक कहते हैं मान लीजे ये उकेरियोटिक कोशिका है इसमें ये कोशिका है कोशिका का जो बीच वाला भाग है ये गूल ये अंडाकार आकार में है इसको हम केंद्रक कहते हैं ठीक है केंद्रक को अगर हम पर केंद्रक रखा हुआ है ठीक है तो यह है कोशिका का सबसे महतुट भाग होता इक उनसा केंद्रक सबसे महतूट भाग होता है इस महतुट नहीं को करने सकते हैं केंद्रक कला केंद्रक कला जिस तरह से आपकी कोशिका होती है कोशिका की जो आखरी परत होती है उसको कोशिका जिल्ली कहते हैं उसी तरह से जो आपका केंद्रक होता है केंद्रक की जो आखरी जिल्ली आखरी परत होती है उसको हम केंद्रक जिल्ली कहते हैं केंद्रक जिल्ल है वो लिपाफा से गिरी हुई हुए होती है उस तरह से आप मौने ये चिठी है कि की तरह है ये एक लिफाफिस रखी हुई है तो सबसे लाच nibesip करला है की केंद्रक जर्ली कोशिका की लाजपरत की केंद्रक जिल्ली कोशिका की लाजपरत कोशिका जिल्ली कोशिका जिल्ली यहाँ पर आप देख सकते हैं कोशिका जिल्ली यह है केंद्रक जिल्ली ठीक है अगर मैं इसमें भी दिखाऊ आप लोगों को तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह आखरी परत कोशिका जिल्ली की कोछका मैं किंद्रक में जाएंगे केंद्रक की जो आखिरी परत हैं आपर जो वाइट वाइट देख रहे हैं यह जागी केंद रख जली चलिए दूसरा ने है केंद्रक दरब इसको हम nuclear त्ष कुंसा हो गया के द्रब को हम केंद्रक द्रब कहते हैं और जो केंद्रक द्रब के अलाबा जो बचा द्रब होता उसको हम कोश्का द्रब कहते हैं ठीक है तो केंद्रक द्रब या नुक्लियर शेप या केंद्रक रस्क ठीक दूसरा तीसरा है केंद्र का चौता है आपका क्रोमेटे दागें चलिए चलिए केंद्रक जिल्ली के बारे मात कर लेते हैं केंद्रक जिल्ली केंद्रक कला के आइए दिखाता हूं में आपको यह कोश्का के बीच वाले भाग को हम कहते हैं केंद्रक के ऊपर जो आपर चला होता है या जो परत होती है उसको हम कहते हैं केंद्रक कला या केंद् दोहरी होती है, यह केंद्रक के चार और एक परत के रूप में फैली हुई होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह केंद्रक के चार और एक परत के रूप में है, फैली हुई है, जिस तरह से यह पूरी कोशिका के चार और कोशिका जिल्ली फैली होती है, उसी तरह से जो लाइपो प्रोटीन से बनिऊ ही होती है ठीक है यह सिर्फ यू केरियोटिक कोशिकाओं में ही मौजूद होती है या इसको हम कैसे कह सकते हैं कि यू केरियोटिक जीव होते हैं उन्हें के अंदर ही यह केंद्रक कला मौजूद होती है ठीक है क्योंकि जो प्रोकुरियोटिक को कोशिका होती है या काई पाया नहीं जाता यानी केंद्रक नहीं पाया जाता उसमें जो केंद्रक दिरब भी नहीं पाया जाता यानि कि अविक्सिट होता है उसका कोई मतलब भी नहीं बनता हैं इसीधी स satisf वात है अगर हम पड़स say वे पड़स में नहीं मा लीज़े में बाइक खरीदने जाता हूं और बाइक लेने जाता हूं तो बाइक खरीदगा भाई वो जो चलती होगी बैठूंगा और स्टर्ट करूँगा और मुझे दिलली पिछोड के आईगे लेकिन अब मैं आपसे कहूँ कि भाई साब बाइक तो दिलबादूगा लेकिन अब इक्सित बाइक होगी अब उसमें टायर रही पिवर ट्यूब नहीं इस्टेंट नहीं बैट्ड नहीं इसमें कुछ में केंद्रक नहीं पाया जाता अगर पाया भी जाता है तो वो न के बराबर होता है यानि कि अब एक्सित होता है ठीक है तो सीधी बात यह है कि किसे पॉर्ट सर्फ यू केरियोटी कोशिकाओं में ही केंद्रक मौजूद होता है ठीक है प्लाजमा जिल्ली की तरह यह भी जो प्लाजमा जिल्ली मैंने आपने बताया था कि प्लाजमा जिल्ली जो है चैनात्मक पारगम करता है यानि कि मैंने बताया था कि चैनात्मक होता है कि किसी का भी चैन क करके अंदर बाहर करना है मुझे लग रहा है कि मेरा आई-एस में सेलेक्षिन हो गया हो मेरी हरकते हैं आई-एस JSI नहीं तो मेरा क्या है मुझे बाहर कर दिया गया अब कोई ब्यक्ति वहार खण आ आ है उसको क्या छोटे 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 छेद होते हैं जिससे माल का क्या होता है लेन देन होता है यानि कि लेन का मतलब लेना और देन का मतलब देना यानि कि जो माल है या जो अडू है जो कड़ है वो आते हैं और जाते इसी तरह से इनका चलता रहता है या फिर इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि यह केंद्रक तथा कोशिका द्रब के बीच पदार्तों का लेंदिन करता है अब केंद्रक को कोशिका द्रब क्या से हो गया अब यह आपका केंद्रक ठीक अब यहां पर यह केंद्रक के बारबाला जो द्रब क्या कहलाता है कि केंद्रक द्रब कहल या नूक्लियर मेंब्रेन या सेल कोट भी हम कह देते हैं फिर से मैं बोल देता हूं केंद्रक द्रब को बहुत सरी केंद्रक जिल्ली को केंद्रक कला या नूक्लियर मेंब्रेन या सेल कोट भी इसको हम कहते हैं चलिए दूसरा देखते हैं केंद्रक द्रब केंद्रक जिल्ली उसको हम कोशिका द्रब कहते हैं, तो हम कब बात कर रहे हैं किसके बारे में, केंद्रक द्रब के बारे में, आये समझते हैं, केंद्रक द्रब या नुकलियर से, या केंद्रक रस, ठिक, आये समझते हैं, केंद्रक के अंदर पार दर्सी, तरल पदार्थ वरा होता है, यह आप प्रोटीन के छोटे छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-चोडे कड़ से बना होता है इसको यह हम केंद्रक दिरब के अंदर क्रोमिटेन धागे केंद्र का रायवोसॉम्स आ रने इस तरह के कुछ तत्व पाये जाते हैं फिर से बोल देता हूँ जो केंद्रक दिर्ब है उसके अंदर आपका केंद्र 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 केंद चलिए आगे बात करते हैं इसमें एक चीज रह गई इसके अलाबा यानि की केंद्रिका क्रोमेटन दागे आरेने राइवो सॉम्स के अलाबा इसमें कुछ एंजाइम्स भी मौजूद होते हैं एंजाइम्स होते हैं जब वाइल चैमिस्ट्री पढ़ेंगे तो उसमें मिल रहे हैं इससे मुझे कॲिस नहीं मिल रहा है मैं सोचता हूँ आपको ज्यादा से जादा लाब मिले हैरेक चीज कुलुज siqyakabhi को एक्ताम आखिया बंद करें हर एक चीज आप मह handling कि यहां पर होती है यहां पर होती है इस तरह से इस लिए मैं बहूल रहा हूं मुझे को यहां से फायदा नहीं है मैं स्रिफ चाहता हूं आप लोगों कबला को कि कि आप लोगों तो कोई बढ़िया चीछ पहुंच जाए तो आप कहेंगे हाँ लॉंडे ने कुछ दिया है ठीक है यह बस यह मेरा तरीका है जिसको अच्छा लगे उसके लिए हमेसा में धन्यवाद करता हूँ चली देखते हैं केंद्र का मैंने फिर से बोल दे रहा हूं मैं कि थी लेकिन इसका नाम नहीं समझ में आ रहा हूं कि भाइया इसका नाम क्या रखें फिर में पहुंचा उस समय मेरे दो-तीन जनम हो चुके हैं, 2-3 क्या मैं मुझे तो याद नहीं है, मिरे करीच टीस चालिस जनम हो चुके हैं, मुझे उन चीज़ों की याद नाम दिया नूक्लीos नाम दिया नूक्लियोलिस नूक्लियोलस्चित तो चैंक चैंद्र के अंदर एक या दो केंद्र का हो सकती है यानि कि एक तो होती ही होती है कभी-कभी दो भी हो जाती है ठीक है? तो गबराने वाली बात नहीं है कि अरे भाईया ये क्या होगी है? ठीक है चली देखते है केंद्र का पर कोई भी जिल्ली नहीं होती है जिल्ली किसके उपर होती है केंदर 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 के तो केंदरका कहां से होगी तो फिर से बोल दे रहाँ केंदरक और केंदरका हैं मौझूद नहीं होती है केंदरका में 85% यानि की 85% पर्षेंट प्रोटीन होता है 10% आपका RNA होता है और 5% DNA होता है यह पर लेखा है केंद्रिका में 50% प्रोटीन 10% आर एने और 5 परसेंट डियाए होता है ठीक है चलिये चलिए ग्रोमेटन तथा गुर सूत के बारे बात करते हैं तो मैंने आप लोग बता आता कि यह आप की माण लीजिए कुश्का के अंदर केंद्र केंदर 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 के करो मेर्ट हो गया चिर्ली हो गया चेदस हित्र ही होगया श्रहscreen क्विक संसरय से इसके बाद इस कुछ और भी चीज़ में होती है उसको तो केंडर रग में दागे लुका र्धार यहाँ पर आप देख सकते हैं यह धागे नुमा ऐस तरह से ऐसे करके इस तरह से इस तरह से ऐसे करके लगता ऐसा है लिकर ऐसा होता नहीं है ठीक है तो केंद्रक में केंद्रक द्रम में धागे नुमा पदार्थ जाल के समान एक दूसरे के ऊपर फैला कर क्या करते हैं आकरती बना लेते हैं यह जाल के समान दिखाई देता है लेकिन यह बास्तिविक जाल नहीं होता क्योंकि हर क्रोमेटिन धागे का सिरा हर क्रोमेटिन धागे का सिरा जो होता है वह है अलग-अलग होता है यानि कि जो धागे होते हैं वो एक दूसरे से जुड़े नहीं होते बलकि वो अलग-अलग होते हैं यह क्रोमिर्टन जो धागा होता है उस में अलग-अलग उन में थोड़ा-थोड़ा क्या होता है ये धागे nucleos protein होते हैं जो की nucleos protein होते हैं बनता है, युणधा एंधागे में पिर से बोल देता हूं, जब कोशी का विवाजन होता है, तो यह क्लूमेट दागे एक दूसरे से, क्या होते हैं? अलग हो जाते हैं, युणी होती है, तो सुकुर चोटे तथा मोटे हो जाते हैं, और जब यह सुकुड on, चोटे और मोटे हो जाते हैं तो इनी धागों को हम क्या कहते हैं गुर्ण सूत्र कहते हैं फिर से बोल दे रहा हूं कि यह खोती है आपकी के मैं फिर से बता दे रहा हूं कोश्का के अंदर केंदर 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 आपका क्रोमिटन धागे मैंने बताया जब कोश्का का बेवाजन होता है, तो क्रोमिटिन धागे क्या होते हैं, अलग जब होते हैं, तो सिकुड कर छोटे और मोटे हो जाते हैं, जब ये सिकुड कर छोटे और मोटे हो जाते हैं, तो इनी धागों को हम गुर्सूत्र कहते हैं, तो सीधा सा मतलब यह हुआ, कि केंद्रिका का निर् गुर्शूत्रों से होता है समझ में आ गया गुर्शूत्र के बारे में हलकास देखते हैं जब कोशिका का बेभाजन होता है मैंने बताया जब कोशिका का बेभाजन होता है तो क्रोमेटिन जुद्जाल होता है वो संगनित हो जाता है बाहक मतलब भेजने वाला यानि कि एक ब्यक्ति से या एक कोशिका से दूसरी कोशिका में अनुवांसिक लक्षणों का आदान फिर्दान करता कौन है आपका गुर्सूत्र करता है ठीक है तो गुर्सूत्र को अनुवांसिक लक्षणों का बाहक माना जाता है सबसे पहले बा कि थी लेकिन खोश तो कर दी लेकिन शमझमे नहीं आ चनłe दी तो फिर भाल्ड वाइल्ड यह से इत्यास कार्ट नहीं लिखते हैं ये बात अलग है लेकिन मेरा के मानना है ये बात अलग है ठीक है टो अठारजसों नवासी में वाल्डेएर nic इसको गुर्षूत्र या क्रुम सूंब कहा ठीक है परतिय गुर्षूत्र जो भता है जानी की हर गुर्षूत्र जो भता है DNA DNA और मैंत्रिक्स का बना होता है फिर से आप लोगं पता दूं कि ये चैन्जर के पाहते हैं कुस्त का वीवाजन जब होता है तो इनके जो धागे होते हैं सुकड कर छोटे और मोटे हो जाते हैं तब इनको हम घुर्सूत केते हैं जो घुर्सूत्र होते हैं वह डि e n a और मेत्रिक से बने होते हैं यह आपका matrix और DNA के द्वारा बना हुआ होता है यह गुरसूत्र की पूरी आकरती है इस तरह से होता है क्रोमियोटिन होता है क्रोमियोटिन डिन तथा हिस्टोन प्रोटीन का बना होता है फिर से में बोल दे रहा हूं क्रोमियोटिन डिन तथा हिस्टोन प्रोटीन का बना होता है लेकिन जो गुर्सूत्र होता है गोकाय का बना होता है डिन तथा मैट्रिक्स का बना हुआ होता है चलिए गुर्षूत्र में अनुवांसिक गुड़ होते हैं जो माता पिता से या जनकों से अपनी संतानों में भेजे जाते हैं फिर सोल दे रहा हूं गुर्षूत्र में अनुवांसिक गुड़ होते हैं जो माता पिता से डीने अडू के द्वारा अगली संतान में भे पतनी के होंगे, तो वो किसके द्वारा गए, DNA अडू के द्वारा मेरी संतान में, या मेरा जो बेटा, बेटी, बच्चा, बच्ची, जो आप कहले हैं, उसमें चाहते हैं, किसके द्वारा, DNA अडू के द्वारा, अब ये DNA अडू कहा होता है, गुरसूत्र में, समझ में आ ग कहा हैं भाईया सामने बैठा हूँ ना अब ये तो बताने की जरूतर नहीं है ना चलिए आगे समझते हैं मैंने क्या बताया DNA अड़ो में कोशिका निर्माड और संग्ठन की हर जरूरी जानकारी होती है यानि कि एक छोटा सा कड होता है उस DNA पर ही सारी जानकारी होती है पू किस तरह से क्या होना है कैसे होना है तो ये सारी जानकारी DNA के अंदर मौजूद होती है क्रोमोटन के DNA में यहां पर दिखा दूँ है क्रोमोटन में अपना सुंदर सा हाथ लेकर आओ बेटा आता जाना हाँ मैंने क्या बताया क्रोमोटन में क्रोमोटन के DNA में जिस जिस जग क्रोमो टिन के dna में जिस जगे पर histogram protein पाया जाता है उस इस्तान पर chromatin में माला की तरह यहां पर देख सकते हैं यह माला की तरह माला में जो होते हैं उसकी तरह उसकी तरह हैं उसकी आकृती की तरह है गोल गोल संद्चना दिखाई पड़ती है है जिसको हम क्रोमो मियर्स कहते हैं समझ में आगया क्या कहते हैं क्रोमो मियर्स कहते हैं आप क्रोमो मियर्स कहा है यहां पर आप देख सकते हैं यह है क्रोमो मियर्स माला यहां पर आप देख सकते हैं चले आजा बिटा आगे चलते हैं है लिए होता है अगया मैट्रिक्स जो होता है मैट्रिक्स अथा क्रोमिन लिए क्रोमॉर्टे इन कह नहीं जाता है पहली कर Trden ये जो उपरी परत है, इसको हम क्या कहते हैं, पहली कलका कहते हैं, मैं आपको हलकी सी जानकारी दूँँ, मैंने बताया, ये आपकी कोश्का, कोश्का के अंदर के अंदर के अंदर क्रोमोटिन, ठीक है, कुंद के अंदर क्रोमोटिन, क्रोमोटिन की जब हम बात करें, तो क्र मैं आप लोगे बताए कि उपर एक उपर क्रोम्रें को Bana आ मैटिक्स को पैली किल्क कहते है ठाट है तो जब कोशीका का विवाजण होताया तो गोड्रक focused के जो उते हैं को सूतर के ग्रम एक जिन का द्युगड़न हो जाता है कुड्यवसूतर के क्रमँस। का जाता है दुगड़न हो जाते दुगड़न का मतला फोटो कॉपी होना या डुपलीकेशन इसको कहा सकते हैं अंग्रे जी थोड़ी हमारी कमजोर है उसको मैं तयारी कर रहा हूं अच्छी करने की लेकिन जीतना आता है उतना मैं आप लोग बता दूँ डुपलीकेट बनाना यानि कि अपनी प्रती लिपी बनाना ठिक समझ में आ गया तो फिर से बोलते हैं जो कोशिका का व्यवाजन होता है तो गुड़सूत्र के क्रोमेटन का दुगड़न हो जाता है या फोटो कॉपी हो जाता है या उसके ही समान बन जाते हैं जिससे दो पुत्री क्रोमेटन य के क्रोमेटरन का दिगड़न हो जाता है यानि कि फोटो कापी बन जाती है या उसका उसी जैसे समान दो क्रोमेटरन का निर्मार होता है ठीक है जिससे जिसको जिससे दो पुत्री क्रोमेटरन बनती है जिसको डॉटर क्रोमेटरन भी कहते हैं ठीक है इसको क्या का जाता है इस इसके बाद जब गुर्षूत्र का संगनन या कंडनसेशन होता है तो दोनों क्रोमिनमेटा सुकुड कर मोटे तता छोटे हो जाते हैं और जब यह मोटे तता छोटे हो जाते हैं अब यह है क्या कहलाते हैं अर्ध गुर्षूत्र या क्रोमिनेटे क्रोमिटिड कहेंगे यानि उसे दो क्रोमी टिन का दो पुत्री क्रोमी टिन का निर्मार होता है ठिक उसको क्या कहते हैं क्रोमी ने मेटा कहते हैं ठिक है जब गुर्षूत्र का संगनन होता है तो दौनों क्रोमी ने मेटा क्या होते हैं सुकुड कर मोटे तता छोटे हो जाते हैं और अब यह क्या क्या जाने लगता है अब यह है अर्ध गुर्षूत्र या क्रोमेटिड कहा जाने लगता है ठीक है तो सीधा सा मतलब क्या हुआ क्रोमेटिड क्या होता है एक अर्ध गुर्षूत्र होता है ठीक है आगे समझते हैं तो इस तरह से जब डियने का दिगुडण हुआ है यानि कि एक स तो ये दोनों क्रोमिटेड जहां पर मिलते हैं उसको हम क्या कहते हैं सेंट्रोमियर कहते हैं उस इस्तान को हम क्या कहते हैं सेंट्रोमियर कहते हैं समझ में आ गया सेंट्रोमियर कहते हैं यानि कि ये गुर्सूत्र है और ये क्रोमिटेड जहां पर मिलते हैं तो कहां पर मिल ये दोनों यहाँ पर मिलें, क्या कहला ये, दोनों जहाँ पर मिलें, वो क्या है, सेंट्रो मेर कहला या, टिक, समझ्या गया, तो जहाँ पर सेंट्रो मेर होता है, उस इस्तान पर गुर्ण सूत्र कुछ दबा हुआ होता है, मैं फिर से दिखा दूँ, मैं एक सेकेंड, मैंने संकीडन कहते हैं ठीक है कभी कभी कुछ बिचेस प्रकार के भी गुर्सुत होते हैं जिनमें दो गुर्सुत के कुछ ऐसे प्रकार होते हैं जहां पर दो जिएक संकीडन हो जाता है तो जहां पर दूसा संकीडन होता है उसको हम दितियक संकीडन भी कहते हैं यहां पर किलमेटर जहां पर मिलें उसको सेंट्र मेर कहते हैं और जहां पर ये दौनों मिलते हैं वहां पर गुर्षूत्र कुछ दबा हुआ होता है उसको हम संकीडन कहते हैं अगर एक संकीडन है तो उसको हम दितियक संकीडन भी कहते हैं ठीक है तो कुछ गुर्षूत्र क्या होते है जब गुर्सूत्र मान लीजे पूरा है तो गुर्सूत्र का जो आखरी छेतर होता है यानि कि बिल्कुल सिरे पर क्या होता है एक गांट सी होती है यहाँ पर एक या कभी कभी दो होती है कभी तीन पर होती है तो कुछ गुर्सूत्र में सिरे पर एक या एक से अधिक गांट क की तरह क्या होता है उबहार होता है जिसको हम क्या कहते हैं सेटेलाइट बॉडी कहते हैं क्या कहते हैं सेटेलाइट बॉडी कहते हैं किसमें गुर्शूत्र में क्या होता है यह यह लास्ट वाला भाग होता है अगरभाग इसको हम कहते हैं ठीक है अगरभाग होता है जो कि क् तरीके से आपको पढ़ने को भी जाएगा कहीं टेलो मियर ठिक है जैसे कि अभी में बुक पढ़ रहा था तो तीन बुक में देखा तो एक फैरो दीप है तो एक जैगे फैरो लेखा था अब इसलिए आपको अलग लग चीजें पढ़तों लेंगे लेकिन समझना एक ही प्रक कोज़ी नहीं होना है। फित्से मैं बथा दूँ गुरशूत्र के आखे चोंटयिलो मिन्वियर कहते हैं. कि इसलिए है, देखते हैं, बात करते हैं, मैडो-कॉंड्रिया के बारे में, सुत्र करका में इसको क् corre tudo ऑफ एक हम आपwerk कोई रिखते हैं मैं कोट्रिया यह आपका में कर जाती है चिने हम माईटो क् जेने हम जितनी भी तो कोशिकाएं होती है या यूकेरिटी जीव होते हैं उनकी अंदर यूकेरिटी कोशिकाएं पाई जाती हैं उनमें उनकी कोशिकाओं में गोल या चड़के आकार में या कड़के आकार की संरचना पाई जाती है जिसको हम माईटो कॉंट्रिया कहते हैं इसकी कोज सबसे पहले क वायो प्लास्ट रखा मैं फिर से बोल दूँ कि मैटो कॉंट्रिया का खोश करने वाली ब्यक्ति कौन थे कौली कर थे इन्होंने 1880 में इसका नाम रखने वाले कौन ब्यक्ति थे 1890 में अल्ट मानने इसका नाम रखा, क्या रखा? Mitochondria नहीं रखा, क्या रखा? Burden या Vyoplast इसका नाम रखा लेकिन 1897 में इस रचना को Mitochondria कहा गया, ठिक? ये 1897 की बात है चले, आगे समझते हैं Mitochondria, Bacteria जिनको हम जीवहडू भी कहते हैं इनकी कोशकाओं को छोड़ कर बाकी सभी पौधों तथा जन्तुओं की कोशकाओं में Mitochondria मौजूद होती है फिर से मैं बोल दूँ जितने भी Eukaryotic जीवहड़ू होते हैं चाहिए पेड़ों, पौधें हो सब में क्या होता है Mitochondria मौजूद होती है उनकी कोशकाओं में लेकिन किस में मौजूद नहीं होती है Vacteria यानि की जीवाडू और नीले हरे सेवाल यानि की नील हरे सेवालों में ये Mitochondria मौजूद नहीं होती है ठीक है? यह है दो जिल्लियों के रूप में होती है यह है कौन सी mitochondria जो होती है यहाँ पर एक तो यह लास्ट वाला आपर दिख रहा होगा और यह यह एक यलो दिख रहा होगा तो यह दो जिल्ली के रूप में गिरा हुआ होता है जिसमें पहली जिल्ली जो होती है पहली जिल्ली जो होती है उसको हम बहरी जिल्ली कहते हैं जो क मतलब चिकना समझ रहा है ना फिर से बोल दूं कि यह है दो जिल्लियों के रूप में होती है जिसमें पहली जिल्ली होती है यहां पर आप देख सकते हैं यह पहली जिल्ली जो होती है इसको क्या कहते हैं बहारी जिल्ली कहते हैं जो कि कैसी होती है चिकनी या सपाट होती है कि कि माइटो कॉंड्रिया की पहली या बाहरी क्योंकि भाईया आप एक सेकंड मैं आप लोगों को अपने घर पर ले चलो ये मेरा घर पूरा ये एक जिल्ली ये बारवाली तो जिल्ली है जब आप मेरे घर में प्रवेस करेंगे तो बाहरी कौन सा होगा भाईया बाहरी नहीं होती है और ये अंदर वाली परत हो गयी जिल्ली ठीक समझया क्या तो बारी कैसी हो रही है बाहर वाली ज्जिल्ली है वह है चिकनी या कर सफाट होती है और दूसरी जो होती है उसके बारे में हम यहां बात करेंगे चली दिखते हैं मैंने क्या बता है यह है दो जलीं के रूप में हो टिए यह पहली जली जुती है सपाट या बिल्कुँ हो टीए जो की बारी जली क्यलाती है जब की दूसरी जली जो की अंदर की ओर होती है यह मेंट्रिक्स की उंगली के समान क्रष्टी जैसे रहुण होती inaugurate बसा तथा प्रोटीन से बनी हुई होती है, समझे आ गया, ठीक है, किस से बनी होती है, बसा तथा प्रोटीन से यानि फैट या कहें लिफिड, ठीक है, चेलिए, आगे समझते हैं, तो माइटो कॉंट्रिया को को सिका का पावर हाउस कहते हैं, अब क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर सभी पिरकार के खादि पदार्तों का ऑक्सी करड होता है, फिर से बोल दूँ कि जो माइटो कॉंट्रिया होती है, उसको को सिका का पावर हाउस कहते हैं, क्योंकि यहाँ सभी फिरकार के खादि परदातों का ऑक्षिकर होता है, जिस से उर्जा हमें प्राप्त होती है, यह है उर्जा ATP के रूप में हमें प्राप्त होते है, ATP मतलब Adenocene triphosphate इसका निरुमाण ADP तथा अकार्विनिक फास्वेट के संयूजन से होता है यानि कि अकार्विनिक तथा अकार्विनिक फास्वेट और किसके दोरा होता है ATP के मिलन से या संयूजन से होता है यह जो उर्जा होती है यानि कि यह जो उर्जा जो प्राप्त होती है वैं कोश्काओं कि अलग-अलग क्रियाओं को मैं काम आती है मैं फिर से बता दूँ मैंने भी शुरू बात जब की तब मैंने आप लोग बताए था कि मम्मी जब मेरी खिचली बना कर लाती है तो मैं उसको खाता हूं मुझे जब वो उर्जा पर आप थुई तो जो उर्जा पर आप थुई अब वो भाईया कहीं स्टोर तो कर नहीं दूँगा कि किसी बैटरी में जमा कर दूँँ अब उस उर्जा से मैं अपने दूसरे कारी कर सकता हूं जैसे मैं आप लोगों को पढ़ा सकता हूं मैं खाना खा सकता हूं और उसी उर्जा से खाने के लिए तो उर्जा चाहिए ना उर उसमें जो किरिया होती है उसके लिए वह इस्तमाल करती है ठीक है इस उर्जा के साथ-साथ पदार्थों का जब पूरी तरह से ऑक्सिक्रण हो जाता है तो CO2 और चल का निर्माड होता है क्योंकि जब हम लोग सांस लेते हैं तो मान लीजिए सांस ली ऑक्सिक्रण हो रहा है अंदर सरी के अंदर तो वो किरिया कर रही है सारी किरिया मैं बोल पा रहा हूं तो इसका मतलब है कि अंदर किरिया हो पा रही है ठीक है तो जब किरिया हुई अंदर काम चल रहा है तो क्या हो रहा है मैं जब बोल रहा हूं ऐसे बोला सांस ले रहा हूं तो क्या निकल रहा है क्योंकि जब आप ठंड होधी हैं तो ऐसे फूक मारा न या या हवा निकलती है गरम गरम तो उसमें क्या होता है जल की कुछ मालतरा होती है ठिक है और कार्म नगहीं चाल पाइडी ये तो यह किसके दोर्रा हो रहा है यह माइटो कौंड्रिया जो किरिया कर रहे औक्सिकेड़ हो रहा है उसमें CO2 और जल पिरापत में हो रहा है माइटो कौंड्रिया में DNA RNA राइबो सॉम्स मोजूद होता है इसलिए इसको अर्द स्वायत कोशिकांग भी कहते हैं अर्द स्वायत मतलब इसमें क्या होता है अपनी खुद की इतनी चमता है कि अन्नी जो क्या बोलते हैं उसको अन्नी जो कोशिकांग हैं उनकी आविश सकता न पड़े क्योंकि मान लीजिए मैं कोई कारी करता हूँ तो मैं एक घर में रहता हूँ मैं एक घर में रहता हूँ लेकिन मैं इतने रुपए कमाता हूँ कि अपना एक घर अलग बना सकूँ इसका मतलब यह है कि मैं अर्द स्वायत हूँ मतलब स्वायत तो हूँ आजात तो हूँ लेकिन आधा मतलब बना सकता हूँ लेकिन बिना परिवार के बिना मेरे परिवार क क allocate घर नहीं बन पाएगा घर यह दो बना लिया लेकिन उनका होना भी आवश्यक एस तरह माईड ग्रक्स जालेंगा भी होने चाहिए इस तरह की चीजा होनी चाहिए समझ मैं गया चलेए तो मैंने क्या पताया मैट्बोट्रिया में DNA RNA और राय वो स्वाइत कोश्चिकांगे भी कहते हैं को मैट्बोट्रिया की संक्या अलग-अलग कोशिकांगे अलग-अलग हो सकती है किसी में दो किसी में इस तरह की यह हो सकते हैं जैसे मैं आप लोग जूम कर दूँं यहां पर आजी बेटा अलकर सा एक सेकेंड हां जैसे मान लिजेए यह कोशिगा है इसमें 123 कोशिगां ने हैं एक इहां पर एक यहां पर और एक यहां पर ठीक है चलिए चलिए बात करते हैं लबक के बारे में या प्लास्टिड्स के बारे में आईए देखते हैं लबड तीन प्रकार के होते हैं जिन्हों हम आगे पढ़ेंगे वड़ी लबक अरित लबक और अवड़ी लबड लबक ठीक है आईए देखते हैं लबक ठिक लबक केवल पेड़ पौदों की कोशिकाओं में पाया जाता है नकी जीव जन्तूं की दिहान रहे किस में पाया जाता है सिर्फ और सिर्फ पेड़ पौदों की कोशिकाओं में ये लबक, कबक, जीवाडू, नील हरी सेवालों में और मिक्सो माई सीट्स में नहीं पाया जाता फिर से मैं मोल दूँ, सभी पॉदों में पाया जाती है लेकिन किसमें नहीं, कबक में, जीवाडूं में जिनको हम वैक्टिरिया कहते हैं, ठीक है? जी बाडूँ में और नील हरे सेवाले यानि की नीले हरे सेवालों में ये लवक नहीं पाया जाता लवक की खोज करने वाले जो बेक्टी थे उनका नाम था हैकेल कब की थी उन्होंने खोज अठारे सो पेंसट में लवक की खोज की थी कि द्वारा की गई थी हैकेल के द्वारा की गई थी लेकिन लवक सब्द किसे ने दिया लवक सब्द 1885 में सिंपर नामक बैग्यानिक ने लवक सब्द दिया था फिर से बोल दूँ कि लवक जो है खोज 1865 में हैकेल ने की थी लेकिन लवक सब्द का परियोग सबसे पहले 1885 म हैं सिंपर नामक बैग्यानिक ने किया था ठीक है लवक की बात की जाए तो लवक तीं पृकार के होते हैं हरित लवक क्लोरो प्लास्ट कहते हैं ये हरे रंग के लवक होते है ढूबारी लवक याज़िक लवक यानि लबक एक दूसरे में भी बदल सकते हैं यानि कि हरा है बो सरी हरित लबक है तो अवर्डी लबक में बदल सकता है बड़ी लबक है तो हरित लबक में बदल सकता है यानि कि एक दूसरे में convert हो सकते हैं लाल पीला हो सकता है लाल हरा भी हो सकता है और हरा लाल भी हो सकता है तो आईए कि यह कैसे हो जाता आईए मैं आप लोगों बता दूँ मैंने क्या बताया कि जो वर्डी लबक होते हैं या जो प्लास्टिड होते हैं वो एक दूसरे में बदल सकते हैं जैसे कि हरे रंग का जब टमाटर होता है क्योंकि आप लोगों ने पीड़ों पे नहीं देखें तो मैं आपने दिखा दूँ जब टमाटर होता है तो हरे रंग का होता है तो जब यह रंग का टमाटर होता है तो इसमें क्लोरोप्लास्ट होता है लेकिन जब टमाटर धी में धी में पकने की तरह DNA, RNA और राइवोसॉम्स मौजूद होते हैं इसलिए हरत लबक को भी अर्द स्वायत कोशिकांग कहा जाता है तो कि मैंने बताया था जब मैंटो कॉंट्रिया के बारे में बताया तब मैंने बताया था कि किसी भी कोश्का में एक से दो या दो से तीन भी मैंटो कॉंट्रिया हो सकती है और मैंटो कॉंट्रिया में RNA और राइवोसॉम्स मौजूद होते हैं चलिए आगे समझते हैं अ सबसे पहला हमें बात करेंगे हर्ट लभक के बारे में lower प्लास्ट के बारे में आईए देखते हैं यह हर्ए रंग के लभक होते है ठीक है पेड़ पॉद्यों की पतियों का हरा रंग इनमें पाय जाने वाल बड़क और रंख झाया होते हैं भी बड़क ये पाड़ हरिम या क्लोरोफिल के कार्ड होता है ठीक है यानि को जो पतियां होती है उसका जो हरा रंग होता है वो हरित लवक के बड़क पाड़ हरित या क्लोरोफिल के कार्ड होता है क्लोरोफिल नामक जो बड़क होता है वो है जीवाणू या करें बैक्टीरिया नीले हरे से से वाल, यह नील हरुत सेवाल तथा लाल से वाल, तथा कवकों को छोड़कर सभी पॉद औ की हरी पत्तियों में पाया जाता है, फिर से मैं यहाँ पर हीठ करा दूँ कि जो द्धी कर दूँ कि जो क्लारोफिल नामक जो भरड़क होता है, यानि कि हरी तलबक का जो क्लोरोफिल जो बढ़ड़क है वो है नीजीवाडू यानि कि बैक्टेरिया नील हरे सेवाल है यानि कि नीरे हरे सेवाल लाल सेवाल तथा कवकों को छोड़का सभी पौधों में पौधों की हरी पत्तियों में यह पाया जाता है हमें कि यहां, हरित लबक सबसे पहले मैंने क्लोर फ्लाश्ट अधिक हरी पत्यों में पाया जाता है, और कुछ हड़ों के तने में भी पाया जाता है। ठीक है, हरित लवक की अगर बात की जाएं तो हरित लवक या क्लोरो प्लार सूर के प्रकास की मौझूदगी में, पाड हरिम वर्ड़क की साइता से प्रकास संसलेशन किरिया के द्वारा अपना भोजन बनाता है, यही यह काड़ हैं कि क्लोरोफिलकोपोधों का रसुवी गर कहा जाता है में पिर से बता दूँ कि जो हरत लबक का हरा वर्डक जो होता है जिसको हम क्लोरोफिलिया कार्शिजन केते हैं इसकी साइता से पिर कास संसिलिसर के द्वारा यानि कि carbon dioxide plus gel plus surika प्रकास के द्वारा ये carbohydrate और oxygen बनाते हैं ठीक है समझ में आगया चलिए समझते हैं तो chloroplast यह होता है ये मालीजे अपका ये chloroplast है या करें जो हरे तलवक है तो हरे तलवक के चार और क्लोर क्या होता है दो जिल्लियां होती है किस से बनी होती है unit membrane या एकाई कलाओं से बनी ही दो जिल्लियां होती है एक होती है अंदरी जिल्ली और एक होती है बाहरी जिल्ली यानि कि एक आंतरिक जिल्ली और एक होती है बाहरी जिल्ली तो आईए देखते हैं मैंने क्या बताय कि लोरो फिलास के चारोर यूनिट मेंप्रेन एक आई कलाओं से बनी दो जिल्लिया पाई जाती हैं ये जिल्लिया लाइको प्रेटीन से बनी ही होती है इनके अंदर यानि की जिल्लियों के ठ्वड़ सा अंदर बढ़ेंगे तो यहां पर प्रोटीन से बना एक अर्ध तरल य जिल्लियां है उसके अंदर की जब हम बढ़ेंगे तो प्रोटीन से बना हुआ एक अर्थ तरल पदात फरा होता जिसको हम इस ट्रोमा कहते हैं इसकी बाहरी जिल्ली जो होती है वह सपाट होती है लेकिन अंदर की जो जिल्ली होती है कि मैंने बता है तो दो जिल्लियां होती ह जो बारी जिल्ली है यह कैसी होते है सपाट या चिकनी होते है जब अंदर की ओर जाएंगे तो अंदर वाली जो जिल्ली है वह है पॉलिकाउं गोल पॉलिकाउं या चप्पर की रूप में होती है इसको हम थाईले कोईड कहते हैं किसको अंदर की ओर जब हम जाएंगे तो य एक के उपर एक के उपर एक रख्यों वे दिखाई पड़ते हैं या कहें ये थाइलो कर्ड जगे-जगे सिक्क्य के डेर की तरह एक के उपर एक के उपर एक दिखाई देते हैं इनको हम क्या कहते हैं ग्रेनम कहते हैं मैं फिर से बोल दूँ इसके अंदर जो माल भरा हुआ वो इस्ट्रोमा कहलाता है, इसके बाद और अंदर जाएंगे, तो अंदर की जो जिल्ली है, उसमें चपर की आकार की क्या होती है, इनको हम thailocod कहते हैं, ये thailocod जगे-जगे सिक्ये के घेड की तरह एक के उपर एक के उपर रखी होती है, इसको हम ग्रेनम कहते हैं, ठीक है तो जो जो ग्रेनम है यहां पर आप देख सकते हैं ग्रेनम है ग्रेनम को जोड़ने वाली पत्ली सी जो पट्टिका है होती है पट्टी जो होती है उसको हम इस्ट्रोमा पट्टिका कहते हैं अब जूम करके दिखा दू पहले तो आप यहां पर देख सकते हैं यह आपका क्या है घार्टीक जब एक है तो थाई-लोगर कहनाए यह पूरा जो करति और यह की ऊपर एक ऊपर रखेंगे तो क्या कहीं एक पर करेंगा टूक फंकर को डूरुक्षण क किया है इस्ट्रोमा पट्टिका कहते हैं इने घ्रोंदे zucchini पट्टिका कहा के थालो बूंट को खाई का छे लब के एक norm क कहते हैं। कहां पर होता है उस घरावड़क के कड कहां होते हैं क्वांटो सोम के ऊपर ही होते हैं अब क्वांटो सोम कहा होता है थायलो कोड के ऊपर थायलो कोड कहां होता है थायलो कोड जो होता है आपका जो अंदरी अंदर की जो जिल्ली है उस पर छपर की आकार के यहां पर दिखती है प्रिकासित वाली यानि कि जिस तरफ प्रिकास पढ़ रहा है तो प्रिकासित अवकिरिया जो होती है वह ग्रेना में संपन होती है तो प्रिकास पढ़ रहा है तो ग्रेना कहां पर संपन हो रही है प्रिकास में वह सरी ग्रेना में संपन हो रही है ठीक है जब कि जो प्रिक कहते हैं इस्ट्रोमा कहते हैं ठीक तो फिर से मैं बोल दूँ कि प्रिकास हीन अगर अवकिरिया हो रही है प्रिकास हीन प्रिकास संसिलेसर हो रहा है तो वह कहां पर हो रहा है वह इस्ट्रोमा में हो रहा है जब की प्रिकासित अवकिरिया हो रही है प्रिकास संसिलेसर की तो ठीक है आगे बात करते हैं जो झोन होता है उसमें 75 percent okay और क्रूरोप्लास्ट बी होता है 25 पर्सेंट जो रसे एम ट्रॉर फिल एंगी रहेज़त लबक जो एह होता है उसका रंग होता है निला जरंग चो बी होता है उसका रंग जो हता है वह हरा या काला घुल दो hai जो जो होता है एवाला कितना होता है 75 percent कितने क्वेंगी ऐसका इसका नीला है दूसरा या और के संग्थन के बारे मिलात कर लेएं में यहां पर आप गे प्लोर अप्लोर कि नीली ठीक है छालिए प्रोटीन की बात कि जाए तो 35 से 50 परसेंट तक प्रोटीन हो सकता है इसकार कैरो नियर्ट की बात कि जाए तो एक से चार परसेंट आपका कैरो नहीं हो सकता है आरेने की बात की जाए तो 0.5 परसेंट तक आरेने हो सकता है डियने की बात की जाए तो 0.089 परसेंट बहुत कम मात्रा दातों की बात की जाए तो ना के बरावर यानि की बहुत कम होती है लेकिन जलूरी है वह भी होना लेकिन ठोड़ी कम होती है बहुत कम इतना कि हम उसको क कह सकते हैं इत्तूसा ठिक आज कर चल रहा है ने इत्तूसा मैंने बहुत बाद में सुना था डर गया था यह होता क्या है चलिए अवर्डी लवक के बारे में बात करते हैं ल्यूकोप्लास्ट के बारे में अवर्डी मतलब बिना वर्ड का बढ़ मतलब रंग अ बढ़ क्या ह होता है रंग होता है तो यह रंग हीन होते हैं रंग हीन कैसे रंगी नहीं रंग पिलस हीन यानि कि हीन मतलब बिना रंग का ठिक तो यह रंग हीन होता है यह पौद है कि उन भागों में पाया जाता है जहां पर सूरी का प्रिकास नहीं पहुंचता अब सूरी का प्रिकास कहा होता है भूमिगत हो जाते हैं तो उनमें आपका अवड़ी लबक पाया जाता है ठीक है जब प्रिकास संसलेसर की किरिया से क्लोरोप्लास्ट कार्वोहाइटेट या सरकरा या ग्लूकोज में बदलता है फिर से में बोलता हूँ जब प्रिकास संसलेसर की किरिया होती है तो क् तो leukoplast क्या करता है कारबोहाइडिर के एक बड़े भाको किस में बदल देता है इस टार्च में या मंड के रूप में बदल K quando को संग्र है कर लेता है मैं फिर त्फीवल стоー नद बहुतों मैंने बताया कि जो बड़ी जो है कि अपका जो अरित लबाक होता है वो क्या करता आप पिरकासbank सैसे सुद्ट के दाराग काना बनाए जो अंज के मैं उसको इस्टोर करना है उसको ले चांपर पर अच्छी जेगे रखना है जो कि अच्छे सरख तो वो किसका काम हुआ वो लुको पर हाइड कोakingpa और एक बड़े भाग को इसमें दो उठा कर क्या किया, इस्टार्च की रूप में बदल कर उसको क्या कर दिया, ढखकर रख दिया, या उसको संग्रे कर लिया भोजन की रूप में, ठीक है, लूको फ्लास्ट जो होता है, यानि कि अवड़ी लबग जो होता है, भैं अपने का आधार पर, तीन भागों में उसको हम बाईट से हैं, पहला है इमाई लो प्लास्ट ठिक, यह कारबोहईड को किस में बदलता है, इस टार्च में बदलकर इखटा करके इस्टूर करके रख लेता है, यह कहां पर होता है तने में रखता है, ठिक इलाईयो प्लास्ट ठीक है यह बीज में मिलते हैं यह बसा को एकटा करता है ठीक है प्रोटीनो प्लास्ट यह भी बीज में ही पाये जाता है लेकिन इसमें प्रोटीन का संच्चे किया जाता है यह नहीं प्रोटीन को एकटा किया जाता है ठीक है चली आगे बात करते हैं होती हैं फलों की बित्तियां होती है बित्ति मतलब बाहरी भरत बित्ति मतलब अंदर का वाग नहीं यह माल लीजिए कोई सेव है तो सीव का सेव का जो बाहरी छेतर है ना जो हमें लाल रंग का दिखता है उसमें क्या होता है वो उसे हम भित्ति कहेंगे ठिक उसको हम बित्त कहते हैं तो फलों की वित्तियों में ठीक है फलों की वित्तियों में ये मुख रूप से पीले लाल नारंगी लंके लवक होते हैं क्रोम प्लास्टिक के कुछ प्रमुक बढ़क है जो की बढ़क मैंने बताया था हरे तलवक का कौन को से बढ़क मैंने बताया थे हरा बढ़क नीला बड़क काला बड़क तो क्रोमो प्लास्ट के कुछ प्रमुक बड़क हैं जिन में रंगों का जिन से रंगों का निजाड़ होता है जिसे कि लाइकोपीन, कैरोटीन, एंतोसाइन, जेंतोफिल, यह क्या है, बढ़ड़क है, किसके बढ़ी लबक्या क्रोमो प्लाश्ट के, ठीक है, तो, इसमें कुछ ऐसे है, आपके जैसे की, कैरोटीन जो है, नारंगी है, किसमें पाए जाता है, गाजर में, कुरकुमिन, आपका पी पीला है, अंडे का पीला भाग, समझ में आ गया, तो फिर से बोल दूँ के वड़ी लबक है, उसके कुछ प्रमुक बढ़ड़क हैं, जिसे लाइकोपीन, कैरोटीन, एंतोसाइन, जेंतोफिल, तो इनको पूछा भी जाता है, इसलिए मैंने इनको सिर्फ रख दिया है, त तो इसलिए जेंतोफिल, पीले, अंडे का पीला भाग, चलिए, अंतर प्रदब्बी जालिका के बारे में बात करते हैं, इसको हम इंडो प्लास्मिक, ठीक है, रेटी कुलंबी कहते हैं, चलिए समयते हैं, इसकी खोज के आर पोटर ने अठारे सो, वो उन्नीस सो पैतालिस में की थी, ठीक है, इसकी खोज, के आर पोटर ने उन्नीस सो पैतालिस में की थी, यह केंद्रक कला से लेकर, कोशिका दिरब्बी तक फैला हुआ था, अब केंद्रक कला करा हो गई, अब केंद्रक मान लिए, यह है आपका, क्या है यह कोशिका, कोशिका के अंदर, केंद्र ठीक है यह केंद्रक ठीक है अब कोशिका की यह जो सबसे बारी परता है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं कोशिका कला या कोशिका जिली तो यह आपका केंद्रक कला आखरी परत होता है उसको हम कहते हैं केंद्रक कला या केंद्रक जिली तो यह मैंने कहा बताया यह आप का केंद्रक कला से लेकर कुषिग क कला के भीच में यह फ्यलाव हुआ रहता है क्या कहते है但 यह वो दूंघ आपका केंद्रक श्यली और यह केंद्रक पाया जाता है लेकिन यह इस्तंदारियों की जो कोशिकाओं होती है उसमें लाल रख्त कड़िकाओं की कोशिकाओं में आपका अंतर प्रदब्य जालिका में नहीं प्रदब्य जालिका नहीं पाय जाती है ठीक है यह जालिका जीवानू तथा नीर है दित सेवालों में भी न जितको बैक्टिरिया भी कहते हैं नीले हरी सेवालों में यह नहीं पाई जाती है यह लाइपो प्रोटीन की दोरी एकाई जिल्ली से बनी हुएती है दोरी मतलब डबल ठीक है चिया लिए लाइपोसोम की उपस्तिती के आदार पर इसको दो भागों में पाटा जाता है कि इस दूसरा होता है खुर्दुरी अब सपाट खुर्दुरी को समझते हैं अगर कितावी वासा में समझते हैं उसको हम देखते हैं सपाट मतलब मैं आप लोगों को एक सेकंड मैंने क्या बताया सपाट जो होती है सपाट अन्ते प्रजब जालिका के बारे में बात करें तो सप सपाट मतलब चिकना या स्मूथ ठीक है एकदम इसकी बाहरी परत सपाट यह अंतर प्रदब जालिका है यह यहां पर देख सकते हैं यह यह अंतर प्रदब जालिका है यह तो अंतर प्रदब जालिका की जो बाहरी परत होती है अब कहा होती है बाहरी यह है पूरा अंतर दब जा लगाए कि जो सपाट या चिकनी परद जो होती है इसमें राइवोसॉम नहीं पाया जाता क्योंकि चिकना मतलब एकदम सपाट एक भी बाल नहीं तो क्या माला समझाया इसकी जो भारी परद होती है या सपाट परद होती है उसमें राइवोसॉम नहीं होता है ये प् संसलेसड में भाग नहीं लेती। कौन्सी अंथदर बिजालिका का सपाट वालस भाग या बहारी जो परत होती है ठीक है लेकिन यह लेपेड तथा इस्टिरॉइड का संसिलेसड करता है किस smt तथा इस्टिरोइड का संसिलिसर करता है कौन सपार्ट अंतय प्रदब जालिका ठीक है कनिका मैं अंतय प्रदब जालिका के बारें बात कर लेते हैं तो देखते हैं हालकी से नजर डाल लेते हैं देखते हैं इसकी आंतरिक परत यानि कि जो प्रदब जालिका होता है इसके ज हötज तो यह प्रोटीन के भाग लेता है कि राइबोसांस का काए प्रोटीन संच्रेट का निर्मार करना होता है इसलिए फिर इस शाब होती है था तो बेरिये औला की सब्सक्रेटि सय उन्य होता है इसलिए इसलिए किsky संसिलेसर्च नहीं करते हैं लिए लिए लिप तदा स्टिवोउड का संसिलेसर्च करती है यह जानते हैं के निसीट करता कि करना है कितना नहीं करना है जब विवाजन होता है तो उसके तल को निश्यत करता है यह पदार्थ के अंदर बहार आने जाने पर भी नियंतर लगाता है कितना आना है कुन समाल आना है कैसे क्या आना है ठीकर इसका खुर्दरी जालिका बाला भाग प्रोटीन का संसिलिस्टर क करता है जब कि सपाट जालेकाबला ग्लाइकोजं संग्रेक ल ranges करने में मदद करता है समझाः गया चलिए इतना कफी है कि अब बात करते हैं रायव उसॉम्स की बारे में रायव उसॉम्स की चर्चा हुई रायव till Ox यहां पर यह राइबोसॉम्स है ठीक है इस तरह से चलिए राइबोसॉम्स की बारे में बात करते हैं इसकी खोष सबसे पहले आठारे सौ वह उननीस सौ पचपन में मिस्टर पैलाडेने की क्या नाम था इनका पैलाडेना राइबोसॉम्स की खोज की यह गूल या फिर की आकरती का होता है ये प्रोटीन तथा राइवो न्यूकलिक अमल ये आरेने से बने हुए होते हैं आरेने तथा प्रोटीन की उपस्थिति की कार्ट इसको हम किसको राइवो सॉम्स को राइवो न्यूकलियो प्रोटीन भी कहते हैं या राइवो न्यूकलियो प्रोटीन कड वी कहते हैं, यह सभी जीवित कोश्यकाओं पाए जाता है, यानि कि राइवो सॉम्स प्रेकरियोटिक तथा उकार दोनों प्रिकार की कोश्यकाओं में पाया जाता है ये अंते प्रदब जालिका में राइवो फॉरिन प्रोटीन से जुड़ा हुआ होता है यानि कि इंडो प्लाजमी रेटुकलम जो होता है यानि कि इसको अंग्रेजी में कहते हैं इससे ये खुर्दरे वाले भाग पर पाया जाता है सपाट वाले भाग में नह पाया जाता राइवोस्वम्स ठीक है चीया लिए बात करते हैं आगे इसी में माइटोकॉंड्रिया हरित लवक और केंद्रक में भी यह राइवोस्वम्स पाया जाता है फिर जब बोल दे रहा हूं ठीक है समझ में आगया इसके बाद राइवोसॉम्स का कार की अगर बात की जाए तो राइवोसॉम्स एमिनो अमल के द्वारा प्रोटीन संसिलेसर की किरिया से प्रोटीन का निर्मार करता है फिर से बोल दे रहा हूं राइवोसॉम्स का प्रोटीन का निर्मार करता है या फि कहा जाता है रायवुसॉम्स के कड़ों पर कोई जिल्ली नहीं होती है ये ध्यान रहे किसके कड़ों पर रायवुसॉम्स के कड़ों पर कोई जिल्ली नहीं होती है क्योंकि पकाने के लिए कुछिशन ना कि रायवुसॉम्स पर जिल्ली होती है बिल्कुल नहीं होती है ना ज छीज पूंच ही नहीं चाहिए लेकिन तरीका तोड़ा अच्छा ओने चाहिए यह नहीं मैं पिज़ा डिलेवर कर रहा हूँ तो वह फैक के दूँ थोड़ा तमीज भी होनी है वैसे तमीज की कमीज मैंने पहनी नहीं अधने टेस्टिंग चल रहे हैं, तो जैसे यह प्रकार के राइबोसम्स और दूसरा है ATS राइबोसम्स आई देखते हैं यह आकार हैं बहुत ही छोटे होते हैं इसलिए mitochondria, chloroplast, children, यह प्रकार जो है ATS राइबोसम्स यह आकार में बहुत बढ़े होते हैं यह बड़े तथा बिक्सित पोदों जैसे जीव जनतुनों की कोशिकाओं में और जिए बढ़े-बढ़े जनतु होते हैं उन्हेकी कोशिकाओं में यह पड़े-बढ़े जनतु होते हैं पाए जाते हैं कौन से एस एटी एस फिरकार के राइवसंस किसमें बड़े जनतों में और माइटो कॉंट्रिया क्लोरोप्लार्स चीवाणों और बैक्टिरिया में यह पाए जाते हैं कौन से 70S चलिए मैं और आप लोगों दिखा दूं का मै Здесь के लिए इसे इसको जरूर ध्यान से कहां पर कौन सा है और एक जबनाना में चाहता हूं कि आप थोड़ा सब्सद्यान देंगे तो आपके दिमाग में यह फोटो काफी हो जाए यह ऩाफ इन लाइटो कॉंट्रिया में पाई जाता है ठीक है चले अब पर पर संसिलेसर में ने दिखा दिया आप लोगों को यह एमिलो एसेट के द्वारा यह पर आप देख सकते हैं प्रोटिन गन्माड करना है देखते हैं लाइन का आप करते हैं यह यहां पर लाइसों में आप लोगों को दिखा दूँ लाइसों या यह बीटा आज़ा यह यह देख सकते हैं लाइसों या नहीं कि थी दूबे दिलडूबा गहना सुना है ना दिल डूबा दिल डूबा तो वह डूबे वाला है यह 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 दूबे नहीं है कि पंडिच जी बाला दूबे नहीं है द्यान रख कोई फिस ανα रखभ़ efectoह जाए ब्रकॐ Dash मेरं एक अच इसको चलिए दिखते है लैन का है इसकी कोज 1924 में डी डूबे ने की थी क्योंकि यह डूबे हुए थे बहुत तो उन्होंने यह खोज कर डाली इसको कहते है लैन का है ठीक है यह खासकर जनतुओं की कोशिकावन पाए जाती है जनतु तो आप जानते ही है इनसान भी एक जन सकती है तो एक इनका कोई निश्चित आकार नहीं लेगे खासकर यह गोल होती है यह एक परत वाली जिल्ली या थैली से गिरी हुई होती है या निकि माली जीए यह आपका लाइसेसों में उसको उपर एक जिल्ली है ठिक यह यहाँ पर देख सकते है जिल्ली या इसको हम कह दूँ यह आपका या पिर ये Ведь रच ये अन्तिया प्रिद्ब जाले या दोनों एक ये इसे कि गुर्दे यह फिर यह अंत्रै प्रदब जालेका यह दोनों है यह किये यह ठीक है तो एन्तर प्रदब जालेका यह गॉल जी काई में होता है ठीक है यह ज्यादतर अधायम एब करने वाली कुछ काउं पाए जाते है जैसे कि अगनासे यक्रत मस्तिस्क थाइरोड गुर्दे जैसे कि ग लेंग के बारे में बात को रही है एंजाइम का ये इसमें पिसेस महत होता है क्यांकि ये इसका एंजाइम को हम इंदी बाता में बिकर कहते हैं ठीक है बिकर नहीं इस तरह से विकर विकर ठीक है इस तहली में या लगवक पचास से अधिक बिकर रहा है एंजाइम होते हैं जै यह प्रोग यहां पर क्या होते हैं एंजाइम पाई जाते हैं यह बिकर अब गट अप गटी यह बिकर होते हैं यानि कि हाइड्रो लाइटिक एंजाइम से होते हैं अपका मतलब अपकर अपकर टन कर दें ठीक है इस तरह कि यह क्या होते हैं इनका पी एच मान कि अगर बात की के enzyme बाहर निकलते हैं तो ये active होकर कोशिकाओं के अलग-अलग पदार्तों को क्या करते हैं बिगटन करते हैं यह कैसे enzyme होते हैं अप गटी है बिकर या अप गटी है enzyme होते हैं इसलिए क्या करते हैं बिगटन करते हैं और कोशिकाओं भी क्या हो देते हैं इसलिए लाइसोसॉम को आत्महत्या की थैली भी कहते हैं थैली आत्महत्या की थैली दो तरह की होते हैं वो इसको दूसरी वाली हम बाद मात करेंगे को अगर बताना चाहिए कमेंट करके तो खुसी होगे क्योंकि मुझे तो लगता है कि ज्यादे तो लोगों को सरम आती है लेकिन जो साथ ही करते हैं उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो कि मैं चांदता हूं सपोर्ट करने वाले भी हैं मेरे पर चलिए देखते हैं मैंने क्या बताया कि लाइसोस्वम को आत्मत्या की थहली भी कहते हैं लाइसोसॉम कई रूपों में पाया जाता है इसके इन गुड़ को लाइसोसॉम की बहुरूपता कहते हैं क्योंकि किसी के बहुत सारे रूप होते हैं तो उसको बहुरूपता कहते हैं तो मैंने क्या बता है लाइसोसॉम कई रूपों में पाया जाता है इसके इस गुड़ के परिकार इसको Lyososome कहते हैं, Layssosome का प्रिम्ख कारगीं अगर बात की जाये तो इसका पाचन कारी एनजाइम का स्वहरण करना है, यानि कि वो यहां से निकलते हैं और सीधी से बात है कि ये पाचन करना इसका प्रिम्ख कारगी कह सकते हैं, चलिए, आगे बात करते हैं को लाइसोसूम चार Pyr以上 करें होते हैं जिनको नहीं जानना है लाइसोसूम की दरह किये जाने वाले कुछ प्रमुकार देख लेते हैं लाइसोस्वां का प्रमकार जो है को सी काओं के अलग-अलग भागों में अलग-अलग पदार्थों का पाचन करना मैंने बताया है लाइसोस्वां का सबसे प्रमकार पाचन करना है सबसे बहला बाहरी कोस्वां का पाचन करना Digization of extra cellular materials, ठीक है। तो Couषika में Indocytosis से प्राप्त किये गए पदार्थों का पाचन प्रथम lyso RIGHT कि मदग से किया जाता है। जो की कहां पर होता है। प्रथम लाइससां की मदग देने। दूज़रा है अंतय कोसी के पाचन यानि कोशिका के अंदर पाचन करना तो वो क्या होता है कभी कभी जब भोजन की कमी हो जाती है या हम खाना नहीं खाते हैं तो क्या होता है वह कोशिक कहां में के अंदर ही पाचन करने लगता है तो लाइब उसम कोश का दिरब्बे में मौझूद प्रोटीन अगईरे खाते तो उसका पाचन जब होता है तो क्या हो क्या लगई तो वो क्या करता है कोच्ता के अंदर शुर्ट प्रोटीन मौझूद होता है, कार्वोडिन मौझूद होता है, लिपिट्स जो मौझूद होता है, उसका पाचन करते हैं, दूसरा है आत्म लेन, ओटो लाइसिस, ये चोथा कार है, जब जरूरत हो तो, लाइसोसम कभी-कभी अपने आप ही फट कर, बीमार, या रोग गिरस् कोश का है, बीमार कोश का है, टूटी-फूटी कोश का है, उनको क्या करते हैं, नश्ट कर देते हैं, या खत्म कर देते हैं, कोश का विवाजन में ये मदद करते हैं, ट्रिगर ओफ, सेल डिवीजन, ठीक है, तो लाइसोसम के फटते ही, कोश का विवाजन सुरू हो जाता ह है ठीक है चलिए नेक्ट बात करते हैं नेक्ट है तारक का है तारक मैता का उल्टा चस्मा नहीं है ये तारक का है चलिए समझते हैं सेंट्रोसों या तारक का है के बारे में बात करते हैं यह खासकर जन्तू की कुसकाओं पाया जाता है जन्तू इंसान भी या जन्तू के रू की जरूरत होते हैं वो नहीं है इन में और जो नहीं पाए जाता है तो सीधी से बात है कि जानवरों से मिलता जोलता क्या है आपका सेवाल कभक और मौस ठीक है चलिए तो मैंने क्या बता है यह जन्तू कोशकाओं पाए जाता है इसके अलावा जन्तू कोशकाओं के अलावा पौधों में नहीं पाय जाता, लेकिन पौधे के जो कुछ चीजे हैं, जैसे कि सेवालों में, कबक में, मौस में की कोशिकाओं में पाय जाता है, अर निकिसी में नहीं पाय जाता, ठिक, जब विभाजन होता है, तो यह है, दो तारक केंदर में पढ़ जाता है, और दो पर दुरूप पर चले जाते हैं ठीक है जैसे कि ये ऊपर और ये नीचे ठीक है चलिए आके बात करते हैं इतना काफी इसके बारे में जाना गॉल जी काई के बारे में बात करते हैं गॉल जी उपकरड से मिलकर बनता है गॉल जी काई यानि कि ये इस तरह से एक गॉल जी एक मिनट यह जिल्ली युक्त पुटिका होती है पुटिका का मतला होता कैप्सूल के आकरती बनाती है तो यह जिल्ली से ड़की हुई पुटिका होती है जो एक दूसरे के ऊपर समाना अंतर रूप से क्या होती है रखी हुई होती है मैं जूम कर दूँँ यहापर आप लोग हे सकते हुए इतनल हुए है ठिक है चले तो पर था मैंने यह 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 जिली युक्त पोटिका होती है जो एक दूसरे के ओपर रहानी की एक गगउल इन अंतर रखे रहते है इन जिल्लियों का संपर्क अंतर है प्रदब जालिका की जिल्लियों परसे मोल दूँँ अन्तय प्रिदब जारिकाओं की चिल्मियों से इन दो बीकाद के बीच में संपर्क होता है ऐसारे एनजाइम तकृता इसको enzyme का ये स्रावित करता है ठीक है ये सुक्राण जब ये समय क्या करता है कोशह का पट्टिका कों की करता है कैमिलो गौल जी ने किती इनी के नाम पर इसका नाम गौल जी रखा गया है ठीक है गौल जी का एको लाइपो कॉंड्रिया भी कहते हैं कि क्यों माइटो कॉंड्रिया होता है उसी तरह से गौल जी का क्या कह देते हैं लाइपो कॉंड्रिया कह देते हैं ठीक है गौल जी उप वो प्लास्म को छोड़ कर बागी सभी जीवधारूईंटों में आपका गॉल जी उपकर यानि गॉल जी काये पाया जाता है पौधों की गॉल जी काये को डिक्टी यो शॉम केते हैं फिर से मुल्दू पौधों की उस मैक्रो वडीज के बारे में बात कर लेते हैं, यह एक परत वाली जिल्ली से गिरियोई थैली होती है, इसका निर्माण इंडो प्लाज्मिक जालिका या अंतै प्रदिब जालिका तता गौल जी तंत्र से ठैलियों के तूटने फूटने से होता है, यानि कि यह आपका अंतै प्रदब जालिका है, इसमें कुछ ठैलियां अगर तूट फूट जाएं उसमें से निकल जाएं, या फिर यह यहां पर बॉल जी का इसमें तो थैली तूट फूर जाए निकल जाए तो इनका निर्माण होता है ठीक ये दो प्रकार की होती है एक होता है पर ऑक्सिसों और दूसरा होता है ग्लाई ऑक्सिसों ठीक है तो पहला देखते हैं पर ऑक्सिसों की बारे में बात करते हैं यह उन पौधों म का निर्मार करते हैं जैसे कि चाय हो गई, मटर हो गई, मूंग हो गई, सोयाविन हो गई, कपास हो गई, चुकंदर हो गया, ये किरिया करते हैं प्रिकास अंसलेसर की, लेकिन ऑक्सिजन नहीं छोड़ते हैं, बलकि क्या छोड़ते हैं, ये CO2 ही निकालते हैं, इनको हम C3 भी पाया जाता है पेड़ पौधों की कुछकां में होता है लेकिन कुछ पेड़ पौधों में होता है जैसे कि चाय, मटर, मुमफली, सोयावीन, चुकंदर और भी कैसा है होते हैं कि जरूरत नहीं है कोई बताना चाहे मापर उस तो बता सकता है यकरत तथा लीवर यानि की इप्रक में भी पाया जाता है जो कि जन्तूं की कुछकां में होता है इसकी खोज टॉल वर्ट ने की थी किसकी मैक्रो बॉडिज की जो खोज थी किसने की थी उसके बारे में नहीं जानना है मैक्रो बॉडिज का दो दूसरा दो भागों में उनका पहला जो है पर ऑक्सिसो यह खासकर उन जीवह में पाय जाता है जिसमें बसा होती है, जैसे मुझख फली, अरंड, ठिक है, मुझख फली, अरंड, अरंडी मतलब अंडी भी कह देते हैं, और आजकल वो नहीं, नकली मूँच दूगाने वाला जो तेल आता है, उसमें अरंडी का तेली पड़ा होता है पुब की एक प्राम समाजमें नहीं getirin की जब मूश वाला फैसन आने लगेगा तो फैसन ञुप लोगोई तो इसकल मूश मूश मूशय होगाने के बाथ फैसन चला जाया पिर मूश ज़ो मूश Давan करने वाला भी तेल आता होगा तो यह प्जो फैसन की बीमारी होती है ना जो मर्द बनने वाली जो फैसन चल पड़ी है ना होते नहीं है लेकिन कुछ लोग बनने के कोशे करते हैं तो वो थड़ा खतर नाक होता है पहले कुछ होते तो मुच बगएरा देखे पता दिल जाता फाइदा मर्द होगा पूरे पुराने लोग रखते मुच से मर्द नहीं मंते हैं वो गल्स द्रीम है इसलिए किसी को कुष देख़े मर्द मतलब मर्द होते है वह अलगी बात होती है अहीं किसी पे सक नहीं करना हूं मतनало मुझे सकतक करने लग हों तो फिर उसरा लगा करो तो दूसरों पे सक लके चले तो मैंने क्या बताया है खास कर उन वीजों पाया जाता है जिन में बसा होती है जैसे मूऐं प्रकेलियों इन में बसा का कार्वो हाइडरेट में क्या होता है परिवर्तन होता है इनकी खोज वीवर्स ने की थी यहां पर आप देख सकते हैं यह पर आक्सी सोम की किस ने की थी खोज टॉलवर्ट ने और ग्लाइको आक्सी सोम की किस ने की आपके वीवर्स ने चली नेक्स देखते हैं रसधानियों के बारे में बात कर लेते हैं, रसधानिया क्या होती हैं, रसधानिया यह पेड़ पौधों की कोशिका में बड़े आकार में, लेकिन यह जीव जनतों की कोशिका में छोटे आकार की, लेकिन बहुत अधिक होती हैं, यानि कि पेड़ पौधों में होंगी तो ले गिरय भी कहते हैं जिसमें खनेज, लवड, सरकरा, कार्वन, ऑक्सीजन ठीक है? आपके CO2 आद भरे रहते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जंतु की कोशिका है उसमें देख सकते हैं कितना बड़ा रसधानिया है ठीक है? और यहाँ पर यह देख सकते हैं वह सरी यह पे एट्रू कॉण्री आप देख सकते हैं यह 2, 3 है चीलिए आगे, बाथ करते हैं बात करते हैं प्रो, कोशिका, तथा, यह, कोशिका, कोशिका के बारे में जानते हैं पहले तो यह जान लेते हैं दॉन Wilsonbol, कोच का दिरब दोनों में कोच का दिरब दोनों में DNA दोनों में जीब दिरब कला दोनों में कोच का वित्ति दोनों में टिक अभी ये बात अलगा है कि दोनों के नाम थोड़े अलग हो सकते हैं ठीक है आई समझते हैं सब्सक्राइब बात कहते हैं प्रोकेरियोटिक और यूक बिक्सित कोच का वो अभी सिट क्या होता है केंद्रक होता है इस में पूरी तरह से बिक्सित केंद्रक होता है यानि कि मैंने बताया था प्रोड़क जो केंद्रक नहीं होता है अगर होता भी है तो अभी सिट होगा जो कि बिल्कुल उसका कोई महत्म नहीं होगा यहां पर समय कें लिए यह आद यानि की प्रानम बे कोशिका होती है जब की युकरियोकि कैसी में होती हैा आई यह कोशिका दिरब्ग पूरी कोशिका में फैला होता है क्योंकि इसमें केंद्रक होता ही नहीं तो तो पूरी कोशिका में फैला रहेगा जबकि इसमें यानि कि यूकरियोटिक में क्या होता है केंद्रक तथा कोशिका कला के बीच में यह केंद्रक है और कोशिका कला के बीच में यानि कि केंद्रक और कोशिका जिल्ली के बीच में आपका कोशिका दिर्ब पहला होता है जबक का केंद्रक केंद्रक की चारों जो जिल्ली है उसको कहते है केंद्रक कला ठिक केंद्रक कला और केंद्रका अनपस्तित होती है क्योंकि मैं आप लोगों बता चुका हूँ जब केंद्रक होगा तब ही तो उसमें केंद्रका होगी और जब केंद्रक होगा तब ही उसके उपर ज जिल्ली होगी, तो जब यह केंद्रकी नहीं है, तो ना जिल्ली है, ना केंद्रका है, लेकिन UKer twenty-tick में क्या है? केंद्रकी भी होता है, केंद्रक कला भी होता है, और उसके ओपर एक जिल्ली भी लगी होती है, ठीक है? चलिए, नमबर पांस जेखते हैं, हिस्ट्रॉन अच्छी तरह से उस पर हिस्टोन प्रोटीन से यह जुड़ी होती है तीसरा देखते हैं गौलजी तंत्र या गौलजी उपकराड या गौलजी गौड़ी अन्ताय प्रजब भी जा लिका तरह लवक तरह माइटो कॉंट्रिया इसमें अनुपस्तित होती है मैं फिर से दिखा होती है ठीक है यह सभी उपस्तित होते हैं लवक लेकिन यूकरेटुक में क्या होता है यूकरेटुक में लवक जो होता है वो केवल पौधों की कोशिकाओं में होती है ना की जन्तुओं की में ठीक सात्मा देखते हैं जो स्वसंतंत्र होता है प्रोकेडिक कोशिका का उसक स्वसंतंत्र काई में होता है जीव दिरब्व कला में उपस्तित होता है जबकि स्वसंतंत्र किसमें होता है माइटो कॉंट्रिया में होता है तब ही मैंने बताए था कि माइटो कॉंट्रिया क्या करती है स्वसंत्र का कार्य करती है तो माइटो कॉंट्रिया में आपका स्वसं होता है नमा देखते हैं लैन का या लाइसोसॉम अनुपस्टित होता है यानि कि लाइसोसॉम जो होता है प्रोकेरियोटिक में मौजूद नहीं होता है जबकि यूकेरियोटिक में मौजूद होता है ठिक सूत्री कोस का विवाजन नहीं करती है सूत्री कोस का विवाजन नही होता है और इसमें होता है टिक इसके बाद कोशिका भित्ती पतली होती है इसमें कोशिका भित्ती मोटी होती है नील हरिस सेवाल जीवानु आद में है पाई जाती है इनमें उच्छ पादब और उच्छ जन्तों में है कोशिका पाई जाती है कौन सी यूकेरियोटिक में शिय पीड़ पौदत चैन्टके में और पॉदभाद्र केthe घं़ड़का पीड़ आपर इंद्रक जोर्डरा रेधुत बदये सलिक पर कीनिवान में राइफ दान या दौन में धूर्ड शूरह गॉल्ची उत्राइब जवान में नहीं होता है ठीक है एक होता है सेंट्रोसॉम सिर्फ जन्तों में होता है लाइसोसॉम सिर्फ जन्तों में होता है सेंट्रो यानि कि सेंट्रोल्स जो होता है वो आपका किसमें होता है किसमें हाँ सिर्फ जन्तों में इसमें क्लोरोफ्लास्ट यानि कि लबक जो होता है वो सिर्फ किसमें होता है हरी तो लबक जंतों की कोशिकाओं में, कोशिका बित्ती, सिर्फ जंत, वो सरी, क्लोरोपिलास्ट यानि की जो लवक होता है, वो पेड़ पदों कोशिका में, कोशिका बित्ती, पेड़ पदों कोशिका में, ठीक है, चलिए, अब यहाँ पर मैंने जो लिखा है वो बोल देता हूँ, कोश कोशिका की सीमा होती है इसमें बड़ी बड़ी रस्दानियां होती है जो कि कोशिका का काफी बड़ा भाग गेरे रहती है रस्दानियां बहुत अनपस्तित होती है या बहुत छोटी होती है तो कोशिका जिरब कोशिका के समान रूब में फैला हुआ होता है ठीक है इसलिए रजदानिया होती नहीं है अगर होती है तो बहुत छूटी छूटी होती है चलिए इसके बात करते हैं लबक के बारे में लबक होता है बसा चुका हूं इसमें नहीं होता है जाजतर पौदों की कोशिकाओं में सेंट्रूस्वाम नहीं पाया जाता है अधिकांद पाद ठीक ह इसं में इसमें आपका जो जनतु कोशिका है जायतर कोशिकाउट में सेंटरिो स्वा मौझूद होता है इसके बारे बात कर लेते हैं कोशिका अंगयों के कारियों के बारे में कर लेते हैं कुष काँग मैं आप लोगों बता दूं यहां पर मैंने सारी बनाए माइटर कोंड़ी या कुछ का दरभ लैन का सपाट अंतर प्रत जालिका स्वतनतराइवोस्वम्त तारत केंद्र राइवोस्वम्त कड़ का में आपको याद हो गए ओफि चलिए कि सब बेले बात करते हो कोज़ करता और कारी केंद्रक का खोज़ करता रोबर्ट ब्रायून क्या का रही था कूशिका का करना किस का केंद्रक का क्या होती है वह पता चुका हूं किसने खोज थी फॉन टाने ने आरेने तथा राय वो सवम का संसली सड़ करना गुर्शूत्र के बारे मात करें तो वाल्ड मेर ने इसकी खोच की थी जनननिक लच्छनों का एक पीडी से दूसरी पीडी में इस्ताना अंतर करना है यह नहीं अनुवान से जो लच्छन होते हैं उसको एक पीडी से या कर अपनी जो मातापिता होते हैं उनसे किसमें भीजना संतानों में भीजना ठीक हरी तलबक किसने खोच की थी सिंपर ने की थी क्या कार है इसका इसका प्रिकार संसली सड़ द्वारा भोजन का निर्मार करना कि इसका आपका हरी तलबक का यहां पर सब बने चलिए चलिए साथ यह बात करते हैं मैटो कॉंट्रिया के बारे में मैटो कॉंट्रिया की खोज किस ने की थी आपके कॉलिकर नामक एक प्यक्यानिक थी उन्होंने मैटो कॉंट्रिया की खोज की क्या कार होता है मैटो कॉंट्रिया का जो कार होता है वह स्वासन करना होता ह यानि कि जो कोशिके में स्वासन मुक्रिया होती है लाए मैटो कूंडिया के कार रही होती है ठीक है थि के फिर से में बोल दो रह IO कोश का कोसी यह श्वासन दौारा ATP का निरमार करना माइट्ब का प्रिमक एऩा भीके जानुसरा देखते हैं इसके बाद अंटय प्रतब जाछा किसमने की खूजी सटी इसकी खूज की थी की आपके पोड़ रने ठीक है तो क्या कार क्या होता मैं प्रतब जालिकार जो होती है पेहला दो प्रシルク होती है घ्रति है यह तो कार जो होता है प्रोटीन का संसिलेसर करना होता है जवकि सपाट अंतर प्रतब जाले का जो होती है इसका कार लिपिड ग्लाइकोजन तथा इस्टिरोइड का संसिलेसर करना इसका प्रमुक कार होता है गौल जी काय का क्या कार होता है और किसने खोज की थी इसकी तो कैमिलो न तो आप लोग लोग अंदा लगा सकते हैं कौनसा कार होगा जो करते हैं बुबाला इसका प्रमकार होगा खोज कितने की थी तो आपका ऊटैंट ने नमताओ रोबर्ट होकने इसकी होज कि थी इसका कार क्या होते हो एक आपके कोशिका विच्थि के बीच में पादब को स् warfare होती हैUU उननके बीच में cement का कि ना लोगो बता दो कि सिप्ष करने वाल चूछ से उनका नां था पूर्कनजे ने जीव द्रभ की खोज की तो हुआ कि मैझा होती है का उस तो कोशिका जिली के अंदर जितना भी दिरब पदार्त होता है तरल पदार्त होता है उसको हम जीव दिरब कहते हैं मैंने आप लोगों बताया था उसके बाद मैंने जब आप लोगों के इसी में बताया था कि यह आपकी कोशिका है कोशिका का केंद्रक होता है केंद्रक में म पाया जाने वाला जीव द्रब केंद्रक द्रब क्यालाता है और केंद्रब के बाहर वाला जो इतना भी जीव द्रब होता है उसको हम कोशिका द्रब कहते हैं तो इसका मतलब यह बताया कि कोशिका द्रब तता केंद्रक द्रब को मिला कर समिलत रूप से जीव द्रब कहते हैं जीव द्रब में सारी कोशिकाओं की किरिया होती है यानि कि जितनी जीवन के लिए आके प्रतियक जीव में जितनी भी किरिया होती है वो सारी की सारी जीव द्रब में होती है इसलिए जो आपका जीव द् की जाए तो पार्क तता पॉन नामक तो बैग्यानिक थे इन्हों ने इसकी खोज की थी ये कार क्या होता है इसका प्रकास संस्लिस्ट की यह एकाई मानी जाती है ठीक है चलिए राइवसोम की बारे में अगर बात की जाए तो राइवसोम मैंने बताई थी कि आपका कड़िका पाई जाती है यहां पर कुछ लोग माइटो कॉंट्री हमीं पाई जाता ओकुछ सुदंत रूप से भी राइवसोम पाई जाता इसका कार की बात की जाए तो प्रोटीन का संस्लिसर करना आपका राइवसोम का कार होता है ठीक है अब किसकी खोज करने वाले बैक्ती कौन थ तारक की खोज की थी इसका ताररक काय कार का का गया होता है तारक काई का रीकाई कार होता है वह कोची का वीवाज इसकर जो एस पिश्टर करों उसका ब्रकास करना इसको imagined लाइसू सूम इसको हम लॉंग खार राउं काई भी चाहिए आपर आब देख स सकते हैं लाइन पर दुब सबता रहा दंवा यह डूबे उलर दूब गयाता कि लाद कि कोई अ इतब के बाद क्या निजनल नहीं का निकाला और निकाला कि सिर मैं परिम सर कर्वाया कि कि मैंनल इन चाही है कि खोज कि या के लाइस कोस्ते की खोज कर दिया किसने गैस लिप ठीक, डूबे डूबे नहीं चलिए, कार इसका क्या हम इन है? कार जो है आपका लाइसो्सव्सॉंम का जो की चार होता है जो कोश्का होती है कश्का में पाचन करना इसका या पर पूरे सरीर में जहां पर कोश्का बाजने थे कहीं पर भी कोश्ट अगर पाचन हो रहा है तो वो कारी किसका होता है लाइसोस्वाम का होता है बहारी कोश्का पदार्थ होता था कोश्का के अंदर ही पदार्थों का पाचन करना आपका लाइसोस्वाम का कारी होता है इसको आ करते हैं मैं आप लोगो बता दो थोड़ी एनर्जी थोड़ी कम हो गई हुआ क्या मैंने करी तीन से चार गंटे का वीडियो रिकॉर्ड कर लिया था और वो थोड़ा सा उसमें गडबर होगी तो फाइल क्रफ्ट हो गई इसलिए मुझे बुरा लगा क्यों कि मैं बहुत परि चला गया मेरा तो पुरा लगा चली कोई बात नहीं देल उदास है मेरा फिर भी दिल डूबा दिल डूबा मेरा वाईलो जी में दिल डूबा इसलिए चली देखते हैं कोश्का विवाजन के बारे में बात करते हैं कोश्का विवाजन जो होता है क्या होता है उसको समझते ह है मात्र कोशिका मात्र मतलब मदर से पुत्री कोशिका बनने का या पुत्री कोशिका का निर्माड कोशिका विभाजन कहते हैं तो इस सभी प्रिक्रियाओं को कोशिका चक्र कहते हैं यानि कि एक कोशिका बन तो जाती है लेकिन कोशिका बनने में दूसरी कोशिका बनने में जो क्रिया होती है यानि कि जितनी भी क्रिया होती है उसको हम सम्मिले तुरूप से कोशिका चक्र कहे देते हैं ठीक है तो चलिए देखते है करते हैं कुस का चक्र की जो होता है वह 4 पिलकार का होता है या ऐस की चार क्रिया यह होती है यहां के चार भागों में बाटा जा सकता है जीवन ठीक है इसके बाद चीवन के बाद ध्यान रहे एस बन एस आएगा ना की जीटू तो एस बन और जीटू तो आए देखते हैं के करके यहां पर मैंने लिख वी दिया है फिर में इसको इन पर भी बता दूना कोशिका का कोशिका व्वाजन की तैयारी हो जाते है चाहता जोहां एंव अवस्तास में धो आएंव जितले दो इतल दो उसाफ कि नड की मिश्णत होता है शीक ग्धGen की तारे का सव जाता है ठीक है यहां पर मैंने लिखा आपकी जीवन एस और जीटू ठीक है इन तीनों अवस्ताओं को सम्हेल रूप ते अंतरा अवस्ता कहते हैं या के इंटर फेस्ट कहते हैं क्यों कहते हैं उसको माभी से जानेंगे कि जो तिन अवस्ता हैं हो जा उता है इनको क्या कहते हैं अंतरा अवस्ता कहते हैं में सारी क्रिया हो आई जो मिलकर की सबस्ता तक पहुN जाते हैं तीनों अवस्था बिदाई के बाद जब तक है ऊच्छा उत्यदेश आपकी जब तक घर पर हैं और विदाई के जैसी विदाई वी बैसी आपकी चौथी अवस्ता सुर्व हो जाती है और चौथी अवस्ता को दो भागये में पहले केंद्रक का व्यवाजन हुआ और उसके बाद कोशिका पूरा विवाजन हो जाता है ठीक है तो मैं फिर से पिता होती है वो होती है आपकी बिदाई की अवस्ता तो बिदाई जैसे हो जाती है बैसे ही आपका कोशिका का विवाजन सुरू हो जाता है उसके बाद बिदाई के बाद आपका एहम अवस्ता में कोशिका केंद्रक का बिवाजन होता है केंद्रक का जब बिवाजन होता है तो हम इस अवस्ता को कहते है कि केरियो काई नेसिस यहाँ पर लिखा हुआ है केरियो काई नेसिस अवस्ता होता है जब केंद्रक का बिवाजन होता है और दूसरी इसी में अवस्ता होती है जब कूली तरह से कोशिका जो कि नवस्ता को वाटा एक में केंद्र का वाजन वा दूसरे में पूरी कोश्का का विवाजन होके तयार हो जाता है ठीक है चलिए आगे बाद करते हैं कोась का विभाजन के पिरकार देख लेते हैं टिशे काव बिभाजन के पिरकार देख लेते हैं को रहें की टीनगा नहीं च고 अनवांतिय गोडों का ट्रानफर और केंद्रक त्था कोष्का का द्रब्र का विभाजन हो जाता है इससे ही आप को भीवाजन की पूरी प्रीक्रिया होती है ख्त्म हो जाती है और इन प्रीकरियाओ के हम 13 भागों में कि नीले हरे सेवाल सेवाल होते हैं कई सारे प्रकार की होते हैं कई कलर की होते हैं लेकिन उनमें से नीले और हरे जो सेवाल होते हैं उनका ही असूत्री विभाजन होता है दूसरा होता है कबक में तीसरा होता है अमिवा में प्रूटो जुआ और जीवाड़ों में कैसा विभ बारे में बात करेंगे तो आई ये देखते हैं करके सबसे पहले बात करते है सूत्री विभाजन के बारे में सूत्री मतलब सूत्र मतलब गुर्सूत्र और सूत्र का विभाजन करना यानि कि इसमें सूत्री विभाजन आई ये देखते हैं क्या होता है सूत्र विभाजन तो आईजे देखते हैं, इसको इसकी खोज की बारें, इसकी खोज यानि की सूत्री विवाजन या समसूतरड की खोज करने वाले विखती हैं उनका नाम था डवलू फ्लेमिंग, इन्होंने 1882 में इसकी खोज की थी, यह विवाजन, काईक कोशिकाओं यानि की जन्तूँ और पेड़ पौधों की कोशिकाओं में सूत्री विवाजन दोरा कोशिका का विभाजन होता है इस काड़ सूत्री विवाजन को या समसूत्र को हम काईक कोशिका विभाजन भी कहते हैं काईक मतलब क्या होता है एक सरीर सरीर मतलब बोड़ी यानि कि काईक कौन से होते हैं जो हमे सब्सक्राइब आप कहें जीवाड़ों की भाई जीवाड़ों का सरीर नहीं दिखता है वह हमें क्या होती है दुर्बीन का पापा क्या बोलते हैं उसको माइक्रोस्कोप से देखना पड़ता है समझा गया तो यह किन का हो रहा है जिन में बड़ी काया होते है जैसे पेड़ पौधे और कोशिका के समान ही होती है यानि की जो मान लीजिए ये आपकी कोशिका है कोई भी इसके द्वारा क्या हुआ एक कोशिका का विभाजन होने के बाद क्या हुआ यहां पर दूख कोशिका है बनी तो दौनों में समान गुर्सूत रोंगे यानि की च्छालिस इसमें च्छालि साली तो हमने अगर आपको भी दिए तो सैंग पयासी ही चीज में में इनको भी दूगा और दौनों में कोई अंटर नहीं होगा 56 गुरुसा उत्रा आपके में होगे और 46 गुरुसार दूसरे वेक्तिः के हें में होंगिδान गया तो यह अलेंग चलनि का आधार होता updated knight तरह से तो नर। माधा की आफ्षिक्ता ना पड़े ऐसा इस तरह से जो विवाजन से कोशिका का नर। माधा की जब आफ्षिक्ता नहीं पड़ती तो उसको हम अल rappers की यन का सी ठीक है जायगोट में इसी पिरकार का brosium stars भाई आपो औहाब जा होता है जब लेंग हुआता है जब लेंगी की जणन हो जाता है जो की सूतरी वीवाजन नहीं है अर सूतरी वीवाजन ग्रूड जब बनता है ब्रूड बनने के बाद की जो अवस्ता होती है वह सूत्री विवाजन के द्वारा क्योंकि ब्रूड बनके तयार हो गया अब एक पेट में जो मान लीजिए मेरा में एक लड़की हूँ और मेरे पेट में एक बच्चा उसकिया मतलब कैसे भी जो भी कि सूत्री विवाजनस काड़ी घाव भर जाते हैं और फिर से उसी प्रिकार की कोशिकाओं का जन्मुता अब यह कैसे होता है जिसे मान लिए मैं कुट्टा ने खा लिया कुट्टे ने खाया तो एक दो तीन चार पांच करीब दान गड़ा दिये उसने मेरे और बड़े-बड़े घाव कर दिये आपका खुद का सरीर हो गया आपकी खुद की कोशकाओं नहीं अब आपके जो ho bी होगा वो सूत्री विवाजन होगा कहीं कट जाते हैं तो जब वह वफ़ग भाषाव करेंगी होगी वो घाव बन्ने के प्रक्रिया होगी कि क्योशकाओं क्या होती है कोशकाओं से मिलकर उतक बनते हैं, उतक से मिलकर अंग बनते हैं, तो इस तरह से क्या है, यह एक skin है, iskin को मतलब खाल भी कह देते हैं, और तफचा भी कहते हैं, तो यहाँ पर जो नई आएगी वो क्या होगी, मेरे जो अंदर cell है, उनिके आधार पर आएगी, यानि कि नया जो विवाजन हो रहा स्पमे हैं तो सेम सुंधर और गोरिश्किन फिर से मेरी आ जाएगी समझ में आ गया चलिए आगे बात करते हैं समझ आ गया गया खाव बने की निमार से जाए गोट के बात की मतलब भूड बनने के बात की जो पिरख्रिया भूड कि किसके आधार पर होती है सूत्री विवाजन के आधार पर ही होती है इसके काड़ी अंगों का भी निर्माड होता है इसमें गुर्षूत्रों की संक्या बिल्कुल भी कम नहीं होती है इस काड़ सूत्री विवाजन या समसूत्र को हम अन्यूनकारी विवाजन केते हैं अन्यूनकारी क्या होता है मतलब नहीं होना कम नहीं होना यानि कि न्यून मतलब क्या होता है कम करना या कम होना ठीक है तो इसमें बिल्कुल भी किसी भी तरह का जो गुरसूतर है उनमें किसी भी तरह की कमी नहीं आती है जो माता में होती है आपने बच्चे पैदा कर दिया बच्चे तो जब पैदा कर दिया बच्चे तो मतलब डॉटर सेल्स जो बनी तो उससे क्या का मेरी जो इसकिन थी नई आगी समझाएंगे इस तरह से चलिए आगे बात करते हैं कर दोता हैं असूत्री वखान इस नतो जो आपके का होता है ने तो इसमें गुरशूद्र होते हैं या नहीं इसमें इसे कई वह दो जाना के से मेरा हाथ से मेरा हाथ है ओक Scop … वह जाना मतलब एक er दो अभी कैसे कारता है कैसे मेरे मेरे चंत भाट च्छे कहिले तो में गह्त कंच्र था यह सी कहा तो पीछे से मेरे किसी ने लात मार दी ज़ो मैंने देखा ओ मैने लात twerences वारी तो प्यच्छ बहुत थे पढ़े मेरे टकर तो पीछे जैसी मतलब तक पड़ी मैं गर गया रोड पर रोड पर जैसे गिरा वधर से एक ट्रगा रहा थैं तो उसको हम असूत्री विवाजन कहेंगे इसमें सूत्रूट का कोई चकर नहीं गुर्षूत्र का कोई लेना देना नहीं है चलिए समझते हैं इसको इसके तहट पहले से मौझूद मात्र कोशिका का केंद्रक सीधे दो भागों में बढ़ जाता है यानि कि यहां पर कोई माल रखा है माल लीजिए यहां पर मैंने बर्फी बना कर रखी बर्फी बना कर रखी आपने कुछ नहीं किया मेरी बर्फी उठाई और मेरी बर्फी में से ही दो टुकड़े कर दिया बीच का केंद्रक लिया ऐसे ना पा आपने इस तरह से यह बर्फी का केंद्रक है आपने इ क्या हुआ दो भागों में दोंधोन पर यहां पर ते 열險ंता है यहाँ पर अब बढ़ जाता है उसके बाद जैसी बढ़ता है उसके बाद क्या होता है दो सेम बैसी कोशिका बन जाती है ठिक उसका दिरभी भी यहां पर आ जाता है ठिक है तो मैं फिर से बता जो इसके तरफ पहले से मौझूद मात्र कोशिका का सीधे केंद्रक्मों का दो भागों में बढ आचको हैं, उस्तिति यही रहती है, असूत्री विवादन की ठिक है, अर्शूत्र विवारेन के बाल लेंगी जनन यानि कि लेंगी जनन या लेंगी जनन कोशिकाओं या कि sexual reproductive cells में ही होता है अब यह कैसे होता है अब यह होता है यह मैं हूँ मादा और मेरा दूसरा वाला हाथ है नर जब इन दोनों का मिलन हुआ आपस में इस तरह से आए और इन दोनों का मिलन हुआ एक नर कोशिका और एक मादा कोशिका यानि कि नर का लिंग और मादा का लिंग जब आपस में क्या किया जो किरिया होती है वो किरिया करने के बाद जो एक नई कोशिगा बन कर तयार हुई उसको हम अर्शूत्री विवाजन के तैती रखते हैं फिर से बता दू इसमें लेंगिक जो लिंगी जनन कोशिका ही भाग लेती है इसमें अलेंगिक नहीं होता है क्योंकि मैंने बताये था अलेंगी क्या होता है जिसमें लिंग का या का नर और मादा का कोई भी चक्कर नहीं होता है फिर इसको हम सादर बासा में भी समझ सकते हैं या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं इसमें केवल लिंगी जनन करने वाले ही जीव सामिल होते हैं यानि कि ज पर बना ठीक है अब जो मेरे अंदर गुर सूत्र है वो तेज से चालिस है लेकिन आए भईया कहां से थे हो यह आए मेरी मम्मी से थे मम्मी और तेज पापा ठीक पापा ने दे दिया ने मुझे तेज और तेज मम्मी ने तो दौनों के मिलन से एक नई कोशिका बनी किस आधा ठीक अब भईया मम्मी की भी कहीं कहीं से आई होगी ना कोशिका यह अब यह मम्मी के पापा यह मम्मी की मम्मी ठीक समझा क्या अब इधर भी आ जाते हैं यह मम्मी के पापा के पापा और यह पापा की मम्मी समझ मैं क्या ना तो इन से आया पापा के अंदर और इन से आया मम्मी के अंदर इन दोनों लोगों से मम्मी के अंदर इन दोनों लोगों से पापा के अंदर अब पापा के पापा मेरे पापा के पापा वो भी कहीं से आये होंगे एक ये मुन की मम्मी और ये उनके पापा ठिक अब मेरे पापा मेरे पापा के पापा और मेरे पापा के पापा समझ रहा ना अब ये भी कहीं ने कहीं से आयोंगे इस तरह से ये अब समझेना बात को ये 46 ये 40 तो इन्होंने इनके आदे गुर सूतर गए इसमें 23 और इनके गई ठीक है अब इन दोनों की जब साध्य हुई इन दोनों की तो 23 इन ने दिये और 23 इन ने दिये ठीक अब इनकी साध्य हुई इन से तो 23 इन से दिये और 23 इन से दिये हमारे पापा तयार हो गए अब मैं भी तयार हो रहा हूं 23 पापा ने दिये और 23 ममी ने दिय ठीक है अब ममी भी इदर से तयार होते हुई आ रही है 23 ममी को ममी की ममी ने दिये और 23 ममी के पापा ने दिये तो क्या समझ में आया कि जो गुड़ सूत्र हैं वो पीड़ी दर पीड़ी क्या होते हैं आदे होते जाते हैं यानि कि अनुमानसिक जो लच्छड होते हैं वो एक पीडी से दूसरी पीडी में ट्रांसर या करें इस्थानांतरित होते रहते हैं यह सूत्री विवाजन में नहीं होता है सूत्री विवाजन में सेम बैसा का बैसा ही रहता है उसमें किसी भी तरह का अब मेरी मम्मी वह पापा इस विल्मित लहीं आते हैं. यह मेरे जो सेल हैं, सबील से सहीं मेरे हर सेल से ना है. तो कोस्चवाwn ह니 मेरी हर ससरीर में है. अब मैं यहाँ पर कट जाता हूँ. तो यहाँ पर जो कट गया, उसको बरने के لिए क्या करना होगा? करेंगी तहत वह एक नया सब्सक्राइब करा । और क्या करते हैं ये सूत्री व्याजन करते हैं लेकिन जब अर्षूत्री होता है तो उसमें दो लोगों की आविश्यक्ता पढ़ती ही पढ़ती है ठीक है चलिए समझते हैं आगे समझे हो गया तो मैंने क्या बता है इस प्रिक्रिया में जीब जन्तूं में क्या होता है इस प्र जब इस तरह से दोड़ करता है माली जी मैंने दो लोग हैं वो अपना करिया या कारकरम जो भी होता है उनका वो करते हैं ठीक है करिया कारकरम करने के बाद क्या होता है जो सुक्राणू होते हैं यह जाकर अंडाणूं से मिलन करने की कोशी करते हैं इस तरह से आप देख सकते यह ट्रेनिंग चल रही है इस तरह से यहां पर फत्य करनी होती है यह अंडाणू से मिलन करना होता है जैसी अंडाणू से मिलन करना होता है जैसी इसमें क्या हुआ एक अंडाणू जाकर यहां पर अंडाणू में एक सुक्राणू जैसी गुसा बैसी एक ब्रूर तयार हो गय प्रुद ऐस में जो वीजान्ड केते हैं बीजानु धानी भी केते हैं इसमे जाकर जब निस्य होता है तब दोitzer का मिलन उने के बाद एक बुरूड तयार होता है थिक इप जिसको हम जनन के बारे में बात करेंगे तब हím तो इस विभाजन में जीन बिनमें या के द्वारन नई किस्मों का विकास संभव या मुमकिन हो पाया है क्योंकि इस विभाजन से एक जाती के सभी जीवों में एक ही पीड़ी से दूसरी पीड़ी में गुड़े सूत्रों का क्या होता है संख्या हमेशा एक समान ही रहती है यानि कि तेई सुधर से और तेई सुधर से यानि कि कितनी हो जाती है हमेशा हमेशा 46 ही रहती है चाहे वो किसी से भी आयों यानि कि तेई सिदर से और तेई सिदर से होती कितनी है हमेशा 46 ही रहती है तेक वो कब कम जाद हो जाती है तो उस सूत्री तथा और सूत्री विभाजन में अंतर के बारे में बात कर लेते हैं यह क्या होता है आए समझते हैं सूत्री तथा और सूत्री विभाजन के बारे में अंतर जान लेते हैं सबसे बहले बात करेंगे एक एक करके समझेंगे नंबर बन नंबर टू तो सूत्री है यहानी कि यहान से चला आधी मां से और आधी पिता से मिलकर कितना होता है कुल 46 गुर्षूत्र प्राप्त हो पाते हैं ठीक है तीसरा देखते है यह प्रिकरिया चार अवस्θाव में होती है आप लोगों को पता यह इसमें क्या होता है और शूत्र विवाजन में यह दो उप विवाजनों में पूरा होता है जिनमें पहला नियूनकारी होता है ठीक है जिसमें कम हो जाता है नियूनकारी विवाजन होता है जिसमें गुर्षूत्रों की संख्या आधी रहे जाती है तीसरा देखते हैं वो चोथा गुर्षूत्रों में अनुवानसिक पदार्थों में आदान प्रदान नहीं होता यानि कि जो गुल्वी संतान में आदान प्रतान नहीं होता इसलिए संतति या के संतान कोशिकाओं में भी उसी प्रकार के गुड़ होते हैं जो की जनक कोशिका में यानिकी माता की जो कोशिका है उसमें मतलब मात्र कोशिका में माता वाली कोशिका नहीं मात्र कोशिका में जबकि इधर क क्या होता है गुर्षूत्रों के बीच अनुवान्सिक पदार्तों का आधान प्रदान होता है इसलिए संतान कोशिकाओं के माता और पिता के गुर्षूत्रों से अलग होता है अब यह कैसे अलग होता है अब मम्मी के गुर्षूत्र कितने हैं 46 पापा के गुर्षूत्र कितने हैं 46 ठिक अब 23 यह किसी और से मम्मी ने लिए ना किसी और से और पापा ने भी इसमें से तेज तेज किसी और से तेज मम्मी से तेज पापा से अब मेरे पास जो आए है ना अब वो किस से आए है आदे मम्मी से आदे पापा से तो ना तो मम्मी से सारे मैच करते हैं नहीं पापा से अब पापा से भी मैच करेंगे ना पापा से भी मैच करेंगे तेज तो वो भी पा पापा में से किसकी हो जाएंगे कुछ भाग उनकी मम्मी के हो जाएंगे पापा की मम्मी के और कुछ भाग दादा जी के और कुछ भाग किसका होगा दादी का समझे मारा ने इस तरह तो क्या होता है उनमें जो अनुवांसिक गुड़ होते हैं वो समान नहीं होते हैं बलकि ह देक्ति के जनतीtem होते हैं संतान कस्वा में जैसे ही जोने काड अनवांसिक बिवीता नहीं की अगर सूत्री भ्याजन करूँ मैं अपना मैं नहीं कर सकता है मैyu मे criança कर सकते तो सेम अपनी संतान प्यदा होगी जैसी उनकी सकल है सें बैसा का बैसा ही मौडल तयार हो जाएगा यह पुरस नहीं सकते हैं तो हम लोग कर सकते हैं तो सुत्र विभाजन आशंचे हैं व्यागा पैंदा वेसे लड़के पैहिंप तेक चलिए आगे देखते हैं इस में अर्द गुर्षूरत में क्या होता है संतान personal कोश்का ओम कि जनकों के अलग‑ALग गुर्षूत्र 호lik 하지 एको अनुवानसिक्ता में बिविता होती है याने कि यहां स्यात्य चिंटाем सब्सक्राइब कर दो ड current अगर इंटवाजर्ण टो चैन यहां पर दोरोटर चाछन तक है बनती यहां यहां के लिए जानकारी थे तसके बारे में इस rozpोछ करते हैं है करते हैं कि अचलिए सबसे इंपोर्टेंट सबसे ज़रूरी और सबसे जादे कनफीज स्की कर देने वाला इस कन्फिजिन को यहां साथ के साथ दूर करते जाएंगे ठीक है थो तोड़ी मेरी अबाज बैठके है कोई मेरा पीडियो था मैने पताया विए थोड़ी जर पेले कि तीन गंटे का ठोड़ा गड़बर हो गया तो मैं इसे कोटे को पूरा करना पड़ेगा मुझे आज इसलिए गर मैं टाइमिंग की बात करूं तो अभी पांच बज़े रहे है है अभी मैं सोया भी नहीं हूँ मैं तो से तीन बज़े से बैठा हुआ हूँ ठीक है तो इस तरह से ये परिसानी हो जाती है तो मुझे करना पड़ेगा कोटा नहीं तो फिर मुझे टाइम लग जाएगा ज्याद है आई देखते हैं जीवों का बर्गिकर्ड के बारे मात क कि ये जाए इस बगिक बड़ेद की बात की जाए तो यह है एक विग्यान की साखा है बर्गी का depth कित 플रोक साका है ठीक है तो आई ये समझते हैं इसको बर्गी कड बिग्यान की एक प्रमुक साका है बर्गी कड किया क्यों जाता है क्योंकि जीवों में बहुत अधिक भिन्यता होती है आप लोगों को पता है कैसे होते हैं कुटा देख सकते हैं बिल्ली देख सकते हैं सेर देख सकते हैं हाती देख सकते हैं पकरी देख सकते हैं म सारी पौधे भी क्यों कि जीवों में बहुत अधिक भिनिता होने के बाद भी इन जीवों का अध्यान में करने में बहुत आसानी रहे इस कार्ड हमें बर्गीकर्ड करना पड़ा बर्गीकर्ड से एक नाम लेने से ही क्योंकि आपने जैसे मान लेजिए मैंने कहा इस्तंधारी आपने तुरंट सुचा भाई या इस्तंधारी क्या होता है इस्तं मतलब दूद जो होते हैं तो जिन जंतूओं में इस्थन गिरंदियां पाई जाती है या कहें अपने बच्चों को दूद पिलाते है उनको हम इस्थन धारी कहते हैं आपने सोच गिया दी हैं फिर इस्तरी हो चाहें वो पुरुस हो अब ये बात अलगे कि पुरुसों में इस्थन गिरंतियां होती हैं वो कम विक्सित होती हैं महला में या करें मादाओं में इस्थन गिरंतियां अधिक भिक्सित हो जाती है उस से क्या रहता है वो अपने वच्चों को दूद्द पिला सकती है समयागто है अब हमने कहा कि भाईया इसको समझ लग अगया होगा कि भाईया इसका क्या महत्त है ठीक है तो भाई करड़ से अलग-अलग जीवों के मद्द संबंद समझने में भी हमें आसानी रहती है और भी कई सारे होते हैं जिसको हम डीप में नहीं जाएंगे ठीक है चलिए अब समझते हैं नाम करड़ की दुए पद नाम पद्दिती ठीक यानि कि जो नाम करड़ रखा जाता बड़ी क गड़ाती था नहीं कि उसमें अपका जीवों का तो किसी का भी झाल रखा जाता है वो दिनाम पद्दिती पर रखा जाता इ assistance कि कि इन पद वुगा करते थे उस नाम में वो कैसे थे और कैसे बदला तो आईए समझते हैं हुआ कि शुरुवात में जब नामकरण की शुरुवात की तो एक बैकती थे जिनका नाम था Kerolys Lineus Kerolys Nineyat तो सत्रे सो अठावन में Kerolys Nineyat नामकरण पद्देती की शुरूबात की तो इनके अंशार यानि की linear की अंशार हर जीवदारी के नाम में दो अच्छर होते हैं और तीसरा जो अच्छर था यानि कि तीसरा जो सबद था वो आपका किसका किसका रखा तीसरा सब्द दू रखा उन्होंने बytग्यानिके नावे आए देखते हैं मैंने बताया कि इन्होंने कहा कि जीवदारुयों के नाम में दो सब्ध रखे गए पहला था बंस यह जैने देख दूसरा सब दूसरा पत था यानि कि जो वो था उसको हम कहते थे इस पे सीच या जाती ठीक है दौनों से ले लिया एक तो ले लिया बंस से और दूसरा ले लिया जाती से ठीक है अब तीसरा किसका रखना था तीसरा रखना था बैग्यानिका ठीक है मैं फिर से बता लिखते थे तो बंस का नाम जो पहला अच्छर होता था वह capital से लिखा जाता था जब कि जात के नाम के सभी अच्छर लिखे जाते थे इन दोनों पदों के बाद यानि की जात थी और बंस के बाद बंस और जात के बाद एक और नाम यह कहें एक और पद लिखना पड़ा करता था उसका नाम था बैग्यानिक का नाम ठीक किसका नाम रखना पड़ता था बैग्यानिक यह कहें जिसमें खोज आता मालेजिगे कि मनसे जो ऑसका बंस क्या है होम उसका यत्याइड कि अश्को इसकी happens खोज किसने की आपको کہवनी सीघोजकी तो बंस क्या रखा लाकी सेटी और didnge सका लग तो तीनों को मिलाकर जो बना homo sapiens Lynn लेकिन जब भाईया बहुत confusion हो रहा था इसे बहुत drama हो रहा था लोग कहरे थे कि भाई साब नाम में क्या रखा है जैसे लोग बाग कहरे थे कि भाई साब ऐसाब ऐसा है आपने बहुत लंबा चोड़ा अपने आम लिखा है इस तरह से आपने नाम लिखा है, इस नाम की जरूरत नहीं है, इस नाम को तुरंट रटाओ और चैनल का नाम तुरंट बदलो, तो मैंने की सर ऐसा क्यों, तो कि ये ठोड़ा अजीब लग रहा है, आपको काम करना है, नाम की जरूरत नहीं, नाम तो अपने आप हो जाएगा समझ रहा ना काम करना है नाम में कुछ नहीं रखा है तो भहिया इनने क्या किया जो बैग्यानिक नाम था उसको हटा दिया किसने हटाया एक बैग्ती थे जिनका नाम था जोन डे तो जोन डे ने इस द्योनाम पद्दिती को क्या किया अच्छे तरह से विक्सिट किया और इसमें सिर्फ दो पद रखने की बात कही और इसको मान लिया गया और इसमें क्या किया गया कि इसमें बंस और जाती के आधार पर नाम रखने की इन्होंने संकल्पना पेस की और यह मान लिया गया और अब सभी का जो नाम है वो दू नाम पद्दती के आधार पर रखा ज जातिका उसके बाद बैग्यानी के नाम रखना होता था जैसे होमियों सेंपियंस होमो सेंपियंस और लेकिन आपके जॉन रहे थे उन्होंने यह मना कर दिया कि बाइद सिर्फ बंस और यात पर आधारित सारा सिस्टम कर दिया गया है चलिए आगे बात करते हैं चलिए बात करते हैं बर्गी करण के बारे में या क्लासिफिकेशन के बारे में किस तरह से किया गया है जीव जन्तूंगा आए देखते हैं तो बर्गी कर देखते हैं सबसे पहले और सबसे सरमान बर्गी कर करने वाले जो बैक्ति थे उनका नाम था वे टेकर पैसे कई सारे और भी लोग आई जिन्हों ने बर्गीकड किया लेकिन मों माने नहीं हुआ वैसे थोड़ा बहुत एड़ेश कर लेते थे लेकिन उसमें कुछ न कुछ कमिया थी इस काड़ बहुत कमियों के बाद एक बैक्ति आये जिनका के द्वारा यानि कि वे टेकर के द्वारा सभी जीवों को जितने भी जीव थे उनको पांच भागों में बांट दिया यानि कि पांच जगत में या पांच किंडम्स में बांट दिया पहला कौन सा था पहला था आपका मोनेरा मोनेरा किंगडम या पर आप देख सकते हैं मो तीसरा जगत है वो आपका कवक ठीक कवक या इसको फंगी भी कह सकते हैं ठीक है चौता जो है पादप या कहें प्लांट प्लांटिक इंगडम ठीक और पांच माहें जन्तु मैं फिर से यहां पर दखा जिता हूं मोनेरा जगत प्रुटेस्टा जगत कवक जगत और पादप जन्तु जगत यह किसके द्वारा सुझाए गए थे आपके वेट एकर के द्वारा और यह सभी बैक्यानिक ने या कहें पूरे जितने भी लोग थे उनने इसको मान लिया चलिए साथी उपात करते हैं मोनेरा जगत के बारे में या मोनेरा किंगडम के बारे में तो आई दे में जीवानू जिनको हम बैक्टिरिया कहते हैं आर्कि वैक्टिरिया साइनो बैक्टिरिया नील हरिस्यवाल मायको प्लाज्मा जैसे जीव इसमें आते हैं इसमें इन सभी के बारे में तो नहीं जानेंगे हलका जानेंगे लेकिन इसमें जो जानेंगे बो होगा दो के बार सामना रखता हम मायकूप्लाजमा जिसको ज्यादा टीप में नहीं जाएंगे चलिए समस्थे सबसे पहले बात करेंगे जीवाडू के बारे में जीवाडू जिनको अंग्रेजी में कहते हैं ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह दो जीवाडू है एक और दो और यह ज समस्थे हैं बैसे तो किसी किसी वोक में जो बैक्टीरिया होते हैं या कि जीवाडू जो होते हैं वह पादब जगत में रखे जाते हैं क्योंकि इनकी जो कोशी का वित्ती है वह सेलूलोज की बनी होते है लेकिन सभी जीवाडू की कोशी का वित्ती सेलूलोज की नहीं बन हैं उनमें सबसे पुराने जो जीव हैं वो बैक्टिरिया यानि की जीवाणूं को ही माना जाता है यह हर जगह मौझूद होते हैं चाहें वो मिट्टी हो चाहें पेड़ हो चाहें पौदे हो चाहें हवा हो चाहें कुछ भी हो यह हर जगह होते हैं इनकी कई सारी आकृतियां होता है यह हमें असे कह सकते हैं कि जिवान होते हैं कई आक्रतिवे में मिलते हैं जैसे की विब्रियों जो होता है बहुत आपका उल्टे-कॉमा के आकर्ति नहीं जाएगा इसके बाद विबिरियों और कोमा के आकार का होता है ठीक है इस्पाइरल होता है इस्पाइरल आप लोगों पता ही होना चाहिए इस्पाइरल होता है सर्पिल आकार का यानि कि इस तरह से सांप होता है टेड़ा मेड़ा उस तरह से इस्पाइरल वेसिलस जो होता है कैप्सूल के आकार का ह पर जो बेखती थे उनका नाम था एंटनी उन्य वान लूवेंक क्या नाम सबसे पहले जिवान ओंग के मैं जानकारी दिए लैकिन इन्हें समझ हों को सब्केसरों सब्क्राइब करकद कि रहे कि वह बहुतन warfareिया क wee confused तो बैसे ही इन्हों ने देख तो लिया पहचान तो लिया कि यह जीवाण है लेकिन यह समझ में नहीं आप रहा था कि इसे हम कहें क्या तब फिर मैं मैं वहां पर पहुंचा और पहुंचने के बाद मेरे एक फ्रेंड थे जो की इत्यास में नहीं लिखा मिलेगा आप कोशिस ने इन जीवाणूं का एक नाम दिया जिसको क्या कहा जीवाणू या बैक्टिरिया का यानि कि एंटोरी वान लिवेख ओन ने जीवाणूं कोश तो कर ली लेकिन लूई पास्चर ने इनका नाम जीवाणू रखा ठीक है इसलिए जो लूई अंकल थे या कहा इनको कहा गय जीवानों विज्ञान का पापा यानिकी जनक कहा गया ठीक है तो आई ही देखते है मेने क्या वत आया 1998 29 में लूई पास्यर लूई पान ने जीवानों इनको नाम दिया ठीक है बैसे हं वह वाका था कि जो लिए पश्चर अंकल थे या खहल रहे हैं इस तरह से च्फटे च्छट च्छटे खेहलते रहे थे ना उस तरह से शुटी सुटी सुटी संकीन होते है तो शुटी संसे बं хотел नेगalg किछना करते हैं उसनफ मेलते हैं जीवानु बगेरा है तो किन्वन करने तब इन्होंने ठोड़ी से जानकारी कर लिए और तब इन जीवानु का इन्हें जब पेंचाना तो इनका नाम क्या रख दिया जीवानु इनका नाम रख दिया ठीक है मैं फिर से बता दूं इन्होंने देखा कि जीवानु सिर्के में अनौक्सी स्वसन कर रहे हैं किन्वन की किरिया सिरका उद्धियोग और एलकोहल बनाने में पिरियोग किया जाता है इसके काड़े ही जब इन्होंने इतना पूरा जानकारी दिया तो इसके काड़े ही जो लुई पास्चर थे इनको क्या कहा गया जीवानु विज्ञान का पा बसके कर दो रहे हैं लोग सकता है लुई लो फिंगरे कंछी करतें पिट अर्यों कोशिका में ठीक है जीवानु पैंडे मेंир जनक था ठीक है या फादर और जीवाडू बिग्यान जो भी आप पढ़ना चाहिए हिंदी इंग्लिस जैसे करना चाहिए और रॉबर्ट कोच को आधनिक जीवाडू बिग्यान का जनक माना जाता है ठीक है चलिए नेक्स देखते हैं जीवाडू के सामान गुड़ देख लेते हैं ठीक है सामान बिग्यान की तरह ही ये सामान गुड़ भी है इनकी इनमें कोशिका बित्ती पाई जाती है जिस तरह से आपका पेड़ पॉद्य की कोशिका में कोशिका बित्ती होती है इसी तरह से जीवाडू उनकी कोशिका वित्ती में जीवद्रब पाए जाता है जो कि फास्फो लिपिड तथा प्रोटीन का बना हुआ होता है इनका जीवद्रब कोशिका वित्ती के अंदर बलित होकर याका है मुड़कर मीसोसोम याका है मद्ध काय बनाती है यह मीसोसोम जीवानों के लिए माइटो कॉंड्रिया का कार करता है यानि कि मैंने आप लोगों को जब बताए था कि जो माइटो कॉंड्रिया होती है किसी भी जंत के कुछ का के अंदर तो माइटो कॉंड्रिया जो हो सरी इसी के ऊपर यानि की मीसो सेंग के ऊपर एंजाइम होते हैं स्वसन के जो की स्वसन में भाग लेते हैं ठीक है स्वसन मतलब सास लेने की किरिया ठीक है चलिए अगे देखते हैं कुछ जीवानों की कोशिका भित्ती में सेलुलोज पाया जाता है यह मैंने आप लोगों को पताया थे कि सभी जो जीवानों होते हैं उनकी कोशिका भित्ती में सेलुलोज नहीं होता है बलकि कुछ ही ऐसे जीवानों होते हैं जिनकी कोशिका भित्ती सेलु लूज की बनी होती है जीवाणों में केंद्रक, लवक, माईटोकॉंडरिया, गौल जी का अनतय प्रदब बिजालिका नहीं पाइजिती। कुछका मैं आप लोगों को बताया कि जो माईटो कॉंड्र era होती है वो सरसंग का कार करती तो ये की कोशिका होती है जिसमें ये चीजें पाई जाती है लेकिन लबक पेड़ पौदों की कोशिका में ही पाया जाता है जिस तरह मैंने आप लोगों बताया था लवक तीन प्रकार के होते हैं पहला लवक होता है वर्डी लवक दूसरा होता है वर्डी लवक और तीसरा मैंने लवक बताया था हरित लवक लवक लवड नहीं लवक ठीक मैंने बताया था लवक कितने प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के नहीं होती है जिसका कार्ष स्थ्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अपना भूचन प्राप्त करते हैं लेकिन इनमें प्रकास संस्लेसर होने के बाब जुद भी इनमें लवक नहीं पाए जाते हैं कि प्रकास संस्लेसर होता है वो लवक के माध्यम से ही होता है इस लवक के स्थान पर क्या होता है इनमें लेमिना की रचना की तरह है इनमें लेकायट्स चो होते हैं इनके जीव्दरब में पहले होते हैं जिससे ही क्या करते हैं प्रकास संसलासर करते हैं sensing कोशिका वियत्ति में दो सरक्रां पाय जाते हैं कोई सावी पूरे जो भी प्रत्वी पर जो भी जितने भी जीव होते हैं उनमें सिर्फ और सिर्फ किन में पाई जाता है सिर्फ और सिर्फ आपके जीवाडू में ये दोनों सरकरा पाई जाती है यानिकि सरक्रा मतलब चीनी याग लूकोल क इसको कह सकते हैं इनमें जनन दू विभाजन द्वारा या कि वाइनरी फिसन द्वारा होता है जो कि एक प्रिकार का असूत्री विभाजन मैंने जब प्रिवाजन के प्रिकार पढ़ाई थे तब मिनें आप लोगों क्या बताया कि असूत्री विभाजन कैसे होता है इनका क्या होता है ना तो इसमें गुर्षूत्र का भाग आदा होता है इसमें क्या होता है जो माल रखा हुआ होता है माली कोई जीवान हुआ उसी से ही डारेक्ट इनका जो केंद्र रखोए दो वागों बढ़ जाएगा यानि कि मैं यहां सब्सक्राइब यहां जाए ट्योंतर करें उचाने चुशनि होता है में और मनेром मामझा और विवाजन के सब्सको यह चesserinct किसी अनुकर पर्स की करते है नुदुई के सबाखा इस Linux जाइए लिए अलिक में आगर बात करते हैं का चलिए जीमाडवू होते हैं उनकी कोशिका की संद्धिना के बारे में कर लेते हैं यहुआ आई लATinka के चारों किशारर के चारों क्या होता एक कोशिका भिगत्य होती है ठीक है जो की ऐगलाग कुछ प्रमयों की अलग जीवाड़ की जो भिगत्य होती है वो अलग जलक उससे बनी होई होती है जैसे कि आपका कुछ जीवाणू होते हैं उनकी जो कोशिका की बित्ती होती है वह है पॉली सेकराइट्स लिपिड और प्रोटीन से बनी हो सकती है किसी-किसी जीवाणू की जीवाणू में कायटिन की भी बनी होती है किसी-किसी जीवाणू की ठ या फिर आपका कायितिन से बनी हो सकती है, समझ में आ गया, चलिए, इन कोशिका विक्ति के चार ओर क्या होता है, अबपंक की एक परत होती है, अबपंक, पंक क्या होता है, कीचड, समझ रहा न, पंक अज, आप पढ़ता होगा न, संद्र विच्छे जब करते हैं, पंक अज जीवाड़ू बरद्धि करता है, तो जो आपकी क की एक परत होती है, जो जीवाड़ू के परत होती है, जो जीवाड़ू का अपने अवपंक को फुला कर कैप्सूल की आकरती बनाते हैं, उनको हम capsulated कहते हैं यहां मैं से भी कह सकते हैं जब कभी जीवाड़ू बिरद्धी करता है तो अवपंक की वह परत जो होती है फूल कर capsule की आकरती बना लेता है वो जीवाड़ू जो capsule की आकरती बनाते है Capsulated क्या कहते है, Capsulated वो कहलाते है, ठीक है, इनका बास्ति भी केंद्रक न होने के काड़, इनको Procariotic वर्ग में रखा जाता है, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था, कि जो Procariotic और Eukaryotic जो जीब कोश्चिका होती है, उनमें किस आधार पर उन्हें बाटा गया है, कोश जीबानों से लाब और हानी, या फिर जीबानों का आर्थिक मैत, या Economic Importance of वेक्टिरिया के बारे में बात करते हैं, चले समझते हैं, एक एक करके, आए देख लेते हैं, सबसे पहले तो हम लाब देखेंगे, और वो भी किरसी में लाब देखेंगे, कि हमें किरसी में किस त नाइट्रोजन होता है, वो बहुत ही जरूरी होता है, मैं फिर से बोल दूँ, नाइट्रोजन पेड़ पौदों की बहुत ही जरूरी होता है, लेकिन ये जो पेड़ पौदे होते हैं, वो नाइट्रोजन को प्रतियाच रूप से गिरहड नहीं कर पाते हैं, वलकि करने की चंका नहीं होती है तो उसको ग valley करने की इन में चंका नहीं होती है लेकिन किस माध्यम से करते हैं यह करते हैं यह करते हैं योगी के रूप में इसका प्रियोग करते हैं इसलिए कुछ जीवाड़ू ऐसे होते हैं जो नाइट्रेट को वो सरी नाइट्रोजन को या नाइट्रस को एन थिरी या का नाइट्रेट में बदलने में मदद करते हैं जिस तरह से ये पेड़ पौदों में चला जाता है हो जागी इतना जहरीला एक पतार की तरह है आप मान सकते हैं ठीक है अकेला सोडियम के बात कर रहा हूं मैं Cl क्या होता क्लोरीन क्लोरीन पीसकते हैं नहीं पीसकते ना अब ऐसी मानले लिजिये hydrogen gas होती है hydrogen हो गया हाइड्रोजन क्या अकेले आप उसको हाइड्रोजन के पी सकते हैं या उसको सुमसकते हैं यह नहीं ना तो अब अब एक भी एक यह बाद समझे नैने ट्र 어ो गया अब वैया सोडियम का प्रवीढर और इधर बन गया अब यह क्या नमक, नमक हम कितने आनंद से खाते हैं, पता है न आप लोगों को, तो क्या नमक जहरी ला हो गया, अब यह से ही, क्या हाइड्रोजन पी सकते हैं, हाइड्रोजन सुम सकते हैं, नहीं, ऑक्सिजन की जगे हम हाइड्रोजन गयस नहीं ले सकते हैं, लेकिन H2O जल का फॉर करते हैं तो आई ये फिर समझ लेते हैं किस तरह से ग्रड़ करते हैं और कौन-कौन से जीवाड़ होते हैं इसमें मदद करते हैं तो आई ये दिखते हैं मैं पहले आप लोगों बता दूँ पहला जो प्रोसे से क्रसी में नाइट्रोजन इस्थरी करड़ जीवानों के द्व सिरियरेम राजो भी हम ले भी मिनो सिर्अ मैक को बक्तिरियम के जू ए राइन अ एडर हिखा ए कि dando घृट राजो भी यम क्या ये fatty इनों गाले कमे इश में बात करेंगे ठीक आई देखे है के करके तो यتي लोत हैं ये मैं आप फिर से बटा थां त NachosScine the Grailunta Porsche выступ असिक्टेरी objective नियुक्ति 50 फ् глаз मईंटव जीहिं चांड हुआ इसप्रधियों को मिछ औरoms यूज़य जाते हैं तुछ में बॉल दे रहो कुछ एसे जीमाडू होते हैं ज intrigued बेक्टर तथा क्लॉस्टी क्स टेस्चीऊ उन tracked लेग्यूमिनेसी कुल के जो पौदे होते हैं उनकी जड़ों में लेग्यूमिनेसी कुल के पौदों की जड़ों में ये जीवानों पाए जाते हैं जैसे की लेग्यूमिनेसी कुल के कौदें से होते हैं जो की दलानी फसल के दलानी जो प्रकार होते हैं जो प्रकार होते हैं उड़द हो गया अरहर हो गया ये दलःनी कूल के पौदे हो गये ठीक है तो इनकी जड़ों की गांटें जो होती है मैं आप लोगांटें देखा दूँं ये मान लिजिए ये पौदा है इसकी जड़की जो गांट है यहां पर आप देख सकते हैं गोल-गोल ये गांटें है गोल गोल ये इस तरह से ठीक है तो इनकी इन गांठों में क्या है ये बैक्टिरिया है ठीक चले तो इनकी गांठों में ये पाये जाता है ठीक है जैसे की राइजोबियम लेग्यू मिनो सेरम जीवाणू पौधों की जड़ों की गांठों में पाये जाता है जिन पौधों की जड़ों में यह जीवाडू नहीं पाए जाता है उनका बेकास नहीं हो पाता है इसके अलाबा अन जीवाडू भी होते हैं जैसे कि सैस्वे निया रोज ट्राटा कुल के पौधों की जड़ों की गांठों में पौधों की सरी तनों की गांठों में ये जो है आपका एजोटा या रोज ट्राटाव कुल के पौधों की तनों की गांठों में कौन सा है एरो राइजोबियम तिक इसके बाद आता है आडिस या कुल के पौधों की पत्ती की गांठों में माइको बैक्टीरियम कैजू एराइना तिक इसके बाद रूवस की जड़ों में फ्रैंकिया जीवा करेंगे हम भी आपको उतना ही प्रेम करेंगे आप हमें अमारी सेवा करें हम आपकी सेवा करेंगे तो इस तरह से क्या होता है एक दूसरे का बकाइदा प्रेम चलता रहता है यह इनकी जड़ों में होते हैं तो यह अपना भी विकास करते हैं और इससे पौधे का भी विकास ह जुरा हो जाता है ये जीवारु बायू मंडल में पाई जाने वाली स्वतंत्र नाइट्रो जन को नाइट्रो जन को नाइट्रेट में बदल देते हैं। हर कोई नमक खाता होगा मेरा नमक खाया है मने आपका नमक खाया है इस तरह से यह कहानी चलती रहती है ठीक है तो ncl नहीं होता तो यह नमक नहीं nay खाते से नाइट्रेट नहीं होता उसके बाद सैस्वेनिया रोज ट्राटा कुल के तने की गांठों पे और आडीस या कुल के पौधों की पत्तों की गांठों पे ये बैक्टिरिया पाए जाते हैं कौन-कौन से थे वो मैंने आप लोगों पता दिए चलिए आगे बात करते हैं आई देखते हैं दूसरा देखते हैं क्रेशी महीं हम पढ़ रहे हैं तो नाइट्रो नाइट्री करड जीवाणू के बारे में बात कर लेते हैं वो कौन से थे नाइट्रोजन इस्तिरी करड वाई नाइट्रोजन सिक्सेशन वैक्टिरिया ये नाइट्री करड जीवाणू है नाyes लेकिन आपका क्या मैंनाना है बताना चाहें तो बताना आप कि य почему पती शेयर मुस्खरात ड़ Ware और वह जो है इसकी उदास लग रही है यह मुझे कुछ डाउट है इसलिए मुझे लगा कि यह भाई नहीं है पती पत्नी लग रहे हैं फिर भी कोई बात नहीं देखते हैं नाइट्रिकर जीवानु यह नाइट्रिक फाइंग बेक्टिरिया के बारे में हलका से देख लिए इसमें दो प्रमुक पॉद्र यह करते किस तरह से हैं यह माल दीजिए यह अमोनिया है ठीक है अमोनिया में ऑक्सिजन की उपस्तिती में क्या करते हैं यह नाइट्रोजन अमोनिया की अमोनिया में क्याता है एन एच और थिरी यह एक एक नाइट्रोजन है एक अडू और यह तीन अडू किसके हैं हाइड नाइट्राइट में यानि कि NO2 में बदल देते हैं उसके बाद फिर क्या होता है नाइट्राइट को नाइट्रो बेक्टर की उपस्तिती में ये क्या करते हैं नाइट्रेट में बदल देते हैं मैं फिर से बता दूं कि इसमें ये दोनों भाई हैं लगातार काम में लगे रहत नाइट्राइट में बदल देते हैं नाइट्राइट में बदल देते हैं किसमें एन ओ टू में ठीक है जब केमिस्ट्री बढ़ाएंगे तब मैं आप लोग बता दूगा किस तरह से अब करिया कार करती है नाइट्रो सो मानास जो होता है किसमें बदलते हैं नाइट्राइट म होता है वो नाइट्रेट में बदल जाता है एन ओ थिरी में ठीक है समझ में आ गया चलिए नाइट्राइट में बदल जाता है ठीक है तो इस तरह से क्या होता है जो आपका नाइट्रो सोमनास होता है वो अमूनिया को नाइट्राइट में बदल देता है और नाइट्राइट है उसमें ये भाते हैं ठीक है चलिए आगे बात करते हैं रहे चलिए Amoniya Amoni करण देख लेते हैं Amoni इसमानी मतलब यहाँ पर मतलब यहां से मतलब नहीं है Amoni मतलब अमुलों के बारे मोरी Amony Am Bunu यह ऐमीन अमली म्य है इसको कहते हैं तो यह भी क्रस्य में करते हैं इसमें दो बैक्टिया फिरमोंख है एक तो है bacillus ramosas bacillus ramosas और bacillus bacillus bulgaris ठीक है तो आए देखते हैं ammoni karad ठीक है यह प्रिक्रिया मरे हुए जीब जन्तू यह प्रिक्रिया मरे हुए जीब जन्तू तथा पेड़ पौधों के साथ होती है यानि कि कुछ ऐसे जीवाणू होते हैं जो कि जटल प्रोटिन पदार्तों को सरल एमिनो अमलों में बदल देते हैं जैसे कि S2O में, CO2 में, NO3 में, सलफेट में, समझे रहा हैं कैसे? S2O मतलब जल, CO2 मतलब कारण यॉकसाड, NO2 मतलब नाइटरेट, इस तरह से आपका किसमें बदल देते हैं? बिलकुल सरल योगिक में बदल देते हैं, या सरल पदार्तों में बदल देते हैं, समझे आगया? इससे जमीन की उपजाव सकती बढ़ जाती है, इसमें कुछ जिव तो मैं क्या हूँ मेरी हो गई का नहीं का था, मैंने अपने पता जी सका कि मैं मुझे गड़वा देना, मुझे गड़वा दिया, गड़वाने के बाद क्या हुआ? कि मेरा जो सरीर है, प्रोटीन वगएरा से, जो जटिल प्रदार्तों से बना हुआ है, उसमें क्या किया? जो कीडे मकोडे थे, वहाँ पर पहुँचे, कुछ बैक्तीर है, पहुचे बैसलेस, रेमुसस, बैसलेस, बुलगेरस जब पहुचे, तो उन्होंने मेरे जो सरीर की जो प्रोटीन बगएरा थी, उसको बिलकुल साधार, बिलकुल सरल, एमीनो अमलों में बदल दिया, और क पहिर में पेट के रूप में ही भही पर आगया, तो जो मिट्टी ती, जो मेरे सरी की मिट्टी थी, वह श बिलकुल सरत ऑग्या, भो श बखाद के रूप में आ गई, और उस पर फिर पशले पौता लिए तो इस तरह से हुआ इसमें, ख्रुमन है, यह संझ मर आ गया, व् bardziej पर जुक रहातों को सड़ने के बादर जो हाई्ट्रोजन स़ल्फाइब बनता है उसको होई और जसे बाता है आप लोगों को समझा देता हूं मैंने बताया कि सलफर नामक जीवाडू कुछ ऐसे होते हैं जो की जमीन के अंदर पाए जाते हैं वहाँ पर क्या होता है जो भी चीज मिल जाती है प्रोटीन बगेरा कुछ सड़े गले चीजें होती है कुछ जो भी जीव जन्तुक आपसे होता है उसमें ये जीवाडू पहुंचते हैं और उस सड़ने गलेने के बाद हाइड्रोजन सलफाइड बनता है यानि कि H2S वहाँ पर बनकर तयार हो जाता है अब हाइड्रोजन सलफाइड को कुछ ऐसे जीव होते हैं वहाँ पर बैक्तिरा होते हैं उसको सलफेड में बदल देते हैं उसको SO4 में बदल देते हैं और इस तरह से ये इसमें क्या करते हैं पएड़ पौदो में ये वहाँ की उपजाव सकती बढ़ा देते हैं किसकी उस जमीन की उस भूमी की ठीक है चलिए इसमें कौन सा वैक्टीरिया प्लक है सल्फर ऐसल अमनी करण में कौन से जीवाड़ूं में फिल चलिए आगीब से plausible करते हैं के सिम्हों में हो गया अब डेरी उत्पादब में समझते हैं है री उत्पादब में कौन से जीवाड़ू में जो कार करते हैं या फिर मदद करते हैं आई देखते हैं कुछ ऐसे जीवाणू होते हैं जो दूद में मौझूद होते हैं कौन कौन से जीवाणू होते हैं इस्ट्रेटो कोकस लेक्टिक लेक्टो वेसिलस लेक्टिस ये क्या होते हैं दूद में पाए जाने वाले पिरमोख जीवाणू हैं ये जीवाणू दूद में मौझूद लेक्टो सरकरा को जो दूद में मौझूद जो लेक्टो सरकरा होती है उसका किन्वन कर देते हैं किन् तो वेसिलस लेक्टिक नामक दो जीवाडू दूद में पाए जाते हैं, यह दूद में मौझूद लेक्टो सरकरा का किनुबन करके लेक्टिक अमल में बदल देते हैं, जो की एक जीवाडू होता है, इसके बाद जो लेक्टिक अमल नामक जो जीवाडू होता है, दूद में मौझूद कैसीन प्रोटीन को छोटी छोटी भूदों में एकटठा करके ध़ी जमाने में मदद करता है आपने कविताई भी सुना ने होगा ध़ी जमालो किस बैक्टीरिया से ध़ी जमालो आपका लेक्टिक अलमल तथा लेक्टो व श्ट्रैपlor कोकस लेक्टिक तथा लेक्टो वेसिलस लेक्टिस के द्वारा ये कार होता है समझ में आगया किस तरह से दाई जमाएं आपने इन जीवाडू के मदद से इसके अलावा कुछ और भी जीवाडू है जो कि इस डेरी में मदद करते हैं कि आपका पनीर बनाने में लेक्टो बेसिलस लेक्टिस ठीक है थमझ में आगया ना चलिए एक बार हलका समय आप लोगों को बता दूं मैंने क्या बताया जो दूद होता है उसमें दो जीवाडू होते हैं कौन-कौन से दो जीवाडू होते हैं इसको दूद में मौजूद जीवाडू बना दूद में मौजूद कैसीन प्रोटीन को क्या करता है चोटी-चोटी बूदबे में घट्ता करके दही जमां देता है तिक है समझ में ागया च्लिए चलिए , और्द्यों के उकमहत करें में किस तरह सी करते हैं आई देख्थे हैं तो और विख्ट है इस सब्चानceks में कुस्द होता है अल्कोहल पीने से लिवर खराब हो जाता तो त्हान रखें मैंने आप लोगों से Catholic allegation Stories नी देदी आप एशेद निदे देखते हैं वह भी फोले scp क्राप यहा कह प्वेगा तो अब यह आता काने से सरकरा का गोल क्या होता है सरकरा का गोल आ fils असीटोबेक्टर, एसेटी नामक जिमाडों होता है क्या करता है?, एलकोहल का निंवाड करता है तो एलकोहल का निंवाड में कौना जिवाड करता ? negotiatedine, decidedlylicuma को द्वारा होता है तो एसी टॉन का निर्माण किस जीवाणू के द्वारा होता है क्लो इस्टीडियम एसी टो व्यूटाई लिकम फिर से मैं बता दूँ क्लो इस्टीडियम एसी टो व्यूटाई लिकम जीवाणू के द्वारा एसी टोन का alcohol का निर्माण होता है दो हो गए चलिए ती तरह देखते है तंबाकू में जो कि बहुत गंदी चीज़ होती है तंबाकू में तंबाकू की पत्तु का स्वाद बढ़ाने के लिए और उसकी खुसू बढ़ाने के लिए bacillus megatherium का प्रियोग किया जाता है जो कि एक जीवाणू होता है समझ में आ गया कि इसका bacillus megatherium megatherium समझ़़ाना इन जीवाणू का प्रियोग किया जाता है पिर से एक बार इविजन करना दू आपका एलकॉलिक के लिए क्लो इस्टीडियम, एसिटो, बियो, टाइलिकम आपका एसिटोन के लिए और तंबाकू में bacillus megatherium का प्रियोग किया जाता, चलिए, आगे बात करते हैं मनुस्व में कुछ रोग भी ये पैदा करते हैं, हानी के बारे में बात करते हैं तो हानीयों में मनुस्व में ये रोग भी पैदा करते हैं जिसको हमें यहाँ पर नहीं जाना है, जब हम रोग पढ़ेंगे तब बहाँ पर हम सभी के रोग पढ़ेंगे क्योंकि कवक के द्वारा, जिवानों के द्वारा बैक्टिरिया के द्वारा जिवानों के द्वारा, विसानों के द्वारा और जो भी कबक के दार जो भी रोग होते हैं उनके बारे में चलिए मनिस्यों के में रोग जब जानेगे जब हम रोगों के बारे में पढ़ेंगे आईए तो यहाँ पर समझते हैं बूमी की औरवरा सक्ति को यह कम करते हैं यह प्रमखानी है कुछ ऐसे जीवाडू भी होते हैं जो कि जमीन की उपजाव सक्ति कम कर देते हैं जैसे कि थायो बैसिलर डिनाइट्री फिकेंस नामक जो जीवाडू होता है Nitrogen योग को सतंत्र Nitrogen में बदल देता है या फिर Amboni में बदल देता है जो की दोनों ही सूरत में चाहें वो नाइट्रोजन हों चाहें Amboni हो सतंत रूप से उसको पुवीपेड पौदे गिरहड नहीं कर पाते हैं समझ में आ गया इसको ही भी नाइट्री करड कहते हैं इसमें कौन सा जीवाडू कार करता है इसमें खायो बैसिलस दी नाइट्री फिकेंस नामक जीवाडू भाग लेता है क्या किसके बदल देता है या तो नाइट्रोजन में बदल देता है या फिर अमोनिया में बदल देता है नाइट्रेड ठीक है नाइट्रेड को चलिए खाने को खराब करते हैं यह भी प्रमों हानी है कुछ ऐसे जीवाडू होते हैं या का को चीवाडू की ऐसी बहुत से प्रिजातिया होते हैं जो कि हमारे माल या हमारा खाना जो होता है उसको खराब कर देती हैं जैते कि हमारा मास जो खाते होंगे मास उनके लिए मास उनके लिए कुट्टा भी जो खाते होंगे कुट्टा क्योंकि चाइना वगयरा में सुनाएं कुट्टा खा लेते हैं और हमारे पाकिस्तान में भी कुट्टा खा लेते हैं कि वापे खाने की बहुत ज्यादा कमी है चीन में आपका सा वाले जो माल होते हैं, उनको कुछ जींवाडु खराब कर देते हैं, जैसे कि इसमें एक प्रमुक होता है, या हमारा छहिता है जिसके खाने वाल को Jazri चीनी डाल कर रखना चाहिए या पिर उसमें तेल मिला कर रखना चाहिए या पिर उसमें सिरका मिला कर रखना चाहिए इससे क्या होता है हमारा जो भोजन होता है हमारा जो खाने का माल होता है वो खराब नहीं हो पाता है तो इस तरह से जीवाडू हमारे दोस्त और हमारे उसमनी भी निकाल लेते हैं चलिए तो समझते हैं आगे जीवानों से होने वाले रोगों से बचने के लिए कुछ बैक्सीन भी बनाए गई है यह जीवानों से नहीं बनाए गई है बलकि किस से जीवानों से होने वाले रोगों के लिए बैक्सीन बनाए गई है बैक्सीन के ब इसमें पेर तोटो एंद फोटा खासंद आत न तो आप इस तरह से खास्थ को यहां भी आपने में सुट किया हो कभी आपको भी आउव कुछ खासी होगे थी क्यों मेरा गार पर कॉस्ट पलप उससे रही होता है तो हो जाती है ठीक है इसके बाद इसी बहुद में यह में भी यहीन काम स्टिटनिस के लिए भी लगाई जाती है तीन रोगों के लिए लगाई जाती इव रता काशी जासी जिपरिया और टिटनिस के लिए इस molar एक और है BCG BCG नमक कू पीका आता है या किन के वैक्षिन है यह यह टई भी यह तदेपिक यह थियरू की लिए लगाई चाहती है ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं BCG और यह है आपका यहाँ पर चलिए आगे बात करते हैं चलिए बात करते हैं माइको प्लाज्मा के बारे में जादा नहीं जानेगे बहुत गंदर लग रहा देगने में चलिए देखते हैं माइको प्लाज्मा यह बीमार कर देता है में लेकर विमारियों को नहीं जानेगे हम रोगों में पढ़ेंगे चलिए यह एक बहुत ही छोट निख्यरा एक देद्म और इसको पादब जम्देश्ट का जूकर over कार्व डाता कि यह होई इसके बहुत सारे होने के खोड़ नो कोड़ तर्मZA रौक सने 880 sekiva कुछ होती है ध्यान दें yak वैसे सभी की होती है, लेकिन इसकी खोचिंवह तथा आरेन नहीं होती है. इतना इसमे जैनना काफी है. ठीक है चलिए. पाहिरस या बसदू के बात करते हैं. की दीखते हैं। समझते हैं इसको. आये, देखते. पहले तो जानते हैं इसकी खोज किसने की एक प्यक्ति थी जिनका नाम था इवान वोस की कहीं आपको वो नो बॉक्स की मिल जाएगा कर वो कहीं पर कुछ मिल जाएगा इतलिए गवरा है न यह मिस्प्रिंट होता रहता है यह हर वोक्स का परिसानी रहता है क्योंकि यह चीज बहुत बढ़े अच्छा खासा नहीं थे बहुत बढ़ी कोचिंग में बढ़ाते थे उन्होंने मुझे पूरे अच्छे से जानकारी देए कि दुनिया में NCRT से अच्छी कुछ नहीं है मैंने कहता था NCRT काम-काम का ड्रामा लगता है लेकिन हुआ क्या NCRT मैंने जिस दिन पढ़े उस दिन में फैन हो गया NCRT का और आज मैं पहले पढ़ने जाता था जब मैं NCRT नहीं पढ़ी थी और जिस दिन में NCRT पढ़े करने लिए ना उस दिन में आप लोगों को पढ़ाने लगा समझे रहा ना बात को NCRT बो तोप होती है कि आपको तोप से भी बड़ा तोप बना देगी आसपास को टिक हैगा नहीं आपके सामने ज्यान पेलने वाले फालतूगा तो तो तुरंत खिसक लेंगे जो लिशन प क्या पता है इवान वुश्की या इवन बसकी ने इसकी खोच की थी कव की थी 1892 में इसकी खोच की थी हुआ क्या कि एक वैक्टी थे एवान वुश्की यह बगर में तंबाकू के पेड़ भगेरा लगे दे तो उस पर चितोरी चितेरी नामक रोडों रोगों गया था तो समय की थी इसके बाद 1889 में 1898 में हॉलेंड के सूच में जीवी बैग्यान एम डवलू वेंजरिक ने इसका नाम बाइरस रखा यानि कि इवान बोस्की ने 1892 में इसको खोज तो कर लिया था या इसकी खोज तो कर लिया थी लेकिन नाम इन्नों नहीं रखा जनाम किसे ने टीम के समान होते हैं ठीका चलिए आगे बात करते हैं विसाणू की प्रकृति नेचर ओफ वाइरस ठीक है आए देखते हैं बिसाणू की प्रकृति समझते हैं बिसाणू बहुत छोटे हमेशा परजीबी परजीबी मतलब दूसरे के आसिरत होते हैं जब तक भीक मिल रही है तब तक खाएंगे और नहीं तो यह अपना घर कभी नहीं बसाएंगे दूसरे के घर पे कबजा करके वहां पर आनंद लेते हैं अपना इनका खुद का घर नहीं होता है तो फिर से बोल दूँ यह बिसाणू बहुत छोटे होते हैं हमेशा परजीबी होते हैं अकोसिकी होते हैं यानि कि बिना कोशिका बाले होते हैं और बिसाणू प्रिकार के न्यूक्लियो प्रोटीन के कड़ होते हैं यह पिसेश तसा पेड़ पौदों में घातक रोगों का कारण माना जाता है ये नूकलियो प्रोटीन के कड़ बहुत ठीक है ये जो नूकलियो प्रोटीन के कड़ जरूर होते हैं लेकिन इनमें या तो DNA होता है या फिर RNA होता है लेकिन इन नूकलियो प्रोटीन के कड़ों में दोनों एक साथ कभी नहीं होते ये नहीं कि ने इन में RNA DNA एक साथ दोंगों पाये जाता है या तो इनके कड़ में प्रोटीन में या तो DNA होगा या फिर RNA होगा लेकिन दोनों एक साथ नहीं होते जौल तर जो पेढ पौधों के विसाड़ू होते हैं owा बायरस होते है उन आरेन्य होता है जबकि चीए जंतुन में जो रोख प dibuj पैदा करने वाले जुट होते हैं यानि जो वारस होते हैं उनमें थे एनए लेकिन दौल्रा है क्वी नहीं होता है सबी जीवों की तरह भी सार्वनों में जो फली जो होता है 2 रज्जुकी होता है है दूसरा ते यह इनुट की हो गया अब एक रज्जुक यहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से ठीक तो इस nieuwe जड़नों होटाया जबकि राइने क्या हुता एक रज्यू की होंगा अर रेने ऐसे होगा इस तरह तरह से ठीक आरेने ऐसे अब यह डियाने करेसा होगा अब डियने ऐसा होगा इस तरह से एक रज्जु को गया और उसी के ऊपर ही दूसरा रज्जु को गया इस तरह से ठीक है इस तरह से ठीक है तो दूर जी की इसका डियने होता है और एक रज्जु की इसका क्या होता है आर हुए अविसे-उ साड़ करे उनकी तरह इनके नहीं होते हैं बलकि थोड़ी सी जो आकृती बगेरा होते हैं इनका जो संग्ठन होता है अंदर जो माल होता है कोश्का के अंदर वो अलग होता है यह पोशी कोशिका की मसुं크 रड़ी को इस्तमाल करके अपनी संख्या बढ़ाते हैं लेकिन ये पोशी कोशिका के बाहर अपना गुडन करने में सच्छम नहीं होते हैं यानि कि ये आप विकल्पी होते हैं इनके पास आप विकल्पी परजीवी होते हैं यानि कि इनके पास दूसरा कोई विकल्प नहीं ह कोई कोई जीवन नहीं है वह बिलकुल किसी कोशका में नहीं है मैंनों इपर रका जैसे ही बायरस चुआ पोछे गार Comicा में जीवित में बैसे एक जिंदा हो जाएगा ठिकर चलिछ देखे हैं कैसे जिंदा होते है है कि बारस वाइरश पर शॉलते हैं जेल May 202 फिर्कार की होते हैं एक होता है आच्छा वाइरस दूत्रा होता है मकार वाइरस ठिक मक्कार कैसे होता है आई देखते हैं पहला होता है विरुलेंट विरुलेंट वाइरस या आपका विनसांक्त वाइरस विरुलेंट वाइरस या विनसांक्त वाइरस जो होता है ये मक्कार वाला वाइरस होता है ये क्या करता है आई इसको समझते हैं ये यह सब्ड़ करते हैं। वैसे ही यह आणू बना पॉसी कोशिका को मार देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये है आपका पोसी कोशिका और ये है आपका बुरूबलेंट इसने क्या किया जो बुरूबलेंट था पहले तो आपके घर में आया आपका खाया पिया खाते पीते जब तक ये कम थे तब तक ये इन्होंने कुछ नहीं किया जैसे पाकिस्तान बनाता किस तरह से बनाता मुग मोगल कहां से आई थे इतनी दूर से चले आए कीडे मकोड की तरह यहां पर आए वायरस की तरह फैले प्हलने के बाद खाया पिया यहीं पर हगा हगने के बाद यहीं पर खाने पीने के बाद जब इनकी की संख्या बढ़ गई तो फिर इनोंने पोशी कोशिका को मारना शुरू कर दिया इनोंने धर्म पर वर्तन कराया लोगों का कतले आम किया इनको फांसी पे चड़ाया उनको फांसी पे चड़ाया यही ओता रहा तो यह जो मुगल्त है यह बाइरस की तरह थे कौन सा बाइरस हो जाते हैं और जिस पर इनोंने खाया उसको ये गोली मार कर हत्या कर देते हैं और यहीं पर वो कबजा कर लेते हैं मैं फिर से बता दूँ मैंने क्या बताया कि ये पोशी कोशिका है ये अच्छी कोशिका है मेरे सरीर में नहीं बोले और खाते पीते रहे आराम से जैसे इन्होंने क्यों कि इनका यह एक से दो 204 ऐसे होते गए बाइडस कीतरह और इनने अपनी संक्या वढ़ाली जैसे इस अब अहराली और बैसे यह मोगल क्या हुए एक बाइरस की तरह अपने आप को इस्थापित कर लिया और एक बायरस का पूरा जक्मी जो बारत देश का एक पूरा अंग था जो कि पाकिस्तान नामक से पाकिस्तान नामक देश के नाम से आप लोग जानते हैं बारत देश का यंग था जो कि बायरस से गिरसत हो गया और वो अलग एक देश वन गया हो सकता आए दिन हमने किसी चलिए वह बाद की बात है किसी दिन बाद में ग्यान पेलूंगा इसके बारे में तो मैंने क्या बताया यह जो बिरुविलेंट होता है यह पोशी कोशिका में खाता पीता है और उसके बाद अपना जब दिगड़न कर लेता है अपने डिने को नुकलिक अ अडू बनाकर यह पोशी कोशिका को मारतीता है दूसरा जो होता है सहीमी वाइरस होता है सहीमी वाइरस होता है यह क्या करता है सहीमी वाइरस जो होता है वो जाता है जहरीला यह भी होता है शरीर में आया इन्होंने हमारा खाया पिया हमें उठाया और हमें मारा सुगए फ के रागे मारते हैं जैसे हमारे बारत देश में पाकिस्तान की खासियत में बताऊं पाकिस्तान में बायरस जरूर है पाकिस्तान में खासियत क्या है पाकिस्तान में देश दुरोई नहीं मिलेंगे अगर पाकिस्तान की बात आ जाती है तो पाकिस्तान का हर कुटा भी पाकिस् बिश्रीवा ने सब्सक्राइब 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 और हमारी सरीर में दुगड़न करने के बाद अपने विसाड़ों बना कर हमारी पोसी कोशिका उमार देता है जबकि सयमी बाइरस या टेंप्रेट बाइरस वह होता है जो कि अपना नुकलिक अमलुको पोसी कोशिका के जीनोम में डाल कर बिना पोसी कोशिका को नश्ट किये उसकी इसाथ ही अपनी संख्या भी बढ़ाते रहते हैं या फिर अपना गुड़न करते रहते हैं जैसे कि अभी कुछ देश दुरोई भारत में अपना आडु गड़न कर रहे हैं किसकी तरह सऀयमि वाहरष की तरह क्यों के उन्हें वह यह मेसूद कराते हैं 22 February biennard देश का भला चाहते हैं लेकिन दिल में उनके पाकिस्तान है चलिए ये गंदी बात मैंने बोल दी आपको चलिए कोई बात नहीं मेरा देश वक्त जाग जाता है उसके लिए स्वरी आप लोगों के लिए चलिए तो समझ में आ गया ना बिरुविलेंट और दोनों अब बात क चलिए ने क्या किया जो मोजयक वायरस था जो तंबाकू में मोजयक वायरस होता है उसको इन्होंने क्या किया है सुद्ध क्रेश्टली रूप में अलग कर लिया मोजयक वायरस को उसमें से निकाला और एक बोतल में क्रेश्टली रूप क्रेश्टली रूप में रख लिया उसके कड़के रूप में एक बोतल में रख लिया। ठिक रखने के बाद किया हुआ है इस वायरिस को इसकी संक्रमत में बिना कोई कमी आए लंबे समय को घेया चाय सकता था Stephen जो तागत है जो कुछी चंसक्रमत करने की च्छाकश्चति उसमें बिना किसी कमी के लंबे समय वो फिर से खुले में आएंगे, वो फिर से संक्रमण कर सकते हैं, किसी को और उतना ही मारा हैंगे, जितना ही मार सकते हैं, जितना कि आज– चाह से सोसाल आऑगे या फिर सोसाल पहले मारते दें, तो इसलिए कुछ लोग ने क Separate थे, भा कि या इक बात नहीन समिझ में आ रहा ह आप हग़ाई है तो तो मैं मर जाओंगा या फिर कोई जीवान है बोतल में बंद कर दिया जाए और वो सानस नहीं ले पारा है या फिर उसमें किसी थरी कोई किरिया hiç हो रहे हैं तो भायन जिन्दा कैसे हो जाएगा भूल तो मरा Police गया तो हुआ है क्यों मैंने फिर से बोल दूँ इसलिए कुछ लोगों में इन विस्ताणूँ के रूप बारे में या उनकी इस्तती के बारे में लोगों में बिवाद हो गया लोगों ने कहा कि या तो यह को यह जीवित हैं यह फिर यह मरे हुए मंब दोनों कैसे हो तकते हैं भईया करी बाले वीगुड और सजीब बाले वीगुड जब तक निर्जीव होते हैं तब तक वो निर्जीव का कार करते हैं जैसे ही वो जीवित में आ जाते हैं वैसे सजीव का कार करने रखते हैं तो कैसे करते हैं आई देखते हैं मैंने क्या बताया जो बिसाडू होते हैं बिसाडू ये निर्जीब रहेंगे जब तक ये किसी सजीब कोशिका में नहीं पहुंचते तब तक ये निर्जीब रहेंगे समझ में आगया चलिए तो क्या है ये बिसाडू क्या है जो बाइरस क्या है सजीब और निर्जीब के बीच की कड़ी है बिसाडू कोश की रूप में नहीं होते इनमें कोश की अंग भी नहीं पाय जाते क्योंकि भई यह कोश की अंग है कोश की रूप में अगर होगा तो उनके कार भी होने चाहिए तो इनमें कोश की न रूप होता है और नहीं इसमें कोश की अंग होता है इसमें पोसर, स्वसन, ब्रदी, उस्सरजन और उपापचाई की किरियाएं नहीं होती है, ठीक है, इनको छोटे छोटे रबे के कड़े या क्रश्टिली रूप में लंबे समयता के स्टोर करके या संग्रे करके रखा जा सकता है, जो कि किसी सजीव को नहीं रखा जा सकता, क् कि किसी भी सजीव की मिरत्यू एक सीमा के बाद हो जाएगी, मैं हूँ, अगर मैं कितना भी बंद कर दो, मेरी उम्र बढ़ती रहेगी, मेरा जो जीवन है, वो जीवन चक्र पूरा होता जाएगा, चाहें आप रोको, चाहें न रोको, कुछ भी कर लो, मैं रुक नहीं प्रोटीन के खोल में सुरक्षित रहता है, जो कि एक निर्जीव का गुड़ है, ना कि सजीव का, क्योंकि सजीव में ये इस्तिती नहीं होती है, जिसको हम कैपसिड या कैपेटिका या फिर हम कैपसूल कह सकते हैं, ठीक है, अब बात करते हैं, सजीवन वाले गुड़, जीवाड़ू होते हैं, जो बिसाड़ू होते हैं, नहीं वायरस होते हैं, उनमें सजीवन वाले कुड़ कौन कौन से हैं, तो आइए समझते हैं, उनको सजीवन वाले कौन से हैं, तो आइए देखते हैं, बिसाड़ू में न्यूक्लिक अमल का दिगड़न होता है, जैसे मै जीवित कोशिका में पहुंचते ही ये सक्री हो जाते हैं और एंजायमों का संसलेसर करने लगते हैं मैंने आप लोगों पताया था किस तरह से मुगल आए और यहाँ पर जीवित कोशिका क्योंकि जब यहां तक नहीं पहुंचे थे पहले तो गरीब बनकर आए उसके बाद य हिंदू थे यानि कि जितनी भी कोशिकाएं थी जितनी भी कोशिकाएं थी हिंदूओं वाली उन सभी को समाप्त कर दिया अगर पाकिस्तान में पहुंचो तो एक कुता भी हिंदू नहीं मिलेगा यानि कि किसी कुता भी अगर हिंदूओं का पला हुआ होगा तो उसको भी म मिवार को मार दें गे तो क्या होता है वो भी मुसलमान ही बना दिय जाते तो वो क्या होता है उसका उनके उनके जो जार में किताओ उसमें ये सारी चीज़ें लिख wy Absolute करते चल ये भी एक चीज का बाय रस्टिक चलिए तो साथ यो यह हो गया आपका मुनेरा जगत के बारे में जो भी जानकारी थी ठीक है तो चलिए आगे बात करते हैं समझते हैं प्रोटिस्टा जगत के बारे में तो आएए देख लेते हैं प्रोटिस्टा जगत या प्रोटिस्टा किंगडम के बारे गया क्या एक उसकी जीव होते हैं इसमें खासकर जली यूकरियोटिक जीव होते हैं जैसे कि आकवा प्रोटो जो आ हो गया योग लेना हो गया डाय अटम हो गया यानि कि इसमें एक उसकी होते हैं और खासकर जली होते हैं कुछ बिना इस थल पर भी पाए जाते हैं ठीक है त जो होता है तो अर्ध सूत्री विभाजन होता है और जो इनमें अलेंगिक जनन जो होता है वो केंद्रक सनलाइन या असूत्री विभाजन होता है असूत्री विभाजन मेंने क्या बताया था जिसमें गुर्ध सूत्रों का कोई लेना देना नहीं होता है इसमें सीधा सीधा क् केंद्रक ही विवाजन हो जाता है या केंद्रक का ही सनलाइन हो जाता है उसके केंद्रक के सनलाइन होने के बाद क्या होता है फिर कोश्च का दिरभी भी उसमें बट जाता है मैंने आप लोगों को बता है ता तीन तरह की विवाजन होता है सूत्री विवाजन और असूत्री म में पोई गुर्षूत्र का कोंगे देने नहीं अर्द शूत्र का पुर्षूत्र का कोश का में होता था ठीक है यह समझ में आ गया था मैं जो जन्तु होते हैं वो भोजन भी अलग-अलग तरह से प्राप्त करते हैं जैसे कुछ प्रोटिस्टा जगत के जन्तु होते हैं या जीव होते हैं वो आपके प्रकास संसलिसर के द्वारा भोजन प्राप्त करते हैं कुछ होते हैं आपके अंतरगहड के द्वारा करते हैं कौनों के बीच की कड़ी को हम क्या कहते हैं प्रोटिस्टा कहते हैं यानि कि इसमें जन्तुों के भी कुछ गुड़ होते हैं और कुछ गुड़ पेड़ पौदे यानि कि पादब के भी गुड़ पाए जाते हैं ठीक है यानि कि यह प्रोकेरियोटिक तथा आदुनिक के पूरी तरह से यह आपका प्रोकेरियोटिक होते हैं नाहीं यह पूरी तरह से यूघ stip होते हैं यानि कि रोकेरियोटिक जो होता है इसमें किंद्र रख वगारा नहीं पाए जाता उससे थोड़ा बिक्सेत होते हैं और यूकेरियोटिक के बीच की कड़ी होते हैं नहीं यूकेरियोटिक की सुरुवात होती है ठीक है तो इस तरह सी पेड़ पौधे तथा जन्तु के बीच की कड़ी होते हैं प्रोटेस्टा जगत के जन्तु चलिए बात करते हैं प्रोटेस्टा जगत के ब उसमें न केंद्रक होता है, तो इसके मैंने बताया था, तो उसमें विक्सित केंद्रक भी नहीं होता है, अगर होता भी है, तो क्या होता है, विल्कोल घटिया होता है, विल्कोल इस्टिती ऐसी होती है, कि वो केंद्रक के नाम पे धबा होता है, तो कोई माने नहीं रखता है है तो उसमें केंदर्क नहीं होता है उसमें केंदर्क होता है तो हम इसको apoking में रखते हैं नहीं नहीं रख सकते अब eukaryotic में रख देंगे कीड़ होता है इस लीए ऊक्रीव कोषिकाओं होती है उसकी सुरुति Giurainaçãocji कोशिकों में पाया जाता है ठीक है तो फिर से बोल दे रहा हूं इसमें किसमें आपका ना लबक पाया जाता है इस लिए मैंने आप नों पता है कि जो लबक होते हैं यह तीन प्रिकारके होते हैं हर्यत लबक बाड़ी लवक सपेद रंग बड़ी लवक होता है यहाने कि उसमें कोई भी रंग नहीं पाया जाता समझ में आ गया ये बाद चलिए समझते हैं तो फिर्दियक प्रड़ेटरिस ता में मैटो कॉंटरिया गोल जी का एक इंद्रक तता लबक होता है इनकी कोशिका कभी भी उतक में नहीं बनती मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि ये एक उसी की जीव होन कर लेते हैं हलकी थी प्रोटिष्ट जगत के जीवों के बारे में हलकी से बात कर लेते हैं इसमें जो प्रोवक जीव हैं यहां पर मैंने सारे लिख दिया स्लायम, मोल्ड, अमीवा, योग लेना आपकी यहां पर है पेरामीशियम, डाय एटम ठीक है इस तरह से तो यह आप के जीब हैं आप लिखना चाहते हैं तो लिख लेंगे आप एकजम्पल की तौर पे लेकिन जो इंपोर्टेंट है उनको मैं हलके से एक बार बता दूँ योग लीना फाइटा इसमें एक कोशी का भित्ती पाई जाती है डाय एटम और स्वडम सेवाल क्रो यो फाइटा फूड है यह अपका ठीक है चलिए तो आगे बढ़ते हैं यह होगे आपका प्रोटिस्टा जगत के बारे में देखते हैं तीसरा जगत है फंगी यानि कि कबक जगत तो आएए देखते हैं कबक जगत के बारे में देखते हैं कबक जवगत या फंगी किंगडम आईए देखते हैं कबक में क्लोरोफिल यानि की पाड़ारिम संभान उतक नहीं पाए जाते हैं फिर से बोल देता हूं जो फंगस होता है या कबक जो होता है उसमें क्लोरोफिल नहीं होता है यानि की पाड़ारिम नहीं होता है और संभवन उतकी भी नहीं होते इसलिये ना तो ये प्रकाश संसिलिसण की कीरिया कर पाते हैं ना ही ये अपना अच्छे खासी तरह से ना ही अपना पेट भर पाते हैं क्योंकि संभवन उतक होंगे तभी वो खनजबदार्थ वगेरा वो गिंहरında कर सकते हैं तो इनका अच्छी से विकास नहीं हो पाता चलिये तो समझते हैं इनका केंदरक होता है, यह बात द्यान रखना है, कवक का केंदरक होता है, यह अपना भोजन गैस प्रिकास संस्लेसर के द्वारा करते हैं, क्योंकि भाईया लवक होगा, तभी तो उसमें क्लोरोफिल नामक बड़क होगा जब क्लोरोफिल नामक बड़क होगा तभी तो प्रकास संसलेसर्ड की किरिया होगी अब भया ये तीनों चीजें नहीं यानि कि लिए लबक है और लबक नहीं है तो आपका बड़क भी नहीं होगा तो इस तरह से ये विचारे क्या करते हैं अपना भोजन प्र जानूओं द्वारा यानि कि वाई इस्पोर होता है ठीक है इनका सरीर अच्छी तरह से बिक्सित नहीं होता बलकि थाइलोइड या थैलस की तरह होता है थैलस की तरह में आपको प्लकुब साधर सा एक्जमबर बदा दूँ थैलस क्या होता है एक मान लीजिए मेरी ये गा गाय को में चलाने गया हूँ चराते चराते उसने घास ज़ादा का ली जब घास ज़ादा खालेती है तो गोबर करती है क्या activists अर बाब करते है उसमें वह उसको क्या मान लेते तो अब उसको कोई आप ऐसे मान सकते हैं बहस का गोबर देखा ना आपने बहस का है या पिर और किसी का भी गोबर मान सकते हैं तो बो जो होता है ने जिस तरह से उसकी आकरती बनती है बहसा ही यह यहाँ पर बन सकता है इसमें कुछ इस पेसल नहीं होता है थैलस का मतलब बिलकुल कुछ न नहीं इनमें तना होता है नहीं इनमें जड़ होती है नहीं इनमें पत्तियां होती है बलकि डंठल की तरह होता है इस तरह से किसी ने उठाया और डाल दिया यहां पर आप देख सकते हैं यह इनकी न तो पत्तियां समझ में आ रही है नहीं इसमें तना समझ में आ रहा है नही प्रिसानी हो जाते हैं, रिकास हम आगे समझाएंगे, चले, आगे बढ़ते हैं, अगर साधरा बाकसम समझें तो ये हमेसा बिचारे परपोसित ही होते है ठीक है पर पोसित में जैसे की मिरतो पर जीवी होते हैं पर जीवी होते हैं सहे जीवी होते हैं अब भाईया तीनों में अंतर क्या है भाईया जीवी तो आई रहा है तो भाईया ये जीवी जीवी क्या है तो आईये देखते हैं इसको समझते हैं पहले जानते हैं मिरतो पह हमारी उपर आ गया अब वो हमारा माल खा रहा है हमें उससे कोई लाव नहीं है ज wrapper मतलब हमारा हमारा खा खा नहीं हो हम उसको देख रहे हैं हमने दिखा यार कोई खाना खास्छा हमने पिछवारे में लात मार दी, पिछवारे में हमने उसके लात मार दी और पड़ा मिला, वो क्या हुआ, एक परजीवी की तरह हमारा काम कर रहा है, हमसे खा रहा है, हमें उससे कोई फरक नहीं पड़ता, हम उसको भगा देंगे, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारा तो हमारा नुक्सान करेगा तो पर जीवी में क्या होता है जैसे आप माल लीजी हमारे सर में जूहे हो गई या फिर आपने किलनी देखी होंगी उस तरह के पर जीवी होते हैं लेकिन ये फंगस की बात हो रही है आप जीवों की बात नहीं हो रही है तो कोई किड़े मकड़े उस तरह से वो क्या करते दूसरों का खून चूसते हैं लेकिन उनको हटा देंगे ना तो उस पे कोई फर्क नी पड़ेगा वलकि उसे लाव ही होगा पर जीवी की कहानी ये होती है कि पर जीवी हमारा खाता है ठिक हमारा ये फोन है इस पर क्या हुआ कि कोई सी जाकर चिपक वह सब्सक्राइबर का जिस तरह से रिस्ता है हमारा ऐप सभी साथियों करिस्ता है यानि कि आप हमें प्रेम करते हैं, हम आपको प्रेम करते हैं, आपके लिए हम करते हैं, हम आपके लिए करते हैं, इस तरह से ये चलता रहता है, सह जीवी कर, यानि कि आप मेरे साथ अच्छा व्यार करेंगे, मैं वीडियो डालता रहूँगा, आप भी खुस, हम भी खुस, तो न आप खुश रहेंगे न हम खुश रहेंगे यानि कि यहाँ पर दो चीज़ होगी आप मुझे फाइदा पहुचाएंगे मैं आपको पहुचाऊंगा इस तरह से एक दूसरे का प्रेम चलता रहेगा प्रेम चलता रहेगा तो यह सह जीवन कहलाएगा पर जीवी पे क्या है कि मैं खड़ा हूँ आप मेरा माल आकर खा रहे हैं मेरा नुकसान कर रहे हैं मुझे नौस का चोड़ रहे हैं मुझे को आपसे कोई फाइदा नहीं है आप पर जीवी हैं टिक किसी दूसरे पर आसिस होगे मैंने आपको उठाया और भार फैंक दिया आप क्या कहलाए पर जीवी लेकिन सही जीवी में क्या है अगर आप चले जाएंगे न तो मुझे भी नुकसान होगा मुझे भी बुरा लाएगा मैं आपके बिना नहीं जी पाऊंगा इस तरह से इसको समझ में क्या आया पर सही जीवी हो गया अब आगया मृतो पजीवी मृतो पजीवी क्या होता है मृतो पजीवी होता है जो कि मैं खता में हूँ जिंदा बैठा हूँ अभी मेरी हो जाती है कानी खतम मुझे उठा के बाहर फैंक दिया जाता है जिसे मैं अलग रहता हूँ अकेले मेरी मा से बात उपाती है अभी मैं इस रूम में जैसे मर जाओं तो करीब 10-15 दिन मुझे पता नहीं चलेगा 10-15 दिन बाद जब लास सड़ जाएगी मेरी उसके बाद जब लोग भार से खटकटाएंगे का वाई साब आप ये लड़का नहीं दिख रहा ये जो इसमें रहता था समझ रहा ना तो मैं मेरे उपर क्या हुआ अब ये लास कैसे सड़ी लास सड़ेगी किसी के द्वारा मिर्तोप जीवी यानि कि जो मर जाता है उसको खाने वाले जीव तो कुछ ऐसे फंगस भी होते हैं कुछ ऐसे कबक भी होते हैं जो की पेड़ पौदों पर उगते हैं जो मस्खत्म हो जाते हैं लकड़ी के उपर उगते हैं वो क्या करते हैं मुर्तोप जीवी होते हैं यानि कि मरे हुए को खा कर जिंदा रहते हैं या करें मरे हुए पर अपना जीवन व्यतीत करते हैं समझ में आगा तीनों में अंतार मुर्तोप जीवी पर जीवी और सही जीवी में लेला मुझनुवाला होता है पर जीवी में आप जबरजस्ति कर रहे हैं यानि कि कोई मैं लड़का हूँ या मालीजे मैं लड़की हूँ और मुझे कोई लड़का परिशन कर रहा है तो हमें उससे प्रेम ही नहीं बिल्कुल वह तो हमें जबरजस्ति कर रहा है उसे अच्छा लग रहा है मुझे बात करना तो मुझे चोड़ के चली गई तो मैं मर जाओंगा तो यह क्या हुआ साह जी भी हो गया अब मिर्तोप जी भी क्या हुआ मैं मर चुका हूँ और मुझे जो कि मेरे ऊपर जो पौधे जमाए वो हो गए मरे ऊपर आस्रेत है ठीक है चेलिए आगे समझते हैं कबक जगत के बारे में ही चल रही है यह अफसोसड के माद्यम से अपना बोजन गिरण करते हैं और इसके बाद यह अपना पाचन सरीर के बाहर करते हैं भाईया अफसोसड कैसे करते हैं मेरा माल पड़ा है आपने उसमें से क्या किया मुठी वर के चीरी आप अपने घर पे ल रहे हैं समझ मैं आगया मैं फिर से बोल दूं यह अफसोसड के माद्यम से अपना भूजन गिरण करते हैं और इसके बाद अफसोसड कर लेने के बाद कोई चीज उठा लेने के बाद है मान लीजिए मैं रहता हूं और मेरे उपर फंगस आ गए कुछ तो वह क्या है मेरे सारीर में उनके पॉचét कंद अंत्र नहीं है वो मुझे जैसे मैं हूँ आप जैसे पर्डोस में खडए मैंने क्या कर दिया आपके हात में ऐसे दाद गढडा दिये मैंने आपका हात खालिया इतना बायट करके इतना मैंने हाथ का मास खा लिया और मैंने उसको चबा लिया चबाने के बाद अब पच जाएगा क्यों मेरे पाचन तंत्र दिया गया है मैं आप बगल में खड़े हैं बगल में बाज साब पूछ रहे और बाज साब अंगूर क्या अशाब दिये हैं बाज साब 10 के 2 किलो ठीक है अ अब फंगस की तरह हूँ मेरे अंदर पाचन तंत्र नहीं है तो मैं उसका पाचन कहा करूँगा अब इसका करूगा उस में जो तत्व बगेर हैं वह और बगल यूब है और पच जाएगा लेकिन फंगस क्या कर लिया अंगूर रखे हो हैं उसके ऊपर आ गई फंगस और ब यहां पर देख सकते हैं इनकी जड़ तो है नहीं इनने क्या कर दिया चीजों में ढड़ा दिये वहाँ से आपके बाहराई को बना परहने बार का राक रहने ऑर परहने क्या है इन्हें दो आपनी उपर इम तो तर रख लिया अपना जैसे यह पत्ताт क्या कर दीरे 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 पत्ते में जो माल था जो खनिज था जो लबड़ था उसका अफसोसर कर लिया अफसोसर कर लिया ना चलिए तो इस तरह से होता इनका चलिए आगे देखते हैं इसके बाद इसके बाद ये इन पोसक तत्वों को सीधे अफसोसित कर लेते हैं यानि कि पाचन तंत्र, तो नहीं होता है, यह पाचन बहार कर लिया और जब इसका पाचन किया, उसके बाद उसमें से जो तत्व है, वो पोसर तत्व क्या कर लिये, सीदे अपने सरीर में अब सूसित कर लिये ठीक है कबक जो भोजन संचित करते हैं वह कार्वो हाइडरेट तथा या हम इसको कहते हैं मंड या स्टार्च की जगे गलाइकोजन फिर से बोल दूँ जो कबक होते हैं वह अपना भोजन कार्वो हाइडरेट या मंड या स्टार्च की जगे किस रूप में करते हैं गलाइको रूप में नहीं करते यह glycogen polysaccharides carbohydrate होता है फिर ते में मुल दूँँ यह glycogen polysaccharides carbohydrate होता है तो इनकी कोश्य का भित्ति जो होती है काय कोश्य का भित्ति जो हती है वह है कायटन की बनी होते है मैंने आप लिए भूब बताया था कुछ ऐसे जनतु भी होते हैं इनकी कोश्य का भित्ती जो होती है काई इनकी बनी होती है जीवाणों की काई की बताई थे कमेंट करके कोई महापरूस बताना चाहता है तो बता सकता है कोश्य का भित्ती काई इनकी बनी होती है जो कि नाइट्रोजन की बनी होती है जो कि नाइट्रोजन से भरपूर या ना नाइट्रोजन से बरपूर, पॉली से के राइट्स होते हैं, जिनकी संदचना सेल्वी लोज की तरह होती है, सेल्वी लोज नहीं होता है, ठीक है, चली कवक के पिरकार देख लेते हैं, कवक कितने पिरकार के होते हैं, आईए समझते हैं, देखते हैं, सबसे पहले बात करते के बहर ही वाग पर उकर्व अपना भोजन प्राप्ट करते हैं उन्हें वाई पर जीरी कहते हैं मैं फिर से बता दू मैं पौधा हूं मैं मेरे ऊपर कुछ कब एंग YouTube या या उगाए है और उनों में से अफसूसर कर लेते हैं और यह जो पकबक होते हैं उनके सरीर के अंदर चला जाता है और इस तरह से परजीवी जो कबक होते हैं उनका पेट भरता रहता गरगरस्ती उनकी भी चलती रहती है यह क्या कहलाते हैं यह वाहे परजीवी कहलाते हैं क्योंकि सरीर के ऊपर बाह तरह से पत्तियों के उपर अंदर इन्हें गड़ा दिया है और अपना माल एकदाम उसमें से चूसक लगा के बोच तोक रहें ठीक है दूसरा यहां पर आप देख भी किया सकते कैसे पत्तियां फिर बाद में समाप्त हो जाती है क्यों इनका जो पोसड है या कि पत्तियां अब कोई परजीवी आकर मेरे सरीर पर चिपक जाए अब 20 रुपए में से 15 रुपए वो पर जीवी है वो चूस जाता है तो भाईया मेरे पास तो पांच रुपए बचे अब हम अपने नंगा ना हैगा क्या निचोड़ेगा वाली का नहीं होगे यह पांच रुपए में मैं इस पर आगया मो क्या है पर जीवी के बडिक है दूसरा दिखते हैं डे पर जी जो अपना बोजन पोदे के अंदर उतकों में रहे drowning करते करतें अंते पर जीवी क्यालाते है यह जैसे की आपका भूगो यहाँ पर आप लोगो को में दिखा दूं जैसे कि ये पौधा है पौधा कि यह आंपर नहीं दिख़़ा है लेकिन क्या हुआ सरीर में तना क्या होता है आपका उस्ती क incarो सहमध होता है यानि की उत्क के रूममें तेयार होता है अब में हूं मेरा सरीर है यह मालीजी मेरा तना है तने कि अंदर क्या होग ए कुछ कबक उस गई अब अंदर से मिरा माल दूसरों को किसी को फाइदा नहीं पहुचाते वो सिर्फ सिर्फ दूसरी जो कोईशिका होती हैं उनको समाप्त कर देते जल्कि मैंने बहुता बताया कि किस तरह से उसका माल जो बना रहा है तयार करना है वो खा जाएगा तो बच्चों के लिए कुछ बचेगा निए दूसरों को सपोर्ट करेंगे तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे मेरा संगर्स साथ आपका ये वाली कहानी में रखता हूं कि मैं हमेसा क्याता हूं कि संगर्स मैं कर रहा हूं लेकिन साथ आपका चाहिए मैं यकीन दिलाता हूं आपको जो नहीं मिला मैं वो दे दूँगा क कर लेते हैं लेकिन मैं चाता हूँ किसी और की लिए भी करूँ तो यह क्या है सही जीवन है सही जीवन क्या है मैं आपको लाप पहुचाऊंगा आप मुझे लाप पहुचाएंगे ठीक है इस तरह से मैं किसी और को दूँगा वो मुझे देगा हम उससे प्रेम करेंगे वो हम कि जो कवक होते हैं वो सेवालों के साथ क्या करते हैं सैज इवी के रूप पे रहते हैं सेवालों में क्या होता है फोटो सिंथेसिस की क्रिया होती है यह हम ऐसे कह सकते हैं कि जो सेवाल होते हैं उनमें क्या पाया जाता है उसमें पाड़ा हरिम पाया जाता है यानि कि क्लोरो शयवाल, इनको भोजन लेता है कविए यह उनको नमी कीज़ के लिए, बाहर कमाई करने के बाद हम रोटी के लिए आटा लेकर आएंगे, सब्जी के लिए तेल लेकर आएंगे, आलू लेकर आएंगे, घल्दी, मेर्च, मन, साला, सब्ची लेकर आएंगे, मम्मी क्या करेंगी, उनके पास बड़िया फोटो सिंतेस्स की विवस्ता है, वो उनके पड़ा हरे मैं, तो उनके पास क्या है वो भोजन बना के तयार कर देंगी अब मैं भाईया भोजन नहीं बना पा रहा हूं तो भाईया मैं हो गया कबक मम्मी हो गई सेवाल मेरी मैं सामन ले आया हूं और वो भोजन बना के तयार कर दिया उनने तो इस तरह से क्या है ये सही जीवन का कार करते हैं तो जो होते हैं आपके चीड या फिर किसी अन पेड की जड़ों की कोईषिकाव में फैले रहते हैं और जमीन के अंदर से खनिज लबड तथा जल गिर्ड कर चीड को दे देते हैं में फिर से बता दूं कुछ ऐसे साजी भी होते हैं जो कि से आपका जैसे चीड है या इसको पाय और नमी पहुचाते हैं, जियल पहुचाते हैं, इसलिए क्या करते हैं, सेवालों से ये नमी, सरी, कबक से क्या करते हैं, ये नमी गिरर कर लेते हैं, और कबक को ये क्या कर देते हैं, भोजन दे देते हैं, ये पेड़ तो बहुत बड़ा है न, आपका उसका चीड़ गा, तो ये खनीज लबड देते हैं पाजल देते हैं तो कवक को क्या मिलता है भाया कवक को भोजन मिलता है क्योंकि वो खनीज लबड पहुंचा रहे हैं आप लोग सप्लाई कर रहे हैं बढ़िया-बढ़िया माल की एकदम तो क्या कर रहे हैं ये भोजन पहुंचा रहे हैं बोजन मूलक सहजीवन भी कहते हैं यानि कि जो पेड़ पौदों की जड़ों में रहते हैं इसको हम क्या उख पर क्या हुआ। और मुलकबक और जड़कास सहे जीवन समझा क्या चलिए इसमें मिरत्व पोजीव के बारे में जाना जाना जरूरी नहीं है क्योंकि यह मैं आप लोगों बता दिया कि यह मर्योवे जो होते हैं उनके उपर जाते हैं चलिए फपूंद के प्रिकार देख लेते हैं जो उनके क कालब फफबूंद के बारे में बात करते हैं काला वपफबूंद लैक मुडब इसमें के तेह toward है जो म्यूकर दूसरा है राय जो पस तीसरा है एसफर जिलस ठीक है एसफर जिलस नाइजर ये तीन है ये तीनों के तीनों कैसे हैं काले फफुंद या फ्लैक मोल्ड कहलाते हैं दूसरा देखते हैं नीला फफुंद या फिर हरा फफुंद नीला या हरा फफुंद देख ले कहते हैं लाले गुलावी फंबूद क्या होता है नियूरो इस्पोरा नियूरो इस्पोरा को हम लाले गुलावी फंबूद कहते हैं या पर आप देख सकते हैं लाले गुलावी फंबूद क्या कहलाता है नियूरो इस्पोरा फिर से में एक बाद वीजन करते हो नीले हरे दुनके रूप में जाना जाता है चली आगे बात करते हैं कि इसको हम एकॉन Story इंपो इंपर टेंस और सग्य कवं कि वहां इनके बाद केश्ली के निंदि हैं इनके बात कवक, वीवन इन सबसे पहले जानते हैं लावधाय कबक लावधायक जो कि भोजन की रूप में देख लिए मस्रूम के रूप में कवक्ता प्रयों किया जाता जैसे कि छत्रक यहां पर आप देख सकते हैं शत्रक और गुछी यह चत्रक है और यह गुछी यानि कि आप ने देखाई कुकर मुत्ता कहते हैं नहीं मस्रूम कहते हैं क्यों जब बड़ा हुआ तो जाना कुकर मुत्ता नहीं होता यह मस्रूम होता है यह खाया भी जाता है ठीक है तो चले समझते हैं इसके बाद मस्रूम मैं फिर से बोल दूं बोजन के रूप में जो प्रियोक करें किया जाने वा यिस्ट की बारे में अगर बात की जाए तो कुछ प्रमुख विटामिन इसमें मिलते हैं यिस्ट में कुछ प्रमुख विटामिन मिलते हैं जैसे कि थाइमीन, राइवो फ्लेविंग, ठीक है, निकोटिनिक ठीक है, निकोटिनिक अमल, वायोटिन इस तरह कि यिस्ट में जाते हैं ठीकर तो आप यहां पर देख सकते हैं इस्ट की किस तरह से प्रक्राइब होती है एक गंटे में दो गंटे में पिर तीन गंटे में क्या रहता है यह फूल जाता है चलिए आगे समझते हैं प्राइम के परक्षाइब की पर उपक्ति के सَ marriage कि chiarosity सेरे वसी सेकेरो माई सीज सेरे विसी यह किसopra सेरे विसी यह किसे पयूब कि जाता दबल लोटी या फरण ब्रेड बनाने में कुछ格का प marché किया जाता है तो यह क्या हो गया सेखेरो माई सीज सेरे विसी ये एक यीस्ट हो गया दूसरा देखते हैं एलकोहल उद्ध्योग में यीस्ट से सरकरा के बिलियन का किनमन करके ठीक है क्या किया जाता है एल्थिल एलकोहल बनाया जाता है मैं फिर से बोल दूँ एलकोहल उद्ध्योग में यीस्ट से सरकरा के बिलियन सरकरा ठीक है तो सरकरा के बिलियन का किनवन किया जाता है जिससे एथिल एलकोहॉल बनाया जाता है यिस्ट में जाइमेज एंजाइम होता है जिसके कार किनवी करड की किरिया होती है और इसी यिस्ट का कई तरह की सराब बनाने में भी प्रियोग किया जाता है जैसे कि एलकोहॉल हो होते हैं उसके प्रकार होते हैं जैसे कि सराव हो गया, वियर हो गई, रम हो गई, विसकी हो गई, स्कॉच हो गई, मायटीनी, बोध का इस तरह cancer आगे ना इस्ट का कई तरह की सराब बनाने में प्रियों किया जाता है जिस बियर रम विस्की स्कॉच सराब मायटेनी बोध का इस तरह से चलिए नेक्स देखते हैं लाव के बारे में बात कर रहे हैं भूमी की उर्बड़ा सक्ती बढ़ाने में बहुत से कवक सड़े गले पदार्थों से बोजन प्राप्त करते हैं ऐसे कवक मिर्तोप जो भी मिर्त पोसी होते हैं ये मरे हुए जीवों के कार्विनिक पदार्थों का बेक बनने के बाद आप लोगों को पता है कि इस तरह से वो नाइट्रिट में परवर्थित परवर्थित तो हो जाता है उसदी निर्मान में देख लेते हैं बहुत से कवक का उपयोग प्रति जैबिक यानि की एंटिवायोटिक और सिदी के रूप में किया जाता है यह बीमारियो इन्होंने कीटो मिन कीटो मिन पैंसिलिम की खोज की थी और यह किस से प्राप्त किया था पैंसिलिम नोटेटम नामक कवक से प्राप्त किया था यह आप देख सकते हैं पैंसिलिम पैंसिलियम नोटेटम नामक के कवक है इससे यह प्राप्त किया था यहां पर आप देख सक अब बात करते हैं अब बात करते हैं हानी कारक के बारे में कुछ ऐसे भी कबक हैं जो कि हमें हानी पहुचाते हैं हमें नुकसान पहुचाते हैं हमें बीमार करते हैं आए देखते हैं कुछ ऐसे कबक यो कि इंसानों में रोग उत्पन करते हैं उनका नाम हम आप लोगों को ब इसे और यह और अलफा टॉक्षिंशो कुछ इसे कबख है जो कि हमारे भोजन को बीमार करते हैं वह संवाइब करते हैं विशाट्र है यानने की IS अनुख्यों को इसी बीमारी को खत्म करने के लिए जो कि कबक से होते हैं कुछ ऐसे कबक जो इंसानों में रोग उत्मन करते हैं एस पर जिलस नाइजर मनुस्यों को फेपड़ों में एस पर जिलोसिस नामक रोग फैला देता है फिर से बता दूँ एस पर जिलस नाइजर नामक एक कबक होता है जो कि मनुस्यों में या कर इंसानों में यानि कि हम जैसे ब्यक्तियों में सरीप लोग में एस पर जिलोसिस न नामक रोग फैला देता है, जो की फेपणों में परिसानी उत्पन्य कर देता है, इस से आपका दाद, खाज खुजली नामक जो बीमारी होती है आपके कबक द्वारा ही होती है बहुत से कबक जो होते है इमारती जो लकड़ी होती है या कैन लकड़ी होती है उसको खराब कर देते हैं नुकसान पहुंचाते है वो कौन सा कबक होता है आर्मी लेरिया कबक फिर से मोल दूँ जो पहुंचाता है आर्मी ले या कभक जो होता है सेव की पेड में लाल गलन या रेड डॉट नामक बीमारी फैला देता है या फिर आप ने कभी अम्रूस बगेरा देखा हो तो उस पर काले काले कभी कभी दाग आपको देखने हो बिल जाएंगे तो वो इसी कभक के द्वारा व पर जिलस जो होता है ये हमारे भोजन को हमारे खाने के पदार्थ को क्या करते हैं खराब कर देते हैं ये कभक खुले हुए खाने के ऊपर जाल सा बना देते हैं जैसे कभी आपने अचार देखा हो का चार का डबबा जो होता है खुला रह जाए तो उस पर उपर ही जो होता जाल की तरह ये आकरती बना देते हैं जाजी खुला चार हो गया चटनी हो गई इसको जैली भी कह देते हैं जैली हो गई रोटी हो गई फल हो गया इनके ऊपर क्या करते हैं ये हमारे भोजन की उपर जाल नुमा आकरती बना देते हैं खुले हुए खाने में कभी कभी ये अन यहां पर रखवा दिया अगर वहां पर तरीका चरथे यह बगई दीशेड़ कोई cui- paysin नब कहते हैम यहां तो वहाँ पर गलत तरीकेते कर दिया जब हम खाना बनाते हैं और पकाते हैं उस समय भी वह है अलफा टॉक्सिन नामक जो कवक होता है वह नष्ट नहीं होता उस ते से ठीक है इस तरह के कुछ कवक है जो कि हमारे भोजन को हमें बीमार करते हैं तो ये हो गया आपका फंगी जगत यानी की कवक के बारे में जो भी जानकारी थी चली आगे बात करते हैं कर चली साथियो पात करते हैं प्लांटी किंगडम या पादब जगत के बारे में समस्ते हैं बिलकुल बहुत ज़रूरी है और important भी है और हमें confused फ्यदा कर देता है जब इसके भाग भाटे जते ह है आई ये समझते हैं पादव जगत में क्या क्या सामिल किया जबता है आई देखते हैं पादव जगत में कौन से जी बाते हैं सभी बहु खुषी फ्रकास संशिलेसर करने वाले यूकेरियोटिक तथा उत्पादक जीवों को हम पादव जगत में रखते हैं पादव जगत को हम दो भागों में बाटते हैं कौन-कौन से दो भागें बहुत समझना असानी से क्योंकि यह कंफूज फैदा कर देता है मैं इस तरह से बताओंगा कि आपको कोई कंफूजन फै बनाते है किसी और पर आशिर नहीं रहते हैं यह जिब होते हैं इनी पर आसृत रहते हैं, किस पर पादब जगत पे, चलिए, समझते हैं, पहला एक करके समझते, तब पहला है थेलो फाईटा, थेलो फाईटा को देखते हैं, किस तरह सी होता है, इस तरेडि के पौधों का, न तो सरीर मालुम पड़ता हैं, अच्छे से, या एक सम रूप या कहें सुकाय या थेलस के रूप में होता है जैसे की मान लीजिए मिट्टी उठाई और वहां फर फैंक दी उसे आप पौधा मान सकते हैं ना तो उसमें तना है न पत्ती है और ना ही उसमें आपको जड़ देखने को मिलेगी इसमें नर तथा मादा जननांग अलग-अलग होते हैं मैं फिर से बता दूँ इसमें नर तथा मादा जननांग सुकाय पर ही बनते हैं जो पौधा होता है जो थेलस आकार का होता है उस पर ही नर और मादा के क्या बनते हैं अंग या कहें जननांग बनते हैं इसमें इसके निसेचन के बाद ब्रूड नहीं बनता, इस थैलो फाइटा को बरगी करड़ के साथ से दो भागों में बैसे बाइश सकते हैं, इसमें सेवाल और लाइकन के बारे में हम इसमें थैलो फाइटा में पढ़ने बाले हैं, तो आएए देखते हैं, आके बढ़ते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, सेवाल के बारे मे सेवाल, जाजतर सेवालों के गुड़, पौदों से मिलते जुलते हैं, इसलिए हम इसको इस जगत में रख देते हैं, इसमें संभहन उतक नहीं होता है, मैंने आप लोग को पता है, संभहन उतक क्या होता है, जैसे कि आपका तनी, तना, पत्ती बगेरा, ये सारे संभहन उतक नहीं होते हैं, इनकी कोशी का वित्ती, यानि कि जो सेवाल होते हैं, उनकी कोशी का वित्ती किस से बनी होती है, सेली लोज की बनी होती है, ये आत्म पोसी होते हैं, यानि कि ये स्वैम ही अपना खाना बनाते हैं, यानि कि स्वापोसी होते हैं, क्योंकि ये अपना खाना प्रकास संसले सड़ की किरिया के दोरा ये निसेचल के बाद इनमें बिरूड नहीं बनता है, सेवालों का सरीर तना जड़ पत्यों में नहीं बटा हुआ होता है, जैसे कि सबसे पहले और सबसे प्रोग इनमें क्लोरोफिल की उपस्तिती होती है, जब क्लोरोफिल की उपस्त तो जो कबक होते हैं इनमें सई जी वी की तरह कुछ कबक किसमें कारे करते हैं बरफ पर पाई जाने वाली भी कुछ सेवाल होते हैं जिनको हम क्रिप्टो फाइट कहते हैं फिर से मूं बोल दूं सेवाल जो होते हैं जो बरफ पर पाई जाते हैं उनको क्रिप्टो फाइट कह यह अपना भोजन इस्टार्ज के रूप में इखटा करते हैं या क्या बोलते हैं उसको उसको इस्टोर करके रखते हैं या संग्रह करके रखते हैं ठीक है यहां पर देख सकते हैं कि सेवाल का जो एक थैलस के आकार का है जबकि जो सादर पौदा होता है उसमें जड़ तना और आपका पत्ती के रूप में ये विभाजित होता है, लेकिन आपका ये नहीं होता है, यहाँ पर मैंने क्या बताया, इसकी जो भित्ती होती है, वुकाई की बनी होती है, क्लोरोफ्लास्ट यहां हमें से कह सकते हैं, सेल्यूलोज की बनी होती है, इसमें क्लोरोफ्लास्ट पाहे जाता है यानि की लबक पाहे जाता है इसके त define के लिए करिया कर पाता है चलिए आके समझते है सैवालों को पक्रमोक रूप से तीन भागों में पाइसे बाट तो हम इसको और भी प्रकार से रखते हैं लेकिन हम इसमें सिर्फ तीन के बारे में ही पढ़ेंगे लाल भूरे और हरे सहवालों के बारे में वैसे और भी रंके होते हैं जिनके बारे में हमें यहां पर पढ़ना है कि आविश्यक्ता नहीं है सबसे पहले हम बात करते हैं लाल सहवालों के बारे में रेड इ इत्रिम नाम का लाल वर्डक पाए जाता है इनकी कोश्का वित्ती में केल्सियम कार्बोनेट होता है यह जादतर समुद्री ही होते हैं हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि जो लाल सेवाल होते हैं इनकी कोश्का वित्ती होती है इनकी कोश्का वित्ती होती है सेलुलोज की तो बनी हो यह जादा तर समुद्री सेवाल होते हैं यानि कि समुद्री छित्रों में ही पाए जाते हैं कभी कभी ये नदियों में या तालावों में या फिर छोटे मुटे जील वगएरा में मिल जाते हैं लेकिन मुप्रमक रूप से ये तालाव समुद्र में ही मिलते हैं इसी सेवाल क काड जो आपका लाल सागर है, लाल सागर की आपको location बतानी होगी, लाल सागर कहाँ परिस्टिता है, किन किन देश्टों के और किन किन महादीपों के बीच में सीमा बनाता है, बताने वाले को एक रुपया इनाम दिया जाएगा तुरंत पेटीय में ट्रांसफर कर दिया जाएगा चलिए इसई सेवाल के काड़ लालाग्र का यल लाल दिखाई देता क्योंक็ यहां पर tri koda ismium फिसे बोल देता हूँ tu给 ismium नामक एक सेवाल होता है में जो उसमें होता है उसके काड क्या होता है यह जल्ल जो होता है लाल हो जाता है इसके काड इसको क्या कह देते हैं लाल सागर हम इसको कहते हैं इसको रोडो फाइटा वर्ग में रखा जाता है लाल सेहवाल को ठीक है चलिए नेक्ट बात करते हैं, भूरे सेवाल के बारे में, भूरे लाल, भूरे लाल, इसी तरह से सेवाल, ठीक आई समझते हैं, इनका रंग भूरा, फिल को जेन्थिक वर्ड़क के कार्ड होता है, लाल बाला का क्या बताए मैंने, इसी तरह से इसका भी एक समुद्री ही होते हैं इस वर्ग में समुद्री घास भी रखी जाती है नि बूरे सेवाल की जो फाइटा वर्ग में आपकी समुद्री घास भी आती है यह सेवाल खास कर उत्री अट्लांटिक महसागर की सरगासो सागर में मिलता है जिसे सरगासम सेवाल कहते हैं ठीक है इसकी आपको location बतानी पड़ेगी सरगासों की तो मैं उसको इनाम दूँगा क्योंकि मैंने ये पढ़ाया है world geography में सरगासों सागर कहां पर है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं दूसरा तीसरा प्रकार देखते हैं तीसरा है हरे सहवाल प्रथवी पर जो सबसे पहले पौदों का विकास हुआ वो हरे सहवाल ही थे मैं फिर से आप लोगों के जानका नहीं देदू मैंने बताया था जब पूरी प्रथवी पर जीवों का सुरुआत हुई थी तो सबसे पहला जीव जीवाणू ही बने थे कौन बने थे बैक्टीरिया ही थे और जब पेड़ पौदों की वात की जाए तो प्रत्वी पर सबसे पहले जो पेड़ थे वो सहवालों के रूप में ही बिकास इनका हुआ था समझ में आ गया कि इनका सहवालों के रूप में ही इनका बिकास हुआ था ठीक चलिए इनकी कोश करते हैं कौन भोजन इघटा आपके हरे सहवाल ठीक चलिए आगे बात करते हैं सहवाल का आवाज कहां कहां पाई जाते हैं कौन-कौन से छेतर हैं वहाँ पर सेवाल आपको देखने को मिल जाते हैं कीचड में कीचड का जो सेवाल होता है उसको हम कारा कहते हैं लेकिन किसी किसी बुक में आपको चारा लिखा मिल जागे लेकिन वो कारा होता है चारा नहीं ठीक है तो मैं फिर से बोल दूँ कीचड में पाया जाने वाला सेवाल आपका कारा कहलाता है, जील तता कालावों के किनारे पाया जाने वाला जो सेवाल होता है, उसे रिवुलेरिया कहते है, रिवुलेरिया सेवाल कहते हैं, उसके बाद पानी में तहरने वाला जो सेवाल होता है, उसको हम डाई एटम कहते हैं, डाई एटम है, क्या होता है पानी में तहарने वाला सहवाल होता है यहाए और सहवाल होता है जिसको हम कछुय की पीट के रूप देख सकते हैं, यहाँ कुछ पर नंके देख रहे होगी यह सहवाल यहां पर आई जाते हैं जिसको हम प्रोडर्मा कहते हैं प्रोटोडर्मा कहते हैं प्रोटोडर्मा नामक सहवाल कहां पर मिलता है आपको कच्छुए की पीटफर मिल जाता है चलिए और देखते हैं समुद्री सेवाल की अगर बात की जाए तो समुद्री सेवालों में ठोड़ा से जान लेते हैं सर्गासम जो की आपका अट्लांटिक महासागरवाले छेतरे मिलता है ग्रीसी लेरिया नामक जो सेवाल होता है आपका समुद्री सेवाल ही होता है आपका जो बर पर पाए जाने वाले जो सेवाल होता है उसको क्रुस्टो फाइटा कहते हैं फिर से बोल दूँ बरब पर पाए जाने वाल सेवाल क्या कहलाता है क्रुस्टो फाइटा कहता है उसके बाद जो चट्टाने होती है यहां पर आप देख सकते हैं इनकी उपर सेवाल आप हरी रहे आपर ये बर्फ के ऊपर होगाते हैं तो रंग बिरंगे दिखते हैं ये जैसे की ऐलपाइन तथा अंटारिटिक आपर जमी बर्फ हमें लाल रंग की दिखाई पड़ती है किस निटकाई पड़ती है सही है ठीक है कारमनिक तता अकारमनिक सारी पदार तता विटामिन हमें प्रापत हो जाती है इसलिए इसका भोजन के रूप में अच्छा खासा इस्तों किया जाता है, जैसे कि जापान के लोग जो होते हैं भूरे सहवाल को सलाद के रूप में खाते हैं आप देख रहा होंगे यह भूरा सेवाल है इसको हम सलाद के रूप में नहीं खाते हैं जापानी लोग खाते हैं ठ grains छीनि लोग जोकि हमिशा अच्छी छी चीनि लोग ही ख सकते हैं जैसे कि यहां पर आप देख स्कॉर्ट लेंड के लोग रोडो मियम मैं फिर से बोल दूं स्कॉर्ट लेंड के लोग रोडो मेरिया रोडो मेरिया नाम का जो सेवाल हुता है उसको बिमल पान मसाला की तरह यानि की तंबाखू की तरह इस्तमाल करते हैं मैं फिर से बोल दूं स्कॉर्ट लेंड के लोग य जो सेवाल है इसका प्रियोग अंत्रिचे आत्रियों द्वारा प्रियोग किया जाता है क्योंकि यह है बिटामिन तता प्रूटिंग का अच्छा शुरूत होता है यहां पर आप देख सकते हैं इसकी गोलिया बना ली जाती है और इसे ऐसे करके कि इस थोड़ा स्वाद इसका उसको एक वार फट गई तो कैप्सूल खारा था मैं ऐसे करके दबा खारा था उसका कैप्सूल पट गया तो इसमें इतने ही गंदी बद्वूर चुके ऐसे चक्के देगा मुझे लगा मीठी हो गया रे भीया बहुत बुरी स्टिधी हो जाती है वैसी जब गंदा स्वाद होता है तो फिर से मैंने क्या आप लोगों बताया इसको ट्लेंट के रोड़ो मेरिया सेवाल का तंबाखू के रूप में क्लो और रेला अंत्रिक्ष्यात्री बिटामिन और प्रोटीन का अच्छा सरूत है इसलिए गोली बगयरा के रूप में ले लेते हैं चीनी जो लोग जिन पदार सेवालों से ही प्राप्त होता है जो की टाइप राइटर होते हैं उनका जो रोलर होता ही आपको रोलर दिख रहा होगा टाइप राइटर का जो रोलर है उसको इसी से बनाए जाता में फिर से बोल दूँ एली जिन पदार सेवालों से ही मिलता है जो की टाइप राइटर के रोलर में पिरियोग किया जाने वाला पदार्थ होता है सार गासम से आपका जो जापानी लोग होता है सार गासम की जो सहबाल होता है उसको जापानी लोग मंगाते हैं और उससे किर्थम क्या बनाते हैं उन किर्थम मतलब आर्टिफिसियल उन बनाते हैं यह जो स होता है। वो कहां से मगाया जाता है ? एक का 7 बात किसार अगर का, किया जाता है , आपने नाम उगा होगा अगर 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 नहीं सुना है तो आप अभी Amazon पर जाना उस पर सर्च करना आपको देख जाएगा अगर-गर कैसा होता है उस पर मिलता है अगर-गर से चोकलेट बगेरा कभी-कभी बर्फी बन जाती है तुर्कीज जो होता है न एक तुर्कीज डिलाइट करके एक देस होत कि लाइक क्या होती है तब वहां पर मैंने देखा था आ कि वो अगर-गर से ही बनती है नहीं आई रिस अगर-गर से ही बनती है तो इंका उतफादन को अधर से सेवाल है इससे प्राप्त किया जाता है इससे चॉकलेट आइसक्रीम में इसका प्रियोग किया जाता है इस अब आते हैं बात भूरे सेवाल के रूप में बूरे सेवाल का एक प्रजाती होती है जिसको हम कहता है लिमेनेरिया तता फ्यूकस मैं फिर से बोल दूँ बूरे का निरुमार किया जाता है, यहां पर iodine दिख़ रा होगा iodine ओर siinä कि आ ला किस से किया जाता है आपका लेमेनेरिया चाहिता से कैसा सहवाल है य इससे क्या होता है आपकी जो मचलियां होती है वो मर जाती है उन सहProduls का नाम के आगर बात की जाए तो मैक्रो सिस्ट तथा क्रोको क्स नाम के दो सहहाल होते हैं ये मचलियों को मार देते हैं किसमें तालाबों में पैदा होने के बाद कुछ सेवाल चाय की पत्यों पर लाल किट नाम का रोग पैदा करते हैं इसके काड़ सेल इसका काड़ जो है सैफे लियूरोस में फिर से इसको पूरे सेंटेंस बोल दे रहा हूं कुछ ऐसे सेवाल होते हैं जो की पत्यों को चाय की पत्यो चाई की पतीयों ना बस जो का बागान होते हैं उस conquist Inc कि उनकी पत्यों को खृराब करते हैं यह उन की पत्यों को खराब करते हैं यहां पर पत्यों पर ही लगे हुए है और यह पका अम्रूत देखा दो यह अपने तो ये जो कारड होता है वो आपका होता है सिल्फे लियरो जो होता है जमीन जो होती है हरीसी दिखने लगती है उस पर क्या होता है जमीन पर क्या होता है सेवाल उगाता है या फिर एलगी हो जाता है जिसको काईवी कह सकते हैं आ जाता है और जमीन पर फिसलन हो जाती है और यह किसके गाड़ होता है नील हरिर सेवाल के काड़ है होता है इसके लिए जूते आ रहे हैं आप लेना चाते है है तो आप order कर सकते हैं कहा से करेंगे इसके बारे में जानकारी मुझे भी अभी मिली नहीं बस ये देखा था कि它LG से बचने के लिए कौमसे जूत मिल इन ये अला आ गया है आप लेना चाते हैं तो लेट चलीं मैं चलीं चलीं लाइकन के बारे में बात कर लेते हैं लाइकन ठीक है लाइकन या लाइकन ठीक है तो लाइकन जो है कभक और सहवाल के मिलने से बना है क्या होता है कभक और सहवाल से तो यह मत कहना कि सारे कभक और सारे सहवाल एक दूसरे मिल जाए नहीं कुछ ऐसी प्रिजातिया है सहवाल की और कु उन्होंने लाइकन की खोच की ती इसकी संद्चना का अध्यन किस ने किया था डी वैरी नाम के एक विखती थे यह बहुता है तथा बहु कोच की जीव होता है इसी वज़े से इसको पौधा माना जाता है लाइकेन में कवक तथा सेवाल आपस में बहुते प्रेम के साथ रहते हैं और ये एक ही पौधे की तरह दिखते हैं हम इसमें ये नहीं जान पाएंगे कि कौनसा लाइकेन है और कौनसा आपका सेवाल है सुरी कौनसा इसमें सेवाल है और कौनसा कवक है दोनों को सेखतरू से क्या कहते हैं लाइकेन कहते हैं ठीक है तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि कवक और सेवाल से मिलकर क्या बना लाइकेन बना और जो किसकी तरह रहते हैं सह जीवी की तरह रहते हैं यानिकि एक दूसरे को स सेवाल होता है भोजन बनाता है जबकि जो कवक होता है सुसकन से या कहें सर्द जो नमी होती है इसको नमी देता है यानि कि सुसकन से रच्छा करता है तथा अब सुस्ड का कारी करता है आपका कवक ठीक है लाइकन के सेवाल का जो सदस्य होता है यानि कि मैंने क्या बताया ल लाइकन में जो कबक होता है वो कौनसी जाती होती है उसको हम कहते है फाइको व्यांट फाइको व्यांट नामक जो आपका सेवाल होता है यह है किस से मिलकर किस से संयोग कर लेता है किस के साथ रहता है आपका कबक के साथ अब कबक कौनसी पर जाती होती है कबक जो होती है माइको व्यांट और फाइको व्यांट नामक जो कवक और सेवाल होते हैं ये दोनों मिलकर आपका लाइकन बनाते हैं यानि कि सारे जो कवक होते हैं वो नहीं बनाते हैं सारे सेवाल आपस में मिलन नहीं करते हैं यानि कि उनका वो आपस में जगड़ा रहता है यानि कि दोनो मिलन नहीं करतें ठिक सारी पिर जातें नहीं कितनी करतीं हैं सिर्प आपकी FICO V Neoant नामक क्या है आपका सेवाल और Mico V Neoant नामका आपका कबक है ये दोनों आपस में प्रेम से रहतें चलिए लाइकेन का महत्व के बारे में किसी जानकारी ले ले दे दे हैं लाइकन हमारे लिए बहुती लावधाय के उते हैं क्योंकि इसका प्रियोग कई सारी चीजे बनाने में किया जाता है नाम यहाँ पर मैंने लिख दी है आईए मैं समझाता हूँ जैसे कि खुसूवाला सावन खुसूवाली अगरवत्ती और हवन सामिक्री बनाने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है रहमेलाइना नाम के लाइकन का प्रियोग किया जाता है ठीक है कुछ लाइकन खाया भी जाते हैं जैसे कि लेके नुरा लीके नुरा पारमेलिया और क्लेडोनिया नाम के जो लाइकन होते हैं उनको खाया भी जाता है इनमें से कई ऐसे लाइ के रूप में प्रियोग के देते हैं जैसे खांसी के लिए बुखार के लिए जुखाम के लिए तो इसमें इर्वेनिया नामक जो लाइकन होता है यह खांसी के दवा के लिए इस्तमाल किया जाता है और क्लोडोनिया नामक चो क्लोडोनिया नामक चो लाइकन होता है उसका प्रियोग बुखार की दवा बनाने के लिए किया जाता है इसमें से रंगाई में भी कुछ आपके लाइकन होते हैं उनका इस्तिमाल किया जाता है रोले रोसेला टिंकोरिया नामक जो go like anota is the limit must be rapt किया याता है मैस्वाइक होते हैं कुछ हानिकारक भी होते हैं जिनके बारे में हमें जयानकारी यहां लियना है उनकी हमें कोई जरूरत भी नहीं है चलिए तो यह हो गया आपकाえーवं बात करते हैं और दूसरा समबनिपादब को हम कहते हैं बरायोफाइटा और समबनिपादब को डियक क्यों करें अम लाई किरें ब्रेटा को मतलब होता है ब्रोड तो इसमें ब्रूड बनता है ठीक ये दो भागों में बाटे गई हैं व्राइयोफाइटा और ट्रैक्योफाइटा तो प्राइयोफाइटा को मैं क्याखा सामिल किया गए है लिवर LEVRBUD लॉ simplement और मोस इसके बारे में बात में किसमें आके जा नेंगे जब हम द्र subscription ग्राइब कर लेते हैं क्या करनेदे ग्हेर संबनि उतक यानि कि ॥ यानि कीजो आगो उतक या तंत्र नहीं पाये जाता है, ठीक है? तो आईये समझने ब्रायोफाइटा को. इसको हम ब्रायोफाइटा ठीक, गयर समनी पादप या नोन वैस्कूलर वैस्कूलर प्लांट सी हम इसको कहते हैं. ब्रायोफाइटा सबसे सरल, सबसे छोटे और इस्थली पौधे हैं, जो की नमी वाले इस्थानों पर उगते हैं, मैं फिर से बोल दूँ, व्रायो फाइटा सबसे छोटे, सबसे सरल और इस्थलिप फौदे हैं, जो की नमी वाले जहां पर नमी ज़ादे होती हैं, उस जगह ये उगते हैं, ठीक है, इनका सरीद, थैलस या परने माकार के होते है यानि कि इन में कभी-कभी तना और पत्ती हो जाते हैं कभी-कभी तना नहीं होते हैं कभी-कभी वैसे तो यह थैलस त्रकार के होते हैं थैलस आकार इनका होता है लेकिन जो तना और पत्ती होते हैं वो निकल आते हैं ठीक है लेकिन लेकिन जब भी मैंने क्या बताया लेकिन जब भी इनमें तनाय पत्ती होती है तो बास्तिविक नहीं होती है तनाय पत्ती के नाम पर दोखा होता है यानि लगते तो है वो तनाय पत्ती जैसे लेकिन अगर छूलो नो तो पिखल जाएगा अगर छूलो तो वो लगेगा नहीं यार क्या है यार ये खाम-खाम की घेनप पाई जाते, इसलिए हमने क्या बताया था, कि Embryo Fita को Do भागों में बाटते थे, एक तो बो जिसमें संभिनी उतक पाई जाते हैं, और एक बो जिसमें सम्भण उतक नहीं पाए जाते हैं, संबनों तक क्या होते हैं, जरतना पत्ती जिससे क्या होता है, माल का आधन प्रदान होता है, यानि कि इखनीच फदारत है, जल है, इधर दर आधन प्रदान होता है, ये इसमें नहीं पाए जाता है, नहीं इनमें बास्तिविक जड़ें होती हैं, नही कि मूला भास होता है मूल आभास मूल मतलब जड़ और आभास मतलब महसूस होना लगता तो है वह यह जड़े हैं आप यहां पर महसूस करेंगे वह यह लग रहा होगा जड़े तो है लेकिन इनको यह जड़े नहीं है यह मूल आभास है यानि कि नीचे जमीन पर क्या है एक एक रुपे का सिक्का मालू पढ़ रहा था मैं रात में जा रहा था भार गरली में निकल के ऐसे चस्मा उतार के जा रहा था तो क्या हुआ साधी का टाइम था किसी की साधी चल रही तो बलब जल रहा था तो नीचे मैंने देखाया और मैं उझे लगाया पांच का सिक्का वो तो मेरा किसी ने थूका हुआ था तो वहां पर देखा एर एची क्या है यार ये मैंने छूलिया तो क्या था वहां पर लग तो वो देखने में सिक्का रहा था लेकिन ये पास जाके कोई चस्मा लगा या नहीं था मेरे तो जब पास देखा तो वो किसी ने थूक दिया थ तो इसी तरह से क्या हुआ मैंने क्या बताया कि इनमें जड़ें तो दी गई है लेकिन जड़ों के नाम पे धोका किया गया है यानी मूल आभास है मूल यानी कि जड़ों का आभास है यानी कि हलकेंस रूए रूए से होंगे वो जड़ नहीं होगी समझ में आ गया तो इस तर नहीं पादप होते हैं उनमें क्लोरोफिल यानि की पड़ हरिम हरिम जो होता है वो होता है इस काड़ ये स्वपोसी होते हैं तो मैंने आप लोगों बताए स्वपोसी मतलब क्लोरोफिल है तो अपना बोजन बना सकते हैं तो अपना जगन्नात वाली कहानी किसी कायसान लेने क जिरूरत नहीं अपना खाना खुद बनाएंगे और चैन से खाएंगे और बढ़िया बंसी बजाएंगे समझते हैं तो यह स्वपोसी होती है यानि यह अपने आप में ही क्या होते हैं जगनात होते हैं ठीक है चलिए समझते हैं तो इनको दो पिरकार का इन में दो पिरकार का जनन होता है कौन से जनन होता है एक तो होता है लेंगिक जनन और दूसरा होता है अलेंगिक जनन अब भया लेंगिक और अलेंगिक कैसा होता है मैं बता चुका हूँ लेंगिक का मतलब वो होता है जिसमें दो लिंग सामिल होते ह और अलेंगे की जनन वो होता है जिसमें लेंगे की आवश्यक्ता नहीं परती है वलकि वैसे ही काम चल जाता है ठीक है तो आईए समझते हैं मैंने क्या बता है इनमें दोनों पिरकार का जनन होता है लेंगे तथा अलेंगे की यानि की लेंगे की जनन में युगमक यानि की द दोनों का चाहे वो पानी हो तो उसमें भी मिल जाएगा चाहे वो धर्ती हो तो उसमें भी है दोनों में रहने वाला क्या कहलाएगा उभैचर कहलाता है ठीक है मैं फिर से बोल दूँ ब्रायो फाइटा को पादप जगत का नहीं पेड़ पौधों के जगत का क्या का जाता है वेचर कहते हैं क्योंकि ये बैसे तो इस्तली पौदे होते हैं लेकिन इन जब ये निसेचन का समय आता है तो निसेचन के समय जलकी इन्हे आविश्यक्ता पड़ती है व्रायोफाइटा को भी तीन प्रमुक प्रकार हैं जिनमें हम एक है आपका लिवर्वर्ट हॉर्णबट और मॉस ठीक है समझा गया व्रायोफाइटा के कितने प्रकार हैं लिवर्वर्ट यहां पर मैं आप लोगों दिखा सकता हूं लिवर्वर्ट हॉर्णबट और मॉस यह इतने प्रमुक है और ज्यादा नहीं जाना है चलिए तो एक सेकंड हाँ सबसे बात करते हैं मॉस के ब हुआ एक परसी जम गई है अब परसी जम गई है तो परसाथ बगेरा होगी तो बरसाथ जो मिट्टी है यहां की नहीं बाकि ले जा सकता है इससे क्या होगा मिर्दा अपरदन नहीं होगा जब हवा चलेगी तो मिट्टी उपर की नहीं ओड़ेगी ठीक है तो इससे क्या एक साथ उगते हैं, तो वो एक परत बना देते हैं, या एक परत को क्या कहते हैं, एक लेयर बना देते हैं, और जब उस, जब इनकी मिरत्य होती है, तो वो जो लेयर होती है, वहीं की वहीं रह जाती है, और सतय पर हुईूमस की क्या होती है, एक परत जम जाती है, मैं हूँ म परत बना लेते हैं एक लेयर की तरह बन जाते हैं धरती पर या कहीं पर भी तो क्या होता है जब इनकी म्रत्य होते हैं उपर ह्यूमस की एक परत जम जाती है तो वो मिट्टी या जगह क्या होती है उपजाओ हो जाती है जिसके उपर अन्य पौदे आ जाते हैं समझ रहा न त से बड़ा विरायो फायटा तो अभी तक ही पचास से सतर सेंटी मीटर की उंचाई तक ही बढ़वाया है ठीक है मैं फिर से बता दूँ दुनिया का सबसे उंचा या कर सबसे बड़ा विरायो फायटा डासो निया है डासो निया नामक है जिसकी उंचाई पचास से सतर सेंटी ही हो पाती है दुनिया का सबसे छोटा अगर विर्य में बात करते हैं या मोस के बारे में ही हमने बात नहीं करनी है ठीक है तो आईए देखते हैं इन में जल का अफसोसर करने की सक्ति के काड़ ये बाढ़ को रोकने में सच्छम होते हैं मैंने बताया था कि जब ये यूमस की तरह ये उपर जबा जाते हैं या कहें मौस जो एकदम मिट्टी को बांदी रखता है तो जो परसाथ होते हैं इसके बाद और महत्व देखें इस फैगन इस फैगनम नामक जो मौस होता है उसका प्रियोग इंधन के रूप में किया जाता होता है क्या है कि इसको हम पहले कूट के सुखा के रख लेते हैं उसके बाद इसका इंधन के रूप में हम इसको प्रियोग कर लेते हैं इसके बाद इसेखनम नामक जी यही जो पीट मौस जो होता है इसको पीट मौस भी कहते हैं ध्यान रखना इसको क्यान करते हैं जो इसको femần क्ल Kennedy जंजाती होती है जो उत्तरफ वाले च्छेतर उसके और धर यो यह क्या करते हैं इस मौ स्का या इस स्टे सेग को उसका क्या करते हैं दिये की बत्ती जलाने के लिए प्रियोग करते हैं कि यह क्या करते हैं इसको सुका बगएरा के रख लेते हैं उसके बाद वो दिया टाइप बनता है उसमें उसमें बत्ती बना वुनों कि यह जलाते हैं कौन एक्सिमो नामक लो एक्सिमो जन जाती है समझ जड़तना पत्ती थे अब यह नट नते। सेटिवाले भागों को भी दो भागों माता गया है यह उसको समझते हैं और संभनी पाधप कियोंकि इस समय उतक पाये जाते हैं या कर आप देख सकते हैं जो विराए फाउता था जो भी जानकारी लेनी थी होर्मर्ट लिवरडवर्ट और मॉस्क्र अब हम बात करेंगे संभणी पादप के बारे में आनिकि इनमें संभणी उतक पाए जाते हैं जैसे कि जिन में बीज होते हैं यानि कि यहीं से चला आ रहा है Embryo Fighter एक तो संबहनी बिना संबहनी पादब गेर संबहनी दूसरा है संबहनी लेकिन संबहनी के बाद उसको भी दो भागों माट दिया एक तो है जिसमें बीज नहीं पाए जाते और एक है जिसमें बीज पाए जाते हैं तो आईए समझते हैं इसमें बेपोदे आते हैं जिन में संबहनी उतक या कहें बात्विक जड़तना पत्ती होते हैं इनको तीन भागों में बाटा गया है कैसे तीन भागों में आईए वो समझते हैं सबसे पहला जो है टेरेडो फाइटा इसमें बीज नहीं होते हैं समझ में आगया ना टेरेडो फाइटा इसमें बीज नहीं होते हैं संबनी उतक तो होते हैं लेकिन बीज नहीं होते हैं अब मैं फिर से बोल दूूं, ट्रेकीयोफाइटा को तीन भागों में बाटा गया यह टेरिडोफाइटा जिसमें भीज नहीं होते हैं, टिक बिना भीज के, इसके बाद है दूसरा अनावरत् वीजी, जिमनोस्पर्म जिसको हम कहते हैं, तीसरा है आवरत् वीजी, जिसको एंजि वर जस्त होते हैं चलिए समझते हैं टेरिड उफॐटा यह बिना वीज के प्राचीन तम संब्हनी पौद्य होते हैं यानि कि संब्हनी उत्तक तो इसमें लेकिन इनमें बीज नहीं होते ये ज़ायादार तथा नहीं ठीक है तो कुछ प्रमुक देख लेते हैं इसमें कुछ टेरेडो फाइटा जली होते हैं जो की जली फर्न के नाम से भी जाना जाता है इनको जिसमें आपका मारसीलिया, मरसीलिया, सालवानिया और एजोला में फिर से बोल दूँ टेरेडो फाइटा जो की आपका सम्भ फर्न कौन कों से है एजोला जली फर्न ठिक आपका मारसीलिया और सलवानिया ठीक है फर्न ठीक है समझ में आ गया तो इसमें जो एजोला फर्म है वो एजोला जो फर्न है यह है फर्न उर्बरक के रूप में प्रियोग किया जाता है यानि कि यह खास कर धान के खेतों में पाय जाता है या उसमें इस्का प्रियोग किया जाता है समझ में आ गया चलिए आगे बात करते हैं ठीक चलिए इसकी विसिषता देख ले घ्लेड़ फाय्टा के बारे लेकिन इसमें जायलम में वाहिका यानि कि विसल्स तता फुलोयम में सह कोच चिका है यानि कि आपकी यो सरी सह कोच चिका है इसमें नहीं होती है किसमें फ्लोयम में ठिक और इसमें जायलम में क्या नहीं होती है इसमें फूल नहीं आते हैं जब फूल नहीं आते हैं तो आप इसमें बीजगावी निर्माड नहीं होगा, इनका ज्म निश्यचन होता है, यानि कि जब फि्रेम होता है इन दोनों का, तो इसमें क्या होता है, इसमें निश्यचन के लिए जल की होती आपस्यक्ता पढ़ती है, तेल्द्डव फापको वनस्पती सांप या वाट नेकल इसन सोना निकाला जाता है पसूओं के चारे के लिए टेरीघ्यम नामक यहां पर आपको करन कहते हैं ठीक है सब्जी के रूप में मारसीलिया खाया जाता है और सिरे-टोप आ को भी सब्य को में इस्तमाल किया जाता है ठीक है इका मर्सीलिया और सिरे टोबि आपका खाने के रूप में वो सब्जी के खाने की रूप में किया जाता है चलिए चलिए अनावरत्वीजी के बारें एनावरत क्या होता है पेहनों समझते अना क्या होता अन अन मतलब कपड़े ठीक है या फिर उसके बर जो पच्बच केसके तए ठीक है या मलिजिए यह जो फोन ही को पूरा रगदे तो क्या लेंगे इसके उपर आवरत है ठिक या इसको उपर कवर है ठिक चलिए समझते हैं तो अनावरत बीजी ऐसे बीज जिनके ऊपर आवरत नहीं होता है ठिक है फिर से में बोल दूँ ऐसे बीज जिनके ऊपर आवरत नहीं होता है चलिए तो समझते हैं इनको हम नंगे बीज भी क पनपते हैं और फलों में बंद होने की बजाए छोटी छोटी तैनियों या संकूओं में खुली अवस्ता में मिलते हैं मैं फिर से बता दूँ ऐसे पौधों ऐसे ब्रच्चों को कहा जाता है जिनके बीज फूलों में तो पनपते हैं लेकिन फलों में बंद नहीं होते क्या ह होते हैं वो बीज जो होते हैं उनके टहनियों या संकुओं में खुली अबस्ता में मौझूद होते हैं क्योंकि जैसे कि आप मालेजिए सेव हैं सेव का फूल बना फूल के बाद वो फल बना उसका बीज कहां मिला फल के अंदर समझे ना बीज कहां मिला फल के अंदर लेकिन अब संत्रा की बात की जाए, फूल बना, फल भी बना, बीज कहा है, संत्रा के अंदर, अंगूर बना, अंगूर के बाद, फूल के बाद अंगूर, अंगूर का बीज कहा है, फल के अंदर, ठीक है, समझ में आगे न, यानि कि फूल भी बना, लेकिन फूल बनने के बाद फल बना लेकिन बीज क्या था डारेक्ट फल के रूप में आया ना कि फल के अंदर बीज तो इसको हम क्या कहेंगे अनावरत यानि कि इसके ऊपर कोई कवर कोई आवरण बीज पर नहीं होगा ऐसे पौदों को हम अनावरत बीजी या नंगे बीज की पौदों की स्रेडिमे में इ यह इस्ति आवरत वीजी या अंजियो स्प्रम बनस्पती के विप्रीट होती है या आबरत वीजी जो होती हैकar प्रिज़ के विपिरीत होती है इस पर एल प्रतविज और फ्रफिलों के अंदर क्षित होकर पनपते हैं किसमें आवरत वीजी में अनावरत वीजियों की बारे में अगर बात की जाए जिमनों स्पर्म के बारे में बात की जाए तो अनावरत वीजी ब्रचों का सबसे बड़ा उधार जो है वह कौणधारी है जिनकी सिरेडी में आपका चीड जिसमें हम इंगलिस म पेड़ है इन में आपका अनावरत बीजी क्या होगा अनावरत बीजी होते हैं इनके बीज थिक या फिर हम यह ऐसे भी कह सकते हैं इनको अनावरत बीजी बिरच्छों की स्रेड़ी में रखते हैं इस समू के या फिर कहें कि अनावरत बीजी या जिमनो इस पर ऐसे पौदों को कहते हैं जिनके बीजों में कोई आवरड यानी की कबच नहीं पाया जाता या फिर इसको हमें ऐसे भी कह सकते हैं कि इनके बीज जो होते हैं पैदा होते हैं तो नंगे होते हैं समझ रहा है ना ये नंगे बीज होते हैं ठिक विसिस्ता की बारे में अगर बात की जाए अना खासी लकड़ी तथा लंबे होते हैं ये सालों सालों तक जीवित रहते हैं समझ में आ गया चलिए ये मरोद भिज होते हैं इसके अंतर का संकुदारी फेड जिसमें चीर फर और इस्परूस आते हैं इनमें जननांग जो होता है एक लिंगी होता है और ये बायू परासड परागण द्वारा अपना क्या करते हैं जेनन वगेरा की प्रिक्रिया करते हैं इनमें नर्ज जो संगु होता है माईको इस्पॉरफिल ता निर्माड करते हैं इनमें बहु ब्रूड पाया जाता है यानि कि बहु ब्रूड का मतलब क्या हुआ यह माल लीजिये आपका निशेचन के बाद इक ब्रूड बना गुरूड के अंदर ही बच्चे के अंदर बच्चा मतलब जोड़मा आत्रवमा भी हो सकते हैं एक में दो से तेन भी हो सकते हैं ठीक है चलिए आगे समझते हैं अनाविरत्ति बीजी या जिमनोस्फर्म का महत्व देख लेते हैं चीड के पेड से तारपीन का तेल निकाला जाता है फिर से मैं बोल दूँ चीड का जो पौदा होता है इससे तारपीन का तेल निकाला जाता है देवदार की लकडी से आपका कहां पर है हाँ सेडरस का तेल किसकी लकडी से देवदार की लकडी से इसके अलावा साइकस के जो तने होते हैं यहाँ पर आपको दिख जाएगा साइकस ठिक तो साइकस के तने में तनों में जो इस्टार्च होता है या उसका जो मंड होता है उसको निकाल कर साबूदाना बनाया जाता है यही एक कार्ड है को जो साइकस का जो पौधा होता है साइकर का जो पेड़ होता है उसको क्या कहते हैं साइकस की लकड़ी को सागो पाम भी कहा जाता है क्यों क्योंकि इससे साबूदाना का निर्मार किया जाता है जिनिफेरस की लकड़ी से पैंसिल तथा पैंसिल होल्डर बनाया जाता है ठीक बजबी बनाया जाता है किस से वाइट फाइन तता पीनिया रेवीज की चीड फर चीड फर इस्प्रूस और शिकोया की लकडी से क्या बनाया जाता है फर नीचर बनाया जाता है इसके अलावा चीड के जो बीज होते हैं उनको सुखाया जाता है और सुखा कर उसको खाया जा जाता है किसके नाम से चिल गोजा के नाम से चीड के जो बीज होते हैं उसको चिल गोजा के नाम से सुखा कर खाया जाता है ठीक है चलिए बात करते हैं Angio Sperm या आब्रत भीजी आब्रत ठीक है आब्रत का मतलब क्या हो ज्या क्या होता है चारो और कबर किया हुआ किसी के उपड़ALK ठीक है तो आएए देखते नग्या इस पर देखते हैं आवरत वीजी पौदों में बे फूल वाले पौदे आते हैं जिन में बीज फलों के अंदर बंद रहता है मैं फिर से बता दू मैंने क्या बताया था कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक्जेंपल दे चुका हूँ कि कैसे तरह से पहले सेव का पेड़ बना पेड़ के ऊपर फूल बना फूल के ऊपर फल बना फल के अंदर वीज लेकिन अनावरत वीजियो में यह इस्तिती नहीं होती है यहाँ पर फूल तो बनता है लेकिन जो पेड़ होता है वो किसी आवरड में आक है आवरत में नहीं होता है समझ में आ गया ठीक है इस बर्ग के पौध हमें जड़ तनः पती फूल और फल भी लगते हैं इस बर्ग में साक जाडियां या फिर व्रच तीनों ही प्रिकार में या तीनों ही रूप में पाए जाते हैं मैं फिर से बोल दूँ इस बर्ग के जो पौधे होते हैं उसमें साक जाडियां और व्रच तीनों ही रूप में पाई जाते हैं जब हम बाद में बात करेंगे तो लाश्ट में इसके बारे भी बता देंगे कि साख जारियों अबरच क्या होते हैं आब आबरत बीजी पादपों में पराकर तथा बीजांड एक बिसे सरचना के रूप में बेक्सित होते हैं जिने फूल की क्या होती है किसमें एंजिो इसक्रमियद में आपको रिवीजन करा दूसेश्ञा मैंने हमने, 20 में बताईट हैं किस किस में aring तो था आपका था यह यह ठीलो-फएटा और दूसरा था आपा O एंभरियो फैंटा में हमने दो रफमें बताए तो बापो राई हो फैटा और आपका ठ्रैक्यों फाइटा ठिक है और त्रेकी ओब पाईटा को भी हमने तीन भागों में बाताथ समय ए ट्रैक्यों आबरत बीजी के बारे में आबरत बीजी के बारे में आबरत बीजी जो होते हैं उनको दो भागों में बाटा गया है एक भाग वो होता है जिसमें बीज जो होता है एक पत्री होता है और दूसरा वह है जिसमें बीज दुपत्री होता है तो आई समझते एक पत्री और दी पत समझ लोगा तो चलिए एक बीज पत्री के बारे में सबसे पहले बात करते हैं इसके बीज में केवल एक बीज पत्र होता है यानि कि जब बीज होगा तो उसको हम ख़टनी कोजी करेंगे तो उखड़ेगा नहीं दो भागों में अगर करेंगे तो उसका टूट जाएगा लेक टिक चलिए इसके बाद कहा पर है इसके संबहन पूल में कैम्बियन नहीं पाया जाता है फिर से मैं बोल दूँँ आपके जो एक बीज पत्री होते हैं इनके संबहन पूल में क्या नहीं पाया जाता है कैम्बियन नहीं पाया जाता है यह फ्लोयम और यह जायलम है उसके ब मत्का में एक बीज पत्र होता है लेसुन को जब हम करेंगे तो एकी बीज पत्र निकलेगा केला में एकी बीज पत्र होता है सुपारी में एकी होता है ताड में एकी होता है नार्यल में एकी होता है अब यह आप लोग सर्च कर लेना चाहिए कैसी भी आप जैसे देखना चाह में भी एक जाई में भी एक घास्वा में जो होती है उनमें भी एक ही बीज बत्र होता है चलिए दो बीज पत्र के बारे में देखते हैं जो बीज पत्र यहाँ पर सारे बीज पत्र है इनमें दो बीज पत्र होते हैं इनके संबहन पूल में केम्बियन होता है मैंने भी बताय है या तो चार होंगी फूल की पंगडियां या फिर आठ होंगी या फिर दस होंगी या फिर बारे होंगी चार या पांच के गुडान के में ठीक है इनमें दितियक विरद्धी पाई जाती है इनमें कुछ दिवीज पत्रियों के बारे में हलकी सी जानकारी लेते हैं मुली के बीज होते हैं, उनके दोभीज पत्र होते हैं, यहाँपर आप देख भी सकते हैं इस तरह से, यह स्तर सरसों में, कपास में, बिंडी में, गुढ़हल में, सूरज मुख्यू में, कुसम में, गैंदा में, नीमबू में, संत्रा में, मौसमी में, इसको हम मौसमी भी कहते हैं, गाओं में भासा में, या हम भी, हम गाओं छोड़ो, हम सेर में भी इसको मौसमी कहते हैं, ठीक है, इस टोड के देख सकते हैं अब लोग जानता है है कर भूंजा चीज मनखोल की उसके अंदर जो मलái जीन चलि आगे बात करते हैं के देख लेते हैं को यह आपके नारियल से ही प्राप्त होथा है यहाँ पर आप नारियल देख सकते में सूखा हुआ, जब इसको फोड़ते हैं तो इसके अंदर नारियल निकलता है और यह क्या है आपका, यह इससे कोर नामक रेसा प्राप्त होता है, जैसरशी बनते हैं, टोकरी बनते हैं, टाटकी आपने बो भी देखा हो क्या बोलते हैं के से मिलता है जो केसर होता है केंसर विघ्फ कर यहां पर यहां ले आते हैं और इसको तोड़ तार के यहां से क्या निकाला जाता है केसर निकलता है यह बर्दिका और और बर्तिकाग्र से यह है प्राप्त किया जाता है केजर का क्रोकस सटाइवस के फूलों से है प्राप्त किया जाता है चुंगम जो होती है चुंगम जो है आपका यहां पर लिखा है मनिल मैनिल कारा जपोटा मनिल कारा जपोटा के दूद से बनती है यहां पर आप देख सकत ठीक है चलिए तो यह हो गया आपका क्या बोलते हैं आभिरत बीजियों के बारे में और पौधाओं के बारे में यानिकी प्लांट्स जो था यानिकी kingdom है जो कि important भी है और बहुत उल्जा हुआ है तो उसको हम सुलिजा सुलिजा के पढ़ेंगे तो आइए समझते हैं एक एक करकेश में point के लिए करते हैं चली जन्तु जगत की अगर बात की जाए तो शुरुबात कर लेते हैं पहले तो हम लोग बात करते हैं कि इसका बरगीकर कैसे हुआ और किसके द्वारा किया गया तो जन्तु जगत के अगर बरगीकर की बात की जाए तो बरगीकर कई सारे लोगों ने किया जिनको हम नहीं जानना है यानि कि जिनके बारे हमें नहीं बात करनी है कुछ प्रमों के जिनके बारे में जानना बहुत जरूरी भी है और उनके बिना बात भी नहीं बनने वाले ठीक है तो आईए समझते हैं मैंने क्या पता है जन्त जगत एने में लिया जो मानताओं कि आधार पर जंतुं соओं में रखा था जिनमें पहला समू था इनृमा और इनृमा ठीक है ज्यादा अंत्र नहीं है स्भी सिर्फ एक में ए बढ़ी है और इसमें चोटी है ठीक है तो इनृमा और इनbayल नृमक दो समू रख दिये पहला जो समू कि इसके तरह किया था बेस्ट का यहाँ कि इनके लाल राघ्ट नहीं पाए जाता है यानि कि इनके अंदर रख्त तो होता था याजिसमें इनाईमा के इंतरल थे ढूते हैं ठीक है दूसरा हम देखते हैं दीसरा कौन सा सामिल किया गया था जिनके अंदर लाल रखत होता है मैं फिर से बोल दूँ इसमें बेजनतु सामिल किया गया थे जिन में लाल रखत होता है ठीक है इनको भी दो भागों में बाटा गया था यानि कि जो इनैमा है इसमें लाल रखत होता है ये कस्वेर की के रूप में इनको गया तह, यानि कि इनके अंदर रेडs की हडड़ी भी हुआ करती थी, चाहे वो किसी रूप में महों चाहे वो इस तरह से ओच, तो इनको भी दो भागाव में माटा गया था है पहला भाग वो था, इसको मैं हल्काता पीछे आपने पता चुक हूँ करा दे रहा हूं इसमें उन को भी आनी कि इनायमा था इसको दो भागों में वाटा गए था पहला तो जरायुज जरायुज का मतलब जो की पैदा होता या काई जो बच्चे देने वाले जो वूआ करते थे जन्तू उनको हम जरायुज में सामिल करते हैं जैसे कि मनुष्ण हो गया पसू हो गया आपके इस्तंदारी हो गया और उच्छी कोटी के जो जनतु होते हैं कुता विल्ली हाथी सेर इस तरह के कुछ जनतु होते हैं को काय में रखा गया था जराय युझ में धूज दूसरा हो था अनोज लिए अनडियुजिञ का मतलब ये था कि ऐसे जंतु जो की अंडे देटे ते और अंडे से बच्चे निकलते थे ठाट कर ऐसे बोल दूदू अनडे मैं इसमें अंडे इसको backbone या spine भी हम कहते हैं चलिए समझते आगे अब हम बात करते हैं यह तो अरस्तु ने सबसे पहले कर दिया जिसके बारे में ज्यादा जानकरी नहीं लेनी है इतना काफी है अब हम समझते हैं अरस्तु के अलावा एक और ब्यक्ति थे जिन्नों ने जीवों का बर्गी कर ग गड़ किया था इनका नाम था वे टेकर वे टेकर ने सूल उननीस सो उनतर में जीवों का बर्गी गड़ किया जिसके अंतरगत आपका मुनेरा जगत प्रोटिष्ट्या आपका पादप जिकबक और जनतुों को सामिल किया गया था ठीक है तो यहां पर मैं एगर बैसे किया गया था मुनेरा को और यू के रिटक में क्या किया गया था दो जगत रखेस में दो दो बांटे गए एक तो था एक कोशी ये जनतु और दूसरा था बहु कोशी ये जनतु ठीक है तो एक कोशी में आपका प्रोटेस्टा था ठीक है हमने इसके बार में जानकारी ले लिए मुनेरा के बारे में जानकारी ले लिए फिर आता है बहु कोशी में बहु कोशी में क्या था जिसमें आपका कोशी का भित्ती पाई जाती थी तो कोशी का भित्ती में पादप के बारे में जाना और कवक के बारे में जाना दूसरा था आपका विदाउट सेल वॉल यान थे कि जीवाडू, नीरहरिस, वाल, इस तरह के कुछ जीव रखे गए थे, जो की प्रोकेरियोटिक कोशिका के अंतरगत आते हैं, ठीक है, प्रोटेस्टा यानि की एकोशिकी जन्तु जैसे की पैरामीसियम, अमीसा, अमीबाबक के बारे में हम लोग जान चुके हैं, ठीक है अच्छे समझते हैं, मैंने जीवों के बारे में आप लोगों को हल्का सरीवेजन करना थे हैं, अब हम जन्तु के बारे में समझते हैं, बैसे तो मैंने बता है कि जन्तु जीवों का बरगी कर आपके अरुस्तु ने भी किया, आपके वेटे करने भी किया, लेकिन सरोमान ज आपके जो वी टेकर थे उनने तो अच्छे से बाढ़ दिया है मोनेरा प्रोटेस्टा आपका कवक फंगी और जन्तु इस तरह से आपका पादा बगयरा में समय बाढ़ दें लेकिन जन्तु का बर्गी कर जन्तु के बारे में जानकारी देने के लिए एक अच्छा जबरी एक कड़ किया था उसमें दो बैगयानिक सामिल किया गया थे क्या क्या नाम था इस्टोरस तथा यूनिलंजा तो आईए मैं आप लोगों का सारी पिजन का आपको यहां पर लिखा है उसको बता दूँ मैंने क्या इस किये था है दो बैगयानिक थे जिन्होंने उनीस सो पिचा रखते हैं जो एनिमल है जो एक जन्तु है वो एक जगत है या करे एनिमे लिया एक जगत किंगडम है ठीक है समझ में आ गया तो इस जगत को यानि जन्तु जगत को दो उप जगतों में रख दिया ठीक है समझ में आ रहा ना केस में रख दिया दो उप जगतों में रख दि किया चंतु जगत को दो उप जगतों में वाटा जिसमें पहला था आपका मोटो जो प्रोटो जोवा और दूसरा था मेटो जोवा ठीक है तो आए बिलकुल सरल तरीके से समझेंगे कहीं पर भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए ठीक है चलिए तो देखते हैं बात करते हैं प्रो दूसरे से मिलते जुलते हैं इसलिए जो प्रोटो जोवा उप जगत है इसका सिर्फ एक ही संग बनाया गया था क्या बनाया गया था एक ही संग बनाया गया क्योंकि ऐसे होता जैसे आपका कोई किंग्डम है जैसे कि पांच किंग्डम है फिर किंग्डम को किसमें बाढ़ तो इस तरह से तो हमें किस किस की बार में सिर्फ जाना है हलका सा किंगनम तब पहुंचेंगे और क्लास तक कभी अभी पहुंच जाते हैं ज्यादा दूर तक नहीं जाएंगे तो मैंने क्या बता है प्रोटो जुआ जो उप जगत है उसका एक उप संग बनाये गया जिसका क् प्रोटो जुआ संग रखा गया है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं चलिए मेटो जुआ उप जगत के बारें बात करते हैं किसका यह उप जगत है यह आपका जन्तु जगत का उप जगत है ठीक है जन्तु जगत है एने में लिया किंगडम का सब किंगडम क्या है मेटो ज अलका अलका जानर रहा है फिर इनको खूल के की करके देखेंगे तो operating कहले हैं तो ये बहुत कोशिकाब कर देकיה लग तो रूटो जवाग प्रोटो जुवाग से बहुत बहुत जटिल उता है क्यों प्रोटो जुआ जो उता है उप जयगत का प्रोटो जुन है वो एक कोश्ची की होता है इस ने कहरे इसके से बाद मेन जुआ को संग उत्वा निक्रोटो जुआ को भी भी कुछ भागों में मार जिया जाता है, पहला बे-जन्तु, जो बहुकोसी की जन्तु होते हैं, जिनकी रीड की हड़ी नहीं होते हैं, फिर से बॉलकोसी की लेकिन रीड की हड़ी नहीं होते है जिनने अके अकसेरुकी या इन वर्टिव रेट कहते हैं या इसको हम नोन कॉर्डेटा संग में भी हम इनको रख सकते हैं ठीक है दूसरा बे बहुकोसी की जनतु जिनके सरीर में या जिनके रीड की हड़ी होती है जिनने कसेरुकी या है और प्रोटो जोवा क्या है आपका एक उपजगत है ठीक है तो मेटो जोवा और प्रोटो जोवा को मिला कर कुल संग हो जाते हैं जिन में से हम तीन संगों के के बारे में बात करने वाले हैं कि flake mee एक पहला संग जो गया प्रोटो जो का संग प्रोटो जो आ ठीक है दूसरा जो हो जाता है वो दूसरा हो तीसरे के अगर बात की जाए तो मोटो जोगा का कॉल डेटा संग और नौन के कॉल डेटा के बारे में बात करेंगे ठीक है तो आई ये समझते हैं फिर इसको तो आई ये फिर जानते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोटो जो का उनिए जन्तू जयाट मैंने कितने कितने आपटो जो एक ये उसको क्या कहा गया तो वही देखेर पर बात करने वाले हैं तो सबसे पहले बात करते हैं संग प्रोटो जुवा के पारे में ठीक है मैंने अभी बताया किस तरह से यह किसका संग है प्रोटो जोवा उपजगत का संग प्रोटो जोवा का मतलब क्या होता है प्रोटो जोवा का मतलब होता है पहला जन्तु यानि कि जब इस प्रत्वी का निर्माड हुआ या इस तो सबसे पहले जो जन्तु का निर्माड हुआ या ऐसे कह सकते हैं इस बनावट के आधार पर अगर बात की जाए तो बनावट के आधार पर इनकी संरचना बहुती सरल होती है क्योंकि एक ही कोशिका होती है उसी में इनका पूरा जीवन चक्र समाप्त हो जाता है इसके अध्यन की अगर बात की जाए तो अध्यन की बात की जाए तो सबसे पहले इ इसका अध्यन किया था ये एक कोशिका में पूरी हो जाती है खाना पीना ये वो तमाम चीजें एक ही कोशिका में पूरी हो जाती है ये जादतर स्वतंत्र ये जादतर स्वतंत्र तथा इनकी कुछ जाती है क्या होती है परजीबी तथा मिरत पीजबोसी भी हो जाती है मैं फिर से बोल दूँ ये जो आपके पिरूटो जवासंके जो जन्तु है वो जादे तर तो स्वतंत्री रहते हैं लेकिन इन में से भी कुछ ऐसी जाती हैं जो कि या तो परपोसी होती है या कर परजी भी होती है या फिर मिरत पोसी भी हो सकती है यानि कि जन्तु हो या फिर पेड़ हो या फिर हो कुछ और ये हर जगे मौजूद होती हैं इनका सीधा सा नारा होता है सबका साथ सबका विकास ये परजीवी भी होते हैं ये अपना खाना खुद भी बनाते हैं ये मिरत पूसी भी होते हैं इन में सब तरह की चीज़े पाई जाती हैं समझ में आ गया य यह जादतर पानी में रहने बाले जन्तू होते हैं किसके होते हैं पानी में रहने बाले जन्तू इसमें प्रिमक रूप से सामिल किये जाते हैं तो जो संग प्रोटो जवा के जन्तूं के अगर स्वसन की बात की जाए स्वसन किरिया की बात की बात की जाए तो यह स्वसन किरि जा बिस्रड के माद्यम से करते हैं, और याप दे ले लेते हैं, ईसके बाद जो CO2 होती है, बाहर निकल जाती है, बिस्रड क्या होता ह्को मैं आगे आपको डिटेमिन बताऊंगा, लेकिन आप एतना भी समझ ले ठीक है। तो बिसरड की अगर बात की जाए तो बिसरड का मतलब होता है अधिक सांदरता से कम सांदरता की और बिलियन के अड़ों का जाना यानि कि मैं आपको एनिमीसन के माददें दिखाऊंगा अभी इतना समझ लें कि अधिक सांदर्ता से कम सांदर्ता की और बिलियन के अडूँओं का जाना क्या कहलाता है बिस्रड कहलाता है ठीक है इसमें जनन करिया की अगर बात की जाए किसमें संग प्रोटो जवा की अगर हो जाती है ये और अगर लेंगिक की बात की जाए तो लेंगिक में क्या होता है दो लिंगों की आविशेक्टा पड़ती है नर और मादा वाली कहानी होती है उस तरह से यहाँ पर इनकी किरिया दोनों पिरकार से होती है ठीक है जनन किरिया अगर की बात की जाए लेंगिक के बारे में तो इनकी जो लेंगिक जनन के लिए होती है वैं दो चरड़ों में पूरी होती है पहला जो चरड़ होता है उसको हम युगमक सनलायन कहते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जो चरड़ होता है उसको हम युगमक सनलायन कहते हैं और दूसरा जो होता है उसको ह हम संयोजन कहते हैंlles यहां पर आप देख सकते हैं कि प्रिक्रिया और यहां-से शुरू होती है यह यह संलयन की होती है यहांग किषां यह दो होते हैं जोडे की तरह और इनन में क्या हो जाता है सनलेन हो जाता है इस तरह से ठीक अब आगे मैं इनको टिटिल में आप लोगों को पता हूँगा इन जनतुओं की चलने की अगर बात की जाए या फिर पिर चलन करने की बात की जाए तो इसके लिए इनको छोटे छोटे अंग दिये जाते हैं दिये जाते हैं ह यहbei छैसे कि सल्टेला कुटभत या किसाव से चलते फिर थे एक आप्सुड आपके जो प्रूटो ज्वा समुगे जो जंटु यही सबसे पहले हैं, मुठाले आपका अमीबा ऐल्या है, पर आप देख सकते हैं अगर नहीं दिख रहा हो तो आप यहां पर गौर से देखें यह आपको हिलता हुआ दिख रहा होगा और आपको यह भी हिलता हुआ दिख रहा होगा यह अमीवा की आकरती है इस तरह से आई यह समझते हैं अमीवा को अमीवा तो अमीवा जो होता है त आलाब में नहर में या फिर जील की जील के मीठे पानी के कीचड में पाया जाने वाला यह जन्तु होता है इसका आकार की अगर बात की जाए अमीवा की तो वह अनिश्यत होता है यानी कि मैं फिर से बोल दूँ इसकी आकार जो होता है अनिश्यत होता है इसकी बाहरी सते से इ इस को हम क्या क्या चैथा है इस कार्ड जो आक्रती होती है इस तरह होता ही रहता है यहां पर देख रहा है किरिया हो रही है ना इस तरह से तो इनका सरीर जो होता है प्लाजमा लेमा से ढखा हुआ होता है यानि कि जो अमीवा होते हैं इनका सरीर प्लाजमा लेमा से ढखा हुआ था है प्लाजमा लेमा जो होता है इसे ये स्वसन करते हैं तता उस सर्जन का काम भी इसी के द्वारा ही करते हैं यानि सांस लेने का काम भी आप प्लाजमा लेमा के द्वारा तथा उस सर्जन करने का काम भी आप प्लाजमा लेमा से ही करते हैं इनके सरीर का जो इनका जो सरीर होता है अमीबा बगेरा का तो इनके सरीर में कंकाल नहीं होता है इनके चलने के लिए या चलन करने के लिए फिर चलन करने के लिए पादाव या कूट पाद मौजूद होते हैं मैं फिर से बोल दूँ जो आपका अमीबा होता है इसके चलने के लिए कूट पाद या फिर पादाव दिये गए होते हैं इससे चलते पिरते हैं अपना खाते पी कहते हैं यानि की जो अमीवा होता है यह कुछ रोगों को हमें हम मनुसियों को इससे क्या करते थे प्रभावित करते हूं उतकर से लिष्श क्रें तो कॉछ रोग है एक करके हम अलजुिसी अनकर लेते जो कि Ant Amoeva Historic का नामक जो Amoeva होता है उसके द्वारा होता है यह क्या करता है आत में जो बड़ी आत होती है उसमें घाब कर देता है मैं फिर से बोल दूँ Amoeva के द्वारा कुछ रोग फ्यलाई जाते हैं जिसमें आपका बड़ी आत का रोग होता है जिसको हम पेचिस कहते हैं इसके इसमें कौन सा अमीवा भाग लेता है इसमें आंट अमीवा हिस्टोरी का नाम जो अमीवा होता है वह इसमें भाग लेता है ठीक है दूसरा रोग की अगर बात की जाए तो दूसरा रोग जो है वह दांतों में होता है उसका नाम हम कहते है पायरिया तो पायरिया भी अम जिंट इंट पर तैलावों में या फिर जीलों में या फिर नदियों में ऐसी जगह पाय아 जाता है जहाँ पर कार्वियिक पदार्तों की मात्रा बहुत अदे act थिक है, इसका आकार जो होता है, उल्टी चप्पल के आकार का होता है, चाह utility हवाई हो, चाहिए फिर यो लखाने हो, आप जो पहनते हो, आप अपनी just you, अपनी चप्पल देखना, उल्टी करके आपको महसूस हो जाएगी, आकरती क Bennett किसकी का सकते हैं कि जुब पैरा मिसया होता इनका चलन रोमाव यव या पच्छा ये पक्छमा बेकाव के करते हैं तीक है चलिए कि एक मैंने आप लोगों चीज मिस्करदी डी मैं आपको तरन कसा दिखा देता हुं ने बताना बूल इस C Big रही होगी ठां यह एन तक यह पर क्या अदिक सांधरता प्रका से कम संसांधरता की और क्या जा रहे है अडू जा रहे है यह इदर क्या है यहां पर हाई टू लो यानि कि यह अहां हाई है और इदर लो है हाई लो तो हाई से लो हाई से लो की और जा रहे है और इस तरह से इन्हें अमीबा बगेरा जो भी जीव होते हैं इन्हें इस तरह से यह क्या करते हैं पर आप आप आचानी से बना सकते हैं तुल ओर अधिक संदर्सान से कम शांद्रorousा कि वर जी desto जाम्हाना के बारहें बात करते नियोग लीन तो ये एक जन्तु ये भी एक जन्तु है ये जन्तु और पादप जगत के संही ओजन से बनाएं, मैं फिर से बोल दूँ, मैं अभी क्या पढ़ा रहा हूँ, आपको जन्तु को बारें पढ़ा रहा हूँ, जन्तु में क्या पढ़ा रहा हूँ, जन्तु जगत में क्या पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको प्रोटो जगत का क्या पढ़ा रहा लेकिन योगलीना जो है योगलीना जो जन्तू है उसमें जन्तू और पाधफ यानि की पेड़ पौदों के गुड़ भी मोजूद द्वाज़ते हैं तो आपका जो योगलीना है यह जन्तू तता पाध। के यानि की पीड़ पौदों के सही हो जन से बनाए क्योंकि इस जन्तू के सरीर में इस च्रीज में क्लोरो क्लोरो फिल और ऑनु किलोरो फिल ऑद होते यह समझते यह ताल या ताल आवों के साप पानी में पाए जाता है जहाँ पर यह पाए जाते है वहाँ तालावों के उपर हरे रंग की परत जम जाती है आप लोगों को जब तालावाल आप देखने को मिलता हो तो आप लोग मैसुस करते होंगे कि इस तरह की जो हरे रंग की परत है यह कुछ नहीं है यह यूगलीना है जो की एक जन्तु है ज कहें इनका चलन या फिर आम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि जो आपके यूगलीना है वो किस से चलते हैं यूगलीना जो है आपका कसाव से चलता है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कसाव के द्वारा यह है चलन करता है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं चलिए प्लाजमोडि तो संग प्रोटो जवा का समझ में आगे चलिए देखते हैं आई यह एक परजीवी होता है परजीवी का मतलम मैंने आप लोगों बता दिया जवर जस्ति की सरकार बनाना यानि कि दूसरे पर आसरित होना अपना जीवन चक्र दूसरे के पास जाके बिताना और उसे किसी भी कोई लादना होना यांता कि उसको नुकसान पहुचाना यानि कि मैं एक परजीवी हूँ तो आपके घर पर आता हूं आपका खाता पी तो आपका नुकसान करता हूं आपका कोई उससे फाइदा नहीं हुआ जवर जस्ति की सरकार में आपके घर में मना लिया तो इसी तरह से होते हैं बिन बलाए मैमान होते हैं ठीक है और नुकसान भी करते हैं खून भी चूछते हैं तो आईए देखते हैं तो मलेरिया रोग इसी प्लाज मोडियम के काड़ ह होता है तो प्लाज मोडियम की बाहक मच्छर के घर की महलाएं होते हैं यानि की एना फिलेज मादा मच्छर ही इसको एक इंसान से दूसरे इस इंसान के सरीर में पहुंचाती हैं प्लाज मोडियम की अगर बात की जाए तो इसका जीवन चक्र बहुत ही जटिल होता है किसका प्लाजमोडियम का जीवन चक्र होता है बहुत ही जटिल होता है जिसमें ठीक है इस जीवन चक्र की कुछ प्रमुक अवस्ताय होती है मैं फिर से बोल दूँ प्लाजमोडियम की अगर बात की जाए तो इसका जीवन चक्र बहुत ही जटिल होता है इनके जीवन की कुछ प्रम मनुस्य के अंदर ताता सेस बचा हुआ भाग ये महला एना फिली जरूरी बात कि अगर बात की जाए, सबसे जरूरी बात हम जान लेते हैं, होता क्या है, कि जो एनाफिलिज जो एक, बो सरी, प्लाजमोडियम होता है, ये जीव होता है, जीव सबसे पहले किसको संक्रमित करता है, किसको, सबसे पहले ये मच्छरों को संक्रमित करता है, जब इससे मच्छर संक्रमित हो जाते हैं उसके बाद इनका किसको यह देती है यह इंसानों तक पहुंचाती है जानवरों काड़ती है और उनको होती है ठीक है तो सबसे पहले कौन इन से संक्रमित होता है सबसे पहले मच्छर संक्रमित होता है इन प्लाजमोडियम से ठीक उसके ब बात मलेरिया परजीवी का पहला सिकार तथा बहाग बेचारे गरीब जो होते हैं मादा मच्छर या करे मादा एनफिली मच्छर ही बनती हैं मैं फिर से बोल दूँ गरीब और बेचारे जो मच्छर होते हैं उन्हीं को ही सबसे पहले सिकार बनाया जाता है उन्हीं को ही सताया जाता है कौन जो मलेरिया के परजीवी होते हैं या प्लाज मोडियम जो होते हैं ठीक है तो संक्रमित मच्छर जब हो जाता है प्लाज मोडियम से या मलेरिया परजीवी से तो उस संक्र में क्या करता है किसी इंसान को या किसी मनुष्य को जब वह काड़ता है तो उसके रक्त में या उसके खून में मलेरिया के परजीवी क्या हो जाते हैं उसमें छोड़ देता है या करें वो मलेरिया के परजीवी क्या हो जाते हैं वो ग्रहर कर लेता है मनुष्य उससे कहा रहता है वो भी संक्रमें तो हो जाता है ठीक है तो मलेरिया परजीवी के अगर बात की जाए तो इसमें चार प्रमुक है तो केबल चार जो ऐसे प्लाजमोडियम के जो वो होते हैं परजीवी जो की मनिश्य को प्रवालित करते हैं कौन-कौन जो होते हैं मैं आप ल यह चारों को सम्मेले तंद मेलेरिया परजीवी कहते हैं चलिए M exactamente मैंने या पर बात कर लेते हैं मैंने याप यह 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 नंबर पड़े उनको आप जेख सकते हैं मने एक काट कर माल का ट्रांसवर करना या निजिक जो पर जीवी है जो प्लाज संक्रूइद मच्छर हो गया वो काटकर मनुस्री के अंतर क्या करता है सबसे पहले ट्रांसफर करता है सबसे पहला ठिक है सब जैसे ट्रांसफर कर दिया तो उसके बाद क्या हुआ यहां से ट्रांसफर होने के बाद लीवर में पहुंचा ठिक लीवर में पहुंचने के बाद लीवर से कोशिकार तक पहुँच जाता है नमबर 4 तक काहनी पहुँच गई जैसे कोशिकार पहुचा है जी इनका आंसरी जीवन चक्र चुरू हो जाता है और यहाँ पर अपना जनन चक्र यानि कि बच्चे पैदाई circ करना सुरू कर देते हैं अपर अपना यह एक सुदो 250 चार इस तरह से यह दुगड़न करना सुरू कर देते हैं ठीक है और उसके बाद यहां पर होता है فिर से इनका जनन्चक्र पूरा हो जाता है 2004-2004 से होते रहते हैं ठीक है इसका फिर से मच्छर में ये ट्रांफर हो जाता है यानि कि मनुस्य जब संक्रमित हो जाता है तो फिर वो मनुस्य को कोई आका कोई इंसान को अगर मच्छर काटता है तो वो मच्छर अगर साधा भी होगा ना तो भी वो संक्रमित हो जाएगा मच्छर भी ठीक है इस तरह सिम का जीवन चक करते हैं कि जंत जगत का उप जगत मेटो जवा के बारे में आए समझते है जणT jगत का ठीक है इसका है किसका है मैंने क्या बताया था जबत हुआ को कि तने आप जगता ऑए दो जगता गया एक तो प्रोटो मेसं दूसरा मेसं फे Meadow Jawa के बारे में, आइए समझते हैं Meadow Jawa को देखते हैं, पहले में आप लोगों का हलका सा मैं जानकारी दे देता हूं, Proto Jawa के बारे में तो उसको समझना पड़ेगा, और एक बार नहीं, मैं दो से तीन बार में आप लोगों को बताऊंगा जिससे क्या है, आप जो टॉपिक है उससे भटके ना आपको confusion पैदा नहों बिलकुल भी तो आए अब आब बात करते हैं जन्तु जगत के उप जगत मेटो जोवा के बारे में तो आए समझाते हैं तो हमें आप लोगों मेटो जोवा का मेटो जोवा को दो भागों में बाड़ते हैं जिसमें नमबर एक है कॉल कोड़ देटा के वारे में ठीक है तो संघ कॉल डेटा को दो समु में बाटते हैं मेटो जोवा का पहले क्या है उप नॉन कोड़ संग करेंगेगा क्ट हो बात अब द GIR्ड़ महां बर्गों में मांटा गया है टेट्रो पोड़ा और पिसी ठिक जो मैं आप लोगों को एकर करके बताऊंगों सब समझ में आ जाएगा और सारा याद भी हो जाएगा ठिक है इसके बाद जो टेट्रो पोड़ा है टेट्रो पोड़ा को फिर से चार बर्गों में मांटा गय उपवर्गों में रख दिया है बर्ग क्या है आपका इस्तंदारी उपवर्ग क्या है आपका चार वर्गों में वो तीन वर्गों में कौन कौन से हैं प्रोटी प्रोटो थीरिया मेटो थीरिया ठीक है और यू थीरिया जिसमें मनुस्य और उस चिकोटी के जीबाते हैं ठीक को अब रोड़ेटा यहां पर और और निकेड़ अब क्यार देता को नीचे ओठा लो नोण केड़रा को आब यहाँ पर भूल ज़ाओ us भाग्वाद कर सकूंच के बारे में जिसमें मैं मसर दमारे लां ह Ut道 पर क्रेंटा को यह हने तो इस्टो मेटा अब एगनेथा को बूल जाओ और नेटो इस्टे मेटा को नीचे लियाओ तो आईए नेटो बूनेथो इस्टो मेटा जो है उसको दो भागों माता गया है टेट्रो पोड़ा और पिसीज को यहाँ पर भूल जाओ पढ़ाओंगा लेकिन इनके बर्ग बग को बूल जाओ और यहां पर आपका उभैचर को बूल जाओ किसके समूह है इसको तीन बागों माता गया यह बाटा नहीं गया इसलिए मैंने इनको पढ़ाऊंगा मैं पच्छी बगेरा को लेकिन को समूह नहीं बनाए गया है अब इस्तंदारी के बारे में बात करें इस्त नॉन समझते हैं non-core data क्या है देखते हैं non-core data इसको हम invertive rates भी क्या देते हैं इसको हम बिना रीड की हडड़ी वाले भी कहते हैं ऐसी जन्तु जिसमें रीड की हड़ी नहीं पाई जाती तो सबसे पहले देखते हैं non-core data का संग पोरी फेरा आईए देखते हैं पोरी फेरा में क्या है पोरी फेरा को हम कह सकते हैं छेद बाला अंकल यानि कि ऐसे अंकल जिनके बहुत सारे छेद हो तो छेद बाला या छिद्रधारी हम को कह सकते हैं तो आईए देखते हैं फिर छिद्रधारी के बारे में बात कर लेते हैं इस संग के सभी जनतुओं के सरीर पर छोटे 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 छेद होते हैं जिसे ओस्ट्रा जो पर पोरी फेरा कहा जाता है में बहुत सी साखाएं भी होती हैं लेकिन ये पेड़ पौदे नहीं होते हैं मैं फिर से बोल दूं इनका जो सरीर होता है वह कहता होता है बेलनाकार होता है जी तरह से बेलन होता है यहां पर देख सकते हैं बेलन होता है उस तरह से होता है लेकिन इनका जो सरीर होता है बहु परिफेरा संग के जो जेनतु होते हैं, उनको हम कभी-कभी इस पंज के नाम से भी पुकार लेते हैं, ये बहुकोसकी होते हैं, लेकिन इनके उतक तथा अंगों का विकास इन में नहीं होता, मैं फिर से बोल दूँ। बहुत कोशी की तो होते हैं लेकिन इनका न तो उतक बनता है और नहीं उतक से अंगों का निर्मार होता है ठीक है इनके सरीर में एक बड़ी गुआ होती है जिसे इस्पंज गुआ कह देते हैं यहाँ पर मैं आप लोगों दिखा दूँ इनकी एक बड़ी गुआ होती है यान लिदे कि यहां से यह स्पंज गया होती है एक यहां से चलते चली जाते हैं और यह बड़े से च्छेथ में यहां पर खुलती है इसको हम कहते हैं क्या क्छते हैं समझा गया क्या एंस तरह से नहर नहीं होती है सारी खुल जाती है ये माले ये कोई नधी में बहुत सारी नालिकाईं नालिकाईं होती है इस परणाली में पानी के साथ सच छोटे चोटे जीब जन्तु नास्ता करने के लिए तता सांस लेने के लिए oxygen sponge गवा में austria के माध्यम से पहुंच की मैं फिर से बोल दूँ ये austria जो होती है इसमें जो छोटे चोटे ये जगए हैं gap है खाली यहाँ पर देख सकते हैं ये इसे यहाँ पर ये इस तरह से इसमें वहाँ सारे जो जगए हैं खाली जगए हैं इसमें क्या होता है austria के मौप्स on oxygen को ये ले लते हैं और co2 को ये छोड़ देते हैं और चंत आकर फश जाता है उसका ये क्या कर लेते हैं नास्ता कर लेते हैं उसको खा डालते हैं ठीक है चलिए इसके बाद मैंने क्या बताया मैं यहां पर मैं आप लोगा बता हूँ इस प्रणाली में जीव जन्तू नास्ता करने के लिए सांस लेने के लिए इनके लिए ऑक्सिजन इस पंज गुवा में और श्टिया के माद्यम से प्रवेस प्रण देते हैं कुछ प्रमुक जन्तू है उनके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ साइकन ठीक है साइकन लिउको सो लेनिया मैं फिर से बोल दूं साइकन लिउको सोलोनिया यू इस पंजिया यहां पर आप देख सकते हैं इनके नाम लेखना चाहें तो आप निडारिया निडारिया नहीं हो रहा है यह निडारिया या प्रवाल जन्तू भी हम इस संग के जीवों को कह देते हैं ठीक है तो इस संग के प्राड़ि इस संग के प्राड़ियों में उतक बनने की प्रारंबिक अवस्ता सुरू हो जाती है यानि कि जो पौरी फेरा होता ह उसमें उतक बिलकुल नहीं होते हैं, यहां कोई भी अंग भी नहीं होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, उतक बनने की प्रारम्भिक अवस्ता सुरू हो जाती है, तो यह जीव प्रमुक रूप से समद्री जलमें पाए जाते हैं, ठीक है, इनका सरीर बहारी तता भीतरी दो इस्तरों में बटा हुआ होता है यानि कि यहां पर जो आपका यह आपको दिखेगा यह बाहरी और यह आपको दिख रहा होगा गैस्ट्रोडर्मिस यह आपका बीतरी तो मैं आप लोगों बता दूँ इनका जो बाहरी इस्तर होता है या बाहरी तुचा होती है इसको हम एपी इस्तर के बीच में ठीक है जो की मीसो गिलिया क्याता होता है मीसो गिलिया एक जैली की परत की तरह इस पर चड़ा हुआ होता है मैं आपने फिर से बता दूँ मैंने बता है इनका जो सरीर होता है दो इस्तरों के माध्यम में या कर दो इस्तरों के रूम में बटा हुआ होता ह जिसमें पहला जो इस्तर होता है या बाहरी जो इस्तर होता है उसको हम एपर्मिक कह सकते हैं आपर आपको लिखा मिल जाएगा एपर्मिक कह सकते हैं जो बीतरी हिस्सा होता है उसको हम गैस्ट्रोडर्मिक कहते हैं तो एपर्मिक और गैस्ट्रोडर्मिक के बीच में एक परत होती है या एक हिस्सा होता है जिसको मीसो गलिया कहते हैं इसको हम सारी अभी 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 या पदार्थ के नाम से भी जानते हैं यह है जैली की परत होती है ठीक है किसके बीच में एपिर में तता गैस्टो डर्मे क्यानिकी बीतरी और बहारी परत के बीच में क्या होता है आपका जैली नुमा पदार्थ की परत चड़ी होती है जिसको मीसो गलिया कहते है हाँ पर आपको आकरती दिख रही होगी जो मैंने बोला वो यहाँ पर लिखा हुआ है चलिए तो जो यह जनतू होते हैं यह दोनों जनन करता है वो आपके मेडूसा करता है यहां पर आपको दिख रहा होगा मेडूसा मेडूसा आपका लेंगे की जनन करता है वो जो अलेंगे की जनन करने वाला जुझी होता है वो पोलेपया मुकुलन होता है ठीक है यह क्या करता है आपका अलेंगे की जनन करता है ठीक है इ इनका जो मुह होता है, इनके चारोर क्या होते हैं, इनके मुह के चारोर धागे जैसी संरचना की आकरती पाई जाती है, या करें संरचना पाई जाती है, जिन्हें इस परसक कहते हैं, आप आप देख सकते हैं, ये धागे नुमा आकरती है, इस तरह से फैली फैली आकरती है, यह इस तरह से यह यह दागे नुमा जो आकरती है इसे हम क्या कहते हैं इसको हम इस परसक कहते हैं ठिक इन इस परसकों में क्या लगे होते हैं दंस कोशका है पाई जाती है या निकि दांत की तरह कोशका होती है जिससे यह अपने सिकार को डंक मार कर या तो बेहुस कर देती ह या फिर उसकी कहानी ही खतम कर देती है ठीक है इन जीवों के अंदर एक ही गुआ होती है जिसे जठर वाहिनी गुआ या सिलेंट ट्रान कहते है इसी की यही विशेशता के कार इसको सिलेंट ट्रेटा संग कहते है इसमें एक लेंगी जन्तु की अगर बात की जाए तो एक लेंगी जन्तु जो है पॉलिप टिक हाइड्रा इसमें नहीं दिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह हाइड्रा है ठीक है हाइड्रा यह आपका जैलिफस और मुंगा ठीक एक लेंगी यह जन्तु होते हैं किसमें आकी निडे वो निडे रिया संग में ठिक चलिए चलिक चलिक साथ यह बात करते हैं संग प्लेटी ऐमंधिज के बारे में ठीक है आई देख से ही हैं है स्डोपव साफ नयाटिए है तो आज देख लिए थे हैं यह संग प्रमों करूप से पर जीवियों से बना वह ऑब ब्र संग का मितलब क्या मैंने अपनों को बताई था कि दूसरों पर आशारी तूह ना बिनना उनकी मर्जी के ठीक है इस संग के जंतुओं का सरीर फीते की तरह चप्टा होता है इन में दे गुहा नहीं होती है या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि इन में जो खाने पीने की जो पूरा आहर नाल होता है वो अपूर होता है यानि कि पूरी तरह से विक्सित नहीं होता है जब इनका खाने पीने का या आह सिरित रहते हैं इनका सरीर तीन इस तरों में बटा lete गहिंस तरों होता है जिसको पहला इस तरों थै इंडो वह एक्टोडर्म यहां पर आप देख सके no दूसरा है मीजोडर्म और ती समय जो है इंडोडर्म अभ़िए कैसे बता हुआ होता है जब हम इसको को काटांगे ना यह जब हम काटते हैं बीच का इससा तो हम इसकी जो इसTara से जो इनकां शरीर मतलब लंबा जो लबाए रही हैता इसको काटांगे तो तीन पारते हैं इक्टोर्म मिसोर्म और फोल और क्हूं की तरफ कांटे का चूसक कहा था बाने ँक्रीया एक पालना चाते तो समय जाकर ये गरा देते हैं ठीक है मैं पैसे के मूपों था है या चूसक पाई जाते हैं इन चूसकों से ये अपने सिकार में चिपकने का कारे करते हो जब वो ये चिपक जाते हैं तो वहां से आनंद इनका जीवन का सुरू हो जाता है ठीक है इनके उस सर्जन के लिए बिशेज प्रकार की जौला कोशिका है मैं फिर से बोल दूँ इनके एक फीता कि यह हूँ जिसको हम फीता किरum के नाम से भी जानते हैं, अब मेरे अंदर माधा का लिंग और मादा और नर और माधा का जो लिंग है वो एक ही जन्तू के अंदर है, यानि कि मैं जो हूँ अपने ही काम स्वैम चल सकता है मेरा यानि कि मुझे किसी आविश्यक्ता नहीं पड़ेगी तो क्या समझगा है मैं क्या हूँ दू लिंगी हूँ यानि कि मेरे दो लिंग है नर का भी लिंग है और मादा का भी लिंग है लेकिन अन कैसे जंतू होते हैं उनके एक लिंगी कौन होते हैं एक लिंगी ब्यों होते हैं जिनके नर का लिंग अलग होता है मादा का लिंग अलग होता है समझ रहा है ना उनको हम एक लिंगी बोलते हैं यह क्या है उबय लिंगी है या फिर दू लिंगी है इनमें दो लिंग पाए जाते हैं एक ही जंतु के अंदर इनमें कई बर्ग होते हैं जिनके बार में हमें बात नहीं करनी है डीप में नहीं जाना है चलिए तो आगे देखते हैं फिर इसी में ही समझते हैं इसके कुछ ची यहाँ पर आप लोगों को दिखी जाएगा सिफ्टो सोमा लिवर्फलोक ठिक तीसरा जो है टीनिया सोलियम जिसको पोक तेप वर्म या फीता किरम के नाम से भी जानते हैं फीता किरम यहाँ पर इंपोर्टेंट है तो उसको हम हलका सा जानेंगे तो इन में फीता किरम बेड, बकरी, तथा बंदर की आंतों में यहे जन्तु खास कर पाया जाता है इसका सरीर लंबा और फीते की तरह फीते के समान होता है और चप्टा होता है मैं फिर सो बोल दूँ मैंने क्या पताया यह जो जन्तू होता है इंसानों के अंदर, सुवर के अंदर, वेड के अंदर, बकरी के अंदर, वंदर की आतों में इन जन्तूं में यानि कि इन जीवों में यह फीता किरम पाया जाता है इसका सरी लंबा होता है और कैसा होता है फीते के समान चप्टा हुआ होता है ठीक है इसका जीवन चक्र यानि की फीता किरम का जीवन चक्र होता है दो चक्रों में पूरा होता है फहला जब मनुस्री के पेट में होता है तो फीता किरम के जो फीता किरम मनुस्री के पेट में क पैदा हो गया तो इसके बाद जब कोई मनुस्य बाहर खुले में खेलने जाता है या करने सौच करने जाता है तो जब खेलते समय जो मलवा बाहर निकालता है तो उसमें क्या होता है उसमें जो लारवा होते हैं वो बाहर आ जाते हैं और उस मलवे को क्या करते हैं सूर खा ले तो दो चक्रों पूरा होता है, फहला मनुस्य के अंदर जिम्ह, मनुस्य के अंदर क्या होता है, ये लारबा पैदा कर देते हैं, उसके अंदर ये अंडे वगएरा दे देते हैं, उसके बाद क्या होता है, जब ये दे देते हैं, जो इंसान होता है, वो खुले में जाने का ज गास के उपर कर देते हैं गास गाय खा लेती है या भेड खा लेती है बकरी खा लेती है ठीक है तो इस तरह से भी हम कभी कभी कांडी हम लोग होते हैं हम लोग इस तरह के कांड कर देते हैं तो यह क्या होता है इन जन्तुओं के पेट में चला जाता है जब जन्तुओं के पे या किसी अनिका तो दूसरा चक्र जो होता है मनुस्य किसी सुवर का अध़ पका मास खा लेता है तो मनुस्य में क्या होता है उसके जो लारबा होते हैं उसके मास में होते हैं तो वह संक्रमित हो जाता है मनुस्य इससे किसी भी इंसान में लिवर रोड लिवर सरी लिवर जोड़के आता है तो उसमें क्या होते हैं लार्वा होते हैं लार्वा के जंतु खा लेता है उसको या तो सूर खा लेगा डारेक्ट या फिर इंडारेक्ट जैसे कि उससे घयर बगरा Thy आप कोच निसानी जैसे घयर ए तो गास पर सूर सबके न करें तो भी त्युस्क्ट तो कछा रह गया उसके अंदर उसके अंदर जो आत में प्वेट में थैट्यीत बस चाले ढ़िए यह तो यह को смотреть आ आननद ले रहे ही जीवन का इसके बाद यहां पर अपनी कीमति सामन छोड़ जाएंगे और यह पानी में कभी कभी बैटा हूँ चला जाएगा और यहां पर इस Antar kh unexpected चलती है ठीक है चलिए दूसरा देखते हैं संम्ह एक के हैलमें दो के बारे में बात कर लेते हैं देखते हैं क्या इसकी विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् तिकते हैं ये परजीवी तता स्वतंत्र जीवी दोनों प्रिकार के होते हैं लेकिन जादतर ये परजीवी ही होते हैं यानि कि अपना जीवन दूसरों पर आसे तो कर ही बैतीत करते हैं ये बेलनाकार होते हैं साथ ही ये दोनों और नुकीले भी होते हैं आप यहाँ पर यह बेलनाकार ओता है साथ ही दौन और यह नुकीले भी होते हैं यह खंडों में विवाजित नहीं होते हैं यानि कि यह बिना खंड के खंड कहोते हैं खंड मतलब किसे होते हैं कि इनका सरीर उता है एकदम सपाट होता है या रबड की तरह होता है अगर इन्हें Toad नहीं कोशी करेंगी तो टूटेंगे नहीं जैसे कि माली यह मेरी उंगली है इंगली क्या है यह एक खंड कितने खंडों बठी हुए है एक दो तीन खंडों बठी हुई है तो अब जैसे खंड की बात की जाये तो खंड मतलब टुकड़े कह सकते हैं आप उनके बीच में जो यहां पर जुड़ा हुआ है, तो यह क्या, यह खंड हो गया, लेकिन यह क्या होते हैं, यह पूरा एक खंड में होता है, इनका कोई भी खंड नहीं होता है, यानि कि यह सीधा एक ही आकरती होती है, ठीक है? चलिए, यह नालिका के अंदर नालिका है, यानि कि ट्यूब बिद ट्यूइल की संरचना प्रिस्टत करते हैं यहानरी कि यह इसको बनाते हैं यह एक नली नली होती है उसके उपर एक नली चड़ी ओती है और इस तरह से तो कहा हुता है ट्यूप बिदेन ट्यूप नामग संरचना के सरीर में परवहन अंग तथा स्वसन अंग नहीं होते लेकिन ये इनके अंदर तंत्र का तंत्र जो होता है काफी बिक्सित होता है परिवन अंग या हम संभन की बारे में बात कर सकते हैं इनके चलने फिरने की जो अंग होते हैं वो नहीं होते हैं स्वसन अंग अच्छे से बिक्सित नहीं होता लेकिन तंत्र का तंत्र जो होता है वो अच्छी तरह से इन में बिक्सित होता है इनके सरीर में उस्सर्जन की अगर बात की जाए उस्सर्जन मतलब हम जो खाते पीते हैं उसको निकालने की क्रिया को हम उस्सर्जन कह सकते हैं तो उस्सर्जन की अगर बात की जाए तो प्रोटे ने फ्रीडिया से होता है यह एक लिंगी होता है यानि कि इन में नर का लिंग तथा मादा का लिंग अलग अलग होता है दो लंगी और उभैलंगी में मैंने क्या बता था एक ही जंतू के अंदर दोनों लिंग होते हैं जबकि यह एक लिंगी होते हैं यानि कि एक ही यानि कि नर है तो नर का लिंग होगा और मादा है तो मादा का लिंग होगा यह नहीं कि दो नों में एक ही लिंग हो बहुत ज्रूरी तो इन शें की जरूरी बात है हे कि ये अंतह परजीवी होते हैं, अंतह परजीवी का मतलब परजीवी तो होते हैं, लेकिन विकास इनका कहाँ पर होता है, विकास इनका अंतह होता है, अंतह मतलब आंतरिक भाग में होता है, अंतरिक मतलब को सरीर के अंदर, यानि कि ये हमारे कभी आपने देखा है, कभी फी किरम पाए जाएंगे शरीर के अंदर ही आपका गोल किरम होंगे लेकिन शरीर के बाहर ये नहीं पाए जाते ठीक है क्योंकि अंतर परजीबी और परजीबी में मैंने आप लोगों को अंतर बता दिया है ठीक है क्योंकि मैंने क्या बता था परजीबी क्या होते हैं परजीबी होते हैं कि यह तो पेट के अंदर ही कहीं पर ही हो पेट के यांथ के चाहिए कहीं पर भी हो यहां पर कहा कर कहीं पर भी हो लेकिन विकास इनका अंदर ही हो पाएगा ठीक है तो प्रमक अंताय पर जीवी जो है उनमें एक दो का नाम में पता जेता हूं फाइल एरिया फीता कि लिंग और यह माधा का लिंग चलिए नेक्ट बात करते हैं संग एनी लिड़ा के बारे में एनी लिड़ा के बारे में एनी लिड़ा भी आप लोगों कहीं मिल जागे एनी लिड़ा में लिख दिया है जैसा आपको सही लगे ठिक आप जैसा सही समय है बैसा आप पड़ सकते ह क्यों मैं हमिस्ता बोलता हूँ हर box में क्या कर एक तीन चार अगर box आप इकर्टे कर लें जैसे कि मैं आप लोगों को जैसे आप पर आप दिखा दूं एक ही subject की यह कई box की रख्य हुई है और एक मैक ग्रेव वाले हिल की रख्य हुई है तो यह मेरे पार बुक तो बहुत सारी रख्य हुई हुआ मैं सब को पढ़ भी लेता हूँ लेकिन बैस्ट क्या करता हूँ बैस्ट मेरा तरीका होता है नोट्स बनाना और वो इसको आधार बनाकर NCRT को बनाकर और मैं जो कभी दुकान में पढ़किया था मेरा मतलब भी छेड़ खानी न करनी पड़े यानि कि मैं यह कह देता हूँ आप अपनी बासाम बिल्कुल मतलिकना जैसी मेरा लिखा हूँ बैसा लिख देना ठीक है तो जो बहुत बहुत बैसा ही मैं उस नोटबुक में लिखता हूँ तो क्या रहता है कि वह मैं आप लोगों के नहीं होता एंसी आटी यही कहती है आप सुनें पढ़ें और देखें इनी तीनों के आधार पर पढ़ाई होती है और वो में तीनों आधार आप लोगों की पूरे कर देता हूँ तो आप लोगों को जो मिलता है वो कहीं पर भी नहीं मिलेगा समझ में आ गया तो चलिए एन यह होते हैं खंडेत जयंतु हैं मैंने अभी बताई था कि कि उन्मे खंड नहीं पाए जाते हैं तो वो खंड थे इनमें पाया जाते हं खंड मतलब सेगमेंट ओना या भाग होना कि हमंखन हो जाना इस तरह से कभी आपने सुना होगा नणोर hommead तो खंड हो जाना खंड खंड मतलब होना टुकडे टुकडे कर देना यानि कि इसमें कुछ सीगमेंट या कुछ भाग होते हैं चले समझते हैं इनको हम क्या कहते हैं खंडित जन्तु कहते हैं इसके तरह खंडित जन्तु आते हैं ठिक ये स्वतंत्र जीवी तथा किरम की तरह दिखने बाले जी करते थे तो मैं कभी-कभी ग्यान की बातें कर लेता हूं ठोड़ा बत पढ़ लेता हूं लेकिन अपनी आजसों से बाज नहीं आता ये बात अलग है लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग मेरे जैसे नवनकर आप अपने जैसे बने कभी किसी के जैसे मतमने मैं कहता हूं मैं कर सकता हूं अन्य था मैं अपने अंदर सुधार करने बाला नहीं हूं जैसा हूं अगर मैं आप लोगों के साथ बनावटी बनके दिखाऊं किताबी बनके दिखाऊं तो वह फील नहीं आएगा क्या फील आएगा यार कॉपी है यार तो यह तो सब कर देते हैं मैं कहता हूं म मैं आप लोगों का एक बार सब्जेक कंप्लिट करवा दूगा जी है उसके बाद मैं सी सेट कंप्लिट करवा दूगा और करेंट अफेर के लिए कोई अगर लड़का बगेरा मिल गया तो वह आप लोगों के लिए डालता रहागा मैं अपना जीवन के आनंद लूँगा देखने बाले जीव होते हैं इनका सरीर मुलायम गोल तता खंडित होता है यानि कि इनमें खंड पाए जाते हैं अगर साधर बासाम समझें तो इनका सरीर छलेदार खंडों का बना हुआ होता है यानि कि एक चला यहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक चला दो चला तीन चल चार चल्ला त्रिचला पंचला ऐसे करके बहुत सारे चल्लों से एक करके ये इनका सरीर बना हुआ हुता जो की खंड के आकार में बटा हुआ होता है ठीक है जैसे ये अगर काट दिया जा तो एक खंड ये निकल आएगा दूसरा तीसरा चौता पांच माँ छटा शटा साथ म इनके सरीर की रचना भी नली के अंदर नली यानि की ट्यूब विदिन ट्यूब के रूप में होता है इनकी देगवा सीलोन कहलाता है मैं आप लोगों को दिखा दूँ यहाँ आप लोगों दिख जाएगा इनका जो देगवा होता है वो क्या कहलाता है शीलोन कहलाता है किनका आपका एनिलिरा जो जन्तु होते हैं इनका देग हुआ सीलोन कहलाता है इनका उस्तरजी अंग जो होता है नेफ्रीडिया होता है नेफ्रीडिया इनका उस्तरजी अंग होता है टिक यहाँ पर आपको लोगों को दिख रहा होगा इसके बाद इनमे पाचन तंत्र, संबहन, उतक, आपका उसर्जन तंत्र, जनन तंत्र, सारे जो प्रमुक तंत्र होते हैं इनमे पाए जाते हैं बोल दूँ इनमें पाचन, संभन, उस्सरजन, जनन, तंत्र और तंत्र का तंत्र खास कर इनमें अच्छे से भिक्सित होते हैं इसके अंतरगत आपका केंचुवा आ जाता है, आपका चूँखा आ जाता है, समुद्री चूआ आ जाता है, इस तरह के कुछ प्रमुक जीव आ ठीक है चलिए तो इन जीव जो है इन सभी जीवों में सबसे प्रमुक की अगर बात की जाए तो सबसे प्रमुक जो है वो है आपका कौचुवा केचुवा कहते हैं इसको केचुवा है अर्थवर्म हम इसको कह देते हैं तो इन में सबसे प्रमुक केचुवा है इसके बारे मे पोस्थुमा फेरी टिमा पोस्थुमा इसका बैक्यानिक नाम है इसके दो लिंग होते हैं यानि कि नर और मादा लिंग एक ही कैंचुआ में मौझूद होता है यानि कि यह नहीं मादा कैंचुआ अलग होती है नर कैंचुआ अलग होती है नहीं ऐसा नहीं इसमें यह दो लिं लेंगी है या फिर हम इसको उभाई लेंगी भी कह सकते हैं निकि एक कैचुवा उसके दो लिंगी यानिकि अपना जीवन का काम यह जो भी महतपूर काम होते हैं यह अपने आफस में निवटा लेती हैं यह किसी से मदद नहीं लेते ठीक चलिए यह अंडों का निशेचन कौ होगा izetat तो मैंने इसको CT पड़ दिया है, तो ये CT के माध्यम से क्या करते हैं? चलन करते हैं, पर छुट-छोट-छोट-छोट इनके प्त, मतलब पेर की तरह या आकर्दी बनाते हैं, तो ये CT के मात्यम से चलन करते हैं ये अपना जीवन स्वतंत रूप से मिट्टी के अंदर ब्यतीत करते हैं इनका सीधा सा स्वयम का नारा होता है अपना हाथ जगनात बाली कहानियां ये किसी पर आसित नहीं होते हैं ये कहते हैं खाने पीने को नहीं होगा दाई पकोड़े नहीं होगे और आपका क्या होता है पिजया नहीं होगा हम मिट्टी खा लेंगे लेकिन किसी से मांगने नहीं जाएंगे तो जो केंचुए होते हैं या जो अर्थवर्म होते हैं ये अपने आप में ही क्या होते हैं सुपोसी होते ह कैसे ये मिट्टी को खा कर अपना जीवन ब्यतीत करते हैं तो मैंने क्या बताया इनका ये अपना जीवन मिट्टी के अंदर ब्यतीत करते हैं इनका सरीर लंबा तथा बेलनाकार होता है इनका सरीर अने खंडों में या कहें, सेग में इंटों में बटा हुआ होता है, इनके आगे भाग की तरफ मुहूं तब पिछले भाग की तरफ क्या होता है, गुदा होता है, गुदा जो होता है, अगर बिल्कु साधर वासा में अगर समझें, अंग्रेजों की भासा में तो इसको एनस कहते ह समझ रहा है न क्योंकि भारत देश में जो हमारी मात्रवासा चाहिए पर हिंदी हो तामिल हो तेल्गू हो जो हमारी हमें साथ जानते हैं उसको जादा अगर इंपोर्टेंस दीदा है तो जादा अच्छी बात है अंग्रेज ओ फक्रेज ओ वाली बात हो यह तो जवर्जशी क बोलते हुए वो सिर्फ इस्तुमाल करने के लिए जितनी जरूरत उतनी सीखते हैं बाकी अपना खुद का लेंग बेज जो है उनका वहां का उसको ही करते हैं ठीक है चली यह बात का ग्यान है बाद में देखेंगे तो मैंने क्या बताया केंचुए के मुह के उपर एक पदार्थ होते हैं उनको खाता है और जो गुदा होता है वहां से यह निकाल देता है मैं फिर से बोल दूँ है मिट्टी में क्या करता है जमीन के अंदर मिट्टी के अंदर रहकर मिट्टी को काटता है और मिट्टी में से ही सड़े गले कार्विन पदार्थों को खाता है यह मिट्टी को आहर नाल से होते हुए गुदा द्वार द्वारा छोटी छोटी गोलुयों को रूप में बाहर निकाल देता है इसको हम कास्टिंग कहते हैं आप लोगों कभी देखा हो जब कभी बरसात हो जाते हैं अब तो केंचुए देखने को नहीं मिलते हैं क्योंकि हम घर चीज खा लेते हैं अब यह को केंचुए खाते हैं केंचुए खाते हैं हम केंचुए खाते कैसे हैं हमने केंचुए देखे हैं हमने उटन को उठाया उनको केंचुए को चारे की रूप में मचली के रूप में लगाया और वहां से हमने केंचुए खा लिए ठीक है समझ कि सानों का दोस्त किसानों का सखा कह देते हैं ठीक है क्योंकि कैफ़ा कीसानों के लिए प्र detailed जमीर आफ अंकल की तरह कार करते हैं कैसे करते हैं क्योंकि यह जमीन के अंदर क्या करते रहते यहां पर जब उनको खाया तो अकार्मिर पदार्तों को खापी कर भेपीछे से इनने गुदाद्वार से क्या कर दिया इनने वहां से माल भी एक दम निकाल दिया गोल-गोल कास्टिंग के रूप में ठीक है चलिए आगे बात करते हैं चलिए संग आर्थो-पोडा के बारे मे पाद प्रणी नहीं है, इस दुनिया का सबसे बड़ा बर्ग माना न हे जाता है इस संग के जंतुओं में सबसे अधिक की बात की जाए तो वो कीट भरकी होती है इन जंतुओं का सरीर खंड युक्त तथा टांगे इनकी क्या होती है चोड़दार यान की जोइंटेड होती है यहां पर यह सरीर है यहां पर यह सरीर है या एक सेकंड हां मान लीजिए यह मेरा एक कीड़ा है तो कीड़े में क्या किया इस तरह से हमने चार टांगे इसमें जोइंट करा दी इस तरह से है मैंने क्या बताया इनका सरीर खंडियोक तथा टांगे इनकी जोड़दार यानि की jointed होती है ठीक है इनकी जोड़दार टांगों होती है इस जोड़दार टांगों के काड़ी इस बर्क का नाम आर्थो पोड़ा नाम रखा गया है इसका सरीर जो होता है तीन भागों में बटा हुआ होता है, हम इसको ऐसे कह सकते हैं, जो आर्थो पोड़ा बर्ग के जो जनतु होते हैं, उनका सरीर तीन भागों में बिभक्त होता है, सिर, धड़, सिर, धड़ और पेट, ठीक है, सिर, धड़ और पेट के रूप में ये पूरा जो होता है, सरीर बटा हुआ होता है अब ये बात अलग है कि इनका पेट थोड़ा आगे पीछी हो सकता है यानि कि पहले ये पेट आ जाता है फिर इनका धड़ा आ जाता है इस तरह से ठीक है क्योंकि इनकी टांगे बगेरा तो एक्ष्टा होती है अलग से जोड़ दी गई है टांगे नीचे तो है नहीं चलिए समझते हैं मैं पर से बोल दूं इनका सरीर तीन भागों में बटा हुआ होता है सिर उपर वाला हिस्सा पेट धड़ यह बीच वाला हिस्सा और पेट जो होता है यहाँ पर आप लोगों को नीचे दिख जाएगा इनके भी अगर मकडी की बात कर लो तो यह इसका आगे का सिर यह इसका बीच वाला धड़ और यह आपका पेट वाला हिस्सा हो जाता है जो धड़ होता है उसको हम बक्षवी कह देते हैं क्योंकि आपको बक्षवी लिखा हुआ मिल जाएगा और जो पेट होता है वो आपको उधर भी लिखा हुआ मिल जाएगा उध क्या उधर नहीं ये आपका उधर लिखा है ओ अधर ठिक आपने पढ़ा होगा ने लंबो उधर लंबो उधर ठिक है तो कौन होते हैं लंबो उधर गनेजी होते हैं ठिक है तो इस तरह से तो कहां पे था में तो इस संग्य के जनतुओं का कंकाल तंत्र काइटिन से ढका ही होती है इनके कंकाल की इनके कंकाल की ऊपरी परत जो होती है वह समय समय पर क्या होती है उतरती रहती है और उनके उसके साथ या उतरने के साथ ही क्या होती है एक नई परत आ जाती है या पिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि इनका जो बारी कंकाल होता है बारी नहीं बारी यानि कि तो उससे बोर हो गया तो अब उसको क्या करना तो थोड़ी से गोरी चमडी लेके आनी थी तो उसमें अपना काइटिन का जो उपर वाला जो उपर थी उसको हटा दिया ठीक है किसका बना होता है काइटिन का बना होता है जब ये अपनी काइटिन की उपरी कंकाल को जब ये उ इस संग के जन्तुओं में नर और मादा अलग-अलग होते हैं या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि इस संग के जन्तुओं में एक लिंग पाया जाता है एक लिंग का मतलब नर का अलग और मादा का अलग समझ मैं गया नर और मादा का जो लिंग होता है वो अलग-अलग होता है ठीक है चलिए इनके कार के अनुसार यानि कि जो आर्थो पोड़ा संग के जो जनतु होते हैं इनके कार के अनुसार इनके अंग भी पाए जाते हैं कैसे कुछ जनतुओं के जैसे की जली जीव जो होते हैं ट्रेकिया इनके जो जो इनकी जो चमडी होती है इनकी जो उपरी इसकी होती है उससे ये स्वसन करते हैं जिसको क्या कहते हैं ट्रेकिया कहते हैं या फिर ये बुक लंग के द्वारा भी ये अपना क्या करते हैं स्वसन करते हैं किसे करते हैं बुक लंग से भी अपना इनके सरीर में जो अंग होते हैं वो बिक्सित होते रहते हैं इनके सरीर की जो तवचा होती है मैंने क्या बता हैं इनके इनके सरीर की जो तवचा होती है उसके द्वारा भी ये क्या करते हैं ये स्वसन करते हैं जिसको हम क्या करते हैं ट्रेकिया स्वसन या स्वसन ट्रेकिया कहते हैं ठीक है इनकी देगुआ जो होती है देगुआ जो होती है बैहीमो सील गुआ कहलाती है क्योंकि इस गुआ में रक्त भरा हुआ होता है इनमें सभी अंग डूबे रहते हैं मैं फिर से रता दूँ इनमें जो रक्त पर संचरर तंत्र जो होता है वो कैसा होता है वो शरीर में जो बलड या रक्त जो होता है या खून जो होता है जो भी आपके अना चाहे सरलवासा जो आपको लगे है वो क्या होता है किसी ना तो सिरा में बैता है ना ही धमनी में बैता है क्या बैता है इनके सरीर में एकदम खुले रूप से होता है जैसे कि माली जी ये गिला भिलास यह फिक्षिक रुसम्हें इनिये फिल्म में भौ करdoes आधा है उनिये फिलास इनिये लुक्राइब हो इसे टूबह और चैपसा कुम का पनूल है उस्कुम्हें का या रक्त का या विलड का जो रंग होता है वह है कैसा होता है नीला होता है अब होता क्यों है क्योंकि हीमो गिलोबिन की उपस्ति इमो गिलोबिन इनमें नहीं पाए जाता है बलकि क्या पाए जाता है हीमो साइनिन की उपस्तिती करें इनका विलड कैसा होता है नीला होता ह अब यह हीमोसाइनिन क्या होता है हीमोसाइनिन में लोहा नहों कर क्या होता है तावा होता है मैं फिर से बोल दूँ जो आपके आर्थो पोड़ा संगी के जुजनतु होते हैं उनका जो रक्त होता है या उनका जो ब्लेड होता है उनका खून होता है वह नीले रंका होता है उ आपका तावा मौजूद होता है अगर लोहा या का है आपका आइरन मौजूद होता तो इनमें हीमोगलोविन पाया जाता और इनकी बिलड का रंग कैसा होता है या खून का रंग कैसा होता है लाल रंग होता इनकी आखें जो होती है संयुक्त होती है यानि की इनकी हर आख मे तालों या lens की संख्या जो होती है वहाई अनिश्शित होती है ठीक है श्यालिया आगे समझते हैं अब इससंखी के बारे में हलकी सी जानकरी क्रिस्टा लिते हैं तो सरी यहां पर एक सकंड मैंने क्या बताया क्रिस्टेसिया मीरियो पूड़ा इंसेक्टा अरे के नाइडा फिर से मैं बोल दूँ क्रिस्टेसिया मीरियो पूड़ा इंसेक्टा और अरे के नाइडा अब यह इंग्लिस में जैसे आप लोग कभी उल्टा सीधा इधर उदर जैसे आपको समझ में आया जैसा आप उच्चारड करना चाहें कर सकते हैं आप अपनी पसंद का लिखने में सवतंत रहें ठीक है हम यह नहीं कहते हैं कि जो इसमें लिखा है वह ही लिख लें अगर आपको लग रहा है कि इंगलिस में उच्चारड इसका कुछ और होगा तो आप लिख सकते हैं मुझे समझ में आया वो मैंने लिख दिया ठीक है मैं फिर से पढ़ दे रहा हूं क्रिस्टेशिया ठीक है इसका मीरी यो पोड़ा इंसेक्टा और अरे के नाइडा ठीक चालिए पहला बर्ग देखते हैं क्रिस्टेशिया के बारे में तो क्रिस्टेशि पांच छे साथ आठ नो तस कितने पैर हो गए इनके पांच जोड़ी पैर हो गए यह आगे बाला हिस्सा को भी मिला कर ठिक इस बरके सबी जन्तू जो होते हैं तालावों में नदियों में जीलों में समुद्रों में पाए जाते हैं इनके सिर तथा धड़ एक साथ मिले हुए और तीसरा जो हिस्सा आजाएगा वो पेट आजाएगा वो अलग है तो मैं आप लोगों को तिखा दूँ यह आपका सिर है लेकिन सिर नहीं है क्योंकि यह जुड़ा हुआ है किस से आपका धड़ से जुड़ा हुआ है तो सिर और धड़ इनका जो है वो मिलकर क्या बनाता स्वोच बाद दूसरा जो आ जाता है वो पीट समझ में आ गया, इनके संयक्त आंकें, एक छोटे से डंटल मैं फिर से बोल दूँ इनकी जो दो आंखें होती जो एक छोटे से डंठल के सिरेबर होती है यानि या निकर मैंने बचा आए था कि दिख रहा होगा दो इस तरह से इनकी डंठर को इनकी सिर्भ पर ने होती है तो जो इनका मुवह बगेरा सकते हैं या इनको सिंग भी कह सकते हैं या फिर इनको इस पर सक भी कह सकते हैं जो आपको अच्छा लगे जो समझ में आता है जिस तरह से ठीक है मैं फिर से बोल दूँँ इनके सिर पर दो जोड़ी सिरंगे का हैं या एंटीना होता है होते हैं इससे ये किसी भी चीज को छू कर उसकी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं जैसे मान लीजिए मेरी यह जो सिरोबक्स है उस पर क्या है यह दो जोड़ी क्या है इस तरह से दो जोड़ी क्या यहां पर मैंने क्या बताया दो जोड़ी सिरंगिका हैं जैसे सिरंगिका है कैसे हो गई यह टंक हो गई मैंसे मान ली कि इनके जी सिर होता है जो कि नहीं होता है सिर जैसा होता है उन पर दो जोड़ी एंटीना होते हैं यानि कि यहाँ पर मैं आप लोगों को जूम करके दिखा दूँ यह एक दो तीन चार तो यह दो जोड़ी क्या हो गए एंटीना हो गए इससे यह क्या करते हैं किसी भी बस्त आपको देखे जाएगा केहते हैं यहां पर आपको मिल जाएगा यहां पर खर टिकेर चलिए बात करते हैं इसी महीं चलिए बात करते हैं می्रियो मीरियो पोडा के बारे में तो मीरियो पोडा किसका पहले मैं आप लोगों बता दू मीरियो पोडा क्या है ये एक बर्ग है किसका बर्ग है ये आपका आर्थो पोडा संग का एक बर्ग है समझे रहे ना आर्थो पोडा तो अब फिर से में एक बार बता दूँ जन्तु जगत को कितने वागों में बात दिया दो में मेटो जुवा और प्रोटो जुवा प्रोटो जुवा के बारे में यहां बात नहीं करने हैं हम किसमें कर बात कर रहे हैं आपका मेटो जुवा के बारे में ठीक है तो मेटो से हैं पेरừ खतम होगा होगा चलिए देखते हैं इसमें खतरनाक जीव आते हैं तो ऑससे सुरुबात करते हैं इनके पेरों के बाझे में सुन्दर- सुन्दर पेर हैं इनके पचाशही पैर होते हैं और इन से मेरा बहुत बार पढ़ा है ढूंप 34- 35 वार मुझे काट चुके होंगे, कैसे काटे हैं, किन काड़ों से काटा हैं, वो मैं किसी दन आप लोगों को अलग से explain करके एक वीडियो बना दूँगा, लंबा वीडियो होगा, और सबसे खतरनाक तरीके से काटा था अभी एक डिट साल पहले ही, तो वो काटा था, मैंने आ कोनों डंक यहां पर गड़ा दी है, मैं उठके देखा कि यार किसी ने मेरे यार मुझे लगा सांप काट गया, दो डंक थे लाल लाल उसमें सूजना अरन्य लगी, क्योंकि इन में ठोड़ा बहुत जहर होता है, लेकि इंतना जहरीला नहीं होता है कि यह कोई इंसान मर जा रात में दो बज़े की टाइम पर चीमता मांगना पड़ा, तम मैंने उसको पकड़ा, ठीक है, वो मैं दिखाऊंगा किसी ने, चलिए, बाद मैं यह ग्यान दूँगा, चलिए, देखते हैं, इनके पचास जोड़ी पैर होते हैं, इस बर्क के जनतु, कूड़ा करकट, ठी इनका जमी से सटा हूआ हुथा है, इस तरह से, और इनके पैर जो होते है, ये ट्रेन की तरह काम करते हैं, यानि की, एक, दो, तीन, चार, ऐसे करिकर की, पचास जोड़ी पैर होते हैं, ठीक है, तो जिस तरह सी मालगारी जाती है, बहुत दूर उतरा कि इनके पैर, उस तर वारा, तेरा, चौदा, पंदा, सुले, ऐसे करके, चोटे-चोटे खंडों में इनका जो सरीर होता है, वह है बेभाजित होता है, ठिक, इनके पिर्थम खंड को छोड़कर, बाकी के सभी खंडों में, से एक या दो टांगे निकली होती हैं, कौनसा? ये फिर्थम खंड छोड दीजी इसे, जिसमें सरी, इनका सिर है, ठिक है, इसके अलावा, एक, दो, तीन, चार, बाकी के जितने भी खंड है, उनमें एक या दो जोड़ी पैर इनके होते हैं, ठिक, पिर्थम खंड कोई सा, जिसमें सिर है, सही है, चलिए, आगे देखते हैं, तो इनके आगे के पर खोलती है, इनके सिर पर एक जोड़ी सिंग, या सिरंग काई, या फिर एंटीना होते हैं, ठिक है, ये जिस नली से सांस लेते हैं, उसको ट्रेकिया कहते हैं, क्योंकि मैंने आप लोगों बताया था, ट्रेकिया क्या होता है, कि अपनी जो इसकिन से जब ये सांस लेते ह और भी कहिए अगर आप लिखना चाहते हैं तो इनको नाम लिख सकते हैं ठीक है वैसे तो ये दो ही काफी है चलिए आगे बात करते हैं तीसरा देखते हैं इनसेक्टा यानि कीडे वाला वर्ग जो होता है इस वर्ग के जनतु जल, थल, बायू यानि की तीनों में पाए जाते हैं इनका सरीर, सिर, धड़ और पेट के रूप में बटा हुआ होता है यानि की सिर, धड़ और पेट के रूप में बटा हुआ होता है यहां पर आप देख सकते हैं इनका सिर है यह इतना इससा इनका धड़ है और यह फीचे वाला इससा जिसमें माल भरा होता है यह आपका पेठ है ठीक तो इनके जो धड़ होते हैं यानि एक सेकंड मैंने क्या बता है इनके सरी जो होता है सिर धड़ और पेठ के रूप में धड़ से जुड़े हुए थे हैं, कुछ जन्तुों में धड़ के, कुछ जन्तु जो ऐसे भी होते हैं, जिनके धड़ जो होते हैं, उनमें ही एक जोड़ी या फिर दो जोड़ी भी हो सकते हैं, पंक जुड़े हुए होते हैं, मैं फिर से बोल दूँ, कुछ जन्तुों के में उड़ने के लिए पंक भी दिये हुए होते हैं ये स्वसंद ट्रैकिया के माध्यम से करते हैं यानि कि इनका जो इसकिन होती है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह इसकिन होती है इससे इसी पर ही सांस लेने का क्या होता है स्वास प्रणाल तंत्र जिसकों क्या कहते हैं ट् जीन में आते हैं मक्हियां हो गई है जीने हम बर्यावी च्रsm 疫ट है यह क्या करते है यह इसी बर्ग में आते हैं और उड़न पाथे हैं दूसरा अगर इंसेक्टा की बाता जोगते है जो की नहीं उड़न पाते हैं तो फॉलन दूसरा गाइए जिंत JUST जो कि क्या करते हैं उड़े नहीं पाते ठीक है शलिए नेक्स देखते हैं इसी में ही बर्ग अरे कनाइडा ठीक है कनाइडा है कनाइडा है कनाइडा नहीं है कनाइडा है अरे कनाइडा पहुंच गए भई हम तो इसी तरह से हम पढ़ेंगे अरे कनाइडा ठीक तो इस बर्ग के जन्तू जमीन के अंदर पत्रों के नीचे घास पूस में तथा घरों की दीवारों पर पाए जाते हैं मैं फिर से बोल दूँ जो इस बर्क के जो जन्तू होते हैं वो जमीन के अंदर नीचे मिल जाएंगे आपको पत्रों के नीचे मिल जाएंगे आपको घास पूस में मिल मिल जाएंगे घरों की दीवारों पर भी मिल जाएंगे जिससे आप लोग कभी देखाओ अगर कुछ गाउं बगएरा के जो लोग होंगे साथ जानती होंगे कि जब वो साब सफाई करते हैं खेतों बगएरा में जाते तो अकसर होने बिच्चु बगएरा कटी वो काट लेता तो कभी कुछ उठा रहा हूं कभी कुछ उठा रहा हूं तो घर में कभी कभी इंट है वगएरा उठा के उनकी गाड़ी बना लेता था इंट होती है एक एक कैसे इंट होती है ना ऐसे करके जैसे मैं आप लोगों को दिखाऊं यह एक इंट किस तरह से मैं आप लोगों को यह एक इंट यह हो गई और दूसरे इंट यह हो गई इस तरह से और पीछे वाली पर बैठ जाता था और उसके बाद ऐसे करके इलाता था ऐसे करके तो गाड़ी मेरी आगे जाती थी उसको में रेल गाड़ी बोलता था तो जब मैंने एक दो बार कभी कभी इंट टुटाई तो उसमें मुझे बिच्छु मिला तो यह पत्थरों की नीचे हो जाते हैं कभी कभी जमीन के अंदर हो जाते हैं गास फूस में भी यह किडे बगोडे मिल जाते हैं दीवारों पर भी आप लोगों को मिल जाएंगे ठीक है तो इस बरक के जनतु सिर और धर मिलाकर क्या बन करता है ठीक है इनके सिर पर भी इनके जो इनका जो सिर होता है इस पर सींग नहीं होते हैं यानि कि एंटी नहीं होते हैं मैं फिर से बोल दूँ जो अरे कनाइडा जो होता है इसमें सींग नहीं होते हैं ठीक है इनकी टांगे जो होती है चार जोड़ी होती है यानि कि मैं तो तीन चार जोड़ी टांगे इनकी हो गई ठीक है ये स्वसन जो करते हैं बुक लंग से करते हैं कौन से जन्तू अरे कनाइडा वाले जो जन्तू होते हैं जो केनेडा में रहने वाले जन्तू होते हैं वो कैसे स्वसन करते हैं बुक लंग से करते हैं बुक लंग क्या होता ह जाएगा यह आपको क्या बोलते हैं इसको इसको और भी है मतलब बिच्छू मकडी किलनी यहां पर आप लोगों के किलनी भी दिख जाएगी और किलनी जिसको हम मैट्स कहते हैं कहां पर बिटा यह इसमें नहीं है इसमें आप लोगों दिख जाएगी किलनी और भी कई सारे इ मिल जाएगा तो घबरान नहीं कोई केस नहीं करेगा मुझे पर कि भाईया उस वाली बुक में मिलस्का लिखा है बनता है यह मैंने बताए था आप लोगों का जीवन चक्र ऐसे चलता है कोई छोटा कोई बड़ा दिखाता रहता है कोई अपने आपको छोटा दिखा देता है कोई अपने आपको बड़ा दिखा देता इसी तरह से तो मुलस्का जीव है वह संग है इसको बुक में आप मेलस्का भी आप लोगों को मिल जाएगा लिखा हुआ तो आईए समझते है मेलसका के बारे में ठीक है चलिए बटा मुलस्का खुल जा मुलस्का का मतलब पहले हम हल कासा समझ लेते कोमल सरीर बाले अंकर कोमल सरीर या मिरदू कवची मिरदू अंतलव होता है कोमल मुलायं कभची उपर कभच उन के उपर होता है टिक है तो आई ये समझते हैं फिर संग non-covideta का दूसरा सबसे बड़ा संग है सबसे बड़ा संग कौन सा में नौन कॉर्डेटा में तो वो आता है आपका मोलस का ठिक तो चलिए समझते हैं यह संग नौन कॉर्डेटा का दूसरा सबसे बड़ा संग है ठिक है यह मीठे समुद्री जल तथा नमी वाले इस्थानों पर पाया जाता है इनका सरीर बहुत ही कोमल यानी की मुलाइम होता है इसलिए इनका नाम मोलस का रखा गया है इनका सिर और पैर को छोड़कर कहां पर है इनका सिर ये इनका सिर है और या पैर कौन से है इसमें इनके पैर है ये तो इनका सिर और पैर को छोड़कर बागी का जितना सरीर होता है वह पूरा का पूरा एक मेंडल नाम का आवरड से धकावा होता है, यह mental जो होता है, वह calcium का बना हुआ सक्थ कबच होता है, ठीक है? तो मैं फिर से बोल दूँ, इनका सिर और पैर को छोड़कर, यहां पर आप लोगों के दिख़े जागा, यह है सिर और यह है इनका पैर, तो कुछ ऐसे भी जन्तू होते हैं इनके ऐसे भी जन्तू होते हैं जिनका सरीर पर कबच नहीं होता है जैसे कि आक्टोपस होता है आक्टोपस आपका मोलसका में ही होता है लेकिन इसके उपर कबच नहीं होता है इनको चलने के लिए इनके चलने के लिए अधर पेसी अंग होता ह हैं इनको चलने के liए क्या मैंने बताया अधर फेसी अंग दिया गया होता है कैसा होता है यह छपटा चपटा नीचे और चॉड़ा होता है चलिए यह सास काई से लेते हैं यह साथ गिल्स के द्वारा और बायू-कोसों ऐरसी के द्वारा भी लेते हैं यहां पर आप लोगों दिख जाएगा आपको क्या है यह मैंने बताया था यह गिल्स के द्वारा गिल्स का होते हैं यह यहां पर यहां पर मताया था मैंने यहां पर दरारे होती हैं तो गिल्स दरारे होती हैं इसे यह सांस लेते हैं ठीक है कब होते है जब ये पानी में होते हैं और ये एर सेक के दौरा या बायू कोसों के दौरा भी सांस लेते हैं चलिए आगे बात करते हैं चलिए इनकी बिस्षिस्ता अलकी सी जान लेते हैं यह जो जन्तु होते हैं इनका जो रक्त होता है वह रंग हीन होता है रंग हीन नहीं रंग हीन बिना रंग का यानि की पानी की तरह दिखने बाला होता है लेकिन कुछ जन्तु ऐसे भी होते हैं जिनका जो रक्त होता है यानि की खून होता है वह नीला या फिर हरा हो सकता है य उसमें नरका होगा ठीक है इनके पिरमुक जन्तु जो हैं गौंगा, कोडी, संक, ऑक्तोपस, कटल फिस, सीपी, नामक ये कुछ है इसके जन्तु हैं इसमें जो ऑक्तोपस की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको ऑक्तोपस दिख जाएगा ये ऑक्तोपस जो होता है मासा कर देता है इसमें जो कटल फिस होती है, दूसरा जो है कटल फिस मासारी होती है इसके दस हाथ होते हैं, अब भया दस हाथ कहा होते हैं, ये मुझ की तरफ यहाँ पर दिख रऊंगे, इसके ये दस हाथ हैं टिक क्या है नाम है इसका कटल फिस्ट चलिए इनके सरीर में सियाई गिरंसी होती है किसके कटल फिस्ट के सियाई गिरंसी होती है जिससे ये काला रंग का दिरब बिचोड़ता है इससे पानी या तो काला हो जाता है या फिर रंगीन हो जाता है इससे क्या होता है ये अपने क सिकार से यह अपने आपको सिकार होने से बचाती या फिर हम इसको ऑसका जखती है ये अपनी इससे रच्च्छा कर लेती है इसके होगा के बारे में तोमा given एक साकाहरी जन्तु है और यहये एक लिंगी है यहनी कि नरमादा शकूय इसमें पाई जाती है तो भी आप तो उने खासकर देखा हो कभी-कभी आपने देखा हो जिन में नरोल मादा वाली कहानी नहीं होती है उनके उपर खासकर मुवी बगएरा भी नहीं दिखा पाते हैं क्योंकि वो प्रेम दिखाने वाली जो कहानी होती है वो समाप्त हो जाती है क्योंकि होलीबॉट में जिस्ट चन्तु होता है तो जनतु होता है इस ही में जिसका नाम होता है CP या या यानुयो तो यह है जनतु का, इस जनतु का एनकि CP नामक क Lieन्स का इस Jewish रूपे से बहुत मैंद वहता है इसको pink tada या पर ओस्टर भी कहते हैं क्योंकि मोतियों का निर्माड CP द्वारा ही होता है क्योंकि आप नोगों ने ये देखा है न CP इस तरह से तो होता क्या है इनका कबच होता है वो बहुत सक्त होता है तो जब कोई कड इनके कबच में या कोई जीव जो होता है इनके कबच के क्या होता है उस कड के चार और या उस जीव के चार और चूने चूने तथा मेंटल की परस जम जाती है जिससे क्या होता है मोति का निर्माड हो जाता है ठीक है मैं फिर से बता दूं कि मैंने बता है मानलीजी ये CP है CP का इस तरह से होता है इस तरह से ठीक है तो ये मानली उस कड़ के उपर क्या होता है केलसियम की केलसियम की केलसियम तता मेंटल की क्या होती है परत जम जाती है और बाद के समय में वो क्या बन जाता है मोती के रूप में बिक्सित हो जाता है सबसे महंगा मोती के अगर बात की जाए तो पिंक टाडा बलगेरियस नाम के सीपी से न इकाला जाता है चलिए आगे बात करते हैं चलिए साथ यो बात करते हैं इकाई नो डर मेटा के बारे में इकाई नो इकाई नो डर मेटा चलिए देखते हैं यह क्या होते हैं पहले तो मैं इसको अलका जानकारी देतूं आपको पूरा उससे पताते जाएगा कांटेदार तच छेद बाला जन्तु उसी तरह से यह कांटेदार जन्तु होते हैं उसमें छेद होते हैं इसमें कांटे होते हैं तो आई देख लेते हैं इस संगे के सभी जन्तु जो होते हैं समुद्री होते हैं ठिक इसके अंतरगत कांटेदार तवचा बाले जन्तु रखे जाते हैं इनके ह Yay YouTube होते हैं जिने ट्यूब के यहां पर काटेदार तनना की तरह दिखने वाली मॉलाइम संद्य्वियस कि देख़ा दूँगा इनके उपर वी कांटेदा संद्न होगी, यह आपका समुदरी खीरा, इसके उपर वी कांटेदार, और अगर इसको उजूम कर लिया जाए, यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखा दूँ, यह जो आपका, क्या है यह समुदरी स्टार्फिस है, यहाँ पर आप लोग देख रहा करते हैं बोजन करते हैं संबेजना करते हैं कभी-कभी इससे स्वासन भी कर लेते हैं कभी-कभी यह क्या करते हैं किसी सिकार को पकड़ने भी इस्तुमाल करते हैं यहां पर आप देख रहोंगे इसकी यह चल भी रहा है इससे कभी कोई सांसे भी ले ले लेता है इससे यह सिक अगर तारे की तरह नहीं है तो इनका सरीर बेलनाकार होगा अब जितने भी देख लें जन्तु जैसे मैं आप लोगों को यहां पर दिखाऊंगे यह जन्तु जो है यह भी तारे की आकरती बना रहा है यह भी तारे की तरह ही दिख रहा है एक, दो, तीन, चार, पांच, जाए ना इस तरह से चलिए इसके तायत कुछ प्रमुख जीब भी आते हैं जिसमें आपका हो जाएगा एक तो हो जाएगा सबसे प्रमुख जो है स्टार फिस स्टार फिस यहां पर समुदरी में चली आप लोगों दिख जाएगी ब्रिटल स्टार आपको देख जाएगा आपको समुदरी आर्चें दिख जाएगा यह आपको सी आर्चें दिख रहा होगा समुदरी खीरा आपको दिख जाएगा ठीक है और अगर जोड़ना चाहे तो आप जोड़ सकते हैं चलिए इनमें संबहन तंत्र पाया जाता है लेकिन कैसा संबहन तंत्र होता है जल संबहन तंत्र होता है यह इनकी प्रमुख पिस्षिस्ता होती है संबहन तंत्र तो है लेकिन कैसा संबहन तंत्र है जल संबहन तंत्र है तो आईए देखते हैं इनके जल जो संबहन तंत्र है इसमे एक छीज़ होता है यहां पर आप देख सकते हैं एक छीज़ होता है उसमें क्या होता है पानी सरीर के अंदर आता है प्रिविस कर जाता है और उससे हम क्या करते हैं यह भी आनंद देने वाली चीज़े हैं उसमें हम रखे लेते हैं बाकी काम वो चीज़ों को निकाल देते है किससे जल-, सम्मधनी, तंट्र के द्वारा ठीक है चलिए तो यह हो गाज आपका को नून Imany च्लिवी आ चीज चराइब है तो लीटा कि जिसको चार वागों में पढ़ा तीक है किस तरह से इंसेक्टा और रहो है और इसके बारा है मिने मुलस्त पारे मात की एक लिनु डर्मीता के बार नन fiction abd कर लिए थीक है तो ये होगि आपका non card data के बारे में जो भी जानकारिए आए आगे बढ़ते हैं अब हम बात करते हैं संंग card data के बारेमें्ट तो में आप लोगों कर रहा हों किसका अध्यन पर से हम जो अध्यन कर रहे हैं यहाने कि रा इने मिलिया Kingdom के बारे में जन्तो जगत को कितने बागों माट मेंदो अब आती है यहाँ पर कार्डेटा को अब आती है यहां पर कार्डेटा को दो सम्मूव में माटा गया क्रेमिया और एक्रेमिया तो यहां पर जो क्रेमिया है इसको हमें पढ़ना है एक्रेमिया भूल जाओ ठिक क्रेमिया को दो भागों में माटते हैं एगनेथा और नेथो इस्टोमेटा ठिक एग टेट्रो पोड़ा को हम कई भागों माणते हैं उसमें हैं चार वर्ग ठिक तो टेट्रो पोड़ा महावर्ग को चार वर्गों माणता गया उबैचर एम्पिविया शरीजीर प्रेप्टेलिया पच्छी एस्तंदारी में मिलिया आब इनमें जो वह चाहा हैं इनके कोई भाग नहीं है लेकिन हम इनको पढ़ेंगे इसमें आप ते हैं उठा के ले आते हैं इस तंधारी को इस तन्धारी को हैं आपको कारडेटा भी मिल जाएगा cardator भी मिल जाए जैसे आपको अच्छा लगए आप कर सकते हूं चली समझते हैं संंह cardator के बारे में तो इस संंह के जंतुछं जो होते हैं या live cardator संह के जंतुछं जयां वो जल थल और बायू तीनों में पाए जाते हैं या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि इस संग के जन्तु हवा में पानी में और धर्ती पर तीनों में मिल जाते हैं अगर कोडेटा के अगर बारे में बात की जाए तो कोडेटा के बारे में अगर बात की जाए तो इसमें तीन प्रमुख प्रश्ट रज्जू या फिर रिड़ के बान सकते हैं तो यह जो होता है अन्नि किसी जन्तु में नहीं पाए जाता अब वह है अवेस्ता कुछ भी हो ठीक है तो वह आगे बात करेंगे दूसरा जो है केंद्रिये तंत्र का तंत्र ठीक है और दूसरा तीसरा जो है गिरसनी ग गिल डराने है केंद्रिये तंत्र का तंत्र कहुं कहते हैं सेंटल नर्व सिस्टम और क्रसणी गिल डरा जो है आपका जीन को आ हम फिल के नाम से भी का या पाया जाता है अब बहुत कुछ भी अब अवस्ता कुछ भी ओंका मतलब कि fraction चाहें मान लीजिए मैं खड़ा हूं एक इंसान हूं तो इस तरह से हो जाएगी आपकी चाहें वो कोई मचली हो तो इस तरह से हो जाएगी चाहें वो फिर हिरन हो तो इस तरह से हो जाएगी चाहें वो एक साप हो तो इस तरह से हो जाएगी चाहें वो एक पच्छी हो तो इस तरह से हो जाएगी चाहें वो खचु था खाने की नली के ऊपर तक एक सिरे के रूप में एक से यहां से लेकर इस तरह से फ्यला होता है ठीक है तो नोटो कार्ड कहां पर है यह है आपका नोटो कार्ड ठीक है अब नोटो कार्ड के ऊपर क्या है यहां पर आप देख सकते हैं नर्वस सिस्टम है आपका ठीक प्रूड का जूशिका से तर्ष करेश प। जो किसी अन्य में नहीं पाया जाता है दूसरा लक्षड जो है वो है केंद्रिय तंत्रिका तंत्र नर्वस सिस्टम ठेक तो आईए इसको भी समझ लेते हैं ठीक है ये क्या होता है तो दिमाग दुनिया जानती है जिसको मस्तिस किया बिरेन कहते हैं दिमाग तथा रीड रज स्थे कहते हैं अब दो भागों में बातिया जाता है जब आज तन्त्र का तंत्र कहते है ये खोकली ूकुली नली कीतर होता है जो कि सरीर के बीच प्रस्ट रेका पर nuestro Card के ऊपर होता है मैंने भी पताए था No to Card है इसके ठूऊ कूपर आपका क्या होता है ये ये सकेंद्री या कहें Central nervous system होता है ठीक है तो जाद़तर ज्यंतू होते है इस संके इनका जो अगला सिरा होता है यहां पर मस्टिस्क से जुड़ा हुआ होता है बाकी का भाग रीड रज्यू कहलाता है ठीक है चलिए तो समझते हैं इसको हम जब सेंटरल सिस्टम पढ़ाएंगे तब हम बहुत अच्छी से पर जानेंगे अभी हम केबल लक्षड के ब हवस्ता में गिल्स पाए जाते हैं ध्यान रहे हर कोई डेटा में अब मैं हूँ तो मेरे अंदर भी कभी न कभी गिल्स रहे होंगे अब कब रहे होंगे यह बात को हम यहां पर देख लेते हैं आए समझते हैं तो मैंने क्या बात है हर कोई डेटा जन्तु में किसी ने किसी अवस्ता में गिल्स पाए जाते हैं जो की सांस लेने में हमें साइता करते हैं जैसे की जल में रहने वाले जन्तुओं में जो गिल्स होते हैं वो तो इस्थाई होते हैं जैसे की मचलियों में इस्थाई होते हैं जब की जमीन पर रहने वाले जो जनतु होते हैं जमीन पर रहने वाले जो जनतु होते हैं उनमें कब होता है उनमें तब होता है जब वो बिरूड के अंदर होते हैं कि भाईया आप मानने पेट में हैं मेरे कोई बच्चा पेट में हैं तो अब भाईया वो सांस कहां से लेगा तो उसके यहाँ पर किसनी गिल्स होती है तो उससे वो सांस लेता है कव लेता है जब गिल्स में होता ठीक है जब पैट में हुता है ठीक तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गिल्स दरार हैं यह इस तरह से यहाँ पर और यहाँ पर जो कॉल själv संका जो एक चोटा मोटा बो बना है डाइग्राम तो उसको आप देख सकते हैं यह आपका मुह हो गया यह आपका नंबर टू पर यह गिरसनी गिल यानिकी गिल्स हो गए ठीक है और यह आपका नंबर तीन है यह यहां पर पिछवाड़ा हो गया जिससे हम गूबर बगेरा कर करते हैं यह आपकी नंबर चार पर पूंच हो गई ठीक है और नंबर पांच पर जो है आपका यहां पर यह इस तरह से यह हो गया आपका नोटो कार्ड ठीक नोटो कार्ड हो गया और नंबर छे पर अगर बात करें नोटो कार्ड के ठीक उपर आपका मिल जाएगा नंबर यहां पर तंत्र का तंत्र और यह नोटो काड़ के नीचे की अगर बात की जाए तो हमारा ये ये आहार नाल हो जाएगा ठीक है तो आएए चलते हैं समझते हैं आके चलिए इन तीन अवस्ताओं के अलावा यानि कि मैंनों कौन कौन सी बताएं आपका नोटो काड गरस्नी गिल और सेंटल नर्वस सिस्टम के अलावा एक दो छोटे बोटे लेच्छर और भी हैं जो कि सिर्पॉसिट कॉर्डेटा संग में ही पाई जाते हैं एक है लेच्छर का प्रस्थ बुक प्रस्थ हिरद्य या व्न किलें यह अधर Дसक॥ तो आये इसकों समझते है कंछियर की जन्तूं का यह जै अधिक होता है यह इनका प्रोक लच्छर होता है इसमें एकौर लच्छर होता है जो कि सिर्प औस संग कॉइडेट आम कॉज़े तब भो होता है बंद रूदिर परिसरण चंत्र अब बंद रूदिर परिसरण चंत्र क्या होता है उसको जब हम इंसानों के बारे पढ़ेंगे ता हम जानेंगे लेकिन हलकी सी जानकारी ले लेते हैं यहां पर इसका क्या मतलब होता है कि इसमें जो रक्त होता है या तो धमनियों बहरा होग उसमें सारे के सारे क्या होते हैं उसमें सारे के सारे अंग डूबे हुए होते हैं जब मैं क्यूडों के बारे में जब मैं आप लोगों बता रहा था तम मैंने आप लोगों बताया था कि ये मान लीजिए ये क्यूडों का सरीर है और उसमें इस तरह से बिलड भरा हुआ रहत है इस तरह से ठिक बिलड भरा हुए रहता है और इस बिलड में क्या होता है नीला बिलड होता है ना इस बिलड में क्या मैंने बताया था इस बिलड में आपके क्या डूबे हुए होते हैं अंग डूबे हुए होते हैं ठीक है समझे मैं के चलिए समझने इसको तो यहां पर आपको देख जाएगा खुला रूदर तंत्र और यहां पर बंद रूदर पर संचर्रड तंत्र आपको देख जाएगा ठीक है तो दौनों आप यहां पर देख सकते हैं इस तरह से तो यहाँ पर देख सकते हैं चलिए तो समझते हैं इसका रक्त हमेशा नालियों में बहता है या नलियों में बहता है चाहें फिर वह सिरा हो चाहें फिर वह धमनी हो समझ मैं गया यानि कि जो बंद परिसर्ड चंत्र होता है उसमें या तो धमनी में बहरा होगा या पिर सिरा में बहरा होगा लेकिन खुले रूप से नहीं बहता है इस तरह के भाब को बंद परिसर्ड तंत्र कहते हैं जिसको हम बाद में टेटेल से समझेंगे जबकि नान लक्षड चलिए आगे बात करते हैं एक दो लक्षड और देख लेते हैं लाल रख्त कड़िकाएं हमारे जो नौन काईड़ेटा होता है या काईड़ेटा संग की जनती होते हैं उन में लाल रख्त कड़िकाएं पाई जाती है ठीक है तो काईड़ेटा में लाल रख्त कड़ होते हैं उनके सरीर में हीमो गिलो में नहीं पाया जाता है हीमो गिलो में की जगे कुछ और पाया जाता है जो की तावे की उपस्तिती के काड़ होता है और रंग कैसा होता है लाल की जगे कैसा बने बताये था नीला रंग बताये था ठीक है तो आई ये समझते हैं के नॉन या हम इसको मतस्य भर्ग भी कहते हैं तो ये आपका महाबर्ग है ठीक महाबर्ग है सुपर किलास है को हम कह सकते हैं चलिए देखते हैं सबसे पहला वर तो मैंने आप लोग को पहले तो यह बता तो हुआ यह पिसिजा कहा से गया मैंने आप आपका दूसरा था'll नष्ट कर रहे ढhone को डिटा के बाद कर रहें नवक पाई जाती इन online क्या होता है पाया जाता है ठीक है किसी भी आदर पर भाढ़ा फ़्यक्रांट प्रकर जाता हो ट्रीक तो हम क्लीवन्य को अब को डिटा के बात कर रहें नों अब है था कि कोई डेटा को दो सम्मूव में बाटा जाए एक तो है क्रेमिया दूसरा है एक क्रेमिया ठीक है तो एक क्रेमिया के बारे में हमें बात नहीं करनी है, हम बात करेंगे क्रेमिया के बारे में, क्रेमिया को नीचे उठा लाए, क्रेमिया को हम फिर से दो भागों में माटते हैं, क्रेमिया को कितने भागों माटते हैं, दो भागों में, एक कौन सा है, एगने था, एगने था, दूसरा है नेथो इस्टो मेटा, तो ए पिसीज या मतस्य या इसको हम मचली बर्ग भी महाबर्ग भी कह सकते हैं दूसरा है टेट्रो पोड़ा या चत्तोस्पाद ठीक है चत्तोस्पाद का मतलब इन में चार पैर होते हैं ठीक है तो चलिए समझते हैं हम किसकी बात कर रहा है पिसीज के बारे में तो पिसीज के बा यो फिसेस होती है या हम इसको मतस्य होती है वह कलोम यानि की गिल्स से क्या करती है सांस लेती है इनका हिर्दय में अगर इनके हिर्दय की बात की जाए हिर्दय मतलब दिल की अगर बात की जाए जो की एक नकली नाम है दिल नहीं होता है हिर्दय ही होता है या हर्ट कह सकते है तो इनके एकर हिर्दय की बात की जाए तो इनके हिर्दय में दो चेंबर होते हैं एक होता है आपका आलिंद और दूसरा होता है निले मैं फिर से बता दूँ मैंने क्या बताए एक तो होता है आलिंद और दूसरा होता है निले ठिक समझना गया यह जो हिर्दय जो होता है यह की रक्त को साफ करने का काम कौन करता है रक्त को साफ करने का काम आपके गिल या क्लोम करते हैं मैं फिर से बोल दूँ जो हिर्दय होता है इसमें रक्त का गंदे खून का या या पंप करने काम करता है साफ कून का नहीं करता है काम कौन करता है साफ करने का साफ कून के वो आप विलड इसमें आया और यहां से पंप करता है यह गंदा विलड और यहां से असुद जो रक्त होता है इस तरह से कलोम में आकर गिल्स में पहुंचता है और इस तरह से पूरे सरीर में प्रवेश कर जाता है साफ होते हुए समझ में आ गया उम्मीद है कि बुक में इस तरह से आपने नहीं समझ पाया होगा, तो चलिए समझते हैं, मैंने क्या बताया, रक्त को साफ होने के लिए कलोम से होकर गुजरना पड़ता है, यहीं से यह साफ होने के बाद बाकी के अंगों में चला जाता है, इनकी तुचा पर सल्क के रूप में बाहरी कंकाल पाया जाता है, ब पिरबाद में जो बनाने वाले लोग होते हैं तो उसको उपर का जो माल होता है यानि कि जो सल्क होती है इसको छील देते हैं ठीक है तो मैं फिर से बोल दूँ इनकी तवचा पर सल्क के रूप में बहारी कंकाल पाया जाता है मचलियां जो होती है वो असमतापी या कोल्ड ब तापमान जल के तापमान के साथ घटता और बढ़ता रहता है ठीक है जैसा जल यानि कि जैसा देस बैसा बेस की इस्तिती इनके सरीर में पाए जाती है क्योंकि अगर जल ठोड़ा थंडा हो गया तो तापमान उनके अनकूल कर लिया गरम हो गया तो तापमान उसके अनकूल कर लेती है ठीक है चलिए मचलियों को कुछ प्रकारों के बारे में देख लेते हैं सबसे पहला जो है उसको एक दो यह जाने के ज्यादा प्रकार नहीं जाएंगे फिर यह चैप्टर बढ़ा हो जाएगा जो पूचा जाता है और ज़रूरी भी था इसलिए में इसको रखा है लेक तो डॉन्वीस को हम पर सकते हैं यह एक परकार की साक है ठिक समझतिआ निक समुदृ चेती है यह लडाकु और शिकारी साघ को मानी चाती है यह मचली मचली जो होती है अंडे नहीं देती बलकि बच्चे देती है इसलिए मैंने इसको मैंने बार बताया था कि इंपोर्टेंट है यह मचली जो होती है अंडे नहीं देती है बलकि बच्चे देती है इसलिए इस मचली को हम चरायूज कहते है कि इसको डॉग फिस या कुता मचली क संधिक है चाल यह एक और मचली देख लिए ने डार पीडो तो तो आई ये समझते हैं यह बजली बाली मचली को हम कले मचली वह केते हैं यानि कि बजली बाली आंटी होती है उसी तरह से उसके कह सकते था क्योंकि यह विदुत का उत्पादन कर लेती है कुछ तक ठीक है तो आईए समझते हैं यह समुद्र की तली पर या कीचड़ में यानि कि पूरा समुद्र मान लीजिए यह यहाँ पर समुद्र है तो समुद्र की तली पर जब चले आएंगे तो यह मान लीजिए तली में कीच ब्जाड वगरा या रेत वगरा हैं तो वहां पर यह मचली देखने को आपको मिल जाईगी तो मैं फिर से बोल दिता हूं है समुद्र की तली पर किचड़ या रेत पाई जाती है इसका सरीर जो होता है प्रस्थ-tली से चप्ता हुटा जाता है चप्टा होता है तता बिना सलके होता है सलक मैंने बताया था कि मचलियों के ऊपर क्या पाया जाता है उसके ऊपर बहारी कंकाल पाया जाता है पंक्खी की तरह है उसके ऊपर ठीक लेकिन इसके ऊपर नहीं पाया जाता इसके इनका जो आगे का सिरा होता है वो चोड़ा तता बिजली पैदा करने बाले अंग होते हैं यहांपर मैं आप लोग चूम करके दिखा दूँँ यह आपका जो गूल है आगे का इसमे बिजली पैदा करने वाले अंग होते हैं इस बार में लगभग 50-60 बोल्ट तक बिजली पैदा कर सकती है इस बिजली से आपका जो टार्पीडो मचली होती है वह क्या करती है अपने सिकार को पकड़ती है बेहोस करती है और इन जो सिकारी जो लोग होते हैं उनसे अपनी रच्छा करती है कभी कभी छोटे मोटे सिकार बात करते हैं महा भर्ग पिसीज ठीक का एक बर्ग ठीक है महा भर्ग का एक छोटा सा बर्ग ओस्टी किथीज इसका नाम है चलिए देख लेते हैं छोटा सा बर्ग है और खतम करते हैं चलिए देखते हैं बर्ग ओस्टी किथीज जो है वह इसको हम हिंदी में अगर कह सकते तो कहेंगे हड़ी दार मचलियां या बौनी फिसमीन को कहते हैं बौनी मतलब बौन बौनी मतलब छोटे कदगा बौनी नहीं तो बौनी फिसमीन को कहते हैं इस बर्ग की जो मचलिया होती है या हमें इसको ऐसे कह सकते हैं इनका सरीर यानि इस बर्ग की जो मचलिया होती है इ सकता है या किया जाता है जैसे कि आपकी रोही हो गई मचली आपका बेट की स्क्राइब यह आपका थिए क्या पर फेस हड़ी दार बार मचली यहां रखा जा सकता है इन सबके बारे में नहीं जाना है सबसे इंपो न्टेट्ट Whoo Hai Gouldam Gir या मिसको कहते हैं सी और्स या है वोगयमपास इसको हम कहते हैं तो इसके बारे में हमें जाना है यह जो मचली है यह भारतिय समुद्रों में तथा अंध महासागर की अस्थी यह मतलब अस्थी क्या होता है अस्थी होता है हड़ी तो बोनी फिस है ठीक है इसको समुद्री घुड़ा भी कहते हैं यह मचली पानी में सीधे या कर खड़े होके वर्टीकल तेरती है इस तरह से ऐसी कर का हुआ होता नरके आगे बाले भाग पर आक प्रति प्राष्ट प्रति प्रस्ट अघ्राच का सिचने कि जैसे होता है आपको में हलकह सा इंदेट कि अपने महां प्रति पीठवठी होता है और तो यहीय है आप का तो मैंने क्या बताया नर के पिरटु प्रश्ठ तलपर एक देले की तरह रचना होती है जिसे बुरूडदानी कहते हैं इसी में अंडे दे दे थी California क्या ये आपका नर मत्रेट ये नर है तो इसके नर के मालीजे में नर हूँ गोडा मचली एक नर का हूँ तो मेरे पीठ है पीठ के पीठ क्या बोलेंगे प्रस्थ प्रती प्रस्थ कहां होगे ये वाला चुछत्र तो यहां पर एक क्या होता है एक थेले की तरह रचना होती है जिसे ब्रूरदानी कहते हैं तो एक तो मादा मचली होगी मादा माल लिजी गोडी मचली माली जिये तो गोडी मचली क्या है इस प्रतिफिरुस्ती में जो इससीत बुरूड़दानी है उसमें क्या करी अंडे देगी अंडे देने का रेकर दंटे क्री के पार निषिए चन और विकास इस हुआ और का ब्रूरदानी में होगा समझ में आगया किसमें होता है मादा नरके ठिक मादा में नहीं होता है समझ आगया चाहिए आगे बात करते हैं कि समझते हैं टेट्रो पोड़ा के बारे में टेट्रो पोड़ा क्या है एक महाबर्ग है ठीक है सुपर किलास है चलिए देखते हैं महाबर्ग के बारे में तो पहले तो मैं आप लोगों फिर बीजन कराऊंगा मैंने कहा यह बहुत उल्जा हुआ है इसलिए मैं सुल्जा सु तो भी उतने आते हैं तो यह दिमाग से मतलब करो के मुझे को इसने फाइदा होगा समझ रहा ना मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा मिले आपको अच्छे से समझ में आई यह कोई मतलब नहीं है कि इसमें मुझे कोई फाइदा मिल जाएगा करूरपती बन जाओं ऐसी क करेमिया के बारे में नहीं पड़ना है कृमिया में खुरि ओन फसे थो म माठी है है कर में नहीं पड़ ने था है dedajat नहीं बाथ कर लिए कि मैँछ दाट सीमेट स्विफेड ऑफन जात स land कर लिके आ gjort तो यही आप आगे चलने वाला ए ठिक है तो आई त घुक है तो आई- ने या टेटरो पोड़ा तो चतुस पाद क्या स्थ होता है शसम प्यार पाद मतलब प्यार प्या कि प्या till African वे हैं संभिव चाहा प्याई लो जयए घ cared क्यलो चाए कुछ और जो समर्य में पर जारा दरके जैन्ट testar जन्तू में अपने जली जीवन को छूड़ कर इस तलिय जीवन को अपना आया यानफी इस वर्ग त illegally जीवन को नाया है समझ मि आ गया चलिये तो इसमार ऑर को चार भागों में पंटा गया है या हम इसको ऐसे कह सकते हैं इस महा बर को चार वर्गों में बाइटा गया है वभैचर सरी सरफ पक्षी और इस्थंदारी इसको मैं ऐसे भी कह सके है एंप़िविया रेप्टालिया ठीक है या रेप्टेलिया एवीज और मेमेलिया ठीक है तो आएए समझते हैं सबसे पहला टेट्रोपोडा का टेट्रोपोडा क्या है एक महाबर्ग है टेट्रोपोडा का बर्ग सरीसरब ठीक है तो आएए फिर समझते हैं सरीसरब के बारे में सरीसरब के बारे में बात कर ल धर्ती पर या इस्तल पर रेंग कर चलते हैं मैसो जो एक युग को सरी सरफ का युग कहा जाता है क्योंकि इस युग में सरी सरफ तता डाइनोसोर्स का काफी प्रभाव था ठीक है इस बर्ग में रेंगने वाले जो जनतु होते हैं वो बिल में रहने वाले ठंडे खून वाल और असमतापी जन्तु होते हैं सरी सरफ समझा गया ना मैंने क्या बताया कि इस बर्ग में रेंगने वाले बिल में रहने वाले ठंडे खून वाले असमतापी जन्तु होते हैं समझ में आ गया चलिए आगे बात करते हैं तो जो सरी सरफ होता है सरी सरफ के हिर्दय में तीन या करें चार बेसमी या करें फोर चेंबर होते हैं ठीक है जिन में से दो इसपस्ट आलिंद या एट्रियम तथा दो आइसपस्ट निले या बेंट्रिकल होता है ठीक है क्यों आइसपस्ट क्यों होते हैं क्योंकि मैंने बताया था कि मगर मच्छ में चार होते हैं तो अगर आ पढ़ों से करते हैं लेकिन ये गिरसनी क्लोम दरारों से सुरसन जब करते हैं जब ये भ्रोड में होते हैं मैं आप लोग पता चुका हूं कि किस तरह से कोई भी जन्तु जो होता है ज़ो कि आपका कोईडिटका है उनके अंदर आपका क्लोमपाए जाते है जाए यहां पर मखिली पारे में देखी जाए तो मखिली caval की बात की जाए तो सरीसरे के आपके ब्रूड में होते हैं तब और जब बाहर निकलाते हैं तो ये हट जाते हैं इसके बाद चुडिया यानि की चुडिया जिसको हम कहते हैं वड कहते हैं उसके में उसमें क्या होता है जब ये पेट में होते हैं तब इनमें होते हैं और इस तरह से इंसान जब पेट में होते हैं समझा गया तो मैंने क्या पता ये स्वसन फैपणों से करते हैं लेकिन गिरस्निय क्लोम दरारों से स्वसन जव करते हैं जब ये मम्मी के पेट में होते हैं या कहें जब ये अंडे में होते हैं तो साप तथा मगरमच जो होते हैं आपका ये साप हो गया और ये मगरमच हो गय साप और मगरबंच्चों में मूत्रा से नहीं होता है यानि कि जो ट्वालेट करने वाली जो विवस्ता होती है इन में डालने डालना भूल जाते हैं भगवान तो यह बहुत परिशानी बाली बात है जो कि आप काफी समय से यह अरजी बगेरा दे रहे हैं कि ही इस्वर हमारी जो बिवस्ता जो भंग हो गई है उसका थोड़ा सा सॉलीशन किया जाए लेकिन अभीता कर्ची पहुँच नहीं पाई है क्योंकि चलिए आगे बात करते हैं तो आगे समझते है इन में निसेचन आंतरिक होता है यानि की इन में जनण छित्र तथा गुदा दोयार जो होता है दोनों मिलकर अवस्कर बना लेते हैं अब भैया ये बिमारी होती है अब गुदा क्या होता है मैं आप लोग बता चुका हूँ कि जिदर से गोबर निकलता उसको गुदा कहते हैं और जनन छित्र जहां से आप जानते हैं जनन बगेरा की करिया होती है उसको हम जनन छित्र कहते हैं ठीक है तो ये क्या होता है इन जनतों में इन में जनन छित्र और यानि कि टॉयलेट वाली और जहां से गोवर होता है वहां का दोनों को जो छित्र होत बेट वाला बेवस्था ओर यह है आपकी टॉइलिट वाली वेश्था दोनों को मिलकर क्या बना लिया इन्होंने अवस्कर बन जाता है। तो चलिए, आगे बात करते हैं, इसमें नर में मैथुन अंग होता है, इसलिए गर्वाधान मादा सरीर के अंदर या इंटर्नल होता है, ठीक है, मैं फिर से बोल दूँ, इनमें क्या होता है, इनमें नर में मैथुन अंग होता है, मादा अंडे देती है, यानि कि ये जो सरीस त्रिष्रप का झो एंडा होता है वो एक मजबुद कवसख से डखा वाता है होता है जोकि ki lucky lucam car часов कारव won नेट होता है ठिक है समझ में गया इन जनतुं увों में में मैडख की तरह विवस्टा नहीं होती है क्यों गयू एस ब्रक्षट नहीं होती है क्यों कि ये अंडे मेधी में बड़े होंगे बड़े होनी के बाद फिर वो धीरे से बिक्सित होंगे फिर वो पानी में तैरने लगेंगे लारवा की अवस्ता में यानि कि अंडे होनी के बाद तो यह अवस्ता इन में नहीं होती है इन में क्या होता है जब अंडे से निकलेगा तो बच्चा बि आजाती है, आपका कच्छुवा आ जाता है, गड़याल आ जाता है, मगरमच आ जाता है, इसमें और भी कई सारे जनतु आते हैं, जो अगर आप डालना चाहें, तो आप लिख सकते हैं, समझ में आ गया, तो पिरमुक बिंदु की अगर बात की जाए, एक हलकी सी जानकाली ले सकते हैं, समझ में आ गया, ये सरीसरफ जो होते हैं, क्या हो सकते हैं, उभैचर हो सकते हैं, लेकिन उभैचर जो है, वो सरीसरफ नहीं हो सकते, समझ में आ गया, क्या नहीं हो सकते, सरीसरफ नहीं हो सकते, चलिए, बात करते हैं आ गया, इसमें जो इंपर्टेंट है, वो है सांप सांपों के बारे में की से जान करी लेंगे तो प्रमुक सांप है इनमें आप लोगों को दिखा देता हूँ काला नाक या कॉब्डा हम इसको कहते हैं करैट बाइपर अजगर ठीक है यहां पर बाइपर देखने को मिल जाएगा यह बाइपर इस तरह से यह आपका करदा आप लोगों को देख जाएगा ठीक है यह कोब्रा है आपर यह आपका इचकर है तो इसमें सबसे एक की जानेंगे हैं विशिस्ता और एक दो होंगे वह हम देख लेंगे तो इसमें कोब्रा की बारे में बात करते हैं को कोब्रा एक इकलवाता साफ है जिसे किन कोब्रा यानि गुंसला बनाता है या मैं इसको फिर से बताऊं मादा कोबरा जो होती है भै अपने अंडों के लिए गुंसला बनाती है जिसमें भै अपने बच्चों का पालन पोसंड करती है यह बिसेस्ता सिर्फ और सिर्फ कोबरा में ही पाई जाती है ठीक है किसमें पाई जाती है पिरसी में पता दूम, सामक़ जो होते हैं, सामके अंदर पैर नहीं होते हैं इन गरीब बीचारों सामके पास मूत्रा से भी नहीं होता है यानिकी इने लगी होती है, तो ये नहीं कर पाते हैं ये इनकी बहुत बड़ी समस्या है, जिस पर सोध चल रहा है साइद इनके लिए कुछ जुगार बन जाए ठीक है इसके बाद बात करते हैं साप जो होते हैं जबड़े इनके लचीले इस नायू द्वारा एक दूसरे से जड़े हुए थे यानि कि यह जबड़े होते हैं यह इस नायू द्वारा एक दूसरे से जड़े हुए होते हैं यह जो इसनायू क्या होता है इसके कार्ड क्या होता है यह अपना जो मुह हैं काफी अधिक तक खोल लेते हैं जिसके कार्ड यह अपना पूरा का पूरा सिकार क्या करते हैं पूरा का पूरा सिकार निगल जाते हैं समझ रहे न क्या करते हैं यह पूरा का पूरा सिकार निगल जा यहां पर आप देख सकते हैं यह आपका इसनायू ठीक तो इस तरह से यह क्या करते हैं यह पूरा का पूरा सिकार ही निगल जाते हैं समझ में आ गया चलिए आपके जो सांप होते हैं सांप के कान नहीं होते हैं लेकिन एक बात ध्यान रखना सांप के कान नहीं होते हैं लेकि लेही नहीं सुन सकते हैं लेकिन जमीन पर इनकी चलने की क्या होती है इस तरह से इनकी जो तवचा वगरा होती है उसमें तरंगों को मैसूर करने की स्यमता होती हैं मैं पिर से बोल दूँ सापों के कान नहीं होते और ये बिचारे सुन नहीं सकते लेकिन इनकी जो तवचा होती है उनको पहचानने की तवचा जो होती है वह द्वहनी तरह अंगों को महसूस कर लेती है यानि की मान लीजिए ये धरती है और धरती पर ये साप है इस तरह से र ऐसे करके इस तरह से कदम रख रहा हूंगा तो इस तरह से मैसूस होगा जिस तरह से आपको मायक में सुनाई पढ़ रहा हूगा इस तरह से क्यों इनकी जो इनकी जो तचा होती है वह ध्वनी तरोंगों को मैसूस कर सकती है ये भले ही न सुन पाते हूं क्योंकि आप लोगों ये बीन काहिका होता है इसलिए आजकल सांप बीन पर नहीं नाचते हैं केवल बीन पर नाचने वाले इंसान रहे गए हैं इसलिए आप लोगोंने साधी विवा में नागिन डांस जैसा एक प्रिचले डांस देखा होगा जो कि नागिन डांस से प्रेरित होकर यानि कि जो ना यह दायां को अपनी तवचा से या फिर अपनी इस्किन से महसूद कर सकते हैं चलिए इनमें बाया फेपड़ा मौजूद नहीं होता है कभी कभी इन अगर होता भी है इनका बाया फेपड़ा तो है बहुत ही छोटा होता है क्योंकि आप लोगों पता होना चाहिए जिस तरह स हमारे सरी फेपड़े होते हैं तो एक इस तरह से यहां पर होता है और यहां पर होता है तो यह दाया हो गया यह बाया हो गया तो साप का जो बाया फेपड़ा होता है वो नहीं होता है अगर होता भी होगा तो बहुत छोटा होता है या अविक्सित होता है ठीक है तो यह समझते हैं टैट्रो पोडा का है एक महावर्ग है तो महावर्ग का एक बर्ग उबहचर वर्ग या फिर MPVIA के बारे में बात कर लेते हैं जली समझते हैं इसको बर्ग उबहचर या MPVIA क्लास आई यह समझते हैं, यह बर्ग मचली, चरकी, रानी है, और सरी शरफ के मिलन से बनाए, हम इसको बहुत भी कह सकते हैं, कि जो आपका उभढ़ाएकर भर्ग है, इसे में मचली तरा सरी शरफ के दोनों को गढ़ पाए गुड़ पाए जाते हैं, या फिर हम इसको बहुत काई सकते हैं, क्योंकि ये book में इस तरह всёा होता है या फ्र किजी दूसरे त्रीका से भी लिखा हो सकता है इसलिए मैं आप को कहीं पर बता दूं को पर इंठी जाएगर तो आपको आव़्चानी से समझ में आजाएगा और आप भी घ्यानी वावा बन सकते हैं चलिए तो मैंने क्या बता है यह वर्ग मचली तता सरी सिरब बर्ग के बीच का बर्ग माना जाता है या फिर इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि जल और थल दोनों में रहने वाले जीवों को उभय चर्ग कहते हैं ठीक है तो अगर उधार देखा जाए तो आपका जो मेड़क होता है इसको फ्रॉग भी कहते हैं गाउ मेर की या मिडुका भी कहते हैं इसको तो जैसे आपको पसंद हो आप उस तरह से भुख में लेख सकते हैं तो मैंने क्या बताया उधार देखा जाए तो जो मेर को हता है जब अंड Wendy के आकार में होता है यानि कि जब मैडक अंडे देते हैं उसके तुरंत बाद यहां पर ब्रोड तयार होता है ठीक है ब्रोड तयार होने के बाद जब ये लारवा की अवस्ता में होते हैं तो इनके अंदर क्या होता है इनके अंदर गिल्स होते हैं या कहें इनके अंदर ग्रस्नी जो डरारे होती हैं वो होती हैं और ये क्या करते हैं पानी में भी सांस ले सकते हैं या कहें पानी में भी अपना जीवन ब्यतीत कर सकते हैं जब तक ये बैसक नहीं हो जाते हैं जैसे ही ये बैसक होने लगते हैं बैसे ही इनकी जो गितनी दरार हैं वो खत्म हो जाती हैं और ये इस्थल पर रहने के लायक हो जा ठीक है तो इन जन्तुओं का तापमान बाता वरड के साथ साथ गटता और बढ़ता रहता है यानि कि ये असम तापी जीव होते हैं इसलिए जब कभी भी गर्मी या फिर सर्दी बहुत अदिक पड़ती है तो इससे बचने के लिए ये जो जिन्तु होते हैं यानि कि उभैच चलिए आगे बात करते हैं तो आपके जो उभैचर वर्ग होता है इने में बहारी कंकाल नहीं पाए जाता जैसे मैं आप लोग बताए था कि इनमें बहारी कंकाल नहीं पाए जाता क्योंकि क्योंकि इनकी जो इसकिन होती है या इनकी जो खाल होती है या इनकी जो तचा होत हैं उन पर बहुत सारी ग्रंथियां होती है इसलिए इनकी जो तचा होती है वो एकदम सपाट या फिर बिलकुल चिकनी होती है यहाँ पर आप देख सकते हैं मेड़को ठिक चलिए तो इसमें सांस लेने की प्रिक्रिया की अगर बात की जाए तो किल तचा और फैंपनों तीन प्रिक्रिया उसन करना होता है क्योंकि अगर आपका गिल से करेंगे तो उसमें और यहाद बात जाएग इससे भूर क बग्यारा लगने के चांस रहेंगे, इसलिए लंबी नीद नहीं ले सकते हैं. इस सुस्तावस्ता के दो चरड होते हैं यानि कि एक तो होता है ग्रीस्म निस्क्रियता तथा दूसरा होता है सीत निस्क्रियता यानि कि जब गर्मी अधिक पड़ती है तब ये उस गर्मी को सेन नहीं कर पाते हैं इसलिए क्या करते हैं ये वहचरवर के जुजनती होते हैं गर्मियों में सो जाते हैं और जब आते हैं जमतापान इनके अनकूल हो जाता है अब दूसरी कब होती है जब बहुत ज़्यादा सर्दी पढ़ रही होती है और बहुत ज़्यादा सर्दी पढ़ने के कार इन पे वो सर्दी या कर इन पे वो ठंडी जिलती नहीं है इसलिए य आते हैं जाकर उसको हम सीट निस्क्रियता कहते हैं ठीक है तो सुष्ता अवस्ता को अपनाने वाले कुछ प्रि公ग जीव movement सीव को है professor जिनने में आपका मेरदक आता है है यह आपकी हाई-ला है यह और यह आपका टोड है ठीक यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह जब सुस्ता बस्तामीं होते हैं तो यह सरीर, के किस बाक्ट से सांस ले रहे हैं? यह आपकी तुचा से सांस या करें त्वसासे स्वसंद करते हैं, ठीक है, चलिए. चलिए, अबर, वाइचर के यख दो और देख लिए थे हैं, धल पर निवास करने वाले, सब से पहले कसीर की वाइचर ही थे, ठीक है, इूए, in का विकास, पिसेज स पिरकार की मचलियों से हुआ था, यानि कि यह पहले चली जीव थे और इनमें से कुछ ऐसी पिसेश पिरकार की कुछ आपकी मचलियां थी जो कि किस में बदल जाती हैं आपकी उवैज चली जीव में बदल जाती हैं इनका पिसेश पिरकार की मचलियों से हुआ था इनका विकात इन जंतियों का इन जंतियों का हिर्दय जो होते हैं जो कि यहांavors पर आप देख सकते हैं एक दो और तीन आपका एक दो और तीन आपका दो कोश्ट में क्या था एक और जो खिसंडहused होता है ठीक है चलिए समझे है मैंने क्या बताया इन जैंतों का हिर्दा है तीन कुश्टी होता है या फिर हम इसको कि यह हो गया ठीक है शाल यह जिसमें से यानि कि तीन चेमबर में से जिसमें से दो जो होते हैं काँ पर हाँ दो जो होते हैं आलेंद कहलाते हैं यहां पर मैं आप लोगों के दिखा दूँ राइट और यह है लेप ठीक है दो इसमें क्या होते हैं यह और यह जो होता है आपक थिक राइच यह बिंत रिटो करने वाले सबसे पहले कासर की जो थे वह है यह जीव थे कसुर की दर्ती पर निबास करने वाले यह एक पिसेश प्रिकार की मचली थी उससे इन का विकास हुआ था ठीक है मैं फिर से बोलतूं धलप पर निवास करने वाले जमीन पर निवास करने वाले सबसे पहले कसेर की उभायचा रही थे इनका विकास विशेश पिरकार की मचली से ही हुआ है इन जंतूओं का हिरदय तीन कोश्टी होता है या पिर ऐसे भी हम इसको कह सकते हैं कि इनके हिर्दय होता है या दिल जो होता है उसमें तीन वेस्ट होते हैं या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि इनका हर्ट जो होता है वो उसमें थ्री चेम्बर होते हैं कैसे कैसे होते हैं आपका यह तो हो गया एक इसमें उसमें क्या होता है इसमें जो दो होते हैं आलिंद यानिक आलिंद यानि कि राइट इाट्रियम यह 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 जह यह बात करला ह। अब इंसानों के बात कर लिजा तो इन में धेक這些 होता है जब हम है और आध या देल की जाने के लिए यह tension आपका लीते हैं यह आपका हो गया लेप्ट अparty यह हो गया आपका राइट अट्रियम यह अपका वेंटृ cotton ठीक चलिए तो मैंने क्या बताया इन तीन कोष्टी यह हिर्द्वे में से दो आलिंद होते हैं तथा एक निलयthen होता है एक दो आलिंद और यह आपका हो जिसको हम कहते हैं पकशी वर्गिया class average ठीक है तो चलिए समझते हैं इसको आईए देख लेते हैं पस्षी वर्ग कौन होते हैं इस वर्ग में बे जन्तु आते हैं जिनके दो पैर तथा दो पंक होते हैं इनको हम बढ़ के नाम से जानते हैं चुडिया के नाम से जानते हैं और जब मैं छोटा था तो इसको हम उसकी तरह समतापी रूधिर रिये या गर्म खूनबाले होते हैं समतापी का मतलब होता है कि इनका तापमान न तो गर्मियों में जादे होता है ना ही सर्दियों में कम होता है जबकि समतापी में क्या होता है इनका जब सर्दी पढ़ती है तो ये अपना तापमान कम कर ले करते हैं उसका तापमा नहीं सरदियों में कम्रते हैं इनके सरीर पर पंकों का बाहरी कंकाल होता है इनकी पहले चार टांगें हुआ करती Gewa करती थी लेकिन इनकी जो टाइंडेंसे दो टांगें थी किसी ने तोड़ दी वह इंकी पहले चार टांगें हुआ करती थी लेकिन इनकी आगे की जो टांगे थी वो पंखों में बदल गई तिक फिर से मैं बोल दूँ इनकी पहले चार टांगे हुआ करती थी लेकिन इनकी आगे की टांगे जो थी वो समाप्त हो जाती है और किसमें बदल जाती है पंखों में बदल जाती है और तब से ये गाना गाते हैं उर्ती फिरू इस तरह कुछ गाना भी है ना उर्ती फिरू मस्त गगने में तो ये मस्त गगन में गाना गाना पसंद करते थे इसलिए इनको इसवर ने क्या कहा कि जा बेटा तू उर्ती फिर मस्त गगन में और तुझको में हाथ की जगए पैर की जगए क कि दो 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 पैर होते हैं उनमें चार चार पंजे होते हैं चार इसमें और चार इसमें पंजे होते हैं इनके मुह में एक चोंच होती है उससे ये नास्ता उससे ये खाना उससे ये पीना सब चीज करते हैं लेकिन इनके दांत नहीं दिये गए हैं समझ में आ गया इनके दां का ही होता है जैसे कि इनका सरीर जो होता है दारा रेकेत होता है सिर जो होता है छोटा होता है पूंच इनकी छोटी होती है हड्डियां इनकी खोकली और मजबूत तता हल्की होती है इससे क्या रेता है इन्हें उड़ने में आसानी होती है क्योंकि इनकी हड्डियों में क्या ह पूस्ट होते हैं या क्या फूर्ड चेंबर होते हैं यानि कि एक उपर वाला आलिंद एक इदर वाला आलिंद एक यहां पर आपका निल है और यहां पर निल है यानि कि लेट निल है और राइट निल है और इसका left island और right island अब हम इसको कह सकते हैं कि left atrium और right atrium ठीक है left ventricle और right ventricle समझ में आ गया इस तरह से इनके कितने chamber हो गए एक, दो, तीन, चार इसमें चेमबर हो गए किसमें पक्षियों में यानि कि पक्षिवर्ग में चार कोष्ट होते हैं या चार चेमबर होते हैं ठीक है इनके आहर नाल में दो एक्स्टरा कोष्ट होते हैं या दो एक्स्टरा चेमबर होते हैं जिनमें एक जो है चेमबर जो हो तो जिसमें जो क्रोप होता है इसमें ये खाना क्या करते हैं एकटा करते हैं यानि कि क्रोप में भोजन इन्हों ने खाया पिया मस्त रहे और यहां पर क्रोप में एकटा कर लिया और उसमें क्या किया एकटा करने के बाद धीरे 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 यहां पर एक कवता भी वनी है धी जाड में यहां पर पीशते हैं और क्रोप में ये एह थाटा करते हैं सब्झाड़ा गया यह सरीशिप की तरह अंडे देते हैं कौन आपके पक जाता है यानि कि उन्हें पंक तो दिये जाते लेकिन उड़ने में वो साय ताया मदद नहीं करते और कुछ पस्षी ऐसे होते हैं क्योंकि उड़ सकते हैं तो न उड़ने वाले पक्षियों के बारे में बात करें तो न उड़ने वाले पक्षियों में आपका आ जाता है सुतर में पाए जाते हैं यहां पर मैप के साब से आप इनको लिखवी सकते हैं ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं उड़ने बाले पक्षी कि अगर बात की जाए तो आपका कवगा हो गया चिरया हो गया तो ता हो गया गोरया हो गया तो यह गोरया होता ना गोरया यह यह आपकी में आगे बात करते हैं चलिए कुछ चणियां की आपकशियों की विश्यिस्ताओं के बारे बात कर लेते हैं तो मरमर यह इसको बखशि है इसको हम सकर होड़ा भी कहते शकर मतलब आपका जो भी है अब पहले में आप लोगों हरका से दिखा दो आपको यह आपका हमिंग वर्ड है ठीक है इसको मरमर कहते हैं ठीक और यह आपका है आपका इसको हम कहते हैं खंजयन जड़िया यह आपका पैंग्मिन है यह आपका कोयल है यह आपका डोडो है और यह आपका कोसो बरी है चलिए तो जूस चूसता है रस चूसती है या उसको हम जूस भी कह सकते हैं जो आपको अच्छा लगे लिख सकते हैं ठीक है दूसरा देखते हैं पक्षी जो है कि कोयल कोयल जो होते ही है अपने अंडे किसी दूसरे चिडिया के गहुंसले में रख देती है चाहे फिर वो कववा हो चाह आती है ठीक है चलिए बहुत कहतरनाक और जुँख करसे बगये का सब्सक्राइट है ये दोड़ा-दोड़ा कर इस के दोड़ा-दोड़ा और कर--------.. यह मोरी दीप के लोगोंने इसको मार-मार के खा पीकर ख़तम कर दिया या करे डिकार मार कर खतम कर दिया और अब बिलुप्त हो चुका है अब इस देखा नहीं गया है ठीकहे? तो चलिए यह होगे आपका चुड़िया के बारे में जो भी जानकारी थी? बात करते हैं टेट्रो पोड़ा के बारे में महा वर्ग टेट्रो पोड़ा का आपका इस्तंदारी वर्ग के बारे में इस्तंदारी नहीं इस्तंदारी धारी मतलब धारण करने वाला इस्तं मतलब आप लोगों पता ही है आगे समझते हैं इसको चलिए देखते हैं इस्तंदारी आए तेख लेते हैं इस्तंदारी या क्लास में में लिया इस्तंदारी का या कि इस्तंदारी सब्द का मतलब होता है इस्तं ग्रंतियों को धारड करने बाला यानि कि जो हमारी जो ये हैं ये ग्रंतियां होती हैं जो की अन्नी जीवों में भी होती है जैसे कि गाय में भेंस में दो स्थनवाली होती है आपकी बकरी हो गई आपकी चार स्थनवाली भेंस गाय इस तरह से हो गई आपकी बारे थनवाली भी है पता नहीं बारे दो चार छे आठ दस तुबारे दो सोले सोले थनवाली भी हो गई सोले वे अपने वच्चों को दूद पिलाती है इस्थनी बर्की अगर बात कि जाए या क्लास मेमिलिया की बारे में अगर बात कि जाए तो सभी प्राणडी बहुत अच्छी तरह से बिक्सित होते हैं इनमें चाहे कोई सावी तंत्र हो, चाहे स्वसन तंत्र हो चाहें कोई सा भी तंत्रो इनमें अच्छी तरह से बिक्सित होता है ये समतापी होते हैं प्रोटो थीरिया को छोड़ कर क्योंकि ये जो प्रोटो थीरिया होता है उसके बारे में हम इसी में बात करेंगे ठीक है तो मैं फिर से बोल दूँ आपके जो इस्तंदारी वर्ग जो बार निकलते हैं जो आपका इस्तंदारियों के बर्ग की अगर समय काल की बात की जाए तो सेनों जे काल को इस्तंदारियों का काल कहा जाता है ठीक है तो चलिए आगे समझते हैं इस तंदारी बर्क ठीक है इस बर्क के जन्तुओं की तुचा पर बाल होते हैं या हम ऐसे कह सकते हैं इस बर्क के जन्तुओं की तुचा पर तुचा या खाल या फिर जो आप कहना चाहें खाल या फिर इसकिन के उपर रोम होते हैं या बाल होते हैं इनके कान कुछ जादा ही बिक्सित हो जाते हैं क्योंकि इनके जो कान होते हैं वो बहारी कान के रूप में भी निकले हुए होते हैं जिनको हम कान पल्लव या इयर पिन्ना कहते हैं क्योंकि अन्य जन्तुओं में जो कान जो होते हैं इतने बिक्सित नहीं होते हैं अगर होते भी हैं तो लेकिन इतनी त सूर के कान बिली के कान इस तरह से सबकी दुकान की कान की दुकान होगे ठीक चया लिए नर्ट अमादा दौनों में इस्थन गिरंतियां पाय जाती हैं मादा और नर होती तो दोनों में इस्तन गिरंती है लेकिन मादा में कुछ जादा ही विक्सित हो जाती है इससे यह क्या करती है अपने बच्चों को दूद पिलाती है यानि कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यह नर की इस्तन गिरंती है और यह मादा की इस्तन गिरंती है, यहाँ पर मादा की इस्तन गिरंती को जादे बड़ी हो गई है, यह कब हो गई है, जब इन्हें अपने बच्चों को दूद पिलाना होगा, ठीक है, तो जैसे चुईया हो गई, चुईया अपने बच्चों को दूद पिलाती है, आपकी ज संदारी वर्ग में इस वर्ग में चार कोष्टिय हिर्दय होता है समझागे ना इस वर्ग के जितने भी जीव होते हैं उनमें चार कोष्टिय क्या होता है हिर्दय होता है यानि कि लेप्ट एंट्रियम आपका राइट एंट्रियम आपका लेप्ट वेंट्रिकल और यह आपक ये मेरा दिल है ये मारा इस तरह से दिल है ठीक आप इस तरह से तो ये आपका हो गया राइट और ये हो गया लेप्ट ठीकर तो इस तरह से अभी इस्कीन मान लीजिए मेरी इसकीन जल रही ठीकर तो इस तरह से मान लीजिए मेरी इसकीन ये इस तरह से इस तरह से मेरी इसकीन जल रही है पॉन की ठीक है तो ये हो गया स्कीन का राइट और ये हो गया लेफ्ट तो दिल का क्या हो गया ये राइट और ये लेफ्ट लेकिन मुझे दिखाना कैसे आपको आपको जिल दिल की मेने आप वहां से जब फोटो की जाएंगे तो जब आप इसे देखेंगे तो ऐ से बदल जाएगा अब क्या हो गया अब यह उल्टा हो गया जो इसका लेट था जो इसका लेट था वो राइट हो गया और जो इसका राइट था वो लेट हो गया इसी तरह से यहां पर दिल का हो गया ठीक है यह हड का हो जाता है चलिए तो आगे समझते हैं इसमें तो मैंने क क्या बताया था अवस्कर क्या होता है खाने और जाने की वो सॉरी अवस्कर क्या होता है मैंने बताया था टॉयलेट करने की और गोबर करने की दोनों की जो रास्ताइं होती है वो जब एक हो जाती है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह है आपकी मान लीजिए कोई जीव हैं तो इसता ये है आपका ख teenage खाने का ये है ओहर नाल और ये यहाँ से करके ये यहां पर आप इसको निकालना भी है, तो आप इसने निकाल दिया, अब ये होगी इसकी आहर नाल, अब भाईया इना हर नाल के बाद यहीं पर इसको टॉइलेट वगेरा भी जाना है और यहीं से निकालना है तो यह दोनों मिलकर क्या बनाती है यह दोनों मिलकर आपकी अवसकर का निमार करती है तो जो की इस्थंदारियों में नहीं होता है अवसकर यानि कि खाने का और निक चिए कीज़िक में क्या की किया गया है अवसकर बनाया गया है ठीक है। इस बर के सभी जनतु जरायुं। जो होते हैं ή spos記 को यानि कि इन्में मादा सीधे बच्चे को शरी अच्छे सीधे बच्चे को एक बिकृसित बच्चे को जन्म देती हैं। बस प्रोटो थीरिया को छोड़ कर इसमें बिक्सित बच्चों को जन्म नहीं दिया जाए जाए तो अब बात कर रहेते हैं इस्थंधारी बर्ग को तीन उपवर्ग में बाटा गया है कौन-कौन से उपवर्ग हैं आईए मैं उनको देख लेता हूँ मैं क्या आप लोगों को बता देता हूँ सबसे पहला है प्रोटो थीरिया जो की क्या होगा आगे ही हम बात करेंगे दूसरा है मेटो थीरिया जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे और तीसरा जो है यू थीरिया जिसमें हम लोग आते हैं चलिए समझते हैं तो चलिए आपक क्या बताया था आप लोगों को कि कॉर्डेटा और नोन कॉर्डेटा के रूपे बांटा गया है कॉर्डेटा को आपका दो सम्मून बांटा गया है क्रेमिया और एक क्रेमिया ठीक है तो मैंने एक क्रेमिया को छोड़ दिया अब क्रेमिया को नीचे लिया हो क्रेमिया को दो बारे में पढ़ चुके हैं अब हम किसके बारे में पढ़ रहा है टेट्रो पोड़ा के बारे में टेट्रो पोड़ा के बारे में टेट्रो पोड़ा को मैंने क्या बता है था चार बारे में बाता गया था उबैचर सरीस्रा पस्षी और इस्तंदारी के बारे हम पढ़ने वाल इस्तंदारियों को फिर से तीन वागों में माड़ दिया है जैसे कि प्रोटो थीरिया मेटो थीरिया और यू थीरिया के बारे में ठीक है तो आएए सबसे पहले हम बात करते हैं आइग महाबर्ग टेट्रोफड़ा चल रहा है जो इसका बर्ग जो है इस्थंदारी ॉvideo कई कर दो आइए फिर देखते हैं प्रोट२ थिया की बारे में चर daha लिए आ की छ़ले प्रोट थिर्या के बारे बास करते हैं प्रोटchau थिरो क्या मतलब आद इस्थनी इस्थनी आप लोगों पता ही इस्थन किरंतियों के बारे बात है आद ही मतलब शुरुबात की यानि कि यह बेजीव होते हैं जिनकी इस्थनों की क्या हुआ है शुरुबात ही हुई है तो आइए समझते हैं कुछ ऐसे कुछ गुड़ इन प्रोटो होते हैं यानि कि असम तापी होते हैं यानि कि इनका जो ब्लड होता है यानि कि रक्त होता है वो कैसा होता है असम तापी होता है सर्दियों में क्या होता है इनका जो जो तापमान होता है वो कम हो जाता है गर्मियों क्या हो जाता है बढ़ जाता है और जब कभी कोई इस्तित यह आजाती है कि यह अपना तापमान सेट नहीं कर पारें तो यह निश्क दिए ताकि इस्तिती में पहुँच जाते हैं ठीक है तो आज़े समझते हैं मैंने का पताया इनका पिकास सरीसरप से हुआ है यह कोल्ड बिलडेड होते हैं यह सरीसरप की तरह अंडे देते हैं लेक लिकने इस्तंदार्यों की तरह है इनमें चुचुख नहीं होते हैं यानिकि जो इस्तंदार्यों होते हैं उनमें जो आगजे चुचुख होती है वो इनमें नहीं होती है किर में आपकी Impro burned in ne कड़ पल्लब भी नहीं होते हैं जिस तरह में आप लोग क्या बताया था कि हम इस्तंदारियों में क्या होते हैं कर फल्लब होते हैं यहनि कि हमारे कान कुछ ज्यादा ही विक्सित होते हैं जैसे कि यहाँ पर आप चुईया देख सकते हैं ठीक है लेकिन इन में क्या है इन में गया एक sprototeria ठीक है चलिए आगे बात करते हैं प्रमुक जंतूं को देख लेते हैं सब बहुत क्याते हैं सबसे पहले बात करते हैं प्लेटीबस यहाँ पर आप देख सकते हैं सुन्धर सा जानबर है या फिर छनटू है इसको हम कहते हैं प yolk मातों पड़ा है इसका यह कहा जाता है वो बतक से ही हुआ माना जाता है ठिक ये कभी जें कभी पहले बतक हुआ करती यह स्लीक में ब्ली टिक अनुने को ढल भाए तिक दो यहां पर आप देख सकते हैं आपका और यह जनतु है जिसको हम कहते हैं आखिडिना यह रात में निकलने वाला एक जनतु है जो कि चीटियों को खता है सीटियों को खता है बहूतील चाब से ठीक चलिए कर छिश् offense करते हैं महा वर्ग टेट्रोपूडा का इस्थन दारी वर्ग का ठिक है एक उपबर्ग जिसको हम कहते हैं मैटो थीरिया तो आईए देख लेते हैं मैटो थीरिया को भी समझे लेते हैं देखते हैं मैटो थीरिया की पिसिस्ता इसमें आदि गरंथी तता प्रारंबिक इस्थनी आते हैं यानि कि इस दुरुबात हो चुकी है लेकिन थोड़े से बिक्सित हैं आदिसे यान बच्चों को जन्म देते हैं या कहें अब विक्सित बच्चों को पैदा करते हैं यानि कि ये बच्चों को पैदा कर लेते हैं उसके बाद आगे लगी थैली में उनका पालन पोसंड करते हैं मैं फिर से बोल दूँ प्रोटो थेरिया में क्या था कि बच्चों को अंडे दे क उन्हें पैदा करते थे और पैदा करने के तुरंत बाद वो क्या करते थे दूद पीते थे अपनी मम्मे का ठीक यहाँ पर क्या है मेटो थीरिया में ठोड़ी सी कहानी अलग है इसमें बच्चे तो निकल पैदा होते हैं लेकिन बिक्सित बच्चे नहीं होते हैं अब बिक्स सिसधानी या मार्सू पीम कहा जाता है, इसलिए इस बर्ग को मेटो थीरिया बर्ग में रखा गया है, और इस बर्ग को हम कभी-कभी मार्सु पियम बर्ग भी कह देते हैं क्यों कह देते हैं क्योंकि यह सिसुदानी इन में पाई जाती है इस थैले के अंदर इस्तन गिरंतियां भी लगी होती है यानि कि जैसे कि मान लीजिए मैं आप लोगों ठैला दिखा दूँ एक मान लीजि इसमें बच्चे क्या कर रहे हैं हमारा दूद भी पीते जा रहे हैं बच्चे जब इसमें दूद पी रहे हैं समझ रहना तो जो सिसुदानी जो होती है उसमें क्या है इस्तन गिरंतियां भी लगी होई है समझ में आ गया तो मैं फिर से बोल दूँ इन थैलों के अंदर इस इसके बाद कि जाए तो वह होता है कंगारू जो की और जाता है और भी वह आपको अपके अधाई नाम से यह आपके यू की तरह देखने वाला एक जंतु है और यह अपने बच्चों को पीट पर इखटे जितने भी करते वो इस तरह से आगे का विकास करता है और इसके बाद है डाइसी यूरस इसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं डाइसी यूरस जो है यह है तस्मानिया वाले छेत्र में है पाया जाने वाला जीव है ठीक है च इसका एक उपवर्ग है जिसको हम कहते हैं आपको यूथीरिया तो आईए देखते हैं यूथीरिया और इसकी हमकानी इस्तंधारियों की समाप्त करते हैं चलिए यूथीरिया के बारे में बात कर लेते हैं यह पूरी तरह से बिक्सित बच्चों को जन्म देते हैं यानि कि जब बच्चों को जब बच्चे जो होते हैं पूरी तरह से उनका विकास हो जाता है तब उसके बाद उन्हें जन्म दिया जाता है दिया क्या जाता है वो अपने आपी पिरक्रिया होती है दिया जाता है जिस तरह से आप पर मान सकते हैं कि ब्रूर से वो फिर एक पूर बिक् तो इस वबर के जो जनतुएं में ब्रूड तथा सिशू का जो पौसर होता है मादा के मादा मतलब जो भी हो मादा के घरवास में एक नली होती है उसके माद्यम से ये बच्छों का पौसर और विकास करते हैं किसका शिशु का और भुरूड का इसमें ही विकास होता है जिसको हम प्ले सेंटा कहते हैं यहाप आप देख सकता है यह एक प्ले सेंटा है इससे बच्चे का बुरूड का और फिर भुरूड का और फिर बच्चे का विकास होता है कहां से होता है प्ले सेंटा से ठिक इस इन में अवसकर नहीं पाया जाता क्योंकि इसमें मूत्रोजन यानि मूत्रोजन छेद तथा गुदा का छेद अलग-अलग होता है यानि कि आप यहां पर देख सकते हैं पुत्ते की जो चीज है वो आपकी गोबर करने वाली अलग दी गई है या फिर जितने भी जीविविव होत है ठीक है तो चलिए आगे बात करते हैं चलिए यू ठीरिया के कुछ प्रमुक जन्तियों के बारे में बात कर लेते हैं जैसे कि मनुस्याब यहां पर देख सकते हैं या इनसान देख सकते हैं इसके बाद यह डॉल्फिन है जो कि गंगा में पाई जाती है यह आपकी यह बिल्ली देख सकते हैं यह यह जील करने का बच्चे पालने का तरीका मुझे बड़ा प्यारा लगा यह देखे बड़ा आनंज से सो रहा है तो पड़ा प्यारा लगा था मुझे तो मैंने क्या बताया ये सारे जीब जो हैं आपके किस में आते हैं आपके इस्थंदारी वर्ग में आते हैं यहां पर मैं क्यों बताना भूल गया इसका सोसड हो रहा है जो कि एक गलत बात है तो सौरी जो मैंने सोसड दिखाया किसी जीब का ये गलत बात है इस तरह की चीजें दिखाना अफराद है तो उसके लिए सोरी ये सुसर हो रहा है बिल्ली का बिल्ली का नहीं उसका चलिए नेक्स देखते हैं इसी में ही इन में इन में भी कुछ ऐसे जन्तु होते हैं जो कि सीत निस्क्रियता की क्रिया करते हैं क्योंकि ये ताप का नियंतर नहीं कर पाते यानि कि जब ताप मन प गया बालू हो गया ठीक है यहां पर सो रहा है बच्चे के साथ मनी ममी जो है सो रही है आपर देख सकते हैं यह भालू हो गया ठिक इसके बाद यहां पर चमगादर हो गया और यह क्रंतक जो होते हैं जो कुतरने वाले जो जन्तु होते हैं जैसे चुआ हो गए गिलेर हो गई कि इस तरह मुझछना क्या है कि भाईया गोड़ा के नाम से लग राए कि वह समुद्री खुड़ा मैं इसाल लगगा है कि यह रहा है Juением वोगा तो यह समुद्री घुरा तो यह भी एक इस्थंदारी होता है ठिक समुद्री घुड़ा ठिक समुद्री घुड़ा बस अरी समुद्री सिंग जो होता है एक इस्थंदारी होता है ध्यान रहे समुद्री सिंग यानि समुद्री सेर और सील में अंतर होता क्योंकि इनके पैर होते हैं इनके पैर नहीं हो होते हैं ठीक है तो यह हो गया आपका स्थंधारियों के बारे में भी जो भी जानकारी प्र होत करते हैं मानव का जन्तु जगत्में स्थान के इसके बहुत अगे नाम इसका क्या है है ह Merci थर देगा आता है ट्रफिंदी वह सब्सक्राइब करें आता है यह संग की की बात की जाए मैमेलिया है है गड की बात की जाए तो प्राइमेटा है उपगड़ की बात की जाए तो एंत्रो पोइंडिया है इसके बाद उपगड़ की बात की जाए तो होमो निडी है इसके बाद बंस की बात की जाए तो होमो है और जात की बात की जाए तो सेंपियंस है ठीक है तो ये हो गया आपका जो भी जानकारी थे ठीक चलिए साथ यो बात करते हैं जन्तुओं और पेड़ पौदों की सारी रिख संतिना के बारे में यानि की बोडी स्ट्रक्चर और प्लांट्स एंड एनिमल्स ठीक है तो आए देखते हैं एक एक करके दोनों को समझेंगे पहले हैं तो हम प्लांट्स करता है उसकी और कई सारी उतक मिलकर एक अंग का निमार करते हैं अंग मिलकर अंग तंत्र बनाते हैं और बहुत सारे अंग तंत्र मिलकर क्या करते हैं एक पूरे चीव का निमार कर देते हैं मैं यह आप लोगो को कई बार बता चुका हूँ जैसे कि आप अगर हम यहाँ प पर देखें तो पेड़ पौदे की कोशिका है तो यहां पर केड़ पौदी कोशिका है यहां पर जन्तु कोशिका है यह पर पौदी कोशिका मिलकर एक उतक का निर्मार करती है यहां पर जन्तु की भी कोशिका मिलकर उतक का निर्मार करती है इसके बाद बहुत सारे उतक मिलक चे-si-pांच थंतर कोई सावी तंतर मान सकते हैं इससे सार मिलकर एक पूरे जीब करने मिलें करते हैं वो पेड़'s पोधा भूदा हो चाहें फिर वो पिराण्वी तुछ से भाहि जैसे मनुशी महों ठीक है तो भीसलिग कले से बटो कि आप लोगों कहीं बार काऊं के कोशिकाएं जो होती है या काएं बहुत कोशिकाएं जो जीव होते हैं वो बहुत सारी कोशिकाएं से मिलकर बने होते हैं अब भाईया यह कोशिकाएं मिलकर तो बने होते हैं तो मैंने अभी जब आप लोगों को बताता हूं कि थैलस क्या होता है तो कोशिकाएं से मि मान लगा है तो आवा हमें ऐसे कह सकते हैं एक भूसे का जो कड है और बहुत सारे बूसे के कड मिलाकर क्या करते हैं एक भूसे का डेर बनाते हैं तो क्या ये मनुस्यों का या फिर किसी जीब का ऐसा होता ऐसा नहीं होता है जो कोलशका होती है या उतक होते है या अंग होते है या अंगतंत्र होते है ये किसी धेर की तरह नहीं होते बलकि एक बहुती मजबूत और एक बहुती सुरक्षि सरीर में इनका क्या होता है एक आकरती बना तो क्या होता है उसकी जटिलता बढ़ती जाती है कैसे बढ़ती जाती है जैसे मान लिजे कोई एक कोश्ची की जीव है अब एक कोश्ची की जीव का मतलब यह हो गया कि उसमें एक कोश्ची का है और उस एक कोश्ची का के द्वारा ही उस पूरे जीव का निर्मार हो चुका ह वो उसी कोशिका में ही पूरे पूरा हो जाता है और उसी कोशिका में पूरा होने के बाद वो समाप्त हो जाती है तो इसी तरह से एक कोशिकी में होता है अब ये कोशिकी से हम बड़े सरीर की तरफ जाएंगे जैसे कि हमारा हो गया तो हमारा क्या है बहुत सारी कोशिका मिलक मैंने क्या बताया इसका मतलब ये हुआ कि जीव जितना चोटा होगा उसके सरीर की सनतना उतने ही कम जटिल होगी और सरीर जितना बड़ा होगा उसके सरीर की जो जटिलता होगी वो बहुत ही बढ़ती जाएगी या बहुत अधिक हो जाएगी तो सारीरिक सनतना होती है पौधों में क्या बनाते हैं एक डाली बना लेते हैं या फिर पौधों की जो उतक होते हैं एक पत्ती बना लेते हैं जो कैसा एक अंग है यहां का पौधों का अंग है अगर मनुस्यों की बात की जाए किसी इंसान की तो बहुत सारे उतक मिलकर कोई एक अंग बना लेते हैं जैसे कि आंक बन गई हमारी नाक बन गई हमारी तो इस तरह से तो क्या हो गया इनका दोनों का क्या है संरचना जो है पेड़ पौधों की अलग है और जन्तूं की अलग है तो इस तरह से हम क्या करेंगे जन्तूं को अलग पढ़ेंगे और पेड़ पौधों की संरचना के बार बारे मात करते हैं सबसे पहले तो नहीं दो आम लोगों हमने बता कि जो कोश्काइं रहे कि कि सरीर की क्या होता है यानि की सबसे चोटा जो उन का शुरुभात होती है वो एक कोश्काइव की शुरुभात होती है और फिर धीमे धीमे उससे ही मिलकर एक पूरे सरीर का निर्माड हो जाता है ठीक है तो ये समान खोशकाय मिलकर क्या करती है एक पूरा उतक बनाती है और कई सारे उतक मिलकर अंगों का निर्माड करते हैं जैसे कि आँख हो गई, हिर्दय हो गया, मस्तिस्क हो गया, यक्रत हो गया, नाक हो गया, कान हो गया, जो भी आपको अंगा आते हों, वो आप यहां पर लिख सकते हैं, मैंने फिर से बता जो, मैंने क्या बताया, समान कोश्काय मिलकर एक उतक का निर्माड करती हैं, और फिर कई सारे उतक मिलकर एक अंग का निर्माड कर लेती हैं, ठीक है, तो इ होते हैं मिलकर क्या करते हैं आपका उस सर्जन तंत्र का निमाड करते हैं यानि कि जो हमारे सरीर में जो गंदी चीजें हैं उसको निकालने का कार जो क्या करता है आपका उस सर्जन तंत्र का होता है तो यह कौन-कौन से इसी तरह से क्या होता है इसी तरह से किसी भी जन्तू के सरीर में कई सारे अंग तंत्र होते हैं जैसे कि हमारा स्वसंद तंत्र हो गया पाचन तंत्र हो गया यहां पर तंत्र मैंने बना दी हैं वो आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं पर संच्रड तंत्र हो गया उसके वाद तंत्र का तंत्र हो गया तो इस तरह के जो तंत्र होते हैं वो कई सारे उतक और फिर कई सारे अंगों से मिलकर बनते हैं तो उतकों में जो कोश्काइं होती हैं यानि कि मान लीजिए ये आपका मान लीजिए कोई उतक बन जाता है जैसे कि आपका ये उतक बन गया ठीक ह और जब उतक मिल जाता है तो फिर एक अंग का निर्मार हो जाता है यानि मालीजी ये सारी एक अजार दो अजार तीन अजार कोश्काय मिली फिर और भी बहुत सारी कोश्काय मिली उसके बाद कोश्काय बनने के बाद एक उतक बने गया फिर क्या हुआ कई सारे उतक मिलने के किया हुआ एक आपका अंगू बनी गया ठीक है इस तरह से आपकी प्रिक्रिया चलती रहती है ठीक है तो मैंने क्या बताया जो उतक में जो कोशिकाएं होती है जो आपस में जुड़ी जब होती है तो अंतय कोशी की पदार्थ के माध्यम से जुड़ी होती है यानि कि माली जी एक कोशी का है दो कोशी का है और ऐसी हजारों लाखों कोशी का या करोडों कोशी का हम मान सकते है तो जब ये एक दूसरे के माद्धियम से जब ये मिलकर उतक का निमार कर रही है तो इसमें जो चिपकाने वाला पदार्थ है उसको हम अंतय कोशी की ये पदार्थ कहते है तो अंत्य कोशी की जो पदार्थ होता है उसका स्रावड या कहें वो कहां से रिस्ता है या कहां से निकलता है तो कोशिकाएं ही करती है फिर से मैं बोल दूँ अंत्य कोशी की जो पदार्थ होता है उसका स्रावड कोशिकाएं करती है या जो पदार्थ होता है जो कोशिकाए करती हो और यह पदार्थ कहता होता है यह निर्जीव और अर्द तरल होता है अब यह अर्द तरल कहता हो गया यानि कि पतला तो होगा लेकिन कम पतला होगा यानि कि हलका गाड़ा होगा ठिक यह उतक द्रब्य का निर्माड भी करता है कौन आपका अंतर कोश्च के करती हैं, तो क्या करती है, अलग-अलग प Hinterka ken का पिरकार के इत्गोंका निर्मार करती है थiक़ है, तो यहां पर मैं अप लोग उत्गों के नाम बता सकता हूँ, एप कर फिर आगे हम एक एक करके समझेंगे जैसे कि connective tissue होता है या हम इसको कहते हैं आपका संयोजी उतक हो गया उतक उपकला उतक हो गया पेसी उतक हो गया और तंत्रिका उतक हो गया तो एक करके समझते हैं सबसे पहला जो उतक है उसको हम कहते हैं उपकला उतक ठिक वैसे तो इसम जितने में से आ चुका है अगर उतना ही पढ़ाओंगा तो फिर उतने में से नहीं आता एक दो कोष्चन रिपीट हो जाएगे तो हम उसे थोड़ी न पढ़ते रहेंगे कि हम भाई आ वोवाले जो आचुके हैं, तो उनसे बेड़ा पार नहीं हो सकता है, यह बात मानि कि एक दो question बढ़ सकते हैं आपके, तो कि अगर repeat हो गया तो हमें आसानी रहेगी करने में, लेकिन यह नहीं कि repeated से ही आप क्या कर सकते हैं, आप पास हो सकते हैं, ऐसा नहीं, तो एको से थोड़ा बच्का काम करता है यह उतक सरीर के ऊपर तथा सरीर के अंदर के अलग-अलग भागों की गोएकाओं के ऊपर परत बनाता है जैसे कि आपकी तुचा हो गई, मुह हो गया, आहरनाल हो गया, आपका फेंपडा हो गया, इस तरह की जो अंग होते हैं, उनकी क्या करता है, यह मुह खोलके मेरी आकरती ऐसी बन गई, जब इसकी आकरती ऐसी बन गई, मुह जब मैंने खोल लिया, इस तरह से आकरके न, तो मेरा मान लिए ये मुह खुला हुआ है, तो जब ये मुह खुला है, तो इसकी जो ऊपरी सत्य है, इसकी ये काई की बनी हुई है, ये उपकला उतक से बनी हुई होगी और हम आहर नाल की तरफ चले जाएं अंदर तो हम इस तरह से देख सकते हैं इसके अंदर चले जाएं तो इसकी जो भारी परत होगी वो काई से बनी होगी उपकला उतक से बनी हुई होगी समझ में आ गया तो इसकी उत्पत्ति यानि कि उत्पत्ति की जो उत्पत्ती होती है, आपकी मिसोडर्म से भी उपकला होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ब्रोड की तीनों अबस्ताएं हैं, ठीक है, तीनों इस तर हैं, या तीन लेयर हम इसको कह सकते हैं, तीनों परत हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, एक, दो, तीन, तो एक्टोडर्म और यह आपका है एंडोडर्म, तो तीनो से इसका क्या होता है, निर्माड या उत्पत्ति इसकी होती है, तो आगे आगे बात करते हैं, इसकी एक सתय हवा के लिए खुली हुई रेती है, तसा दूसरी सतय जो होती है, आदारी जिल्ली पर इस्तित होती है, जिस को हं, जिस जो जो भी आपको color दिख रहा हूँ वैसे तो pink pink लग रहा है अलका था तो यह जो है यह इसकी जो ऊपरी परत है आज जो कहां बहरी परत जो है यह किसके लिए खुली हुई होती है आपकी हवा के लिए खुली हुई ही रहती है जब कि दूसरी जो सत्य होती है यहाँ पर आप अपसोसड में साइता करती है यानि कि आपका जो अपसोसड की बारी आती है या अपसोसड का जब जरूत पड़ती है तो आपका उपकलाओ तक अच्छा खासा अपसोसड कर लेता है कि इसका जल का आपका पदार्थ होते हैं उनका टिक तो जो आपका उपकलाओ तक जो होता ह यह घाबों को इससे घाबों को भरा जाता है यानि कि जब भी हमारे कभी चोट लग जाती है मान लीजिए हमारा ये मान लीजिए मेरा कहां पर गया ये मान लीजिए कैंची है ये कैंची मान लीजिए ये वाला हिस्सा चाकू है तो चाकू से मेरा हिस्सा जैसे मैं किसी कलती स यहां पर कट जाता है तो यह जब घाव जो हो गया यहां पर यह किस से भरा जाएगा यह आपका उपकला उतक के द्वारा भरा जाएगा क्योंकि उपरी परत पर आपका कौन सा है सबसे पहले आपका उपकला उतक है मैं फिर से बोल दूँ आपका इन उतकों से या उपकला उ शबोखेजिपरा यादिक होती है यानि कि धुबारा पुनर जनन की याक हैं धुबारा बनने की चमता इसमें बहुत अधिक होती है इसलिए जब हमारा कभी हाथ पगेरा कट maple कट जाता है कहीं पर लगजाती है तो घाव बरने का कार आपका उपकला उतक का ही होता है तो इस आपस में सटी तो रहती है लेकिन इनके बीच में रक्त नहीं होता है यहां पर मैं आप लोगों को दिखा दूँँ माल लीजिए यह आपका उपकलाओ तक है तो यह कहीं पर भी आप देख सकते हैं जितना भी है यह सारे उपकलाओ तक ही हैं आपको कहीं पर भी रेड रेड ही देख रहा होगा यहां पर हलका सा देख रहा होगा लेकिन नीचली पर दा है जो की सयो जी उतक ठीक बालए च्येतर है तो मैं फिर स्य बोल दूँँ इसकी जो जैसे जैसे मालीजिए यहां पर आप danny UK. युर आपकी एक दूसरे से सटी हुई है और उपकलाओ उतक्का निर्मार करती हैं लेकिन उतक्ला उतक्का निर्मार करने के बावजूद भी इनके बीच में रक्त नहीं होता है क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये जो कोश्का ही होती है कोश्का ही होती है उतकों में किसके माध्यम से जुड़ी होती है कोश्क की आपका अंत्य क उसकी द्रब के माद्यम से जुड़ी होती है जो की एक निर्जीव और अर्ध तरल पदार्थ होता है जब ये अर्ध तरल पदार्थ होगा और निर्जीव भी होगा तो इसमें बिलड यानि की आपका रक्त की कड़ नहीं होंगे समझ में आ गया तो किसमें रक्त नहीं होता ह आपका उपकला उतक में रत नहीं पाये जाता है सरीर की जितनी भी गरंथियां होती है जितनी भी गरंथियां होती है या करें जितने भी ग्लेंड्स होते हैं वो आपके उपकला उतक से ही बनते हैं या मैं इसको ऐसे भी कह सकता हूँ कि हमारे सरीर में जितनी भी गिरंथियां होती है वो काई के द्वारा निर्माड हुआ होता है आपका उत उपकला उतक एफिथीलियम के द्वारा ही इसका निर्माड हुआ होता है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं तो ये जो गिरंथियां होती है जो हमारे सरीर में पाई जा कैसी होती हैं बहुत कोशिकी होती हैं तो पहले हम बात करते हैं एक कोशिकी गरंथियों के बारे में एक कोशिकी गरंथियां या इनको हम चूसक कोशिकाएं भी कह देते हैं चलिए समझते हैं तो मैंने क्या बता है ये गरंथियां दो प्रकार की होती हैं इनमें पहली है एक क कोशिका के द्वारा बनी होती है या इस गिरंती का निमार एक अकेली कोशिका के द्वारा होता है इन गिरंतियों में स्लेजमा बनता है जो की सत्य को क्या करता है गीला करता है जैसी कि हमारी लार हो गई हम अभी जीब है जब हम कभी खाने की चीज़े देखते हैं तो हमारी क जो सत्य जो हमारी गेली है हम आहर नाल की जैसे माली जी हमारे ये है पैन है हम और गहराई तक डाले हो तो जहां तक हमारा ये जा सकता है गले में फिर आहर नाल में स्वास नाल में फिर इस तरह से यहां पर चलता चला जागा तो जो अंदर की तरफ जो भी है यहां पर इस त आपकी सांस लेने की नली में कुछ चूसक कोशिकाएं मौजूद होती हैं जो कि हमारे इन छित्रों को क्या करती हैं गीला रखने का कार करती हैं दूसरी देखते हैं आपको बता दूँ जब हम यहां पर जब हम उतक पढ़ रहे हैं तो उससे जुड़ा हुआ यह टॉपिक है जब हम गिरंतियों को अलग से पढ़ेंगे तो बहां पर अलग जानेंगे यहां पर गिरंतियों को नहीं पढ़ रहे हैं बलकि उतकों को पढ़ रहे हैं इसलिए यहां पर गिरंतियां इन से जुड़ी हुई है तो उनके बारे में हलकी सी चर्चा कर रहे हैं चले देखते ह कोई भी द्रब जो है इसमें से निकल रहा है हार्मोंस बगेरा जो भी है या कंसलेस्मा बगेरा इसमें से निकल रहा है तो अखेली जब यह कोशिका है तो इसको हम क्या कहेंगे इसको हम एक कोशिकी ग्रंथी कहेंगे जब बहुत सारी कोशिकाय मिलकर क्या करती है स्रावड क कार करते हैं तो उनको बहुत कोशी की या गिरंती कहते हैं ये बहुत कोशी की गिरंती जो होती है पिरमुक रूप से दो पिरकार की होती है पहला जो होता है अंताय स्रावी गिरंतियां यानि कि अंताय स्रावी गिरंतियां को इसको बताऊंगा अभी दूसरा जो होता है वह स या स्रावर सीधे कहां पहुंच जाता है रूधिर में पहुंच जाता है रक्त में पहुंच जाता है यहां पर आप देख सकते हैं माल लीजिए यह उतक कला है उतक कला उतक है बुज़री उपकला उतक जो है यहां पर आप देख सकते हैं इसकी उपकला उतक की यह पूरी पर जाता है जबकि वह सिरावी के बार में भी बात करेंगे ये कहां पर होता है ये बिलड में नहीं कर रहा है का इसे जुड़ा हुआ है ये आपका उपकला उतक से जुड़ा हुआ है ठीक है तो मैं फिर से बता दू इन गरंतियों का संबंद जो होता है वह है किस से सतय से समाप हो जाता है इससे निकलने वाला जो हार्मोंव lows होता है वह सीधे रक्ट में या विलर्ड में चला जाता है इसमें अगर विल्टिएवं की बात की जाए तो हम पर सारी गरंथियां हैं जिसको जहाम गरंखियां पढ़ेंगे तब हम बहां पर अलग अलग इसके बारे में हम ब इन में से जो हार्मोंस निकलता है वह क्या होता है इसका स्रावड नालिकाओं के माध्यम से सत्य के ऊपर होता है यानि कि उपकलाओ तक की जो सत्य होती है उसके ऊपर इसका क्या होता है स्रावड होता है या उसके ऊपर ये रिष्टी है कौन सी वह स्रावी गरंतियों से निक कुश्की में लेकिन गीला करने का जो सलिस्मा होता है वो आपका एक कुश्की में आता है लार गरंतियां काई में आती है लायर गरंतियां जो होती है वो आपकी आपका बहु कुश्की में आती है तो लार गरंतियां क्या करती है मैंने आप लोगों पता है जब हमारे मूँ से जब लार आती है या कि जब हमारी कभी-कभी जीव लप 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 आने लगती है तो हमारे मूँ में क्या हो जाता है? पानी आ जाता है तो किसका हो रहा है? ये बहुत कोशी की गिरंतियों का है जब हमारा अमासाय जो होता है वो क्या करता है हमारा जो हर्मोंस होता है वो कहां पर होता है आपकी उसी सत्य पर ही बहता है ठीक है या उसी सत्य पर ही निकलता है ठीक तो कहां पर रहता है उन्हीं सत्य की संपर्क में रहता है जबकि अंतेसरा भी क्या होता है ये सीधे बलड में रख्ट में प्रवेस्ट क जाता है चलिए चलिए साथियो संयों जी उतक के बारे में बात कर लेते हैं चलिए देखते हैं संयों जी उतक या कनेक्टिव डिश्यू आए समझते हैं इसको तो संयों जी उतक को हम तीन भागों में बाड़ते हैं या हम ऐसे कर सकते हैं संयों जी उतक के तीन प्रिकार होते है जैस सबसे पहला जो होता है बास्त्रिक को तक या सामाने उत्क दूसरा जो होता है कंकाली उतक दूसरा जो होता है तरल उतक ठीक है तो इक भार में फिर से आप लिगव सबस्टें जो इसके तहित सबसे सामानी रूप से पाय जाने वाले उटक आते हैं इसके प्रमुक जो अभीयव हैं उनको मैं आप लोगे करके बता देता हूं इसके जो प्रमुक अभीयव हैं वह सबसे पहला जो है वो है आपका Fibro Blast यहां पर आप देख सकते हैं सबसे पहला जो अब अब हैं उसको हम कहते हैं Fibro Blast यह घाव बरने में मदद करता है ठीक साहिता करता है बरता कोन है आपका उपकलाव तक के द्वारे लेकिन ये मदद करता है दूसरा जो है मास्ट कोशिका है ये एलर्जी में प्रमुख भूमे का निवाती है लशी का कोशिकाओं के अगर बात की जाए तो प्रतिरच्चियों का संसलेसर तथा संसलेसर करती है कौन आपकी लशी क कोशिका जबकि प्लाजमा जो कोशिका होती है प्रतिरच्चि पदार्थों का संसलेसर करती है आप लोग दोनों में कंफ्यूज नहों है मैं फिर से बता जाओं प्रतिरच्चियों का संसलेसर करती है और संबहन करती है उसका अब मान लीजिए मैं हूँ क्या एक पूरा प् आपकी लशी का कोशिका अब प्रतिरच्छी पदार्थ क्या हो गया अब अब मालीजे ये आपका मारकर एक प्रतिरच्छी है तो इसमें पदार्थ कौन-कौन से हो गया ये ये इसका धकन हो गया इसके अंदर इंक हो गई तो प्रतिरच्छी का जो पदार्थ है उसका क्या कर करते हैं दूसरा देखते हैं कंकाली या सबसे पहला जो है उपास्ती उपास्ती कंकाली संयोजी उतक ठीक है इसका जो मैट्रिक्स होता है यानि कि उसमें दिरब्यों जो होता है उस वो कैसा होदा है अर्द ठोस तथा लचीला होता है भाईया लचीला कैसा होता है जो कि लचक मारता है कमरिया लचकती है तो उसका मतलब है कि वो कैसी होती है वो लचकदार होती है अब कैसे होती है अब यह मेरा कान है कान है यह लच में ये लचक मार सकता है इसको हम क्या लचक मार सकता है या हमारा नहीं ना तो मैं फिर से बोल दूँ उपास्ती जो होता है इसका जो मैट्रिक्स होता है वह अर्द ठोस होता है और लखीला होता है अर्द ठोस कैसे होता है भाई यह हड़ी कैसी होती है ठोस होती है कैसी होती ह अब अब उपास्ती देखें कैसी होगी उपास्ती कैसी अर्ध ठोस है उपास्ती कैसी अर्ध ठोस होता है इसमें जो प्रोटीन होती है उसको हम क्या कहते है अर्ध ठोस है और यह कोंड्र नाम के प्रोटीन से बना होता है जो हमाई कानकी जो पास्ती है जब हम अस्ती उपास्ती पढ़ेंगे वहाँ पर अलग से जानेगी यह उतक के बारे में चर्चा हो रही इसलिए उसमें यहाँ पर जिक्रा रहा है थिकह है तो यह Heart चलिए दूसरा देखते हैं कंकाली संयों जी उतक में ही अस्ती को अस्ती संयों जी उतक हम कह सकते हैं ठीक है आई ये समझते हैं अस्ती मैंने क्या बताया आपका उपास्ती में कहता होता है अर्द ठोस लेकिन अस्ती में कैसा होता है ठोस तथा कठोर संयों जी उतक होता है इसके मैट्रिक्स में कैल्सियम तथा फॉस्पेड के एपेटाइट लवड होते हैं यानि कि यह आपकी मानलीजी अस्ति है यानि कि अस्ति उतक है अस्ति कंकाली उतक है और यह क्या है इसमें इसमें ठोस तथा कठोर संयोजी उतक है यह है और इसका मेंट्रिक्स के ठोस है और कठोर भी है ठिक और इस मेंट्रिक्स में क्या मौझूद है यानि कि यह मानलीजी अस्ति है इसमें क्या मौझूद है? इसमें कैल्सियम तथा absorbing के appetite level मौझूद है इसके बाद बाद करें इसी में ही तो osteocypes जो है अस्ती का या हळवड़ी का निर्मार करती है इसके matrix को आसीन कहते है किसी भी हडवी के या क्या के मैं क्या क्या होता है मान लिजे मेरे सरीर है मेरे सरीर में जो भी जितने मान लिजे 20 किलो मान लिजे हड़ी है तो 20 किलो हड़ी में से आस्तियों में से क्या क्या होगा तो 20 किलो में से 62% आपका कार्मिनिक पदार्थ होगा और 38% जो होगा अकार्मिनिक पदार्थ होगा और कार्विनिक और कार्विनिक पदार्थ में अंतर ऐसे अगर हम जाने हैं तो जब हम मारा मेमालीजे मैं इस दुनिया से चला जाता हूँ तो जब मैं जलाया जाता हूँ तो जलाने के बाद जो मेरा कार्विनिक पदार्थ होगा वो जल जाएगा बिल्को समाप्त हो जाएगा और जो मेरी राख होगी वो अकार्विनिक पदार्थ होगा यानि कि जो राख के रूप में बचा है वो अकार्विनिक पदार्थ है और जो जल चुका है वो है कार्विनिक पदार्थ होगा समझ में आगे हैं जल जाने के बाद कार्वनिक पदार्थ ये जल जाता क्योंकि आकार्वनिक पदात राक के रूप में रह जाता प्रहुंड है उसको जलाया जाता है तो जब उसको जलाए जाता है तो उसमें जो राक होती है वो झो ना के बराबर निकलती है तो इसाए से से वो है आपका इसनायू तथा कंडरा तो इसनायू क्या है और कंडरा क्या है ये मेरी हड़ी है इस तरह से आप देख सकते हैं पूरा हाथ है हाथ कितनी जगे से जोड़ा हुआ है एक ये वाला हाथ ठीक और दूसरा ये वाला हाथ इस तरह से कहनी और तीसरा ये कंडरे से ठीक पर मैंने अब लिखा है कि इसनायू अस्ती को अस्ती से जोड़ता है जब कि कंडरा जो होता है पेसी को अस्ती से जोड़ता है अब भया हड़ी कहां से है माल लीजिए ये एक हड़ी का ये माल लीजिए दो जोड़ है तो जब इसमें जोड़ है ना तो ये हड़ी को हड़ी स से जोड रहा है तो उसको हम कहेंगे इस नायू जब आपका कंडरा जो है वो क्या कर रहा है इसमें सरीर में कुछ मासपेशी भी है हमारे हाथ में कुछ मासपेशी है टाइंग में हमारे जाए जाए यह कंदे में भी कुछ मासपेशिया है तो जो मासपेशिया माल लिजिए से मेरे कंदे की मासपेसिया है तो कंदे की जो मासपेसिया है उसकी मासपेसि को हड़ी से जोडने का कार आपका कंडरा करता है और कंदे की जो हड़ी है हड़ी कंदे को इस तरह से जोडने वाला जो कार है वो किसका है हड़ी से हड़ी को आपका इसना यूगा क्योंकि मैं जब आप लोगों को सरी सरभ पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ पर आप लोगों एक जनतु पढ़ा था जिसका ना था साफ तब मैंने बताय था कि जो साफ होता है उसका जो मुँँ होता है वो आपका 150 डिगरी यायनि कि 150 50 डिगरी खुल सकता है इस तरह से और वो अपना पूरा का पूरा जो सरीर होता है वो सरी जो अपना पूरा का पूरा जो सिकार होता है उसको क्या करता है पूरे के पूरे सिकार को इस तरह से निगल जाता है और पूरे के पूरे निगलने के लिए उसके मैंने जबडे में क्य से अड़ी ठिक इसनायू की द्वारा और जो जो जिस से जुड़ी हुई थी ना तो उनका इसनायू क्यासा था थोड़ा लचीला और थोड़ा सा मुलायम था ठिक समझ में आ गया चलिए तो आना समझे आ गए होगे हैं इसनायू कंडरा इसनायू को अगर बात कींड़ा तो आपका प्लाजमा हो जाएगा लाल हो जाएगा शपीज हो जायँगा फिसी है ठीड एक हैं यह प्रेकार को पूछे सकते यह देकते हैं तो अपने पसدا का लिख सकते हैं यह नहीं आ वेरी पसंद का लिखन तो हमारे सरीर में या जो जन्तु होता है उसके सरीर में जो रक्त पाये जाता है जो खून पाये जाता है जो विलड पाये जाता है वह एक तरल संयोजी उतक होता है यानि कि हमारे सरीर में तरल रूप से बहने वाला एक संयोजी उतक होता है उसको हम क्या कहते हैं तरल संयोज जी उतक, जैसे किस नाम से जाना जाता है, विलड के नाम से जाना जाता है, इस उतक की कोशिका है, तरल मैट्रिक्स में तेरती रहती है, यह जो कड़ होते हैं, यह जो रूधिर के जो कड़काएं होती है, वो तीन प्रिकार की होती है, रूधिर कड़काएं, एक और भी एक् ग्मा यः लसिका कोछ स्काई भी यहां पर आप देख सकते हैं ठिक है जो भी आपके विलड में यानि की तरल रूप में ये पाया जाता है, चलिए, *** बात करते हैं, पेशी उतक के बारे हम बात करते हैं, अब भई याप पेसी हो के लिए एंग कौन से होंगे अभी हम बात करेंगे तो पेसी की इकाई जो होती है भई एक उसकी होती है जिसको हम पेसी रेशा कहते हैं अब भई याप पेसी रेशा क्या कहलाता है आईए उसको भी देखते हैं तो एक पेसी रेशा जो होता है सूचम सूच में दागों से बनी एक रिचना वोती है जिसे हम पेशी पेशी तंत्टक अब भया आप लोग पता होगा कि जब हम सुई का धागा जो होता है मालिए पतलासा होता है तो उसमें भी छोटे ठोटे रुम्य के हो पर यहां पर माल लीजिए इस तरह से आप देख सकते राकी में एक ये धागा है पतला सा धागा है तो धागा जो है कई छोटी छोटी पतले पतले रेसों से बिनकर बनाएं जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे तो आई समझते हैं मैंने क्या बताया कि पेसी जो होती है एकोशी की पेसी की होती है जिसको पेसी रेशा कहते हैं यह पेसी एक सूच में धागे से बनी एक रचना होती है जिसको पेसी तंतो क्या रेशा या मायो फ्रिल कहते हैं मायो फाइवरेल यहाँ पर आप लोगों बनाते हैं कि मैंने भी बताया था कि यह मान लिजी है धागा है धागे के अंदर बिल्कुल छोट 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 पत्रे-पत्रे रेसा होंगे उनको मिलाकर क्या बनता है अगर हम उनको देखे तो हमें यहां पर दिखेगा भी नहीं तब जाकर यह धागा बना है तो उसका जो प हमारी पेशियां बनती है इस तरह से आप लोगों के यहां पर रचना दिख जाएगी इस तरह से इसको हम उठाकर अगर यहां लाएं तो यह इस तरह की दिखेगी ठीक इस तरह से इसकी बुनाई होती है जिस तरह से इस तरह से हमारे पूरे सरीर पर होती है तो आईए मैंने क तो पतला सा रेसा इसके अंदर बहुत सारे पतली रेसे इस तरह से यहां पर दिख जाएंगे इसको हम कहते हैं मायो फिलामेंट इतना जानना काती है और डीप नहीं जाएंगे फिर तो हम साइंट्रिक्ट बन जाएंगे ठीक है चलिए नेचिक जो किरियाएं होती है वो आपकी पेसी उतक के द्वाराई होती है जैसे कि आपका हिर्दय हो गया आपका फेपड़े हो गए अमासय हो गए बिरक हो गए इनके काड़ ही यानि की पेसियों के काड़ ही सरीर के अंगों में गति हो पाती है ठीक है समझ में आ गया खांकित पेसी या कंकाल पेसी हम इसको कहे देते हैं तो चलिए सबसे पहले के बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको देखे जाएगा रैखिक पेसी यह इसको हम कंकाल पेसी भी कह सकते हैं जो कि हमारे पूरे सरीर पर यहाँ पर इस तरह से हैं आये देखते हैं तो यह पेसियां जो होती है अस्तियों से कंद्रा के द्वारा जुड़ी होती है मैंने क्या बता है हड्डियों से किसके द्वारा जुड़ी होती है पेसियों मैंने बताये था कि हड्डियों को हड्डियों से जोड़ने का काम इसनायू का होता है और कंद्रा का कार क्या होता है या कं चाहें तब हम इनसे कारी करा सकते हैं मैंने आप लोगों का भी धागे की जब जरूरत थी तो मैंने आप लोगों को तुरंत धागा निकाल कर दिया इस तरह से मैंने फिर से उठाया अपनी मर्जी से उठाया और इस तरह से इसको तान रहा हूँ अपनी मर्जी से कर रहा मैं बोल पा रहा हूँ तो मेरे इच्छा अंसार हो रहा है मैं यहां तिला पा रहा हूँ तो मेरे इच्छा अंसार हो रहा है ठीक है तो मैं फिर से बोल दूँ इनमें एच्छिक गत्य होती है इसकी काड आपका रेखिक पेसियां होती है या रेखांके पेसियां होती है या कंकाल पेसियां होती है इनको हम एच्छिक पेसी भी कहते हैं यह आपकी हाथ में हो गई इस तरह से हाथ में पाई जाती है यहापर मैं आप लोगों कर दूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आप अपनी डिजाइन बना सकते हैं हा तो मैं फिर से बोल दूं हाथ में पैर में हो गयी जीव में हो गयी ठीक है जीव में इस तरह से ऐसे करके मैंने आप लोगों दिखाया अपनी मर्जी देखाया ना अगर मेरी नहीं होती तो आप जीव नहीं देख पाते हैं ठिक समझ मैं आ रहा ना चलिए तो ये क्या हुआ ये आपकी रैखिक या एच्छिक पेशियां हो गई दूसरा देखते हैं अर्याखिक पेशियां देख लेते हैं अर्याखित या हम इसको इसमूट मसल्स टिस्यू या आरे खांकित पेशियां भी हम इनको कह देते हैं चलिए देखते हैं ये पेशियां हमारे मनमुताबित का हम नहीं करती हैं या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं ये पेशियां जो होती हैं हमारा कहना नहीं मानती हैं इस कार्ड इनको हम अनेशिक पेश बाग में खाने का फ्रवाहा इसी पेजसी के संकुचन और पिरसार के माध्यम से होता है संकुचन का मतलब क्या होता है संकुचन मतलब सुकुड़ना इस तरह से और आपका पिरसार मतलब इस तरह से होता है यानि कि हमारा जब मान लीजिए मैं हाँ पर आपका पानी ये पानी पी रहा हूँ इस तरह से ठीक है तो आपका ये पानी है तो इसमें जैसे पानी है तो इसको जब मैंने पिया तो क्या जैसे मैंने पानी पिया तो क्या हुआ कि इसको किसके द्वारा किया गया इसको हम किसके द्वारा करेंगे हम इसको अनेचिक पेसी के द्वारा करेंगे जै अबी हलका समय पेश तयार करे दे रहा हूं तो मैंने क्या बताया कि यह आहर नाल होता है इसमें भोजन का एक छित से दूसरे छितने का कार्यापका किसका होता है आपका संकुचन तता परसार के मार्दियम से आपकी अनेच्छिक या आरेखित या अरेखांकित पीशियों के द्वारा होता है यह आपकी मूतरासाय में भी होती है आपकी जैसे आपका आपको क्या है के टोइलेट जैसे जाना है तो कुछ समय तक आप रोक सकते हैं अनिथा वो आपको आदेश देगा कि अगर मैं आपने नहीं किया एक इस्पेसल जगए आपने हमें नहीं दिखाई toilet करने के लिए तो हम यहीं पर ही कर देंगे समझ रहा ना अगर मुझे अभी toilet लगी है तो गंटे दो गंटे में रोक सकता हूँ लेकिन वो एक सीमा होती है किसी कारी को रोकने के लिए हलका सा तो हम गंटे दो गंटे रोक सकते हैं लेकिन एक सीमा ऐसी आईगी कि वो यहाँ पर क्या होगा हमारे यहीं घाला के यहीं टार।। यहाँ पकड़ा खाया तो हमने खा लिया ना तो हमारे सरी में पहुंचा अब हमारे सरी में पहुंचने के अब माल दीजिए हमारे इस तरह यहाँ पर आ किया अब उसका पाचन हो गया शुरू तो वो हमारे मर्जी से कारने करे अपने आप हो रहा है पाचन होने के बाद जैसे ही उस छेत्र को छोड़ कर हम दूसरी तरफ जा सकते हैं क्योंकि इस तरफ का जो कार है वो हमारा समाप्त हो गया यह ऐसा नहीं यह आपका रेखे वो स्वरी अन्य चिक जो आपकी पेसियां होती है उसके माध्यम से किया जाता है ठीक है समझ में आ गया और भी इस तरह की बहुत सार भी नूरी होता है रहात पैस होती है ना तो यह रहत पर हरने और जो अ होती और था में तो यह था oftentimes काम करती है इसलिए ये क्या होती है ये सबसे फ्रमुक मानी जाती है इरदय पेसियां जो होती है स्वतंत रूप से हमारा जो तंत्र का तंत्र होता है उससे जुड़ी हुई होती है यहां मैंसे कह सकते हैं तंत्र का तंत्रों से इनका संपर्क होता है या यह जुड़ी रहती है इसलिए यह अपने आप स्वतंत रूप से बिना रुके जीवन भर धड़कता रहता है या कार करता रहता है इसलिए इसका जो संक्चन होता है वो मायोजैनिक होता है ना कि नियूरोजैनिक क्योंकि मैंने भी बताया ना तो यह अनेच्छिक होती है ना ही यह अनेच्छिक होती है ना ह ही है हमारी बिना मरजी से काम करती है मैंने भी बताया था कि कुछ आपकी पेश्चियां होती है जो कि हमारे फैंपड़े में जैसे हैं तो फैंपड़े माल लीजिए हमारा फैंपड़ा जो काम कर रहा है वो अने अने अच्छिक है लेकिन हम उसको भी थोड़ी देर के लिए स सीमा तक रोक सकते हैं लेकिन हम ये तो दुनिया जानती है कि हम सांस रोक कर मर नहीं सकते हैं दुनिया जानती है ना सांस रोक कर हम मर नहीं सकते हैं इसलिए वो क्या करेगा वो एकदम सांस ले लेगा लेकिन ये हिर्दय के साथ या धर्ट के साथ ये नहीं होता क्योंकि इसम से हम पैदा होते हैं उससे पहले ही जब हम भुरूड में होते हैं उसके तुरंट बाद भुरूड के कुछ समय बाद हमारा जब जो हाट होता है जैसे या कहें दिल जो होता है या हिर्दा जो होता है बन जाता है और उसके तुरंट बाद वो क्या करता है दड़कसन दड़कन अब ये बात अलग है कि उसकी गती थोड़ी दीमी हो सकती है, थोड़ी बढ़ भी सकती है, वो उसका खुद का कार है, यानि कि जब हम कुछ ऐसा कार करते हैं, जिसे दढ़कन तेज हो जाए, कभी-कभी हम सोजाते हैं तो वो आराम कर लेता है थोड़ी वह दिर, अब वो आर तो आपका दिल दड़कता रहेगा आप समाप्त हो गए तो आपका दिल भी समाप्त हो जाता है टिक है? चैलिए, next देखते हैं एक दो papsyo के ही हल्की सी जान जान जारेए उसके बारे मात करते हैं papsyo में ठकावट कभी होते हैं उसको हम समझ लिते हैं, जब हम बहुत अधिकारी करते हैं या हम ऐसी कह सकते हैं जब हम कोई काम लगातार करते हैं तो इससे क्या होता है हमारी जो पेसियां होती है उनमें लेक्टिक अमली जो होता है वह बन जाता है जिससे हमारा जो सरीर होता है वहाँ पर जो कोश्चियां बगरा होती है उनने सूजन से मैसूस होती है उस लेक्टिक अमली के कार उनसे हमारी जो कोश्चियां होती है उसमे होता है क्यों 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 उसका जो लेक्टिक अमल होता है वो बरदास से बाहर हो जाता है वो कहता है सर अब हमें पीछे का जो इससा है वो महसूस भी नहीं हो रहा है एक लिमिट से जादा आपको बैठना आप एक लिमिट से जादा बैठ गए अब उठ जाएं तो क्या बन गया, मैं बोल रहा हूँ, तो मेरी पेस्जियों में क्या हुआ, लेक्टिक कामली जमा हो गया, तो अब इससे क्या हुआ, तो क्या हुआ, अब मैंने कुछ देर आराम किया, जब मैंने कुछ देर आराम किया, तो यह जो लेक्टिक कामली था, ओ किस में बदल दिया गया, किसे बदल धिया यक्रत यहा लीवर ने हमारे जो सरीर का कम लिथा वो क्या कर दिया उसको अब ग्ल्ू कोज में बदल दिया इसके बाद फिर से हमारी ञुद थकावड थी वो कम हो जाती है तो मैं फिर से एक वार तस लिए हमें ठकाबट मैसुस होती है इसके बाद या मिन कुछ दिर के लिए आरम कर लेते हैं तो हमारे यक्रत होता है वह क्या करता है हमारे लेक्टिक कमल को दीरे दीरे ग्लूकोज में बदल दीता है जिससे क्या होता है थकावट समाप्त हो जाती है और फिर से मैं बीडियो बनाने के लिए तयार हो जाता हूं ठीक है दूसरा देखते हैं कम कपी और देख लेते हैं ये वी एक पेसियों का ही प्रमुक कार है लेकिन इंपोंटन क्या उसको मैं अपने बताता हूं और यह सो जाता था तो तो बच्चों को बताए जाता है कि बिस्तर पर आपको ट्यूलेटि नहीं करनी है तो third fourth या fifth ने這邊 बढा करता है तो सर्जियों क bastante समय है तो मैंने क्या किया मैंने का किया ममी न सक्षिथ जाओ कर्के आना ठीक है मैंने की जहाऊंगा घूकर जहाऊंगा भी मया ठीक है मैं तो बार पड़ेगी मेरी तो में कब रहा हूं तो किस लिए क्योंकि मुझे ठंड लग गई है अब मेरे जो सरीर का तापमान है उसको बढ़ाया जा रहा है किसके द्वारा एचिक पेशियों के द्वारा लेकिन ध्यान रहे अब भाईया कपकपी तो हमारी मर्जी से नहीं आती है तो भाईया ये एचिक प मैं रहे हैं तो थंडी का मौसम था था यानि कि जनर्रीवर्णाय भटवरी बका तो आप वीडियो बनाने स्पले किया तो मैंने शुरूाह को खतम कर लू Dlatego खतम करने बैठा था यसी किसका होता है अनेच्छिक किरिया होती है लेकिन कौन सी पेसियों की ये अच्छिक पेसियों की होती है ठीक है समझ में आ गया चलिए नेक्ट बात करते हैं तंत्र का उतक के बारे में बात करते हैं, तंत्र का उतक को समझ लेते हैं, और फिर मनिस्यों वाला उतक जो है, वो समापत हो जाएगा, फिर आगे बात करेंगे, चलिए देखते हैं, तंत्र का उतक यह छुटा सा है, हलका सा है, ज्यादा कुछ नहीं जाना है, ठीक है, तो य यह संबेदना को एक सरीर के एक वाग से दूसरे भाग में बेजने का कारी करती है जैसे कि मान लीजिए ये पैन है और मेरे किसी ने चुबो दिया तो ये जो मैसूस हुआ ये संबेदना जो हुई जो भी है कहीं पर हमें किसी भी तरह का कुछ मैसूस हो रहा है तो वो हमें ए एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर या एक भाग से दूसरे भाग में पहुचाने का कार किसका है आपका तंत्र का तंत्र का है चाहे हमारी इस वाली उंगली में कोई परिशान होई तो तंत्र का तंत्र जो है एक भाग से दूसरे भाग में पहुचाते हुए सीधे दिमाग तक पहुचाती है, समझ रहना ना इस तरह की चीज़ें किसका है, आपका तंत्र का उतक का है, तो मैं फिर से बोल दूँ, इस उतक का कार जो होता है, संबेदेना को शरीर के एक बाग से दूसरे बाग में बेजने का काम होता है, इसका निर्मार जो होता है, वो एक्टो डर्म से होता है ठिक इस उतक का निर्मार तंतर का कोशिकाओं से होता है कभी कभी कुछ ऐसी भी कोशिका है होती जो कि तंतर का कोशिकाओं से होता है लेकिन कभी कभी तंतर का कोशिकाओं से होता है लेकिन कभी कभी तंतर का कोशिकाओं से होता है लेकिन कभी कभी तंतर का कोशिका होता है लेकिन उनेको तन्तर का अंने को गया हमारे इस का सहरा देने का होता है ठाग है नकी निर्मार करने जाए तो अगर बात मिलता है जो एक sólo तो एक का उतकका निर्माड हो रहा है तो हमें यहां पर जब हम गौर्ण से देखांगे तो यह आपका तंत्र का कोर्ण सर्का एक तंत्र का कों स्कारम के सब्सक्राईसाई एक गाती है कि आञे कैंने व्युल्ग्ञात को ट्काता है जिसको हम यहां पर हमें मैसूस हो रहा है कि यह यहां से लेकर नीचे से वेर के उठे से लेकर इस तरह इस तक आपकी जुड़ी होई होती है लेकिन ऐसा नहीं होता है ठीक है अब यह होता कैसे है तो मैं आप लोगों कि यहां पर जूम करके दिखा दूँ यहां पर एसival तंतत्र का कोंसिंगा है और दूसरी तंत्र का को सब्स्क刃 से यह जड़ी हुई है तो इसके बीच में जुग गयप है यह है इसको हम क्या कर रहे हैм साइक स्टा कहते हैं संभंज में आ तो यह हो गया आपका तंत्र का उतक के बारे में जानकारी ठीक है तो चलिए आगे बात करते हैं चली साथ यो बात करते हैं पादफ संदकना के बारे में तो जो पेड़ पौदे होते हैं वो कई सारे उतकों से मिलकर बनते हैं जिनको हम उनके उतकों को हम दो भागों मारते है कौन कौन से एक है आपका विभज जियोतिकी उतक और दूसरा है इस्थाय उतक ठीक है तो हम सबसे पहले जो हम बात करेंगे विभज जियोतिकी उतक के बारे में ये क्या होता है और क्यों इसका ऐसा नाम रखा गया तो उसको भी हमें इसमें ही समझेंगे तो आईए देखते पहला विभज जियोतिकी उतक भाईया विभज जियोतिकी क्या विभाजन योग या हम कैसे कह सकते हैं कि जिन पेड़ों की या जिन उतकों की कोशिकाओं का अभी भी विभाजन हो रहा है उनको हम विभज जियोतिकी उतक कह देते हैं तो आईए समझते हैं फिर अगर किसी प विवज जिवति की उतक कहते हैं ठीक है इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जिन उतकों की कोशिकों में बहुत तेजी से विभाजन की या का विभाजन करने की प्रकरती हो उसको हम विवज जिवति की उतक कहते हैं यह है जो विभाजन होता है वह सूत्री विवाजन होता है भाई कि जिसमें गुड़ सूत्रों का जो होता है सम सूत्र भी हम इसको कहते हैं जिसमें गुड़ सूत्रों का मात्र कोसिका से पुत्री कोसिका में क्या है समान रूप से ट्रांसफर होता है यानि कि 46 मा में हैं तो 46 आपकी पुत्री कोसिकाओं में भी होगी यानि 46-46 दोनों में ही कुछ सूत्र होंगे तो इसका मतलब है कि जैसे मान लीजिए यह मारी मेरी जो है यहाँ पर अभी घा हो जाए है किसी कार से कुछ च्योट पगेरा लग जाए तो जो नई इसके आएगी वो क्या है आपका किसके कार होगी क्या कौन सा विभाजन होगा है इसमें आपका सूत्री विभाजन होगा यानि कि जैसी इसकिन है जैसी आपकी यहाँ पर आपका क्या बोलते हैं जैसी यहाँ पर कोश्ट का है बैसी सेम टू सेम वैसी यहां पर निकलेंगी तो बैसी ही इसके नहीं बैसी ही खा ले आका बैसी तवचा इस पर फिर से आ जाएगी ठीक है समझ में आ गया तो जो नए उतकों का निर्मार होता है आपकी विभज्योत की उतक के कारण तो वह आपका सूत्री विभाजन कहलात है ठीक है तो यह कोशिका क्या होती है यह वाली कोशिका क्या पाए जाती है आपकी तने में जड़ों के आगे वाले भाग में यानि कि जो तना होता है आप लोगों में तना दिखा दू तने का यह आगे वाला भाग ठीक है और जड़ों की बात की जा तो यह यह इस तरह से यहां पर आपका जड़ों का भी आगे वाले भाग में आपका ये क्या पाया जाता है आपका विभज ज्योति की उतक पाया जाता है ये लगातार क्या करते हैं विभाजन करते रहते हैं इसते पेड़ की लंबाई तथा मोटाई दोनों बढ़ती हैं तो आईए समझते हैं इस सीर्सस्त या अग्रही विभज्योति की उता ठीक अब यह सीर्सस्त क्यों कहते हैं क्योंकि सीर्स हमारा कौन सा होता सीर्स मतलब सिर्ष यानि कि सबसे उपर ही भाग जो होता है उसको हम सीर्स कहते हैं तो अब नीचे की तरब चले जाएं तो हम अगर माली जी यह हमारी पेड है तो पेड़ की जड़ जो है उसका सीर्षस्त कौन सा होगा तो पेड़ का जड़ वाला सीर्षस्त ये वाला हो जाएगा ठीक है तो आहीं से सीर्षस्त क्या होता है जब जड़ यह है जड़ तथा तने के भाग यहां पर यह है जड़ और यह है तना तो यह तने का आगे वा बाम पाया जाएगा जैसे मानलीजिये यहां पर है तो यहां पर क्या है अब नई कोश्का का बन रही की तो इस तरह से क्या हो रहा है एक नया तने का यह अभी इतना लंबा है थो कि घे नीचे की और भी आ जाते हैं नीचे कहा है नीचे कहां पर है नीचे इसकी जड़वी तो है ना यहां पर आप लोगों दिख रहे होगी यह नीचे जड़वी तो है तो जड़वी तो दूर दूर तक फैल जाती हैं जड़ों की भी तो लंबाई बढ़ती है तब ही तो आसफा है यह आपका निचलख़ा वाला भाग में से क्या होता है इस से तने की मोटाई वड़ती है इस तने की सीर्स वैसे बोल सकते हैं यह यहाँ पर जड़ तो इससे क्या हो रहा है तने की मोटाई बढ़ रही है तो लंबाई किसे बढ़ती सीर्स से आपका पार्स से क्या हो रहा है आपकी मोटाई बढ़ रही है ठीक है इसी छेत्र में आपकी दारू या जायलम पाया जाता है जिसको यह लिए क्या जरुद्ट ह की लकड़ी की जरुद्ट होती है यूदि पूरा बास की जरुद्ट होती है और हमने क्या किया मैंने ऊपर जड़ जड़ रह गया अब इसमें ब्रद्धी किसके कालड होगी अब इसकी ब्रद्धी जोगी अंतरवेशी बिवज्योतिक उत्तक से होगी अब क्या हो रहा है अंतरवेशी यानि अंदर से नीचे से निकल रहा है इस तरह से तना फिर से एकदम नया पौधा तयार होने फिर से हम काट लए तो यह किस के दवारा हुआ यह आपका अंतर वेसी बिवच्छी उतक उतक के काड़ोई तो इसमें क्यों को उनको पौदों पाया जाता है जास हो गई क्योंकि हम उनको क्या करते हैं जानवर वगयरा पूरा खा जाते हैं कभी-कभी हम अपने जानवरों क् काट लिते हैं तो इस तरह से आपके घास में ये पाया जाता है आपका भास में भी पाया जाता है और कोई अगर पौदे आपको याज दाएं तो आप उनको भी लेक्ष रखते हैं चलिए न्यक्क्त देखते हैं दूसरा ये विवच्जी उतक ऊगया दूसरा lass देखते हैं आपका इस्थायो तो यहां पर मैंने फिर Exclerion के लिए बिवच्जी उतक उतक एसको नहें तीन अमार्ण ये आपका दूसरा इस स्थायो तक इसको हम और flow and visit what works from, उसके बारे में हलका सा एक line है, उसके बारे में पढ़के हम कतम करएंगे, आई देखते हैं, बिवाज योतक उतक जब परफक हो जाते हैं, जब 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 जबान हो जाते हैं, या फिर जब उनमें जबानी आजाती हैं, तो वह इस्थाय उतक में बदल जाता है, लेकिन इस उस्थाई उतक में क्या होता है? इस उतक में बिवाजन की छमता नहीं होती है, यानि कि मान लीजिए, मैं एक उतक हूँ, मैं जब पैदा हुआ, तो मेरे जो बिवज्जी उतक, उतक के दौरा मेरा बिपकास हो गया, 20-22 साल का जैसे हो गया, तो मेरा जो बिकास थ की तरह बढ़ूँगा ना, तो मेरी धलती जवानी भी आगी, तो जो धलती जवानी और जो परिपक होने के बाद की जो इस्थाई उतक में आई, वो रखी जाएगी, तो मैं पर से बोल दूँ, जब विवज्जी उतक उतक के बाद, जब वहे परिपक हो जाता है, तो वहे इस्थाई उतक में बतर जाता है, लेकिन इस इस्थाई उतक में क्या होता है, विवाजन की छमता बिल्कुल भी नहीं होती, अब भया ऐसा होता क्यों है, क्योंकि भया हम तो जवान हो चुके है, पूरा हमारा परिपक होगा, जितना भी कास होना था, उतना हो गया है, क्यो इस्था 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 इस्थ होती हैं और इनके कार भी एक ही पिरकार के होते हैं फिर से बोल देता हूं ये एक ही आकार की तथा एक ही पिरकार के कार करने वाली कोशिकाओं का समू होता है जिनको हम साधार इस्थाय उतक कहते हैं ये प्रमक रूप से तीन भागों में इनको हम बांट देते हैं पहला है मि दम सक्त लोंडा जिसको हम कहते हैं तो वो द्रड़ो अतक है ठीक है चालिए तो देखते हैं सबसे पहला जो पहला दूसा सीतरा एक साथ इसको खतम करते हैं पहला जो है वो है मिर्दो तक अब भाई आप अंदर लगा सकते हैं मुलाइम भाग कौन सा होता है जिसमें आपका ये पाया जा सकता है जिसका हम जीवन के आनज लेते हैं तो मिर्दो तक जो होता है आपका फल जो होता है उसके गूदे में या कहें उसका जो अंदर का जो माल होता है उसमें ये मिर्दो तक आपका पाया जाता है ठीक है तो आईए इसको समझते हैं ये पोदे के मुलाइम भाग में पाई जाते हैं जैसे कि फल के गूदे में इसका कार क्या होता है या इसका काम क्या होता है तो यह खाद्य पदार्तों का संग्रह करता है जैसे कि मंड का प्रोटीन का बसा का इसका संग्रह करने का कार होता है इसके अलाबा यह कुछ और भी कार कर लेता है जैसे कि जीससे कि आपका नाग फनी पौदा ओगया वै तने को क्या करता तने को मोटे तथा पत्तियों को जल गरेड करने का कार संघ्रीय करने का दो आहिक ही किया जाता जैसे नाग फनी हो गया और भी कई सारी पौदे उह तिक यह कई ये मिर्दो तक होते हैं, इनमें कभी-कभी जब हरित लबक मौझूद होता है, यानि कि क्लोरोफिल जब मौझूद होता है, तो ये प्रकास संसलेसर की किरिया भी करते हैं, या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, इनमें हरित लबक जब मौझूद होता है, तो ये प्रकास संसलेसर में भी भाग लेते हैं जब ये प्रकार संसिलेशन में भाग लेते हैं तो इसको हम क्लोरेन काइमा कहते हैं कब जब इनमें हरे तलबक होता है एक्लोरों फिल होता है और तब ये प्रकार संसिलेशन की किरिया करते हैं दूसरा देखते हैं स्थूल कौन उतक इस्थूल इसमें क्या होता है इस तुलकोड में जो कोशिका वित्तियां होती है उनके किनारे पर शैलूलोज तथा पैप्टिन का जमाब हो जाता है इससे कोशिका वित्ति क्या हो जाती है मोटी हो जाती है ठीक है तीसरा देखते हैं द्रोडो तक यानि द्रोडो मतलब होता है मजबूत कठोर जिसको हमने अभी बताए जो सक्त लॉंडा जो होता है तो वो आपका दुर्डो तक में ही आता है तो समझते हैं इसको इसमें कोशिका बित्ती मोटी होने के साथ साथ उस पर लिंग निन लिंग निन का जमाब हो जाता है इस उतक की कोशिका मिरत हो जाती है जिसकी दृड़ तक की थीक है यह उतक पौधों को बहुती अधिक मजबूत बनाता है एकदम सक्त बना देता है इसके काड़ी जैसे कि आपको अक्रोड देखने को मिल जाएगा आपको नारियल का जो उपरी परत होती है वो आपका द्रड़ो तक के काड़ी होता है ठीक है चलिए नेक्स देखते हैं दूसरा देखते हैं जटिल उतक जटिल इस्थाई उतक तो ये जटिल इस्थाई उतक क्या होते हैं आज समझते हैं जटिल क्यों कहते हैं उसको हलका सम्झिंग फिर आगे भी हम इसके बारे बात करेंगे ये उतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं इ क्योंकि यह है पौधों में संभन का कारी करता है या काम करता है इसके तहित आपका जायलम तथा फ्लोयम जैसे संभनी उतक आते हैं भाईया संभन कैसे होता है मतलब एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक माल का ट्रांसफर करना उसको हम संभन कह सकते हैं चाय फिर वो कुछ भी जो खाने का, पीने का, सूमने का, जो भी आप उसको कह सकते हैं, वो बसमाल का ट्रांसर करना होता है, सबसे पहला देखते हैं, इसमें है जायलम, इसको हम दारू भी कहते हैं, दारू पीने वाली दारू नहीं है यह, ठीक है, कैसी दारू है यह, यह दारू जायलम को कहते हैं दारू मतलब एकदम लिप-लिपा या पानी जैसा पदार्थ होता है, चले समझते हैं, जायलम क्या होता है, जायलम पतली तथा नालिकाओं के रूप में पौदे की जड़ों में पत्तियों से लेक तक मौझूद होती है, मैं फिर से बोल दूँ, सादर वासम बिल्कुल जो ज गाओं की तरह है, या हम इसको कह सकते हैं, ट्यूव जो होते हैं, उस तरह से ये होती हैं, अब इनका कार को क्या होता है, ये जड़ों से माल को क्या करती है, जड़ों से जल को अफसोसित करती है, या जल मान लीजए, ये आपका पौदा है, पौदा जो है, इसकी जड़ न करने के बाद चितना भी अंग है चाहे वो पत्ति हो चाहे फिर फूलो जो भी अंग है आपका जायलम का कार होता है अन्य चीतरों में जल का क्या करना संबहन करना तो पर फिर से बोल दूँ जायलम पतली तथा नलिकाओं के रूप में पौधे की जड से लेकर पत्तियों तक खने लबड़ों को पत्तियों तक पहुंचाने का कारी करते हैं और खासकर क्या करते हैं तो खासकर जल का ये संभण करते हैं एक प्राइलम को जटेट जो का चाता है क्योंकि जायलम जो होता है इन में चार पिरकार की कोशिकाएं आती है जिनकी जो संरचना होती है वो बहुत ही जटल होती है इसलिए जायलम जो होता है वो भी एक जटल संरचना के रहुप में आ जाता है ठीक है समझ में आ गया तो जायलम हो गई जो गई और फाइवर हो गए इसके बाद कास्ट मिर्दो तक हो गए ठीक है कास्ट तन्तु को हम जाईलम फाइवर्स भी कहते हैं ठीक है समझे आगया चलिए तो इसमें जो वाहिकाएं और वाहिनिया जो होती है मैं फिर से यहां पर देखा दूँ मैंने क्या बताया इनमें चार पिरकारी कोशिकाएं पहाई जादी कास्ट मिर्दू तक वाहिकाएं वाहिनिया ठीक है वाहिकाएं और वाहिनिया और कास्ट तसन्त इसमें होते हैं इसमें जो वाहिकाएं और वाहिनियां जो होती हैं ये प्रमुक रूप से मरी हुई कोशिकाएं या हम कह सकते हैं ये आपकी मिरत कोशिकाओं की बनी हुई होती है यानि कि इनमें वाहिकाएं और वाहिनियां जो होती हैं कैसी हुई होती हैं मरी हुई कोशिका का बना हुआ होता है इसके अलावा एक हलकी जयानकारी लेते हैं आपकी जो जायलम जो होता है इनका जो वाईका और बाहनिया जो होती है यह अनावरत बीजियों में नहीं पाये जाता है मैं फिर से बता दूँ जायलम जो होता है जायलम की जो वाईका और बाहनिया जो होती ह उनों को हम अनाबरत्बीजी कहते हैं ये मैंने आप लोगं को पढ़ाया था तो अनाबरत्बीजी के जो पौदे होते हैं उनमें ये वाइकाएं और वाहिनियां नहीं पाए जाती हैं जब कि इन vaccinated चेजें होती हैं और इन चार्यों में से दो चीजने ये होती हैं ये मेरत्प सिकाओं की बनी हुई होती है अब बात करें इन दोनों की आबरत बीजी के बारे में यानि कि ऐसे बीज जिनके उपर फल का आवरड होता है या कई उनके उपर आवरड होता है तो उनमें ये बायकाएं जो होती है और वहिनिया जो होती है अच्छी तरह से बिक्सित होती है औ उर लबड तथा जलका क्या करती है संभन करती है समझ मिया गया чувств i can कि अगया लबड के बारे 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 में बात कर लेते हैं एक सेकिंड में अगर आप लोब अब लोगों दिखाऊं तो यहं पर भी आप लोग जायं देख जाएगा यह जो सरनतिना है ना इस तरह तो जायलम और फ्लोयम लेकिन जायलम का पाटनी को नीचे से ऊपर पहुंचे ते जड़ों से डिखते हैं फ्लोयम के बारे में फ्लोयम को जाद नहीं समझांगे अजी साथ जो कि फ्लोयम में लेकिन होता क्या है कार थोड़ा अंतर पड़ जाता है फ्लोयम क्या करता है यह पत्यों में प्रकास संसलेसर से बने भोजन को पौदे के अलग-अलग भागों में पहुंचाने का कार करता है इसमें भी चार पिरकार की कोशिकाओं की नहीं होती है बलकि जीवित कोशिकाओं की King क áрем और बेटले हैं धया तो मियरा आप लोगों ने दावत खाई घञाओं वगए ठा तो एक ब्यक्ति होता है वो चिलाता है जल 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 या करके जग ले लेता है और जग लेते लेते सबी जतनी बैटी लोग होते हैं खाना खा रहे होते हैं उन सबी पूचता है सर जल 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 या फिर पानी जिसको चाहिए तो पानी पानी जो चिलाता है वो आपका जायलम च होता है हम लोग खाना दी काते हैं तो जब हम सब्जी और पूड़ी और जो बड़िया बड़िया चीजें होती है उसको कौन बाटता है आपका फ्लोयम बाटता है और यह बनता का है खाना खाना जो बनता है पतियों में बनता है और कैसे बनता है पिरकास संसलिसट की क्रिया क द्वारा यह खाना बनता है इस तरह से पत्यों में बना और पत्यों से इस्टोर होने के बाद खाना यहां नीचे चलता चला जाता है और आपका अनलग अलग जो छेत्रों में यह भाग में पहुंच जाता है तने में यहां सभी जगह पहुंच जाता है ठीक है किसके द्वार मादा नहीं समझता है एक लाइन हैं हलके समझ सकते हैं आप जैसे की आपका जो कुछ ऐसे पौधे होतले हैं जिन में जीसे रवर हो गया तेल रिस्ता हो गुन्ध रिस्ता हो रेजिन रिस्ता हो नोका का कार क्या होता है किस किन अउत्कौं का कार होता है तो मैं बäढ़ा बोलते हूं आ पर इस उतक के पौधे में क्या होताै अफकर करना आफके विस्सेंट इस्ताम पौध की च्ईक होता इतना काफी है जानना ज्यादा जरूरी नहीं नेफ्ट बात करते हैं सबसे इंपोर्टेंट नहीं है यह हल्की सी जानकारी के रूपे में रख दिया यह पर आये समझते हैं इस यह चीज जानते हैं दितियक व्रद्धियक क्या होती है अक्सारर आपने सब्द पढ़ा होगा दितियक व्रद्धियों यह उसको समझते हैं पौदों में दितियक व्रद्धि के बारे में किसी जानकारी ले ले लेते हैं ज्यादा ज़्रूरी नहीं contenu जयहता है तो अब यहां पर यह लिखिना चाहिए तो लिख ले ना जो पैसाब से पह contr होता है तो उसमें विर्द्री का हुटा है घृता है वो उसमें प्राथिम को तक द्वारा वो उसulate विरद्दी होती इसको हम कहते हैं प्रात्म की व्रद्धी जब पौधा थोड़ा बड़ा होता है और पौधा जैसे बड़ा होता है उसमें दीवीज पत्री जो पौधे होते हैं नई कोशिका है उनमें मिर्द उतक द्वारा नई कोशिका है और नए उतक उसमें बनने लगते हैं नई कोशिका है और न होती है तो उसकी लंबाई बढ़ती है लेकिन जब अंकुरत होता है उंकुर्थ होने का वायज च्छोटी च्छी पत्तिया कहते ना किल्ला निकल आ रहा है ढमकुर जब निकलते हैं इस तरह से यह क्या करा रहा है प्रात्यमिक ब्रद्य हुई जब तना बगेरा मोटाई जब बढ़ती है तो उसको हम क्यात कियते हैं दितियक ब्रद्य हुई इतना काफी है जादा जानना नहीं है बरहल कि दी चीज नहीं के प्रात्मे को दितियक क्या होता है आईए लाश्ट टॉपिक समखते हैं सरीर पौदों का सरीर क के आधार पर बर्ग्यगण देख लेते हैं इता है निकि फट कोदे होते हैं उनकी आकार के आधार इंका अ लकड़िवाबर के लगती हैं जासे कि आपका मैंती होते हैं पालक हो गई मिर्च हो गई टमाटर हो गई जो भी आपको अच्छा लगे इसमें आप रख सकते हैं यह पूंच लिए जाता है इसलिए लिखाए आपर कि साग कौन सा है जारी कौन सी है ब्रच कौन सा है दूसरा जो है वह है आपका जारी यह मद्स रेडी के पादे होते हैं जैसे कि अब चंपा हो गया चमेली हो गया मेंदी हो गया अनार हो गया गुडहल हो गया गुलाब हो गया धतूरा हो गया यह टमाटर से तो बड़े होते हैं दनिया से तो बड़े होते हैं लेकिन यह पीच का माल होता है इनका सब तीसरे नमर पर आता है आपका ब्रच यह को हम ट्रेवी कहते हैं यह पूरी तरह से विक्सित बड़े तता काश्टी पहुदी होते हैं यह काश्टी क्या होता है जिन में लकडी मिलती है इनका निर्मार लकडी का कायका में कर लिया जाता है जैसे कि फनीचर बनाना और भी बहुत सारी चीज़ें बनाने में रहे हो लुगा ठीक है तो यह हो खें आपका वायलओ जी का चैप्टर याने की पार्ट वन पन आखावगों लाद बना आंगा अंजय कोी फरक ही कोई कोई सायदा नी हो रहा है अब दस nue ed50 लोगों के तो नहीं मैंनत करूंगा मैं चाहता हूँ किерь जाहता हूँ कि да वह जहांदा से जाधा लफ लेंगे तो जाधा-जाधा लोग वहां से शेयर करेंगे तो इस तरह सो कि जाता हूँ ज़ादा लोग जोडते हैं यह अब जादा मैंनसे करूंगा नहीं तो तो चलिए फिर अगली वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद बंदे मातरम